Hello and welcome to TechInfoYT. तो इस वीडियो में हम सीखने वाले है complete full stack application with the help of react native and load js. So complete project from the scratch हम यहाँ पर सीखने वाले हैं, जो कि आप अपनी screen पर देख सकते हैं. First जैसे आप इस application को run करेंगे, तो login page आपके सामने कुछ इस तरीके से appear होंगा. और आप चाहें तो register भी कर सकते हैं, दोनों चीज़े हमने यहाँ पर add किया हुआ है, register पर अगर आप click करेंगे, तो register page यहाँ पर open होता है, जिसमें आप name, email, password और password यहाँ पर हमने hide भी करके रखा है, देख सकते हैं, यह visible नहीं है, और backend के लिए हमने node express js use किया हुआ है, और database इसके लिए हमने यहाँ पर MongoDB database का इस्तेमाल किया है, और यह react native के application हमारे node server पर connected है, जैसे कि मैं भी login करके आपको बता देता हूँ, यहाँ पर मैं login कर लेता हूँ, email id से, तो यहाँ पर मैंने email id को enter कर दिया, उसी तरीके से password भी मैं add कर देता हूँ, और यहाँ पर जैसे मै login पर click करूँगा, तो दीखे, login successful, alert message भी हमको देखने मिलता है, और इसके बाद में जितने भी user के post है, तो वो यहाँ पर show करेंगे, उसी तरीके से अगर user को उसके account manage करना है, तो account पर click करेंगा, तो यहाँ से वो अपना account का detail manage कर सकता है, उसी तरीके से update भी कर सकता है, उसक जैसे कि मैं edit करके बता देता हूँ, यह देखिए post 200 है, इसको मैं 500 कर देता हूँ, यहाँ पर 200 के बदले मैं इसको कर देता हूँ 500, और इसके बाद मैं आप simply यहाँ पर update पर click करेंगे, तो देखिए post updated successfully, okay पर click करेंगे, तो यहाँ पर देखिए post 500 बराबर से show कर रहा है, MongoDB database में यह सारी चीज़े add होगी, जैसे होगी तो आप आगे वीडियो में देख सकते हैं, सब कुछ step by step process मैंने यहाँ पर बताया हुआ है, और यहाँ पर दीखिए logout का button भी है, जैसे इस पर click करेंगे तो हम logout हो जाएंगे हमारी application में, और साथी में alert pop-up भी आपको मिलता तो आप source code में से अपने code को compare कर सकते हैं, या पर नीचे comment भी कर सकते हैं, जो भी error आ रहा है, उसको मिलके solve करने की कोशिश करेंगे, उसी तरीके से हमने हमारे node server को deploy भी करके रखा है, तो last में आपको पता चल जाएंगा कैसे आप node server को भी host कर सकते हैं, वो भी free में, और इस के बाद में last में हमने इस application को build भी दिया हुआ है, तो इस build को आप as a apk file भी use कर सकते हैं, अगर आपको play store पर भी देखना है, तो मैं separately एक video बना दूँगा, आप उस में से देख सकते हैं, और play store पर upload कर सकते हैं, या फिर आप मेरा next project भी देख सकते हैं, जिसमें हम e-commerce application create करे जाओंगा, तो चड़ी video को शुरू करते हैं, वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप इस channel पर नए है, तो channel को subscribe कर ले, bell icon प्रेस करें, ताके latest video की notification आपको मिलती रहे, और साथी में अगर आपको full stack web development सीखना है, तो बहुत सी playlist मेरे channel पर available है, आप check out कर सकते हैं, और भी बहुत सारे projects future में आएंगे, तो make sure आप channel को subscribe करके रखें, तो इस video series में हम create करेंगे full stack application with react native and node.js, तो सब कुछ हम from the scratch देखने वाले हैं, अगर आपको कुछ भी knowledge नहीं है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप चाहें तो मेरे previous react native के tutorials देख सकते हैं, उसमें भी माने जिसमें हमने react native के concept को समझा था, तो आप चाहें तो इसको देख सकते हैं, तो आपको काफी आसानी होगी ये project को समझने के लिए, क्योंकि कुछ चीजे मैं पूरा in detail explain नहीं करूँगा, हम directly project base यहां पर देख रहे हैं, तो direct हम project के साथ में वो सारी चीजों को सीखेंगे, त पिर अगर आपको कोई other tutorial देखना है, तो वो भी देख सकते हैं, crash course भी देख सकते हैं, it's up to you, अभी हम क्या करेंगे, तोड़ा सा setup देख लेंगे, I know, सभी को पता है, setup कैसा होता, लेकिन फिर भी अगर जो beginner है, from the scratch देख रहा है, तो उसको setup भी हम बता देखेंगे, कैसे हम हमारी full stack application यहाँ पर create करने वाले है, तब तक आप क्या करें, यहाँ पर चैनल को subscribe करके रखें, और bell icon ज़रूर प्रेस करें, तो चलिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर react native को use करने वाले है, और जैसे आप इसकी official website पर आएंगे, reactnative.dev पर, तो कुछ इस तरीके से इसका interface आपको देखने मिलेंगा, get start पर click करिए, और जैसे आप यहाँ पर click करेंगे, तो दीखें, यहाँ पर, जैसे आपको application create करना ना, तो इसमें दो option आपके पास होते हैं, एक्सपो का use कर सकते हैं, यहाँ पिर react native CLI का आप यूज कर सकते हैं, जो भी react native की application है, एक्सप application रहेंगी उसको देखने के लिए, लेकिन एक्सपो क्या है, यह third party है, इसमें आपको काफी सारा code आपका आसान हो जाता है, इसके खुद के packages भी है, और इसकी एक application आती है Android और iOS के लिए, एक्सपो के नाम से, तो अगर आप वो download करेंगे, तो आप locally अपने phone में directly इसको test कर स सकते हैं, और जैसे आप एक्सपो की मदद से application create करेंगे और उसको run करेंगे, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, एक QR code इसमें मिलता है, इसको scan करिए, तो वो application आपके phone में open हो जाएंगी, कैसे होंगी हम आगे देखेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं reference के लिए आपको बता रहा लाओ, emulator में आपको बताऊंगा, तो emulator के लिए आप क्या करें, android studio को download करें, simply अगर आप google भी करेंगे तो आपको मिल जाएंगा, first page कुछ इस तरीके से आपको इस landing page पे लाके छोड़ देंगा, और यहाँ से आपको इसको download करना है, यहाँ पर हम इसके अंदर code नहीं लिख नहीं तो आप क्या कर सकते, expo की application अपने phone में download करिए, और जैसे हम इसको run करेंगे तो directly आप अपने, देखिए कुछ इस तरीके से आप इसको scan करेंगे, तो automatically आपके phone में application open हो जाती है, तो same virtual वाली भी, और आपके phone में जो open होंगे application वो दोनो same काम करेंगी, उसके बाद मे available है, macOS, windows, linux, तो जो भी आपका operating system है, उसके साफ साफ इसको download करिए और install कर दीजिए, उसके बाद में आपको थोड़ा सा configuration इसमें भी बता दूँगा, कैसे auto format करना है, कौन सा plugin आपको use करना है, तो वो सारी चीज़े में आपको start में बता दूँगा, ताकि हम speed से हमारा project create क क्या करेंगे, इसके बाद में node.js का use करने वाल है backend के लिए, तो आपको node.js को install भी करना है, अगर आप react भी use करते होंगे, तो node.js आपको download ही करना पड़ता है, क्योंकि जितनी भी dependencies है, वो node.js की मदद से हमारे पास download होती है, I hope आपको पता हूँगा, बहुत basic है, automatically operating system भी detect क कर लेता है, आपको इसकी official website पे जाना है, node.js.org, और यहां से आप LTS version डाउनलोड करें, current वाला मत करिए, इसमें latest features हो सकते हैं, लेकिन bugs भी रहते हैं, कभी कभार हमारी application इससे problem कर देती है, तो make sure आप LTS जो के stable version होता है, तो आप इसको download करिए, जैसे के मेरे case में मेरे पास करके बताता हूँ, node-v, और मेरे पास अभी version है, 18.15, तो at least यह वाला version आपके पास होना चाहिए, इसके साथ में आता है, node package manager, जिसे हम कहते है, npm, इसको भी आप search कर सकते है, npm-v, तो अभी मेरे पास version है, 9.5 का, तो आप क्या करें, पहले शुरू इसको download कर लें, installation बहुत simple है, next-next पर आपको click करना, देखें, software पूरा install करके मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि बहुत basic है, अगर आप full stack application create कर रहें, तो at least आपको इतना खुछ से आना चाहिए, उसके बाद में हम rest APIs के लिए express का use करेंगे, most stack ज़्यादा prefer होता है, अच के time पे, और node के साथ में most common य करेंगे, जिसकी मदद से हम database से, या फिर हमारी client की application के साथ में interaction कर पाएंगे, और database के लिए MongoDB यूज़ कर लेंगे, अगर आपको कोई other database यूज़ करना है, तो करिए, आपके ऊपर है, लेकिन मैं यहाँ पर MongoDB आपको बताने वाला हो, और अगर कोई requirement है, तो आप नीचे comment करें, देखते हैं, फिर कोशिश करेंगे, देखिए, सब कुछ अभी possible नहीं है, क्योंकि हमने थोड़ा सा react native देखा है, तो मैं कोशिश करता हूँ, इसमें context API के साथ में आपको project बताओ, क्योंकि मैं सोच रहा था, यहाँ पर हम क्या करेंगे, Redux के साथ में e-commerce का application देख ल फिर से आपको repeat करने की जरूरत है, क्योंकि mostly Redux यूज होता है, context API भी है, लेकिन Redux standard है, आपको हर company में Redux तो मिलने ही वाला है, तो हम भी try करेंगे, context API के साथ में यह project देख लेंगे, और next e-commerce application, Redux के साथ में देख लेंगे, फिर भी अकर आपको कुछ सवाल है, तो नीचे API में देखे या Redux में, क्योंकि context API और Redux सेम है, बस थोड़ा सा configuration इसमें अलग हो जाता है, context API by default जो है React के साथ में आती है, और Redux जो है third party उसको हमको download करना पड़ता है, और use करना पड़ता है, so I think इतना setup काफ ही है, फिलाल आप इतना setup करके रखिए, हम next क्या करेंगे, हमार पास client application भी है, और server application भी है, क्योंकि हम यहाँ पर full stack application देख रहे है, तो हम क्या करेंगे, उसके लिए new folder create करेंगे, और इसका नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैं लिख लेता हूँ, full stack react native dash app, तो इतना बड़ा मैंने नाम लिखा, आप कुछ भी लिख सकते हैं अ हमारे पास एक root में folder है, full stack react native app, इसके अंदर हम क्या करेंगे, दो new folder create करेंगे, और दो new folder क्या create करना, automatically हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर expo की application create करेंगे, तो उसका नाम हम client रख लेंगे, क्योंकि वो react native की application रहेंगी, उसके बाद में server के नाम से भी create करेंगे, जैसे कि server के क्लाइंगे, client भी create कर लेंगे, तो यहाँ पर क्या करना है, इस path को command prompt में, या फिर terminal में open करना है, मैं अभी windows पे हूँ, तो directly यहाँ पर cmd type करूँगा, तो automatically यह path command prompt में open हो जाएगा, और इसमें आपको क्या करना है, expo की application create करना है, तो इसके लिए simple command है, npx, और उसके okay, यहाँ पर space भी है, और npx के बाद में space देना है, उसके बाद में create expo app, उसके बाद में application करना, हमारे किसमें हम रखने वाले client, क्योंकि हम full stack application यहाँ पर बना रहे हैं, इसलिए हमने, जो हमारी mobile की application है, उसका नाम रखा है, client, इतना लिए अपर enterprise करी है, तो यहाँ पर first time आपको जब dependency के लिए push रखता है, तो आपको yes प्रेस करना है, उसके बाद में, dependencies यहाँ पर download होना start हो जाएंगी, देख सकते हैं, npm install command की मदद से, यहाँ पर सारे packages download होना start हो जाएंगे, और इसको download होने में 2-3 minute लगता है, depend करता है आपके internet connection के उपर, और अगर आप आपके पास बन जाएंगा, देख सकते हैं, client के नाम से, अब इसमें dependency download हो रही है, तो थोड़ा सा time लगेंगा, और जैसे यह download हो जाएंगा, तो इस folder को हम क्या करेंगे, visual studio code में open करेंगे, और इसमे code refactor भी कर लेंगे, और extension, और क्या settings आपको करना है, वो भी मैं start में बता आपके बाद में मुझे फिर से बताना ना पड़े, make sure carefully आप देखें, और यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा time लगता है, वेट करते हैं, इसके finish होने का, और यह जैसे download हो जाता है, तो मैं आपको जो इसको बता दे तो folder में, और पिर हम इसको visual studio code में open करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, सारी dependencies download होगी, अब इसको मैं cut कर देता हो, यहाँ पर देखिए, आप client folder को open करेंगे, तो यहाँ पर बहुत से folders और files आपके पास बन जाएंगे, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले client application देख लेंगे, उसके बाद में फिर server पर काम करेंगे, तो back आत हो, और दोनों folder कों क्या करेंगे, यहाँ पर visual studio code में open करेंगे, I hope आपने VS code को download कर लिया होगा, जैसे हैं download किया होगा, तो right click पर आपको option मिल जाएंगा, दिखिए, open with code, इस पर click करेंगे, automatically यह project आपका visual studio code में open हो जाएंगा, कुछ इस तरीके से, main एक server, और यह हमारी client की यह भी react native की application है, और इसको run भी कर सकते है, integrated terminal भी आपको मिलता है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से terminal open कर लेता हूँ, new terminal, और इस application को हम run कर देंगे साथ में, क्योंकि एक बार मैं आपको interface बता देता हूँ, first time मैं आपको कैसा look मिलता है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, य आपको सबसे पहले switch भी होना है, sorry, तो इसका भी आपको खास दियान रखना है, क्योंकि packages या फिर dependency हम जब भी download करेंगे, तो server की dependencies आपको server के folder में download करना है, और react native की जितनी भी रहेंगी, इसको आपको client में download करना है, तो switch कैसे होंगे, आपको लिखना है cd, फिर react में तो इसके लिए आपको लिखना है cd, client, इतना लिखके enterprise करिए, clear कर देते हैं इसको पहले शुरू, और यहाँ पे इसको run करेंगे बापस से npm start, तो यहाँ पे हमारी react native की application, expo की मदद से run होना start हो जाएंगी, और एक .expo का folder भी बन जाएंगा, और यहाँ पे अगर आप द यहाँ पे आपको मिल भी जाएंगा, metro bandar भी आप यहाँ से open कर सकते ब्राउजर में, लेकिन उसके जरूरत नहीं पड़ती, एक तो आप direct emulator का use करिए, या फिर इस QR code को scan करिए, और अपने जो भी play store है या फिर iOS store है, उसमें से expo की application को download करिए, वहाँ पे आपको जाएंग emulator का use करेंगे, लेकिन आप QR code से भी इसको कर सकते है, मेरा system उतना capable है, इसलिए मैं emulator का use कर रहा हूँ, अगर आपका system low है, तो फिर आप जाए, इस QR code को scan करिए, अपने phone में भी test करिए, कोई दिख रहती है, ठीक टाक काम करता है, कोई भी error उसमें भी आपको देखने नही मिलेंगा, तो यहां से मैं android studio open कर लेता हूँ, android studio, और यहां से सिर्फ हम virtual device open करेंगे, तो आपको दीखे, three dots पर click करना है, उसके बाद में यहां पर virtual device manager का option मिलेंगा, इस पर click करिए, और यहां पर आप कोई भी device को select कर सकते है, मेरे पास देखिए, pixel 3 is select है, और मैं इसी के सा इसके लिए आपको target करना है directly, तो आप लिख सकते है, या फिर search भी कर सकते है, आपको इसको download करना पड़ता है, मैं जो default आता है, उसी के साथ में continue करूँगा, और यहां से previous data मैं wipe कर देता हूँ, so wipe data, और play के button पे आपको click करना है, जैसे आप play पर click करेंगे, तो देखिए, यहां पर emulator start हो जाएंगा, कुछ इस तरीके से देखिए, phone आपको देखने मिलेंगा, और यहां पर यह load हो रहा है, उसके बाद में आपको इसको power up करना है, अब यह थोड़ा बहुत slow भी चलता है, तो इसका खास दियान रखना है, कभी कबार यह crash भी होता है, तो आपको restart भी करना पड़ता है, तो इस सारी चीजे मैं start में बता रहा हूँ, in case अगर आपके उसमें नहीं चलता है, कुछ चीजे सही से काम नहीं करती, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको restart भी कर सकते हैं, power on off कर सकते हैं, या पिर यह normal जैसे mobile में application को open और close करते हैं, same उसी तरीके से side में कर लेते हैं, और यह रहा VS code, इसको भी थोड़ा सा minimize कर लेते हैं, और side में कर लेते हैं, I hope आपको दिख रहा हूँगा, और यह device रहेंगा, कुछ इस तरीके से, थोड़ा सा hide हो रहा है, तो इसको adjust करते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, buttons की भी जरुरत नहीं है, तो यह not reload की functionality को activate कर लेंगे, यानि changes detect होते ही, हमारी application automatically reload हो जाएंगी, वरना हम manual भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, अब इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे scroll कर ये थोड़ा सा, और यहाँ पर आपको बहुत से option मिलेंगे, जैसे के हम यहाँ पर emulator use कर सकते है तो उसके लिए आपको A press करना है, और अगर आप Mac यूज कर रहे हैं, और अगर आप Mac यूज कर रहे हैं, तो फिर आपको Xcode का भी यहाँ पर option मिलेंगा, यानि iOS में open करने का option मिलेंगा, हमारे किस में दिखी है, सिरफ Android का option शोग कर रहा है, क्योंकि हमारे पास Macbook नहीं है, ह अगर आपको debugger open करना है, तो आप प्रेस कर सकते हैं, उसी तरीके से reload करना है application, को तो करेंगे press R, फिर toggle menu के लिए M, तो चलिए हम क्या करते हैं, इसको emulator में open कर लेंगे, तो यहाँ पर मैं A press करता हूँ, तो देखें, यहाँ पर opening का option मिलेंगा, और pixel 3A जो भी हमारे emulator device है open होगी, और यह project यहाँ पर install होना start हो जाएंगे, दीखें, यहाँ से clone होके, इस emulator में यह paste हो जाता है, और same application, अगर आप QR code scan करेंगे, तो same इसी तरीके से दोनों भी काम करता है, जैसे emulator में show कर रहा है, वैसे same आपके phone में भी show करेंगा, इस पर continue करें, और यहाँ से हम cut क कर देंगे इसको, और इसको भी थोड़ा से minimize कर देता हो, basic application का structure तो आपको बता होगा, कैसे काम करती है, react native के application, फिर भी मोटा मोटा में आपको बता देता हो, dot expo के file behind the scene, expo को काम करने के लिए जो है लगती है, तो इसमें भी हमको कुछ भी चेडशाड नहीं करना है, उसक में क्या होता है, जो भी application में images रहेंगी, videos, audios, जितना भी media है, आप यहां से इसको manage कर सकते हैं, जैसे के, splash screen है, तो जैसे application लोड होती है, तो तब यह splash screen यहां पर show करता है, तो आप इसको भी change कर सकते हैं, वोई भी आप एक image यहां पर add कर सकते हैं, और इसका rename कर दिए name splash. .png कर दीजिए उसको, और इसको delete करके उसको यहां पर paste कर दीजिए, तो सेम काम करेंगा, जैसे कि मैं हाँ पर rpress करता हूँ, तो दीखे, यह image है, तो यह splash screen, उसके बाद में हमारे पास है node modules का folder, क्योंकि obvious सी बात है, react के application है, तो जितनी भी dependencies रहेंगे, वो यहां पर node underscore modules के अंदर add हो जाती है, उसके बाद में git ignore की file, तो अगर आपको कुछ files या फिर अपने जो भी folder इसको github पर push नहीं कराना है, तो आप यहां पर उसको add कर सकते हैं, उसके बाद में app.js की main file, तो यह text लिखा हो आ रहे है, open up app.js, तो दीखे, यही file है, इसमें हम changes करके देख ल गया, तो इस तरीके से यह काम करता है, यानि बार-बार आपको application को restart करने की ज़ुरत नहीं पड़ती, बहुत से cases में करना पड़ता है, लेकिन normal case में आपको यह देखने नहीं मेलेंगा, जैसे आप ctrl s करेंगे, तो automatically changes detect होंगे, और application आपकी यहां पर reload हो जाएंगी, उसके यहां पर देखिए, splash screen की details है, तो यहां से आप splash screen को adjust कर सकते हैं, उसका background adjust कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहां पर इसका color change कर लो, इसको कर दूँ red, save कर लेता हूँ उसको, और उसके बाद में application को refresh कर लेता हूँ, तो देखिए, हमारा background जो है red हो गया, तो यह इस तरीके स यहां पास है babel configuration, क्योंकि react जो है babel पर काम करती है, इसलिए यहां पर babel की file हमको देखने मिलती है, package log json, यानि dependencies का version यहां पर maintain होता है, उसके बाद में हमारे पास एक package json की file, जो के हमारा main package maintain करती है, इसके अंदर देखिए dependencies है, कौन सा package आपके application में install है, तो आप यहां पर check कर सकते हैं, और जो भी आप third party packages install करेंगे, तो वो भी यहां पर आप add कर सकते हैं, और directly आप dev dependencies भी add कर सकते हैं, क्या होता, I hope आपको पता होगा, development के time पर अगर आपको चाहिए, तो आप यहां पर as a dev dependencies भी packages को download करके use कर सकते हैं, उसके बाद में script है, यानि application को कैसे run कर आना है, जैसे के हमने लिखा था npm start, तो उससे क्या हुआ, expo की command run हुई, कौन सी वाली यह देखें, expo start की command run हो गई, उसके बाद में अगर आपको specific android के लिए start करना है, तो यह वाली command भी आप add कर सकते हैं, npm run android, तो automatically android में run होगा, उसके बाद में iOS और web, उसके बाद में application application का नाम, version और भी कुछ आपको इसके अंदर setup करना है, तो कर सकते हैं, देखेंगे हम time के हिसाब से, directly changes करेंगे, तो कुछ भी आपके पल्ले नहीं पड़ेंगा, यसे लिए जो है, जितना require है, उतना ही मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, तो यह हो गया basic setup, अब visual studio code को setup मैं यहाँ पर बता देता हूँ, क्या क्या चीज़े हम यूज करेंगे, पहले शुरू आप extension में आए, और यहाँ पर आपको search करना है, es7 plus, इतना लिखके आप search करेंगे, तो आपको एक extension मिलेंगा, es7 react slash, मैं इसको बढ़ा कर देता हूँ, es7 plus react redux, react native snippet, तो आपको इसको download करना है, तो इससे हमको बहुत से shortcut मिल जाते है, काफी हमारा time बचता है, यानि पुरा code हमको लिखने की ज़रुत नहीं पड़ती, pre-built हमको यहाँ पर skeleton मिल जाता है, उसके बाद में हम क्या करेंगे, auto import का भी use करेंगे, so यहाँ पर search करें, auto import, यह वाला plugin हम use करेंगे, तो जैसे हम कुछ भी type करेंगे, तो अच्छा intelligence हमको मिलता है, और हमारी file automatically import हो जाती है, कैसे होंगी वो आगे देखेंगे, लेकिन आप इसको install करके रखेंगे, उसके बाद में फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पर pre-tier का भी use करेंगे, so by default तो आता है pre-tier, I don't think बताने की रहता है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, देखें, pre-tier code formatter, इसको भी आप install करके रखें, इससे भी हमारा काम आसान हो जाता है, और क्या कर सकते हैं, इसमें I think इतना काफी है, उसके बाद में देखें, यहाँ पर gear का icon है, यानि setting का option है, देखें, manage लिखा हुआ है, इ इससे क्या होँगा, जैसे आप control as press करेंगे, तो automatically आपका code format हो जाएगा, अगर आपको यह functionality नहीं चाहिए, manual आपको save करना है, file को format करना है, तब भी आप कर सकते हैं, कैसा करेंगे, right click करिए, उतना file select करिए, और उसके बाद में देखें, format document का option मिलता है, इस पर click करेंगे, तो same functionality काम करता है, तो आपको जैसे भी अच्छा लगा, तो आपने हिसाफ से आप उसको adjust करिए, मेरे case में देखें, मेरे पास format on save है, यानि कि एगर मैं file को save करूँगा, तो automatically मेरा code format हो जाता है, तो in case मैं कुछ भी type करूँगा, और वो automatically format हो जाएगा, तो समझ जाएगे कि मैंने control S प्रेस किया हुआ है, formatter की मदद से मेरा code automatically format हो गया, तो यही थे basic setup, I hope इतने सारे setup आप करके रखेंगे, next हम क्या करेंगे, direct हमारे project के main part पर काम करेंगे, हम authentication से start करेंगे, फिर उसके बाद में देखेंगे क्या बनाना है, तो उसके हसाफ से पिर आगे screens या पिर ज करेंगे, यहाँ पर components और हमारे screen create करेंगे, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले client directory के अंदर, यानि आपकी जो react native की application है, उसमें आपको दो folders create करने है, first हम क्या करेंगे, components के नाम से एक folder बनाएंगे, जिसमें हम हमारे reusable components को create करेंगे, तो यह मुसी तरीके से आप मैं new folder इसमें बना लेता हूँ, auth, और इस auth के अंदर हम क्या करेंगे, एक new file बनाएंगे, register के नाम से, register.chairs, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको functional component बना देंगे, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर type करना है, rnfe, I hope आपने react native का extension डाउनलोड करके रखाऊंगे, जो मैंने आपको previous video में बताया था, तो अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए, suggestion show करेंगा, rnfe, इस पर click करें, automatically skeleton create हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, और इसको हम क्या करेंगे, app.js में add कर देंगे, और इसको minimize कर देता हूँ, यहाँ पर हम क्या करेंगे, पूरा view remove कर लेंगे अब इसकी जरुरत नहीं, बाद में हम इसको navigation component से replace कर लेंगे, अभी हमको सिर्फ register चाहिए, तो आप यहाँ पर लिखेंगे register, देखिए, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, component automatically import हो जाएंगा, self close कर देंगे इसको, और साथी में styling हमको नहीं चाहिए, तो यहाँ से इसको remove कर ले लेंगे, और simple अभी हमारे पास एक register कर text है, तो इसमें हम क्या करेंगे, form को create करेंगे, और एक title भी हम add करेंगे, जैसे कि register तो already यहाँ पर आ रहा है ना, by default, तो इसको exit रखेंगे, इसके लिए मैं classes भी बनाते चलता हूँ, तो style sheet को आप top पे import करें, यहाँ पे हम इसके लिए हमको एक variable बनाना पड़ता है, const style equal to, फिर style sheet की मदद से हम क्या करेंगे, इसके अंदर हमको create का function मिलता है, इसको call करेंगे, और इसके अंदर हम objects बना सकते है, सबसे पहले container बनाएंगे, container और इसमें मैं कर देता हूँ, flex of one, तो सब कुछ center में यहाँ पर हो जाए simple आपको style लिखना है, इसके बाद में फिर curly braces, फिर styles का object आपने बनाया है, उसके अंदर आपके पास है container की class, save कर लेते हैं इसको, यहाँ पर सब कुछ center में align हो चुका है, देख सकते हैं, register कुछ इस तरीके से आ रहा है, और इसमें margin भी add कर देता हूँ है, horizontally, margin, horizontal, इसको 20 कर center align हो चुका है, इसके बाद में क्या करेंगे, जो भी title है उसको target कर लेंगे, और जो भी content इसको भी आप center में कर सकते हैं, तो बाद में देखेंगे उसको, यह दिकत नहीं है, यह जो text है, इसको हम as a title डिस्पले करा देंगे, तो उसके लिए भी आप एक class बना सकते है, title, औ इसको मैं कर देता हो, page title, जादा relatable नाम रहेंगा, तो यहां पर हम लिखेंगे, page title, इसमें इसका font size हम change कर देंगे, इसको कर देता हो, 40, इसके बाद में font way, और इसको हम कर देंगे, bold, text align कर देंगे हम, center में, तो यहां पर आप लिखेंगे, text align of center, save कर लेते हैं इसको, और इ कुछ इस तरीके से आपको यह center align भी देखने मिलेंगा, और इसमें background color भी add कर सकते हैं, इनकेस अगर देखना है न, यहां पर background color add कर देंगे, और इसमें hex color में add कर देता हो, जैसे के even d5 c9, save कर लेते हैं इसको, तो कुछ इस तरीके से light color हम को देखने मिलेंगा, और जो के ठ dash one e double two two five, save, तो कुछ light color हम को यहां पर देखने मिलेंगा, आप color कोई भी अपने हैसाब से use कर सकते हैं, मैं यहां पर random colors use कर रहा हूँ, तो दीखें, यहां पर basic हमारा title बन चुका है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और text add कर देंगे, यहां पर मैं लिखता हूँ text, औ तो दीखें, और पर उसके बाद में यहां पर text input का आप कुछ इस तरीके से इस्तिमाल कर सकते हैं, इसको भी आप style कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहां पर इसको एक view के अंदर wrap कर लेंगे, so view, और इस view को क्या करता हूँ, मैं यहां पर inline style देता हूँ, आप inline style भी use कर देना, इसलिए, inline style का मैं यहां पर use कर रहा हूँ, और इसको कर देंगे, margin, vertical, और इसमें 20 add कर देता हूँ, और यह जो भी input box है, इसको इसके अंदर हम add कर देंगे, यहां से cut करके paste, save कर लेते हैं इसको, और इसको horizontal कर लेते हैं, vertical तो top bottom रहेंगे, so इसको हम कर देंगे, margin, horizontal, save, तो दीखें, side by side थोड़ा सम को, इसमें spacing भी देखने मिलेंगा, अब इस input को भी आप style कर सकते हैं, कैसे करेंगे, नीचे आप क्या करें, एक class बना दे, input box के नाम से मैं बना लेता हूँ, input box, इसमें इसकी height set कर देंगे, height of 40, enough रहेंगा इस तिंग, और थोड़ा सा margin bottom हम यहाँ पर multiple input box use करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर हम margin bottom भी दे देंगे, और इसका background color में white कर लेता हूँ, तो यहाँ पर simple hash color use कर सकते हैं, hex color use कर सकते हैं, six time app, यानि इसका मतलब होता है white, save कर लेते हैं इसको, और एक बार apply करके check कर लेते हैं, कैसा दिख रहा है, तो इस input title पर हम क्या करेंगे, इसको apply कर देंगे, यहाँ पर लिखेंगे style.input box, save, तो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, और इसको थोड़ा सा border radius भी दे देता हूँ, तो यहाँ पर लिखेंगे border radius, इसको कर देंगे 10, save, तो थोड़ा सा rounded हो गया, उसके बाद में थोड़ा हम margin और add कर देता हूँ, margin top, इसको कर देंगे 10 enough रहेंगा, save, बिल्कुल 10 ठीक है, और यह जो title है, margin bottom हम add कर देंगे, margin bottom of 20, थोड़ा सा space हमको ज्यादा इसमें देखने मिलेंगा, input में आप क्या कर देंगे, इसका color भी change कर देंगे, जो भी यहाँ पर टाइप करेंगे, तब देंगे, 10 ठीक रहेंगा, 10 कर देते हैं, save, अभी check कर देंगे, तो देखें, थोड़ा सा space हमको start में मिलेंगा, उसके बाद में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर color act कर सकते हैं, color act value में यहाँ पर again use कर रहा हूँ, और इसमें हम use करेंगे, af 9f 85, save कर लेते हैं, तो थोड़ा स उसके साथ में यह match होना start हो जाएगा, और ठीक टाक लग रहा है, तो इसी तरीके से अब हमको क्या करना है, बाखी की fields भी create करना है, तो इसी को आप क्या कर सकते हैं, copy, paste, paste, name के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर email add करेंगे, और फिर इसके बाद में password, save कर लेते हैं, त paste किया है, लेकिन यह अच्छी practice नहीं है, अगर हमको एक input जो है multiple components में, या फिर multiple times copy paste करना है, तो आप उसको reusable component में भी convert कर सकते हैं, कैसे करेंगे, अभी हमारे पास register page है, इसके बाद में हमको login page भी create करना है, तो इसमें भी same input हमको लगेंगा, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको reusable component बना सकते हैं, और इसको simply call करके, इसके अंदर जो भी attributes या फिर properties उसको access कर सकते हैं, तो next हम क्या करेंगे, reusable input का component create करेंगे, और फिर उसकी मदद से directly जो है, जो जो चीज़े हमको चाहिए, यानि register में हो सकता है, name चाहिए, अब देखिए email का type अलग है, password में हमको इसको secure भ specific, वहाँ पर assign कर सकते हैं, और वो परावर्ज से काम करेंगा, जैसे आप regular में use करते हैं, ना components को, same उसी तरीके से काम करता है, तो next हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा breakdown कर लेंगे, और इसका reusable component create कर लेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यह जो भी input box है अपने पास, इसको हम क्या करेंगे, reusable component में convert कर देंगे, जैसे कि अभी हमने manual copy paste किया था, इसके बतले हम क्या करेंगे, इसको एक reusable component में convert करेंगे, और इसको फिर login में भी हम use कर सकते हैं, यहाँ पर हमको manual जी इसको बताना पढ़ रहा है कि किसलिए हम इसको use कर रहे हैं, तो इसके बतले ह हम क्या कर सकते है एक new reusable component create कर सकते हैं तो components के अंदर एक new folder में create करता हूँ forms के नाम से तो यहां पर मैंने लिखा forms और इस forms के अंदर हम क्या करेंगे एक new file create करेंगे और इसका नाम में रखता हूँ input box आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं make sure और relatable नाम लिखें तो आपको समझने में भी आसानी होंगी और इसको हम क्या करेंगे functional component बना देंगे so react native functional component with export rn fe इतना लिखके आप enterprise करें तो दीखें automatically हमारे पास skeleton इसका बन चुका है save कर लेते हैं इसको save करने के बाद हम क्या करेंगे दीखें हमको यहां पर text और input field चाहिए तो इसको हम क्या करेंगे copy करेंगे और उसके बाद में यहां पर इस text के बदले paste कर देंगे साथी में हमको style भी चाहिए तो style भी आप copy paste कर सकते हैं यह जो भी style का object है आप क्या करें पूरा का पूरा copy करिए इसमें सरफ हमको input box की styling चाहिए तो उतना part हम रखेंगे बागी remove कर लेंगे पहले शुरूई यहां पर में paste करता हूँ और फिर यहां से title और container को remove कर लेता हूँ save तरफ input box की styling है भी अपने पास क्योंकि यहां पर हमने इसको apply करके रखा है और इसका import statement भी आप add करें जैसे कि यहां पर आपको लिखना है text input और उसके बाद में style sheet क्योंकि हमने यहां पर styling भी यूज किया हुआ है इसलिए हमको style sheet भी import करना है save कर लेते हैं इसको अब इसको हम क्या करेंगे register में use करेंगे जैसे कि यहां पर manually हमने type किया था न तो इन सबको मैं क्या करता हूँ remove कर लेता हूँ इसके बतले हम क्या करेंगे simple input box का use करेंगे देखे suggestion शो करेंगा इस पर click करिए component automatically यहां पर import हो जाएंगा कुछ इस तरीके से self close tag कर देंगे save जैसे हमने save किया तो देखिए name बराबर से शोग कर रहा है इसी को आप multiple time copy कर सकते हैं और कोई भी component में या फिर screen में यूज कर सकते हैं जैसे कि इसको copy paste कर लेता हूँ मैं तीन time मैंने copy paste किया और अभी जैसे मैं copy paste कर रहा हूँ तो इसमें name, name, name यानि तीनों field में जो है name आ रहा है अब इसको भी हमको क्या करना है dynamically assign करना है तो हम क्या कर सकते हैं इसके साथ में prop भेज सकते हैं और prop को हम क्या करेंगे फिर इस component में access करेंगे तो यहां पर मैं name add कर देता हूँ ज्यादा relatable नाम रहेंगा समझ में भी हमको अच्छे से आएगा और सभी में आप इसको copy paste कर सकते हैं यहां से मैंने इसको copy किया और पिर इसको paste कर दिया सभी में name के बाद में हम यहां पर करेंगे email और last वाला रहेंगा password के लिए तो हमने यहां पर इसको password कर दि दिया हैं कुछ इस तरीके से अगर आप लिखेंगे prop और फिर इसके बाद में आप chain कर सकते हैं चेन का मतलब क्या है कि आप तो dot लगाना पड़ता है जैसे के prop dot फिर उसके बाद में हमने इसका नाम लिखा था इसका नाम लिखा था input title तो कुछ इस तरीके से हमको add करना करेंगे यहां पर receive करेंगे तो यहां पर यह destructure हो गया save कर लेते हैं इसको अभी भी यह effect नहीं करेंगा क्योंकि हमको इसको बताना पड़ता है कि कहां पर आपको इसको use करना है तो इस name के बदले हम क्या करेंगे यहां पर input title का use करेंगे तो यहां पर opening और closing curly presses save तो देखें इसका type email है फिर password है तो password अगर मैं अभी type करूँ ना to visible है तो हमको इसको भी height करना है अब normal हम web में क्या करते थे इसका type बता देते थे password और यहां पर value assign हो जाती थी लेकिन react native में ऐसा नहीं है इसमें दूसरे props हमको मिलते हैं कौन-कौन से props मिलते हैं अगर आपको check करना है त इसको पहले शुरू जो है ना multiline कर दें ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे और यहां पर एक और problem क्या है कि देखिए name में तो हमको चाहिए visibility यानि हमको text दिखाना है email में भी हमको दिखाना है लेकिन password में नहीं दिखाना है तो हमको यहां पर condition का इस्तिमाल करना सबसे पहले हम क्या करेंगे देखिए autocorrect जो भी है इसको हम क्या करेंगे यहां पर fault कर देंगे by default क्योंकि हमको autocorrect नहीं चाहिए अगर मानली ची मैं type कर रहा हूँ और autocorrect में कुछ और add हो जाए तो फिर वो तो issue हो जाएंगा इसलिए मैंने यहां पर autocorrect को off कर दिया उसक के time पर name, email के time पर email और password के time पर हम इसका password type बताएंगे और इसको हम क्या करेंगे as a prop receive कर लेंगे तो same नाम से मैं prop बना लेता हूँ keyboard type और इसको हम जहां पर भी use करेंगे तो उसके साथ में pass करा देंगे और साथ ही मैं आप autocomplete का use कर सकते हैं तो autocomplete का भी हमको एक property मिलता है और इसमें भी हम क्या करेंगे इसको dynamic कर लेंगे और यहां पर आप लिखेंगे autocomplete और यहां पर मैं इसको pass करा देता हूँ autocomplete को भी हम क्या करेंगे as a prop receive करेंगे तो यहां पर इसको destructure कर लें keyboard type को भी आप क्या करें यहां पर destructure कर लें तो तीनों को हमने यहां पर destructure कर ल तो dynamic कैसे करेंगे, simply हम क्या करेंगे, as a prop इसको भी receive करेंगे, same नाम से हम receive करेंगे, ताकि अच्छे से हमको समझ में आए, और by default इसको क्या करेंगे, prop के अंदर false कर देंगे, क्योंकि हमको सरफ password को height करना है, इसलिए हम क्या करेंगे इसको, password पर true कर देंगे, इसकी condition को, तो as a prop में आप क्या करेंगे, इसको paste कर लें, इसके बाद में आप directly इसमें भी assignment operator इस्तमाल कर सकते हैं, और boolean है तो directly भी आप लिख सकते हैं, और initial time पर हम इसको कर देंगे false, save कर लेते हैं इसको, तोड़ा auto format में कुछ इस तरीके से आपको props दिखाई देंगे, तो यहां पर हमारा reusable component तैयार है, अभी हमको इसको use करना है, क्योंकि देखे, हमने यहां पर बता तो दिया है इसको, कि हमको keyword type मिलने वाला है as a prop, auto complete as a prop मिलेंगा, same, उसे तरीके से secure text entry भी हमको मिलने वाली है, तो यह कहां पर आप use करेंगे, बहुत simple है, register के अंदर जाएंगे, और यहां पर हम क्या करेंगे, input को multi-line कर देंगे, एक में add करेंगे, बाकि में copy paste भी कर सकते हैं, यहां पर आप क्या करेंगे, same, जो value आपने यहां पर use की है न, वही value को हमको add करना है, क्योंकि as a prop भी हमने, वहां पर same चीज पास की है, जैसे के name में हम क्या करेंगे, यहां पर keyboard type बता देंगे, तो यहां पर assignment operator, और I don't think name में ज़रुत है, मैं name में से remove कर लेता हूँ, क्योंकि name में तो कुछ भी pass करानी की ज़रुत नहीं, email में हम इसका type बता सकते हैं, ताकि अच्छे से validation भी performa, तो यहां पर हम क्या करेंगे, इसके अंदर बता देंगे, एकबर secure वाला option हम यहां पर add कर देंगे, तो यहां पर आप क्या करें, password के अंदर हम लिखेंगे secure text entry, और इसको कर देंगे true, इतना पहले save करके check कर लेते हैं, और application को refresh कर लेंगे एकबर, आर प्रेस करें, application हमारी reload हो जाएंगी, और इसके बाद में password में कुछ value उसको add करेंगे, तो दीखिए, यहां पर हमारा जो भी input text है वो यहां पर hide हो रहा है, कुछ dot dot के form में हमको देखने मिल रहा है, तो इससे थोड़ा सा secure हो जाता है हमारा password, और हम क्या कर सकते हैं, इसमें auto complete है ना, तो इससे क्या होँगा, जैसे के मान लीजिए मैंने email लिखा, तो email का suggestion आपको देखने मिलेंगा, उसी तरीके से अगर password का है, तो फिर आप password का auto complete add कर सकते हैं, इनके से अगर आपके पास email और password save है ना, तो फिर वो automatically यहां पर आपको suggestion चो करेंगा, उस पर click करेंगे, automatically फिर वो assign हो जाएंगा, यहां पर हम password के लिए भी add कर देंगे, तो यहां पर मैंने लिखा password, save, और email पर click करूँगा, तो यहां पर अगर आपके पास option है, अभी हमारे case में तो fresh application है, अगर आप इसको mobile में test करेंगे, तो वहां पर आपके पास option शो करेंगा, वहां से आप directly email और password को add कर सकते हैं, तो यहां पर हमारा basic form create हो चुका है register के लिए, इसमें हम क्या करेंगे, अब state का भी इस्तेमाल करेंगे, अब state को हमको क्या करना है, यहां पर name से, email से और password से fulfill कराना है, अब आप इसमें object भी बना सकते हैं, या पर सबके लिए जो है separate state भी आप create कर सकते हैं, separate state तो बहुत simple है, हम क्या करेंगे, यहां पर separate state देख लेंगे, so react के बाद मैं आप क्या करें, यहां पर use state हो का सिर्माल करें, और इसके मदद से हम क्या करते हैं, state create करते हैं, state क्या करता है, container का काम करता है, और इसके अंदर हम क्या करते हैं, variable बनाते हैं, जिसमें हमको getter और setter function मिलता है, जैसे कि name, set name, equal to use state, और initial time पर इसको empty string कर देंगे, सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहां पर email के लिए create करेंगे, email, set email, set email, equal to use state, initially empty string, उसके बाद में है password, तो यहां पर हम password भी add कर देंगे, const password, set password, equal to use state, initially इसको भी empty string कर देंगे, अब इसको हमको bind करना है, तो bind के लिए हम क्या करेंगे यहां पर, सेम नाम से इसको bind कर सकते हैं, जैसे के देखिए, input हम कैसे लिखते हैं, यानि input box को हम value कैसे assign करते हैं, उसके लिए value का property यूज करते हैं, और उसके अंदर जो भी event है, जैसे के इसके on change पर, इसमें कुछ भी type होता न, उसको हम कहते है on change text, तो इस event पर हम क्या करेंगे, setter function का इस्तेमाल करेंगे, तो आप क्या करें, यहाँ पर value को pass करा दे, पहले शुरू मैं name में pass करा देता हूँ, यह रहा हमारा name, इसके अंदर हम क्या करेंगे, value को pass करा देंगे, value name pass करा देंगे, तो इसे तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर set value का option add कर देंगे और उसके अंदर हम क्या करेंगे set name को pass करा देंगे अब हमारे पास है email so यहाँ पर आप again value का इस्तेमाल करेंगे value और उसके अंदर हम email की state को pass करा देंगे उसी तरीके से set value का इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर फिर set email function को यहाँ पर add कर देंगे जो कि हमको state के साथ में मिलता है getter or setter function again हमको क्या करना है password भी यहाँ पर pass कराना है तो यहाँ पर password की state हम pass करा देंगे same उसी तरीके से set value को भी हम यहाँ पर pass करा देंगे और इसके अंदर setter function set password save कर लेते हैं इसको और नीचे हम देख भी लेंगे कि actual में दिखता है या नी तो इस view के बाद में text में add कर देता हूँ और इसके अंदर हम क्या करेंगे curly braces will json.stringify क्योंकि string में हमको दिखाना पड़ता है इसलिए हम क्या करेंगे stringify function का इस्तेमाल कर लेंगे और इसके अंदर name, email और जो भी password है उसको यहाँ पर display कराएंगे तो आप लेखेंगे password और इसको थोड़ा सब beautify करने के लिए values को null और four कर देंगे तो यह थोड़ा सब pretty format में हमको नज़र आएंगा save, initial time पर देखें name कुछ भी नहीं है और अगर मैं इसमें type करूँगा तब भी जो है इसमें कुछ भी values detect नहीं हो रही है तो हमको क्या करना है यहाँ पर यह जो भी values type हो रही है उसको यहाँ पर assign करना है क्योंकि जब state के अंदर values assign होंगी तब ही हम जो है वो response को आगे भीज पाएंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है जैसे हमने यहाँ पर value को add किया as a prop हमने add किया all set value भी है तो उसको हम क्या करेंगे फिर d structure भी कर लेंगे input box के अंदर तो यहाँ पर लिखें आप क्या करें सबसे पहले value prop को add कर दें उसके बाद में हमारे पास है set value इसके अंदर हम क्या करेंगे इंपले बहुत value के अंदर हम क्या करेंगे dynamic value add कर देंगे तो यहां पर आप लिखें value के अंदर value और इसके बाद में हमारे पास होता है on change text जो के handler है इसके अंदर हम क्या करेंगे inline arrow function का इस्तेमाल करेंगे और फिर set कर देंगे value को किसे देखें यह function जो हमको simple text return करेंगा यानि जो भी इसके अंदर type हो रहा है वो value हमको assign होंगी as a callback के अंदर और उसको हम क्या कर सकते हैं set कर सकते हैं तो directly आप क्या करें set value के अंदर इसको pass करा दें save कर लेते हैं इसको अब अगर मैं इसमें कुछ भी type करूंगा तो देखें value हमारी state के अंदर store हो रही है देख सकते हैं यहाँ पर मैं कुछ भी values type कर रहा हूँ तो actual में हमारे पास data है अब इस data को आप जहें back end पे यानि server पर भेज सकते हैं और इस user को register करा सकते हैं तो उसक हम क्या करेंगे next video में देख लेंगे और reusable button भी हम create कर सकते हैं तो देखेंगे वो भी कैसे create करते हैं next video में अब हम क्या करेंगे यहाँ पर button create करेंगे जिसके मदद से जो भी form का data रहेंगा उसको हम server पर भेज़ पाएं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं डिरेकली इस register के अंदर ही button बना सकते हैं या फिर आप एक reusable component बना सकते button के लिए जैसे हमने input box के नाम से reusable input box create किया सेम उसी इस तरीके से आप जाए button भी reusable बना सकते हैं तो हम क्या करेंगे directly button को भी reusable बना लेंगे इस components के अंदर जो भी हमारे पास form है छोड़ा साइड में कर लेता हूं इस form के अंदर हम क्या करेंगे एक new file बनाएंगे जैसे के हमारे case में भी input box है तिम उसी तरीके से हम क्या करेंगे एक submit button बना लेंगे so submit button.chars और spelling mistake है इसमें इसको rename कर लेते हैं पहले शुरू वरना बाद में problem देंगा so rename और इस यू को जो है lower case में कर लेंगे इसको भी हम क्या करेंगे functional component बना देंगे rnft react native functional component with export save कर लेते हैं पहले शुरू और इसको साथ में यहां पर मैं assign भी कर देता ह हो ताकि हमको current में values मिलती रहा है यानि यह जो output है उसमें हमको values देखने मिले और साथी में इस text को हम क्या करेंगे comment out कर लेंगे इसकी जरूरत नहीं है भी आप चाहिए तो इसको delete भी कर सकते हैं मगर reference के लिए मैं add कर रहा हूँ और यहां पर हम क्या करेंगे इसके नीचे directly लिए submit button को add करेंगे submit button देखें यहां पर आपको suggestion शो करेंगा और हां component का नाम हमने change नहीं किया देख सकते हां इसको भी आप पहले शुरू change कर ले इसको भी lower case में कर ले मेरे case में जाए spelling mistake है आपकी case में नहीं होगी तो directly आपको अच्छा suggestion मिलेंगा save कर लेते हैं इसको और चलते हैं वापस register page में और यहां पर control space तो देखें यहां पर अब आपको सही से option शो करेंगा submit button make sure इसको import भी करिए मेरे case में auto import हो जाता है मैंने start में आपको auto import का extension भी बताया था इन case नहीं हो रहा है आपकी case में तो इस तरीके से आप manually इसको import करें save कर लेंगे इसको तो यहां पर देखिए submit button करके show कर ला है इसमें अभी हमको काम करना है अब देखिए button में एक problem क्या होती है जो normal हम button use करेंगे ना react native में तो वो सही से काम नहीं करता है यानि इस पर अग लिखें touchable opacity और यहां से मैं view को remove कर लेता हूँ क्योंकि हम reusable component बना रहें और इसमें हमको view की ज़रूत नहीं है directly भी हम touchable opacity का इस्तेमाल कर सकते हैं opening और closing tag इसके अंदर आप normal text add कर सकते हैं और इसको जो भी आपको नाम देना है आप दे सकते हैं जैसे कि हम क्या करेंगी यहा बना कि देख लेंगे फिर इसको reusable बना लेंगे तो इसमें मैं इसका नाम रखता हूँ submit सेव कर लेते हैं इसको तो देखें यहाँ पर submit show करेंगा बस आप क्या करेंगे application को refresh कर लें component का issue आ रहा है ठीक है तो imports में issue हो सकता है register के अंदर देख लेंगे submit button अच्छा देखें य normal कर देंगे save और इसको reload कर देता हूँ मैं तो फिर से application हमारी यहाँ पर reload हो रही है और अब हमको सही से correct value यहाँ पर देखने मिल रही है तो दीखिए यहाँ पर rename किया न हमने import और export में हमारे पास issue आ गया तो अब हमने इसको fix कर लिए चलते वापक submit button में और इसमें हम क्या करेंगे थोड़ी सी styling add कर देंगे पहले शुरू so style sheet को आप सबसे पहले import कर दें तो यहाँ पर मैं लिखता हू style sheet और नीचे इसका object बना लेंगे const styles equal to stylesheet.create function और इसके अंदर हम क्या करेंगे इसका नाम कुछ भी लिख सकता है जैसे कि मैं same नाम रखता हूँ submit button के नाम से और इसमें हम क्या करेंगे इसका background color यहाँ पर change कर लेंगे और इसके लिए मैं hex color use कर रहा हूँ hash 1e 2225 save कर लेते हैं और पहले शुरू इस पर assign कर लेंगे तो इस touchable opacity पर आप क्या करें सबसे पहले submit button की class को add कर दें तो यहाँ पर लिखेंगे style और इस style के अंदर हम क्या करें से submit button को pass करा देंगे तो आप लिखेंगे submit btn और style sheet ही है यह यह है style ओके जो variable हमने नीचे बनाया है उसको आपको pass कराना है तो यहाँ पर लिखेंगे style.submit button save तो देखे background color यहाँ पर change हो गया और भी styling के इसमें ज़रुआद है height add कर सकते है height 50 करके देख लेते हैं so 50 ठीक ठ दिखेंगे margin horizontal और इसको कर देंगे 10 save 10 ठीक है मेरे साब से या फिर 20 कर लेते हैं 20 save अब ठीक है या फिर 25 कर लेते है 25 और इसको rounded भी कर लेंगे तो border radius में add कर देता हूं border radius इसको कर देंगे 80 save और जो भी content इसको justify कर देता हूं मैं justify content enter save तो सब कुछ center में हो जाएंगा और text align हम center में कर देंगे text को मैं नीचे बाद में target कर देता हूं अभी के लिए इतना काफी है और bottom से थोड़ा सा margin भी दे देंगे start में ताकि इसके नीचे अगर कोई भी button add होना तो इसके साथ में चिपक करना है to margin bottom और इसको कर देंगे 20 save तो यह होगे हमारा opacity के लिए अब हम क्य क्या करेंगे text के लिए भी बना लेंगे तो इसके लिए मैं क्या करता हूं यहां पर एक और class बना देता हूं class के लिए यह फिर object तेम बात है और इसको हम कर देंगे button कर text so btn text इसका color हम change कर लेंगे इसको कर देता हूं मैं white color so hash ffffff और इसके बाद में क्या करेंगे यहां पर text को align कर देंगे text align इसको कर देंगे center में save करके पहले apply कर लेंगे इस text के ओपर आप क्या करें style को add कर दें style फिर styles की मदद से हम क्या करेंगे यहां पर जो भी हमने button text बनाया उस class को apply कर देंगे save तो देखे कुछ इस तरीके से यह show करेंगा इसका font size change कर सकते है और इसको क कर देंगे हम 400 I think enough है save और ठीक टाक लग रहा है देख सकते हैं तो कुछ इस तरीके से आप reusable submit button बना सकते हैं अब next हम क्या करेंगे यहां पर इसके function पर काम करेंगे अब function क्या रहेंगा देखे जो भी values है अपने पास अब यह button हमने बना लिया यह होगा normal button इसके अंदर जो इसको हम क्या कर सकते हैं handle कर सकते हैं और handle करने के लिए हमको state लगेंगा जो कि already अपने पास है देख सकते हैं यह हमारे पास state है इसके अंदर हम क्या करेंगे एक और state create करेंगे loading के लिए so loading set loading equal to use state और initially इसको कर देंगे false तो इसके मदब से आप जहें loading spinner या फिर text show करा सकते ह भी थोड़ी देर में हम देखेंगे यह जो button है इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं function बना सकते हैं और उसको assign कर सकते हैं कैसे करेंगे हम क्या करेंगे as a prop receive करेंगे function को और उस function का नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं जैसे कि हम क्या करेंगे यहाँ पे लिखेंगे handle submit function और यह जो copy करेंगे और इस text के बदले जो submit हमने लिखा था ना इसके बदले यहाँ पर paste कर लेंगे और यह array में हो गया सो इसको आप क्या करें पहले शुरूँ यह button title यहाँ पर add कर लेंगे save कर लेते हैं इसको तो अभी कोई भी text हमको show नहीं करेंगा अभी हमको register के अंदर यहाँ पर इसको pass कराना है तो आप लिखेंगे btn title और इसके अंदर आप कोई भी title add कर सकते हैं जैसे कि यह register के लिए हैं तो हम लिखेंगे register तो बराबर से यहाँ पर register show करेंगा और क्या कर सकते हैं reusable में तो I think इतना काफी है और loading की state भी आप यहाँ पर बना सकते हैं तो loading के बेस पर हम क्या करेंगे इसका text change करेंगे और मैं यहाँ पर लिखता हूँ loading और यह जो text है ना इसको loading के बेस पर कर लेंगे हैं तो मैं पहले शुरूँ इसको dynamic कर देता हूँ multiline कर देता हूँ और इसमें हम क्या करेंगे पहले शुरू loading चेक करेंगे अगर loading है तब क्या करो यहाँ पर please wait वाला text प्लीज वेट वाला टेक्स्ट प्लीज वेट शोग करो अगर loading नहीं है तब क्या करो यहाँ पर जो भी submit बटन का title है वो display करा दो save तो देखें initial time पर हमारे पास अभी loading false है अगर मैं register में जाके यह जो state है इसको true कर दूँगा तो यहाँ पर please wait शोग करेंगा लेकिन कब करेंगा हमको loading की state भी यहाँ पर पास करा नहीं है इस बटन के अंदर तो आप क्या करेंगे यहाँ पर loading पास करा देंगे loading और जो भी state है loading की as it is same नाम से मैं पास करा रहा हूँ safe और initial time पर अगर मैं यहाँ पर true कर दूँगा इसको तो देखें please wait कुछ इस तरीके से show करेंगा और इसमें dot dot भी add कर देता हूँ तो थोड़ा सा effect type हमको देखने मिलेंगा बाद में हम क्या करेंगे इसको spinner से replace कर लेंगे तो चलत हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको pass करा देंगे handle submit same नाम से function create करेंगे handle submit के नाम से तो अब भी यहाँ पर same नाम से बना ले अभी save करूंगा तो error show करेंगा क्योंकि हमारे पास handle submit अभी नहीं है तो चलिए यह function भी हम create कर लेंगे top पे आप create कर सकते हैं मैं आपर comment out भी कर लेता हो आप अपने साब से पूरा comment भी बना सकते हैं const handle submit equal to arrow function arrow function का हम use करेंगे और इसमें आप क्या कर सकते है try catch block का use कर सकते हैं ताकि अच्छे से आप response और error को handle कर पाए catch के अंदर simple हम क्या करेंगे console.log कर देंगे in case कोई भी error आता है तो console के हमको show करेंगा तो उसी तरीके से हम क पर देंगे false, false क्यों करेंगे जो भी error आ रहा है तब हमारा spinner जो भी है वो बंद होना चाहिए अभी हमारे case में spinner नहीं है अभी हमारे case में क्या है, please wait कर text है जो कि हमने यहाँ पर add क्या हुआ है, बाद में spinner से इसको replace करेंगे लेकिन अभी हमारे case में क्या है यह text है, तो अगर हमको name नहीं मिलता है, या फिर अगर हमको email नहीं मिलता है, या फिर एक और pipe का symbol और यहाँ पर password भी चेक कर लेंगे, आप password को add कर लें, यह सारी चीज़े हमको नहीं मिलती है, तब क्या करो, यहाँ पर simply alert का इस्तेमाल कर लेंगे, alert और यह react native का component है, सो आप इसको import करिए, इसके अंदर हमको alert का function मिलता है, उसका आप use कर सकते हैं, और इसके अंदर आप कोई भी message add कर सकते हैं, जैसे के please fill all fields और इसको return भी कर सकते हैं, directly मैं यहाँ पर return कर देता हूँ, यही से हम इस function को terminate कर देंगे, अगर return नहीं होता है, और हाँ साथी मैं आ time false रहेंगा, जब function execute होंगा, तब हमारी state जो है, true हो जाएंगे, और जैसे हमको response मिलता है, यहाँ पर हमारे क्या मिलेंगा, response मिलेंगा, जैसे response मिलेंगा, तो हम क्या करेंगे, set loading को हम कर देंगे, वापत से false, और अभी फिलाल तो हमारे पास कोई भी API नहीं है, यानि backend नही हैंगे, जिसमें हमारे पास किटाएंगा, name, email, और फिर password, इसको हम चेक करने वाले हैं, और set loading को आप false कर ले, save कर लेते हैं, तो यह function हमारा बन चुका है, अब इसको हम को क्या करना है, on press event पे assign करना है, कहां पर, submit button के अंदर, देखिए, यहाँ पर हमने इसको destructure करके रखा तो यहाँ पर style के बाद मैं हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे on press, और इसके हम handle, submit को assign कर देंगे, save, अब यहाँ पर मैं click करता हूँ, तो देखिए, alert message हम को देखने मिलेंगा, अगर आप android पर use कर रहे तो जो भी आपका default android का UI होता है, उसमें यह message शो करेंगा, अगर अगर आप iOS के लिए देख रहे हैं, तो फिर वहाँ पर जो भी default iOS का alert pop-up रहता है, वो आपको देखने मिलेंगा, अगर मैं इसमें से कुछ पहले इसको add कर लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ, second for y team, अब मैं यहाँ पर, और देखिए, यहाँ पर please wait show कर रह रहे हैंगा बार-बार, save कर लेते हैं इसको, और इसको मैं top पर कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर line भी matter करती है, save, और return को मैं last में कर देता हूँ, यानि और breakout कर रहा हूँ है, अले शुरू alert, फिर set loading, और फिर return, save, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, application को refresh कर लेंगे, reload कर दि tech info, yt, register, तो देखें, यहाँ पर please fill all fields, okay पर click करूँगा, तो देखें, please wait यहाँ से remove हो गया, तो यह मुसी तरीके से email add कर देंगे, कोई भी dummy सा मैं add कर देता हूँ, register पर click करूँगा, again जो हैं यहाँ पर please fill all fields का message हमको देखने मिल रहा है, आप चाहिए तो separate सब के लिए कर password के लिए, तो यह आपके उपर है, मैं password पर add कर देता हूँ, अब मैं register पर click करूँगा, और console चेक कर लेंगे, यह हमारा console, अब register पर click करता हूँ, तो देखें, log भी बराबर से हमारा call हो रहा है, तो successfully हमारे application में register की functionality enable हो गई, अब हम क्या कर सकते हैं, इसी तरीके से login page भी create कर सकते हैं, तो काफी छोटा वीडियो रहेंगा, next वीडियो में हम इसको cover कर लेंगे, copy paste करेंगे simply, तो हमारा थोड़ा सा time भी बचेंगा, फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, server का setup देख लेंगे, और basic authentication server हम setup कर लेंगे, उसके बाद में फिर इसको connect करेंगे, अब हम क्य करेंगे, यहाँ पर login page भी create करेंगे, और साथ हम इसके नीचे आप क्या कर सकते हैं, एक और link बना सकते हैं, यानि कि अगर user already register है, तो उसको हम क्या करेंगे, login के लिए एक link ले देंगे, जैसे उस पर click करेंगा, तो वो automatically login page पर redirect हो जाएंगा, तो नीचे हम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, तो इस button के बाद में, यहाँ पर मैं text ले लेता हूँ, text, और यहाँ पर हम लिखेंगे, already register, please, और एक और text में यहाँ पर बना लेता हूँ, यानि text के अंदर हम text बना रहे है, तो text tag, और यह text हो गया, यहाँ पर हम क्या करेंगे, text के अंदर, text create करेंगे, और इसके अंदर में लिख लेता हूँ, login, save कर लेते हैं, पहले शो को देखते हैं कैसा दिख रहा है, तो कुछ इस तरीके से यह शो करेंगा, इसको थोड़ा सा style कर लेंगे हम, style के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसका color change कर सकते हैं, तो नीचे हम क्या करेंगे, एक और class बना 40 ठीक रहेंगा, वड़ा सा बड़ा हमको देखने मिलेगा, फ़ले apply करके देख लेते हैं, यहां पर आप क्या करें, इस text के ऊपर style को apply कर दे, style, फिर style sheet को आपको target करना है, तो यहां पर आप लिखेंगे styles.link text, save, 50 तो काफी बड़ा है, font size छोड़ देते हैं, हम क्या कर लें इसको color हम add कर देंगे, तो मैं एक और class बना देता हूँ, यहां पर, और simply इसको link कर देंगे, और इसके अंदर color की property add कर देंगे, और इसको मैं red color कर देता हूँ, save, और यहां पर second वाले text में assign कर देंगे, style, और इसके अंदर styles, और फिर link, save, तो देखें, कुछ इस तरीके से यह red में show करेंगा, तो register हमारा complete हो चुका है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, login page create करेंगे, so screen के अंदर आप क्या करें, auth के अंदर आपको जाना है, एक और new file, और इसका नाम हम रखेंगे, login.js, simply हम copy paste करने वाले, सबसे पहले इसको functional component आप बना ले, rnfe react native arrow function with export, इतना पार data copy paste करेंगे, पहले शुरू टॉप पे जो भी चीज़े हैं, उसको आपको copy करना है, copy करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको यहां पर import कर देंगे, paste, फिर उसके बाद में state भी copy कर लेंगे, यह सारी state है, और button का function भी चाहिए, तो यह भी हम copy कर लेंगे, यह पर पूरा ह कर लेंगे, और इसके बदले paste कर लेंगे, save, तो थोड़ा सा auto format भी यहां पर हो जाएंगा, अभी अगर हमको इसको देखना है, तो हमको क्या करना पड़ेंगा, app.js में register के बदले login page को show कराना पड़ेंगा, क्योंकि अभी हमारे पास routing नहीं है, दोनों page को एक साथ नहीं द सलता है, इसमें पुरी दिखत नहीं है, fragment का आप यूज कर सकते हैं, इसमें हम जोग इन को add कर देंगे, login, देखें, screen के अंदर आपको option देखने मिलेंगा, इस पर click करिए, यह component automatically import हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, जैसे save करूँगा तो अभी error है, क्योंकि हमारे पास styles न अब इसका text change कर देंगे, तो यह बराबर से show करेंगा, जैसे कि इसमें देखी हमको name नहीं चाहिए, login के अंदर हमारे पास क्या होता है, simply email और password होता है, loading के state चाहिए, loading में कोई भी issue नहीं है, इसमें से आप जाए, name को remove कर लें, और यहाँ आपर बागी सब कुछ same है, registered data के बदले, login data कर लेंगे इसको, name यहाँ से भी मैं remove कर लेता हूँ, name की जरुवात नहीं है, उसके बाद में दीखिए, register है, इसके बदले हम लिखेंगे login, save, और name doesn't exist बता रहा है न, तो name कहाँ पर है, एक बड़ चेक कर लेते हैं, यह वाला name है, first वाला, तो इस input को आप remove कर करीजिए, save, email और password ही अपने पास, और यहाँ पर still register शो कर रहा है, तो नीचे scroll करिए, यह रहा हमारा submit बटन, इसमें हम login कर देंगे, इसको login, save, तो login बटन शो करेंगा, और नीचे का text भी change कर लेंगे, already register के बदले हम क्या करेंगे, not a register, या पर not a user कर लेंगे, not a user, please register और login के बदले, register अपर text शो कर देंगे, save, तो कुछ इस तरीके से यह शो करेंगा, तो perfectly हमने इसको dicto copy कर लिया, अगर आपको इसको test करना है तो आप कर सकते हैं, कोई भी values को आप इसमें add करिए, जैसे के a at a.com, password भी आप add कर सकते हैं, so password 123456, और मैं login पर click करता हूँ, और console भ फिर से details में भर देता हूँ, dummy data कुछ भी भर देता हूँ, और यहाँ पर भी कोई भी dummy से value add कर देंगे, login, तो देखिए, बराबर से काम कर रहा है, देख सकते हैं, जो भी हमने data भर आता है, वो automatically आप console में show कर रहा है, अभी हमारे पास backend नहीं है, इसलिए जो हम यहाँ पर console पर भी हम authentication देख सकते हैं, और अगर आपको इसको local storage में save कराना है, तो इसमें थोड़ा सा method अलग होता है, कैसे करेंगे हम वो आगे देखेंगे, कोई state management solution की मदद से हम क्या करेंगे, इसको local storage में save करा देंगे data को, अब next हम क्या कर लेंगे, routing देख लेंगे, कैसे हम इसके अंदर routing perform कर सकते हैं, basic सा routing का setup देख लेंगे, last में हमको और भी जादा changes करने हैं, लेकिन फिलाल के लिए जो basic हमको ज़रुवत है, उतना routing का setup हम देख लेंगे next video में, अब हम क्या करेंगे, हमारी application में react navigation कर इस्तेमाल करेंगे, जिसकी मदद से हम हमारी application में routing perform कर सकते हैं, अगर आपने web में देखा हूंगा, तो हम क्या करते हैं, वहाँ पर react router dom का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन native में हमारे पास separate package है, react navigation के नाम से, इसका आप official documentation भी देख सकते हैं, इसकी official website है, reactnavigation.org, readdocs पर click करिए, यहां से आपको सारा setup मिल जाएंगा, कैसे आप react navigation का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि installation पर आप click करिए, तबसे पहले आपको क्या करना है, यहां पर react navigation slash native का package install करना है, अब आप चाहे तो यान का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर npm का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मेरे case में देखिए, मैं यहां पर npm से बताऊंगा, क्योंकि 90% हमारे पास user जो है, node package manager कर सेमाल करते हैं, अगर आपको यहान से करना है, तो उसे place पर click करिए, कुछ इस तरीके से आपको इसकी command मिलेंगी, और इसका आप use कर सकते हैं, हम यहां पर npm वाला copy कर लेंगे, उसके बाद मैं आपको जाना है, visual studio code में, और integrity terminal में हम क्या करेंगे, यहां पर प्लस वाले sign पर click करेंगे, और client directory के अंदर switch हो जाएंगे, cd client, इतना लिखके आप क्या करें, यहां पर enter हो गए, तो यहां पर हम client directory के अंदर switch हो गए, इसके बाद मैं आप इसको paste कर लीजिए, control V, और इतना लिखके आपको enterprise करना है, तो यह package आपके react native की application में install होना start हो चोटा सा package है, जादा time नहीं लेंगा, अगर आपके case में यह error show करता है, तो आप क्या करें, जो भी आपकी running application है ना, तो इसको आप क्या करें, terminate कर ले, उसके बाद में फिर install कर ले इस package को, और फिर वापस से आप application को run कर सकते हैं, बहुत rare cases में आपको error देखने मिलेगा, अगर देता है तब आप यह method भी follow कर सकते हैं, देखें, यहाँ पर हमारे case में तो successfully install हो गया, इसके साथ में एक और package आता है, मैं आपको बता देता हूँ, आप hello react navigation पर click करिए, उसके बाद में, stack का हमको use करना पड़ता है, तो इस command को भी आप copy करिए, copy करने के बाद वाद ds code में, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले शुरू इसको clear कर देता हूँ, cls, paste, और इस native stack वाले package को भी आपको install करना है, चोटा package यह जादा time यह भी नहीं लेंगा, देख सकते हैं, protect से यह download हो गया, अब इसको terminate कर लेते हैं, एक instance में हमारी application रन है, देख सकते हैं, इ क्या करेंगे यहाँ पर, navigation के लिए जो भी functions हमको लगते हैं, इसको import करेंगे, import something from at the rate react navigation slash native, और इसमें से हमको चाहिए, navigation container, जैसे आप browser router use करते हैं, तो same उसी तरीके से यह काम करेंगा, और इसके बाद में क्या करेंगे यहाँ पर, एक और function हमको मिलता है, पहले शुरू ब navigation slash native stack, और इसमें हमको create का function मिलता है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे, create native stack navigator, position show करेंगा, उस पर click करेंगे, अब यहाँ पर login हमको बतानी की ज़रूरत नहीं, directly हम क्या कर सकते हैं, इस empty fragment को भी cut कर सकते हैं, इसके बदले हम क्या करेंगे, container का use करेंगे, navigation container, opening और closing tag, और इसक map को क्या करना है, इस function को भी एक variable के अंदर assign करना है, या पर इसकी जो भी values है, आप उसको directly destructure भी कर सकते हैं, तो destructure थोड़ा सा hard हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, इसको एक variable के अंदर store कर लेंगे, const, और इसका नाम रखेंगे, stack, mostly stack के नाम से इसको create करते हैं, इसलिए हमने लिखा stack, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, create native stack navigator की functionality को यहाँ पर call करेंगे, जैसा हम hook सिस्तेमाल करते हैं, react में, फिम उसी तरीके से हम क्या कर रहें, इसकी सारी functionality को अब हमने stack नाम के variable के अंदर assign कर लिया, और इसको हम अब use कर सकते हैं, कैसे use करेंगे, बहुत simple है, इसक अंदर दिखिए, जैसे आप लिखेंगे, stack और dot chain करेंगे, तो आपको तीन यहाँ पर method मिलेंगे, group, navigator और screen, navigator हम यहाँ पर सबसे पहले use करेंगे, यह routes की तरह काम करेंगा, तो यह container की तरह काम करता है, routing में, उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, multiple screen यहाँ पर बना सकते हैं, तो यहाँ पर मैं again, record stack लेता, stack dot screen, self closing tag, इसके अंदर आप screen का name बता सकते हैं, name, जैसे के हम इसको कर देंगे, register, और उसके बाद में कर, component, component के अंदर आपको बताना है, कौन सा component आपको display कराना है, जैसे हम नहीं यहाँ पर top पे import किया था, तो यह जो import वाला नाम है, वही आ आपको यहाँ पर add करना है, तो हमारे case में क्या है, register की screen है, तो यहाँ पर register के component शो कराएंगे, save, और initial time पे भी आप बता सकते हैं, कौन सा component आपको चाहिए, जैसे के अभी देखिए, हमने यहाँ पर इसको save किया, तो automatically इसने initial time पर register को ले लिया, अभी अगर मैं यहाँ पर हम लिखेंगे login, जो कि हमने top पे import किया था यह वाला, same name हम यहाँ पर add करें, save कर लेते हैं as for, अब दीखें, जब भी application reload होंगी, हमको तो यहाँ पर login component चाहिए, लेकिन अभी क्या बता रहा है, register शो कर रहा है, तो उसको हम कैसे fix करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना ह initial prop आपको मिलता है, यानि initial route name, इसके अंदर आप बता सकते है कि initial time पे आपको कौन सा route चाहिए, हम यहाँ पर login कर लेंगे, तो यहाँ पर जो name में अपने spelling लिखी है, same spelling आपको यहाँ पर लिखनी है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे login, save कर लेते हैं इसको, जैसे आप save करेंग initial time पे हमको login screen यहाँ पर मिल गई, लेकिन इसमें एक और problem क्या है, जैसे यहाँ पर अगर आप notice करेंगे top पर, तो यहाँ पर हमको एक header section मिल रहा है, login के नाम से, जो कि हमको नहीं चाहिए, login register में ऐसा page show कराने की ज़रूरत नहीं, यानि यह जो भी title आ रहा है, इसको हमको display कराना है, तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर दीखिए, हम login component इस्तिमाल कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इस component के बाद में, जैसे कि यह login है, इसके बाद में मैं बताता हूँ, यहाँ पर हम लिखेंगे options, और यह रहेंगा double curly braces, और इसके अंदर आप multiple operations perform कर सकते हैं, क्या यहाँ पर लिखेंगे header shown, इसको कर देंगे हम false, save कर लेते हैं इसको, तो दीखे, header part यहाँ से remove हो गया, same इसी तरीके से आप क्या करें, इसको copy करें, copy करने के बाद आपको इसको register पर भी apply करना है, ताकि register में भी हमको header section देखने ना मिले, save कर लेते हैं इसको, तो यहाँ प clickable बना देंगे, यानि इस पर जैसे click हो, तो register page show होना चाहिए, कैसा करेंगे, बहुत simple है, चलते है register page में, अब यह जो stack है न, देखिए, इसके अंदर हमको by default navigation का support मिलता है, आपको नहीं पता, फिर भी अगर आपको नहीं समझ रहा है, तो official documentation ज़रूर देखें, यहाँ पर navigating to a new screen, यह जो example है, हम यहाँ पर use कर रहे हैं, हम क्या करेंगे, navigation का इस्तेमाल करेंगे, और directly navigation को destructure करेंगे, अब यह navigation कहां से आ गया, जैसे हम stack use करेंगे, तो by default, देखें, यहाँ पर stack के अंदर हमारे पास जो component है, उसके अंदर by default हमारे पास navigation का support मिल चुका है, अगर navigation यहाँ पर देखना है, तो directly आप क्या करेंगे, navigation को destructure करेंगे, जैसे कि यहाँ पर login page है, और side emulator भी open कर लेता हो, तो हम क्या करेंगे, login वाले component में, directly navigation को destructure कर लेंगे, तो आप लिखेंगे navigation, और इसके मदद से आप क्या कर सकते है, programmatically यहाँ पर navigate कर सकते है, एक page से दूस navigation बना सकते है, पहले शुरूँ इसको multiline कर देता हूँ है, और इसके on press पे हम क्या करेंगे, एक inline arrow function कर स्तेमाल करेंगे, और इसमें हम क्या करेंगे, navigation कर स्तेमाल करेंगे, navigation, और इसके अंदर हमारे पास एक और function हमको मिलता है, navigate का, और इसके अंदर आप क्या कर सकते है, का नाम लिख सकते हैं, कहां पर आपको इसको navigate कराना है, तो हम क्या करेंगे, इस पर register पर navigate करा देंगे, save, अब जैसे मैं हाँ पर click करूँगा, तो दीखें, register पेज पर redirect हो गए, अब इसके अंदर बहुत सी और भी properties मिलती है, animation, कैसे आपको display कराना है, तो वो आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं, फिलाल तो हमारी functionality सही से काम कर रही है, अब इसी तरीके से हमको क्या करना है, इस register पेज में भी हमारे पास एक login की link है, इसको भी clickable बनाना है, तो हम क्या करेंगे, इस function को copy कर लेंगे, copy, और फिर register वाले में भी same to same paste कर देंगे, multiline कर देते हैं, फाले शुरू इसको भी और इसके बाद में यहां पर paste कर देता हूँ, paste, अभी हमको navigation को destructure भी करना है, तो top पे आप क्या करें, यहां पर इस function के अंदर navigation को destructure कर लें, save, अब अगर मैं login पर click करूँगा, और यहां पर तो functionality काम नहीं कर दी, चेक कर लेते एक बार क्यों, क्योंकि हाँ, यहां पर हमने navigate के अंदर हमारे पास still register है, तो इसको कर देंगे, login, और यहां पर जो आप name दे रहे हैं, make sure यह name, और app.js में आपने जो name दिया हुआ है, यह दोनों same होना चाहिए, तभी उस page पे या फिर screen पे आपको redirect करेंगा, save कर लेते हैं इसको, अब यहां पर मैं login पर click करता हूँ, तो दीखे, login वाले page पे redirect हो गया, register पर click करूँगा, तो यहां पर register पर हमको redirect कर लिया, और यहां पर चुपत कर भी आ रहा है, तो थोड़ा सा space में add कर देता हूँ, space कैसे add करेंगे, बहुत simple है, register में add कर लेते हैं, पहले शुरूँ, यह जो text आ रहा है, इसके बाद में हम NBSP कर यूज कर सकते हैं, NBSP, कुछ इस तरीके से, यहां फिर आप क्या कर सकते हैं, curly braces, string, string के अंदर space add कर देंगे, save, तो सेम चीज यहां पर काम करेंगा, यसी को हम क्या करेंगे, copy कर लेंगे, copy करने के बाद login वाले में भी add कर देंगे, तो यहां पर है login, यहां पर please के बाद में add कर देंगे, paste, save, और चेक कर लेते register में, तो देखिए, थोड़ा सा space हमको यहां पर भी देखने मिन रहा है, तो successfully हमने यहां पर navigation की functionality भी देख ली हमारी application में, next हम क्या कर सकते हैं, back end server पर काम कर सकते हैं, और basic authentication server हम create करेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहां पर authentication server create करेंगे, तो हम node.js को यूज करने वाले हैं, प्राथी में, rest API के लिए हम क्या करेंगे, express.js का इस्तिमाल करेंगे, express.js काफी easy है, और सबसे ज़्यादा popular है node.js के साथ में, और भी बहुत से libraries है, JavaScript के जो के node.js के साथ में, आप use कर सकते है लेकिन express काफी popular है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहां पर express.js के अंदर rest APIs create करेंगे, और यहां पर हम क्या करने वाले MVC pattern पर काम करेंगे, तो देखे, जब भी कोई भी application बनती है, तो वो कोई ना कोई design pattern पर काम करती है, तो mostly node.js के application MVC pattern पर काम करती है, जिसमें हमारे पास ह होता है model, view और controller, model के अंदर हमारे पास database related, जो भी queries है, या फिर structure है, वो हम यहां पर design करते है, view के अंदर जो भी आपका view layer है, यानि हमारे case में react native की application है, तो वो हमारे view का part हो गया, और controller के अंदर हमारे पास रहेंगे, सारे callback function, या फिर जो भी operation आप perform करना चाहते है, तो वो सारी चीज़े हम क्या करेंगे, controller के अंदर रखेंगे, काफी PC के, आप Google भी करेंगे, तो आपको काफी सारी details इसमें मिल जाएंगी, अगर आपको देखना है, तो आप देखिए, वरना dedicated मेरे पास एक Node.js की playlist है, आप देख सकते है, उसमें भी मैंने काफी अच्छे से MVC पैटर्न को explain किया हुआ है, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर NPM.js का use करेंगे, सारी की सारी dependencies को download करने के लिए, अब मैं हर कोई dependency यहाँ पर search करके नहीं बता सकता, इसलिए मैं आपको यहाँ पर NPM.js की official website बता दी, जैसे हम Google में search करते हैं, उसी तरीके से अगर कोई भी package चाहिए, तो आप यहाँ पर search कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं Express यहाँ पर search करूँगा, तो दीखिए, काफे सारे packages हमको देखने मिलेंगे, मैं simple यहाँ पर Express search करता हूँ, तो दीखिए, यहाँ पर कितने सारे results मुझ को देखने मिलेंगे, अगर मेरी spelling सही है, तो exact match का यहाँ पर आपको keyword मिलेंगा, इस पर जैसे click करूँगा तो देखिए, अभी हम जो इसकी official website देख रहे हैं, तो यह वाली website, और यहाँ पर express.js, npm.js पर जो show करेंगा, तो same रहेंगा, npm.js हमको थोड़ा सा समे stats show करता है, जैसे कि इसकी installation command, repository, home page, कितना download हो रहा है, version क्या developer ना बन जाए, बागी तो आप copy paste developer है, तो आप simply यहाँ से installation command, copy करिए, और install करिए, और इसका documentation देखिए, और use करिए, अब मैं यहाँ पर जितने भी packages download करूँगा, तो आप इसको one by one यहाँ पर आगे चेक करिए, कि यह package क्या काम करता है, देखिए, मैं मोटा मोटा आपको बता रहा हूँ, लेकिन in detail अगर आपको जानना है, तो आप क्या करें, यहाँ पर search करिए, जैसे कि मैं एक और package यहाँ पर बता देता हूँ, Morgan, आप search करिए Morgan, और यहाँ पर search पर click करेंगे, तो देखिए, exact match है, इस पर click करिए, तो Morgan क्या काम करता है, यहाँ पर, हमारा जो को लिखने की जरूरत नहीं है, जो भी necessary code है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से copy-paste कर सकते हैं, हम rest API's create करेंगे, लेकिन जो भी dependencies हैं, उसको हम यहाँ से download करेंगे, आप क्या करेंगे, जो भी dependency मैं यहाँ पर बताऊंगा, तो आप यहाँ पर आके उसको search करिए, और यह चलते हैं, वापस VS code में, अभी server के अंदर हम क्या करेंगे, MVC pattern पर काम करेंगे, तो आपको बहुत सारे folders बनाने हैं, जैसे के models, models के अंदर हमारे पास database से related, जितने भी हमारे पास schema रहेंगे, हम उसको design करेंगे, सेम उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर controller create करेंगे so controllers, और यह है controllers, उसके बाद में हम यहाँ पर routes पी create करेंगे, so routes, उसके बाद में configuration files, تو उसको, config के अंदर add करेंगे, config, और उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और folder create करेंगे, utils के नाम से, या पर helper के नाम से कर देते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे helpers, और I think इतना काफी है और फिलाल के लिए इतने folders काफी है और भी अगर हमको लगते हैं तो बाद में देखेंगे हैं और इसमें हम क्या करेंगे एक new file बना देंगे जो कि हमारी entry point file रहेंगी हमारे server को run करने के लिए इसका नाम हम रखेंगे server.js आप चाहें तो इसका नाम index.js रख सकते हैं या फिर app.js भी रख सकते हैं इस अब यह file तो बन गई लेकिन यहाँ पर हमारे पास नाव तो dependency है और नहीं इसको पता है कि कौन सा server और कहां से यह run होने वाला है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहले terminal में जाएं यह terminal और आपको server directory के अंदर switch होना है तो यहाँ पर लिखेंगे cd server enterprise करेंगे तो अभी हम server directory के अंदर switch हो गए इसके अंदर आपको क्या करना है सबसे पहले लिखना है npr init इतना लिख के आप enterprise करिए उसके बाद में आपको पूछेंगा देखिए आपको अपने package का नाम क्य है तो add कर सकते हैं जैसे कि मैं add कर देता हूँ full stack app उसके बाद में entry point file हमारे case में देखिए यहाँ पर automatically इसने server.js बता दिया क्योंकि हमने इसको initial time पे यानि इस npm init command से पहले ही server.js की file को create किया था अगर आप जो है directly भीना server.js की file create किये यहाँ पर इस npm init command को execute करेंगे तो य आपको क्या करना है यहाँ पर add करना है server.js इतना लिख के enterprise करिए test command हमको नहीं चाहिए repository भी नहीं चाहिए keywords भी नहीं चाहिए author में आप अपना नाम दिख सकते हैं और इसके बाद में license पूछता है तो as it is रखेंगे उसके बाद में last में आप से confirmation के लिए पूछता है कि यह सारी details सही है या नहीं तो हम क्या करेंगे यहाँ पर enterprise कर देंगे और जैसे हमने enterprise किया तो देखिए यहाँ पर package.json के file बन गई और इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ है और जो चीज़े हमने यहाँ पर npm init command की मदद से fill की थी तो वही सारी चीज़े यहाँ पर show करें कैसे करेंगा पहले शुरू इस package.json file को close कर देता हूँ और यहाँ पर हम क्या करेंगे कुछ dependencies को download करेंगे TLS और इसको minimize करता हूँ है sidebar को और इसमें आपको लिखना है npm install command और इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले express का use करेंगे express view यूज करेंगे हम क्योंकि हमको express की मदद स REST API को create करना है इसके बाद में हमको MongoDB database से connection establish करना है तो इसके लिए हम mongos package करेंगे और network request को monitor करना है इसलिए हम Morgan का use करेंगे और थोड़ा सा colorful console मिले इसलिए हम colors package भी यहाँ पर use करेंगे उसके बाद में थोड़ा सा security पर भी हमको काम करना है इसलिए हम .env और फिर उसके ब बाद में Bcrypt का भी use करेंगे ताके हम password को hash कराता है और JSON Web Token भी आप जो है download कर सकते है लेकिन हम बाद में देखेंगे इसपो separately तो अभी इसको download करने की ज़रूरत नहीं है Bcrypt के बाद में आप क्या कर सकते है यहाँ पर Cords का use करेंगे ताके जब हम हम हमारी application को कोई भी दू install कर लेंगे इसका मतलब क्या होता है cross origin दो port आपस में communicate करेंगे तो उसके लिए हमको Cords package लगता है और I think इतना काफी है फिलाल के लिए उतना लिखके आप enterprise करिए तो सारी dependencies जो है download होना start हो जाएंगी और यहाँ पर दीखिए node underscore modules का folder भी create होना start हो जाएंगा अभी फिलाल त इसके finish होने का छोटे-छोटे packages से ज्यादा time नहीं लेता है depend करता है आपके internet connection के उपर तो दीखिए successfully यह download हो गए और node underscore modules का folder भी हमारे पास बन चुका है make sure server के अंदर server का code है client के अंदर client का code है तो आप इसको mix up मत करिए दोनों separate है तो यहाँ पर सारी dependency download हो गई अभी terminal को close क कर देंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे हमारा first server create करेंगे तो जो भी packages आपने download किये थे तो आप उसको import कर सकते है कैसे करेंगे const express प्रेमाल करेंगे so express equal to फिर आपको require की मदस्से को import करना है तो आप लिखेंगे require और इसके अंदर हम बता देंगे express को उसे के साथ में जितन imports को भी हमने add कर दिया उसके बाद में .env तो const.env equal to require of .env उसके बाद में colors भी चाहिए so const colors equal to require of colors और क्या use किया था morgan भी था so morgan को भी import कर देंगे const morgan equal to require of morgan तो morgan को भी हमने import कर दिया और सारी dependencies को आप package.log.json की file में देख सकते हैं देखें यहाँ पर dependencies है तो यह object के अंदर सारी dependencies आपके पार show करेंगी जितना भी आगे या अभी भी आपने download किया होगा तो वो यहाँ पर show करेंगा और I think अभी फिलाल के लिए इतना सारी dependencies काफी है mongos हम अभी यहाँ पर नहीं देखेंगे separate database की file create करेंगे और फिर उसके अंदर हम क्या करेंगे pcrypt का use भी बाद में करेंगे token भी हम बाद में देख लेंगे tone packages को भी यहाँ पर import करने की ज़रत नहीं है अभी फिलाल के लिए इतन functionality को assign कर देंगे तो आप लिखेंगे express of यानि express com ने call कर दिया और main चीज़ आपको यहाँ पर .env को configure करना पड़ता है so उसके लिए आप क्या करें यहाँ पर config कर दे .env.config इस function को आपको call करना है और root directory के अंदर आप क्या करेंगे इस server के अंदर .env की file create करेंगे यह confidential file होती है इसमें आपके सारे ports या फिर secret keys यहाँ पर assign होगे so make sure यहाँ पर इसको carefully आप root में करेंगे अगर इसको आप कोई भी दूसरे folder के अंदर add करेंगे तो यह functionality सही से काम नहीं करेंगी अब इसको close करते है फिलाल हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए हमने .env को भी configure कर दिया rest object भी बन गया उसके बाद में हम यहाँ पर middlewares का use करेंगे so middlewares middlewares क्या काम करेंगा API को execute करने से पहले जो भी content रहेंगा उसको यहाँ पर execute करेंगा यहाँ middleman का काम करता है यहाँ पर हम क्या करेंगे सबसे पहले app.use के इस्तेमाल करेंगे और chords को enable कर देंगे थाकि cross origin request हम base by इसके बाद में हम क्या करेंगे json data को access करेंगे तो आप लिखेंगे app.use of फिल express के अंदर हमारे पास json का option मिलता है तो उसको हम simply call कर देंगे तो इससे क्या होगा हम json data को send कर पाएंगे और receive कर पाएंगे उसके बाद में morgan का use करना है app.use of और इसमें हम लिखेंगे morgan, morgan के इंदर भी हमको एक sub package मिलता है तो यहाँ पर हम dev कर देखें बाद में आप custom middlewares भी create कर सकते हैं जो कि हम आगे देखेंगे कैसे create करना है इसके बाद में आपको port number बताना है तो हम लिखेंगे port और port हम क्या करेंगे .env की file में से access करेंगे इस .env file के अंदर एक variable बनाता हूँ port और इसके अंदर हम assign कर देंगे 8080 और इसको हम use करेंगे server के अंदर और इसको भी एक variable के अंदर assign करेंगे const port equal to फिर process कर सितेमाल करना है फिर उसके अंदर environmental variables और फिर जो भी आपने variable का नाम दिया है जैसे कि हमारे case में है port तो इसको हम क 8080 assign कर लो और routes पर हमको चाहिए तो routes पर मैं add कर देता हूँ यहां पर हम लिखेंगे routes और इसमें हम लिखेंगे app.get get मतलब आप browser में भी check कर सकते हैं उसके लावा जितने भी card operation रहेंगे जैसे कि post, put, delete तो उसके लिए आपको client लगेंगा हमारे case में client को ने react native के application है तो आप उसका use कर सकते हैं या फिर आप postman tool का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर insomania का भी आप use कर सकते हैं यह सारी चीज़े क्या है तो आप google भी कर सकते हैं वह तो मैं link आप description में दे दूँगा सबसे पहले हम क्या करेंगे get method देख लेंगे और इसके अंदर आप url path लिख सकते है empty रहेंगा मतलब home page पे रहेंगा तो इसके बाद में callback function जिसके अंदर हमारे पास request और response होता है normal function भी आप click सकते हैं या फिर arrow function का भी आप use कर सकते हैं तो हम यहाँ पर arrow function का इस्तेमाल करेंगे और इसमें response send कर देंगे res.status status of 200 यानि ok request इसके बाद में फिर json response हम send कर और इसके अंदर एक message में add कर देता हूँ जैसे कि success true और एक message add कर देंगे message welcome to full stack app save कर लेते हैं इसको इसके बाद में हमको हमारी application को run कराना है तो run कैसे कराएंगे तो उसके लिए आपको जाए listen कराना पड़ता है application को उसके लिए आप लिखेंगे app.listen function लिसन में हम क्या करेंगे यहाँ पर port number assign कर देंगे जो कि already हमने एक variable के अंदर store करके रखा है और यह port हमारे पास environmental variable में से आ रहा है अब इस port को हम क्या करेंगे यहाँ पर assign कर लेंगे और जैसे assign करेंगे उसके बाद में इसमें भी हमको callback function मिलता है जिसमें आप कुछ भी return करा सकते हैं तो हम क्या करेंगे console.log कर देंगे तो आप दिखेंगे console.log और backtick कर देंगे इसमें इस्तेमाल कर लेते हैं और यहाँ पे एक message प्रिंट करा देंगे server running और port number हम dynamic यहाँ पर add करेंगे so template string कस्तेमाल करेंगे dollar curly braces और port variable को यहाँ पर assign कर देंगे उसके बाद में आप क्या करेंगे हाँ पर dot chain करेंगे और इसके बाद में आप color package कस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि देखिए आपको direct colors लिखने की ज़रत नहीं है simply अगर आपने इसको import कर दिया ना तो इसकी functionality activate हो जाती है जैसे dot chain करेंगे तो automatically आपको option बहुत सारे यहाँ पर मिल जाएंगे जैसे कि bg green और इसका जो text है इसको भी आप change कर सकते हैं जैसे कि इसको कर देता हूं में text को white save कर लेते हैं इसको अब हमको हमारी application को run कराना है कैसे कराएंगे आपको वापस से terminal में जाना है so new terminal server directory के अंदर switch हो जाएंगे cd server enterprise करिए उसके बाद में आप लिखेंगे note फिर आपकी file का नाम हमारे case में server.chess इतना लिखें आप enterprise करिए तो देखें हमारा server यहाँ पर run हो चुका है इसको आप test पी कर सकते हैं browser में क्योंकि हमारे पास get request है यहाँ आप देख सकते हैं इसके अंदर हमारे पास एक message है welcome to full stack app तो इसको हम test कर सकते हैं चलतें browser में यहाँ पे मैं URL type करता हूं localhost और port हमारा तो यहाँ पर आप लिखेंगे 8080 इतना लिखें आप enterprise करिए तो देखें welcome to full stack application तो perfectly हमारा server काम कर रहा है अब अगर मैं यहाँ पर कोई भी changes करूँगा जैसे कि देखें यहाँ पर full stack app है इसके बाद में मैं लिखता हूं tag info yt save करूँगा और वापस browser में आऊँगा refresh application को तो कोई भी changes हमको यहाँ पर देखने नहीं मिलेंगे जैसा हम normal react या फिर react native के application में देखते हैं कुछ भी हमने change किया ctrl s किया या फिर save किया file को तो automatically changes detect होते हैं लेकिन node में ऐसा नहीं है node में आपको manually बारबाल refresh करना पड़ेंगा या फिर आप क्या कर सकते है node 1 का use कर सक ऐसे नहीं लिख्के आप search करिए first link आपको मिलेंगा तो यह क्या करेंगा आपका code जो है node.js का उसको watch mode में on रखेंगा तो आप क्या करें इसको globally install करें दिखें command आपको मिल जाएगा npm node.mon जैसे आप इसको install कर लेंगे अपने system में install करना है application में मत करिए globally अपने system में इसको इंस्टॉल करें, तो आप इसको बाद में कहीं पर भी जब भी आप Node.js पर काम करेंगे, बार बार आपको इसको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे, मेरे किसमें औरीडी मेरे सिस्टम में यह इंस्टॉल है, मैं आपको बताता हूँ कैसे काम करता है, आप क्या करेंगे, एक और कस्टम स्क्रिप्ट यहां पर बनाएंगे, जैसे कि मैं सर्वर के नाम से बनाता हूँ, सर्वर, और इसमें हम क्या करेंगे, Node.js की मदद से हमारी अप्लिकेशन को रन कराएंगे, और यह जो अप्लिकेशन रन है, इसको क्लोज भी कर देते हैं, Ctrl-C, और द करना है, कोई दिक्कत नहीं है, अब सर्वर को क्लोज कर देतो, Ctrl-C, और पैकेज जैसन फाइल में वापस चलते हैं, इस सर्वर में हम क्या करेंगे, Node.mon की मदद से अप्लिकेशन को रन कराएंगे, Node.mon, फिर हमारी फाइल का नाम, हमारे किसम है, server.js की फाइल, अगर आपकी npm, run, फिर server, इतना लिखके आप enterprise करिए, तो अब हमारी application, Node.mon के थुरू run हो गई, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से आपको message भी मिल जाएंगा console पे, यलो में देखिए, आपको show करता है, कि application, Node.mon के थुरू run हो रही है, अब देखिए, यहाँ पर मैं जाता हूँ वापस application में, localhost, port, 8080, इतना लिखके enterprise करेंगे, तो देखिए, यहाँ पर हमारा latest text हमको देखने मिल रहा है, welcome to full stack app, tech info IT, अब मैं इस tech info IT को remove करता हूँ, यहाँ से हम इस वापस से remove कर लेंगे, save, तो जैसे save किया, तो server automatically यहाँ पर restart हो गया, अब चलते हैं, ब्रावजर में, अब जैसे reload करूँगा तो दीखे, tech info IT यहाँ से remove हो गया, तो इस तरीके से node 1 काम, तो इस तरीके से node 1 काम करता है, I hope आपको समझ में आऊँगा, basic setup तो हमने देख लिया, next हम क्या करेंगे, database से connection देख लेंगे, उसके बाद में फिर API को create करेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहाँ हमारे node server में database का use करेंगे, और database के लिए हम यहाँ पर MongoDB database का use करने बाले हैं, अब इसके अंदर आपके पास दो option आते हैं, एक तो आप locally अपने system में MongoDB को download करके use कर सकते हैं, as a local host, या पिर आप जहाँ इसका cloud server भी use कर सकते हैं, cloud में देखे हमको 512 MB free मिलता है, जैसे कि आप try free पर click करेंगे, तो आपको इसमें sign up करना पड़ता है, अगर आपके पास already account है, तो direct आप login कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको local use करना है, तो आप products पर click करिए, उसके बाद में आपको जाना है, community server पर, और उसके बाद में नीचे थोड़ा सा scroll करिए, और पिर जो भी आपका operating हम में limited रहेंगा, और अगर आप cloud use करेंगे, तो आप ये database कहीं से भी use कर सकते हैं, pricing अगर आप देखेंगे, तो देखेंगे, यहाँ पर आपको free tier भी मिलता है, यानि 512 MB आपको देखें, यहाँ पर shared में free मिलता है, जो कि enough है, 512 MB बहुत होता है, क्योंकि यहाँ पर हम hobby projects देख रहें, और normal project भी पास हो भारा MBA में run हो जाता है, so don't worry, जब आप companies में काम करेंगे, तो आपको बाद में dedicated या फिर serverless functions में लेंगे, वो आपको company provide करेंगी, अभी आप shared वाले part को देख सकते हैं, यहाँ पर आप account create करें, try for free, जैसे इस पर click करेंगे, तो कुछ इस तरी गिन हो दूसरे tab में, तो यह मुझे dashboard पर automatically redirect कर लेंगा, अगर आप first time देख रहें, तो थोड़ा सा interface यहाँ पर आपको अलग देखने मिल सकता है, क्योंकि मेरे case में already यहाँ पर cluster है, cluster का मतलब क्या है, कि आपको 512 MB का database मिल जाता है, जिसके अंदर आप अपने चोटे- SQL पर काम करता है, और noSQL में क्या होता है, key value pairs होते है, तो इनका size काफी kb में होता है, ठीक है, normal अगर आप SQL का use करेंगे, तो इसमें को structure बनाना पड़ता है, यहाँ पैसा नहीं है, directly हम क्या कर सकते है, object बना सकते है, JSON का, और उसके अंदर कोई भी data को easily manage कर सकते है, I hope आपको share पर click करिए, उसके बाद में आपको यहाँ पर server select करना है, तो cloud server AWS enough है, बहुत अच्छा चलता है, तो आप by default रहने दीजिए, उसके बाद में आपको जो भी region है, यहाँ से अप select कर सकते है, जैसे कि मेरे case में Mumbai nearest है, तो यहाँ पर मैं Mumbai select कर लेता हूँ, उसके बाद में फिर backup settings है, तो इसको on मत करिए, फिर यह जादा data खाएंगा, और 512 MB जल्दी आपकी जगा खतम हो जाएंगी, तो आप इसको uncheck रखिए, उसके बाद में cluster details है, यहाँ पर आप इसका नाम change कर सकते हैं, रहने दीजिए, by default कोई इतना खास work नहीं पड़ता है, उसके बाद में इस create वाले button पर click करिए, तो आपको कुछ इस तरीके से cluster देखने मिल जाएंगा, और यहाँ पर थोड़ा सा status भी बताता है, कैसे यह perform कर रहा है, तो analytics अगर आपको देखना है, तो आप देख सकते हैं, अब इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर security में जाना है, और यहा local system पर use करें, और local system का कोई IP address नहीं होता है, क्योंकि आप दूसरे system में भी क्या करेंगे, npm run command लिखेंगे, अब उसका IP fix नहीं रहता है, अगर आपका network change होता रहता है, बार बार तो इससे हमको problem होगी, अगर आप यहाँ पर, देखें, मैं एक add करके बताता हू, add IP address, अगर आप यह करेंगे न, इस पर click, तो आपका IP यहाँ पर show करेंगा, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से मेरे case में show कर रहा है, लेकिन अगर आप इसका use करेंगे, तो फिर अगर आपका IP change हो जाएंगा, तो फिर आप इस database को access नहीं कर पाएंगे, so make sure, आप क्या करें, मैं मैं इसको cancel कर देता हूँ, यहाँ पे 000 कुछ इस तरीके से add करें, मैं इसको बड़ा करके बता देता हूँ, edit, और यहाँ पर आपको क्या करना है, 0.0.0.0.0, इसका मतलब क्या होता है, localhost, यानि कहीं से भी हम इस database को access करना चाहते हैं, हमारे पास username और password रहेंगा, तो हम इस से भी access कर पाएंगे, इसके बाद मैं आप क्या करेंगे, user भी create करेंगे, so database access का menu मिलेंगा, इस पर click करेंगे, और इसमें आपको user और password create करना है, और इसके बाद मैं आपको permission allow करनी है, जैसे कि read and write की permission आपको देना है, आप चाहिए तो new user भी create कर सकते है, add new database user पर click करेंगे, यहां से आप क्या कर सकते है, new user create कर सकते है, यहां से आप इसको permission देंगे, देखे, add built-in role, फिर इस पर click करेंगे, यहां पर देखे, आपको option मिलता है, read and write to any database, इस पर आपको click करना है, अगर आप यहां पर only read and database करेंगे, तो फिर आप इसमें कोई भी CRUD operation perform नहीं कर अब जैसे यह सारी चीज़े हो गई, उसके बाद में आप वापस आएंगे database पर, और यहां पर हमको देखे, connect का option मिलता है, और अगर यहां पर browse collection पर click करेंगे, यह भी बता देता हूँ मैं आपको, browse collection पर click करेंगे, तो जितने भी database इस cluster के अंदर रहेंगे, वो show करेंगा, देख सकते हैं, यहां पर जितने भी application में database रहेंगे, वो यहां पर show करेंगे, आप manually भी database create कर सकते हैं, लेकिन उसकी जरुरत नहीं है, हम क्या करेंगे, directly connection string की मदद से, क्योंकि no SQL database है, तो आपको create करने की जरुरत नहीं पड़ती, जैसे database से connection establish होंगा, और connection string में जो भी database का नाम रहेंगा, वो automatically यहां पर create हो जाएंगा, अब connection string कहां से लेंगे, तो आपको जाना है वापस से database में, और इसके बाद में connect का option आपको मिलेंगा, इस पर click करिए, उसके बाद में आपको बताना है कि कैसे आपको connect करना है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर compass पर click करेंगे, क इसके official website पर जाएंगा, प्रोडक्स में आपको जाएंगा, उसको download करिए, मैं एक काम करता हूँ, आपको बता देता हूँ थोड़े देर में, लिखिए, यहां पर हमको connection string मिल गया, इस connection string को आपको copy करना है, copy करने के बाद दिखिए, यहां पर आपको क्या करना है, अपना username add करना है, मेरा मत copy करिए, मैं hide कर दूँगा, और यहां पर password add करना है, और उसके बाद में आप क्या करेंगे, यहां पर slash के बाद में database का नाम लिखेंगे, जैसे के मैं बता देता हूँ, चलते हम VS Code में, और इस .env file में हम क्या करेंगे, एक और environmental variable बनाएंगे, और इसका ना native, इतना दे देता हूँ मैं, full stack app भी आप लिख सकते हैं, जो भी आपको database का नाम लिखना है, आप लिख सकते हैं, सिर्फ मुझे याद रहे, इसलिए मैंने फोड़ा सा नाम इसका react native लिखा है, और इसके बाद में आप क्या करेंगे, यहां पर इसको cut करके अपना username लिखें तो इसके लिए आपको वापस जाना है mongodb.com पर, और यहां पर products पर आपको click करना है, और tools के अंदर आपको मिलेंगा compass, इस पर click करिए, यह tool है, यह GUI tool है, जिसमें आपको graphically database दिखाई देते हैं, वरना फिर आपको PowerShell का use करना पड़ेंगा, database को check करने के लिए, और हर ब इसके लिए, कैसे काम करता है, नीचे सारी details आपको मिलेंगी, थोड़ा बहुत similar है, MySQL अगर आपने use किया है, तो इससे मिलता जुलता है, लेकिन यह NoSQL database है, तो इसमें हमको कोई भी structure बनाने की जरुरत नहीं है, जो भी काम रहेंगा, वो आपको node के थुरू models बनाना है, उ उसके अंदर आप अपना structure बना सकते हैं, और उसको change कर सकते हैं कितने भी, इसमें कोई भी limitation अपने पास नहीं है, यहाँ पर देखे, download and install compass, इस पर click करिए, फिर बता देगा कैसे आप इसको download कर सकते हैं, और भी अगर आपको कुछ जाना है, तो इसका documentation देखें, सारी details आप को यहाँ पर मिल जाएंगे, तो चलिए, basic हमारा setup हो गया, अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक new file create कर सकते हैं, और configuration एक file create करेंगे, और उसके अंदर हम क्या करेंगे, database से connection establish करेंगे, तो चलते वापस VS code में, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, और हाँ, make sure .env file में अपना username और password add करेंगे, मैं यहाँ पर मेरा username और password add कर दूँगा, और इसमें changes करेंगे, तो make sure server restart करें, save करने से, इसमें कोई भी effect नजर नहीं आता है, तो चलिए, अब हम क्या करेंगे, config के अंदर एक new file create करेंगे, और इसका नाम मैं रखता हूँ, db.js, यानि database के हम यह file बना रहे और इसके अंदर simply हम क्या करेंगे, सबसे पहले mongoose का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि mongo db database से हमको connection देखना है, तो उसके लिए हमको mongoose package लगता है, जो के already हमने download करके रखा है, तो directly हम उसका use कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप क्या करें, लिखे const mongoose equal to require of mongoose, so mongoose का package हमने य require of colors, ताकि console में colorful message भी हम दो करा पाए, इसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर एक function create करेंगे, so const, और इसका नाम आप रख सकते, connect db equal to arrow function, और इसकी मदद से हम क्या करेंगे, यहाँ पर connection establish करेंगे, mongo db database के साथ में, यहाँ पर मैं async कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर कर सकते, try catch clock भी लिख सकते हैं, ताकि अच्छे से हम response और error को handle कर पाए, catch के अंदर हम क्या करेंगे, console.lock कर देंगे, जो भी error को as it is, यहाँ पर print करा दो, यहाँ पिर इसको और ज्यादा enhance भी कर सकते हैं, कैसे, हम क्या करेंगे, back tick का use कर लेंगे, और dynamic message add कर देता हूँ, error in connection string, या फिर dv, इस तरीके से कर देंगे, और जो भी error आ रहा है, उसको यहाँ पर print भी करा देंगे, so dollar, curly braces, उसके बाद में, जो भी error object है, उसको as it is, pass करा देंगे, और इसका color change कर देंगे, इसको कर देंगे, bg, red, और इसके अंदर का जो भी text है, उसको कर देंगे, white, तो य इसके बाद में mongoose का आपको use करना है, इसके अंदर हमको मिलता है connect का function, so mongoose.connect, इसके अंदर आपको क्या करना है, connection string को paste करना है, जो के already हमारे पस .env file के अंदर है, कैसे करेंगे, आप जह process का इस्तेमाल करेंगे, क्लिके .env के file है, इसलिए यह कहां से आती है, यह process में से आती है, process के object में हमारे पास होता है .env, उसके अंदर हमारे पास रहेंगा variable, कौन सा variable, जो हमने यहां पर नाम दिया है, क्या नाम दिया था हमने इसका, mongo underscore url, so आप इसको as it is भी copy कर सकते हैं, ताकि आपसे spelling mistake ना हो, so यहां पर मैंने इसको pass करा दिया, अब इसके बाद मे जो भी database है, आप यहां पर बता सकते हैं, और हाँ, मैंने आपको localhost के बारे मैं नहीं बताया है, तो अगर आप local database यूज़ कर रहे हैं, तो यहां पर मैं एक और string बना देता हू, same नाम से, बाद में इसको comment out है, फिर delete कर दूँगा, ठीक है, अगर आप local database यूज़ कर रहे ह और फिर database का नाम लिखेंगे, जैसे कि मैंने नाम लिखा था, react-native, तो अगर आप local यूज़ कर रहे हैं, आपको कुछ इस तरीके से यूज़ करना पड़ेंगा, हमारे case में cloud database यूज़ कर रहे हैं, मैं इसको comment out कर देता हू, comment, save, in case अगर आपको reference के लिए चाहिए, तो मै यहां पर हम क्या करेंगे, कौन सा database connect हुआ है, उसको display करा सकते हैं, तो यहां पर मैं लिखूंगा, taller, curly braces, फिर mongoose का इस्तेमाल करेंगे, आप लिखेंगे mongoose.connection, connection के बाद में हम क्या करेंगे, यहां पर इसको भी host है उसको check करेंगे, तो host आप लिख लेंगे, तो इससे क जो text है, इसको कर देंगे y, save कर लेता हूं, थोड़ा सा auto format यहां पर हो जाएंगा, कुछ इस तरीकी से देखेंगे, हमने function बना लिया, अब इस function को हमको execute करना है, कहां पर server.js की file में, क्योंकि server.js हमारे main entry point file है, जैसे हमारी application run होंगी, तो आपको क्या करना है, dot env के configuration के database की configuration रहेंगी, तो यहां पर आप क्या करें, comment भी बना ले, comment out कर देता हूं, longodb, connection, और यहां पर हम क्या करेंगे, simply इस function को call करेंगे, तो call कैसे होगा, देखिए, इस function को अभी हमको, अगर use करना है, तो इसको export करना पड़ेंगा, तो नीचे हम क्या करेंगे, इसको export कर दे use कर सकते हैं, कैसे use करेंगे, आप PS code use कर रहेंगे, तो directly अगर आप यहां पर लिखेंगे, connect TV, तो देखिए, आपको option show करेंगा, और साथी में file का path भी show करता है, अब जैसे मैं इस पर click करूँगा, तो देखिए, automatically यह import हो गया, आपके case में अगर नहीं होता है, तो आप manually इसको import करिए, अब आपको क्या करना है, simply इसको call कर देना है, save, अब यह हो गया, save, अब आप क्या कर सकते हैं, इसको test कर सकते हैं, कैसे test करेंगे, आपको जाना है, terminal में, so, terminal, new terminal, और server directory के अंदर हम switch होंगे, तो आप लिखेंगे, cd, server, enterprise करेंगे, अब हम server directory के अंदर है, अ अब हमको हमारी node.js के application को run करना है, तो इसके लिए आप लिखेंगे, npm run server, क्योंकि हमने node 1 के थूरू इसको run कराना है, इसलिए हम इस command को लिखेंगे, npm run server, अगर सब कुछ सही रहा, तो दीखें, यहाँ पर connection का string भी मिलेंगा, और यहाँ पर error है, अपने पास देख सकते bad auth, so username और password add करना भूल गया होगा, तो मैं फटक से पहले username और password add कर देता हूँ, और फिर same क्या करेंगे, इसको restart कर देंगे, पहले शुरूप terminate भी कर देता हूँ, ctrl c, cls कर देंगे इसको, और फटक से पहले username और password इसमें add कर देता हूँ, connection string को modify कर दिया है, आपको नहीं show किया, अब चलिए, वापस से इस command को execute करते है, npm run server, enter press कर देंगे, तो देखिए, successfully यहाँ पर, अब हमको server का भी message मिल रहा है, और connection हमारा establish हो चुका है, I hope आपको देख रहा हूँगा, थोड़ा से उपर कर लेता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते है, atlas का connection string भी बरावर से show कर रहा है, हम यहाँ पर cloud database से connect है, और उसका address यह रहा, अगर आप local use करेंगे, तो यहाँ पर local host show करेंगा, तो successfully हमारी load application का mongodb database के साथ में connection established हो चुका है, next हम क्या करेंगे, हमारा model create करेंगे, जिसमें हम user की details को get करेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर model create करेंगे, तो model के लिए आपको जाना है models के folder में, और user के लिए हम model create करने वाले हैं, इसलिए same नाम से मैं model create करता हूँ, user model.chair, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले mongoose को import करेंगे, क्योंकर mongoose की मदद से हम schema को create करते हैं, अब schema क् जैसे अगर आप SQL में familiar होंगे, तो वहाँ पे हम क्या करते थे, table design करते थे, तो जैसे table के अंदर हम जितने भी fields लिखते थे, तो same चीज हम क्या करते है, NoSQL database में schema की मदद से करते है, तो चलिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, mongoose को import कर देंगे, सेम नाम से, const mongoose, require of mongoose, और इसके मदद से हम schema create करेंगे, तो एक variable के अंदर उसको store करा देंगे, const user schema, equal to new mongoose.ema, make sure, यह function, इसके अंदर हम object बना सकते हैं, इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले, user से इसका name ले लेंगे, तो आप लिखेंगे name, फिर यह रहेंगा object, इसके अंदर हम type बता सकते हैं, इसका type हम रखेंगे string, और इसको require कर देंगे, यहां पर require true, तो user को must है, कि वो यहां पर name provide करें, साथी में इसमें से white space के आप remove कर सकते हैं, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, print को true कर देंगे, तो जितना भी white space रहेंगा, वो automatically यहां से delete होता रहेंगा, save कर लेते हैं इसको, इसके बाद में हमारे पास है email, यहां पर लिखेंगे email, email का type हम क्या करेंगे, यहां पर string कर देंगे, type string, require इसको true कर देंगे, यहां पर लिखेंगे, require true, और आप चाहिए तो इसको array में भी लिख सकते हैं, साथ हमें validation message भी show करेंगा, इसको मैं array में wrap कर देता हूँ, पहले condition रहेंगे, उसके बाद में फिर validation message, जैसे के, please add name, सेम चीज हम क्या करेंगे, email के साथ में भी करेंगे, तो इस true को आपको क्या करना है, यहां पर array में wrap कर लेना है, first हमारी condition है, उसके बाद में validation message, जैसे के please add email, और इसमें unique की property भी हम add कर देंगे, ताके एक email से सिर्फ एक user यहां पर register हो, तो यहां पर आप लिखेंगे unique, इसको कर देंगे true, और whitespace इसमें से भी remove कर लेता हो, आप लिखेंगे trim true, trim को हमने यहां पर true कर दिया, उसके बाद में हमारे पास है password, तो यहां पर लिखेंगे password, password का type भी रहेंगा string, यूके इसमें हमारे पास alphanumeric values आ सकती है, इसलिए हमने इसका type रखाए string, अगर आपको सिरुफ number से deal करना है, तो direct आप type number दे सकते हैं, इसको भी require कर देंगे, require true, और min इसमें 6 एड कर देता हो, यानि minimum 6 character must है, add करना, और maximum भी आप add कर सकते हैं, max इसको कर देंगे 64, enough रहेंगा, और require को भी इसमें convert कर देंगे, first हमारा condition, उसके बाद में message, यहां पर लिखेंगे, lease add password, save कर लेते हैं इसको, तो basic structure हमारा यहां पर create हो चुका है, इसमें आप और भी add कर सकते हैं objects को, जैसे के, मान ली जी हमारे पास role-based authentication भी रह करता है, admin या फिर user है, उसको manage करने के लिए, हम यहां पर role भी add कर सकते हैं, और इसका type हम यहां पर लग देंगे string, और इसमें default हम add कर देंगे, आप लिखेंगे default, और इसमें कर देंगे हम default रहेंगा user, और last में यहां पर, हम क्या करेंगे timestamp भी add कर देंगे, तो आप लिखेंगे timestamp, और इसको कर देंगे true, जैसे new user create होंगा, उसके साथ में इसका time और date भी capture होंगा, save कर लेते हैं इसको, तो यहां पर हमारा model बन चुका है, इसको हम क्या करेंगे, export कर देंगे, नीचे आप क्या करें, module.exports equal to, फिर mongoose का इस्तिमाल कर लेंगे, mongoose.model, फिर इसके बाद में इस model का नाम, तो हमारे case में हम रखेंगे user, और इसके बाद में reference type, तो reference कौन सा देंगे, तो reference हम यहां पर देंगे, user schema का जो हम यहां पर उपर बना रहे हैं, इससे क्या होंगा, इससे related user के नाम से देखिए, automatically last में as लग जाएंगा, जैसे यह कीमा create होंगा, save कर लेते हैं इसको, तो यहां पर देखिए, हमारा model successfully create हो चुका है, अब next हम क्या करेंगे, routes और controller पर काम करेंगे, इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, register के लिए देख लेंगे, फिर उसके बाद में login पर काम करेंगे, अब हम क्या करेंगे, यहां पर routing की functionality देख लेंगे, और उसमें क्या करेंगे, register handler create करेंगे, यानि register का route हमको create करना है, तो आप क्या करें, routes के अंदर जाएए, इसके अंदर आप एक new file create करें, इसका नाम मैं रखता हूँ, user-routes.jr और इसमें हम क्या करेंगे, express को import कर देंगे, const express equal to lit fire of express तो यहाँ पर हमने express को import कर दिया, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, जहाँ पर router object create करेंगे कैसे create करेंगे, उसके लिए आपको एक variable बनाना है, const router के नाम से, यह है router equal to फिर express का प्रेमाल करेंगे, express के अंदर हमको router का function मिलता है, तो आप इसको call कर लेंगे simply और इसके मदद से आप क्या कर सकते है, routing के functionality यहाँ पर बना सकते हैं, यानि के simple आप routes create कर सकते हैं, last में इसको आपको export करना पड़ता है, तो export मैं कर देता हूँ पहले शुरू, module.export equal to router, जो आपने router का object बनाया है, यहाँ पर हमने इसको export कर दिया, साथी में हम क्या करेंग इसका नाम रखेंगे, register, इसके बाद में यहाँ पर controller function आपको create करना पड़ता है, तो आप यहीं पर callback function भी create कर सकते हैं, या फिर एक separate file बना सकते हैं, इस controller के अंदर, तो सबसे पहले एक और new file बना देंगे, इस controller के अंदर, इसका नाम में रखता हू, user controller.chars, और यहाँ प export देता हू, और इसको export भी कर देंगे, तो module.export equal to, फिर object बना लेंगे, क्योंकि multiple functions हमारे पास हो सकते हैं, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, register controller, save कर लेते हैं इसको, अब इस function को हमको routes में import करना है, कैसे करेंगे, हम directly यहाँ पर लिखेंगे, register controller, तो suggestion हमको show करेंगा, इस पर click करिए, automatically यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगा, आपके case में नहीं होता है, तो आप manually इसको import करिए, तो route हमारा यहाँ पर बन चुका है, अब इसको आपको क्या करना है, server.js के file में import करना है, तब ही यहाँ पर इसको पता चलेंगा, कि आपके पास कोई route है, जैसे हमने यहाँ पर बना यहाँ था ना दिखें, यह हमारा होगे default route, तो इसके बहुम को ज़रूरत नहीं है, हम क्या करेंगे, यहाँ पर custom route create करेंगे, तो app.useoff, फिर उसके बाद में URL pattern, तो यहाँ पर naming convention follow करेंगे, API, flash v1, flash auth, उसके बाद में हमारा sub route रहेंगा, जो हमने यहाँ पर register दिया, तो इसके आगे continue रहेंगा, तो यह naming convention आप follow कर सकते हैं, वरना आप directly यहाँ पर slash auth भी लिख सकते हैं, आपके उपर है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, comma लगा के require function यहाँ पर use करेंगे, और file का path इसको बता देंगे, dot slash, routes का folder है, routes के folder के अंदर हमारे प access कर सकते हैं, कैसे access करेंगे, जो भी आपके controller function में logic रहेंगा, उसके base पर यह आपको result या फिर error शो करेंगा, तो चलते है, user controller में, अब हमको क्या करना है, यहाँ पर try case block का use करना है, ताकि अच्छे से हम error और response को handle कर पाएं, catch के अंदर simply console.log कर देंगे, error को जो भी error आ रहा ह अब उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर callback function है, तो इसके अंदर हमको request और response मिलता है, तो आप directly इसको यहाँ पर pass करा सकते है, arrow function में, और इसके मदद से आप जाए, user से request ले सकते, यानि यह जो request का हमारे पास parameter है, callback function के अंदर हमारे पास है request और response, I hope basic आपको पता होगा, इसे हम क्या कर सकते है, user से request ले सकते है, user जो भी input provide करेंगा, तो इस request के मदद से हम इसको get कर सकते है, और हमको यहाँ पर server से जो भी response भीजना है user को, तो इसके लिए हम फिर response का use करते है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले, user से कुछ चीज़े get करेंगे, और इसको मैं directly destructure करता हूँ, const, something, कहां से आएंगा, याएंगा request.body में से, क्या-क्या चीज़े user प्रोवाइट करेंगा, जयते के name आएंगा, क्योंकि यह register है, तो इसमें name, email और फिर password हमको मिलने वाला है, इसके बसे हम क्या कर सकते है, validation perform कर सकते है, तो यहाँ पर मैंने ल नहीं मिलता है, तो यहीं से return हो जाओ, और इसके बदले आप क्या कर सकते है, इसमें कोई नो कोई message भी show करा सकते है, तो यहाँ पर हम response send कर देंगे, rest.status, status of 400, या फिर 500 भी आप कर सकते है, यहाँ पर मैं 400 कर देता हूँ, फिर send function इस्तेमाल करेंगे, और इसके अंदर हम क् कर देंगे, success कर देंगे, false, और एक message add कर देंगे, message, name is required, अब same चीज हम को क्या करना है, बागी के लिए भी करना है, किस के लिए, हमारे पास है email और password के लिए, तो आप इसी को copy कर सकते है, copy, और नीचे paste कर देंगे, name के बदले हम करेंगे email, और message भी यहाँ से आप change कर सकते email is required, उसके बाद में हमारे पास है password, तो यहाँ पर मैं फिर से paste करता हूँ उसको, और यहाँ पर हम लिखेंगे password, अगर password नहीं मिलता है, एक और condition इसके अंदर add कर देंगे, और की condition, password की length भी चेक कर लेंगे, तो यहाँ पर आप लिखेंगे password.length, अगर less than 6 है, तब भी यहा पर error show कर दो, और यहाँ पर लिखेंगे, error के अंदर password is required and 6 character long, तो यहाँ पर हमारा basic validation का setup हो चुका है, I hope आपको दिख रहाँगा, तो तीन validation हमने perform किया, आप चाहें तो एक ही condition के अंदर इनको add कर सकते है, हमने separately तीनों को यहाँ पर manage किया, अब इसके बाद में आप क्या क response चेक करेंगे, क्योंकि validation तो perform हो गया, उसके बाद में हमको क्या करना है, user को check करना है, कई वो existing user तो नहीं है, तो यहाँ पर comment out दे करते चले, existing user, तो मैं एक variable बनाता हू, const existing user equal to, फिर आप हमको क्या करना पड़ेंगा, network request यहाँ पर भीजना है, तो उसके लिए हम क्या करें async await syntax यहाँ पर देख रहें, और आप चाहें तो promise का भी use कर सकते हैं, promise मैं आपको एक बाल hash करते time बता दूगा, जैसे user हमको कुछ provide करेंगा तो उस password को हम क्या करेंगे, hash कर लेंगे, तो उसमें मैं आपको promise बता दूगा, अभी फिलाल हम क्या करेंगे, async await syntax के साथ में जा क्या करें, सबसे पहले user model को import कर दे, auto import भी हो जाएंगा, लेकिन first time में मैं आपको बता देता हूँ, next time हम show नहीं करेंगे इसको const user model equal to, फिर require का इस्तेमाल करेंगे, require के अंदर आपको file का path बताना है, dot dot slash, फिर जाना है models के folder के अंदर, उसके अंदर हमारे पास है user model, अब इ करना है, क्योंकि एक user हमको check करना है, और किस base पे करेंगे हम, हमारे पास है email, जो कि user हमको खुद provide करेंगा, तो उसके base पे हम यहाँ पर उसको find करेंगे, अगर key value pair same है, क्योंकि अगर आपको email find करना है, तो पहले शुरूँ यह field है, यह database में check होंगी, यानि जो schema आपने वन value है, यानि आपने यहाँ पर model में कुछ और लिखा है, जैसे कि हमने यहाँ पर email लिखा हुआ है, और user जब value provide करेंगा, जैसे कि यहाँ पर हम destructure कर रहे हैं, तो यह database.body में अगर user mail या फिर कुछ other आपने लिखा हुआ है, तो फिर वो आप यहाँ पर पूरन लगा के provide करें अब यहाँ पर हमने इसको check कर लिया, इसके बिस पर हम क्या करेंगे, कब validation भी कर लेंगे, if existing user, अगर यह existing user है, तब क्या करो, यहीं से return हो जाओ, response भी send कर देंगे, rest.status, status of 200, या फिर 500 कर देंगे इसको, 500.send, send के अंदर हम object भेज देंगे, और यह है function, इसके अंदर object हमक calls, और message यहाँ पर add कर देंगे, message user already registered with this email, तो यह message हमने यहाँ पर add कर दिया, तो इसको idea रहेंगा, कि यह email id से already account create हुआ है, अब यहाँ पर सारे validation हो गए, हमको अब यह password को hash भी करना है, तो वो हम बाद में देख लेंगे, पहले क्या करता हो, मैं यहाँ पर response send कर देता हो, अगर अगर तब को सही है, तब क्या करो यहाँ पर, response send करो, less dot status, status of 201 dot stand, send के अंदर हम क्या करेंगे, success कर देंगे, यहाँ पर, यानि सब कुछ okay है, उसके बाद में message add कर देंगे, message, और लिखेंगे यहाँ पर, registration successful, please login, और आप चाहें तो user को भी देख सकते हैं, I don't think user को दे response send कर देंगे, यही से में क्या करता हूँ, return भी हो जाता हूँ, और इसमें भी आप return लिख सकते हैं, return, यही से return हो जाओ, अगर success होता है, वैसे जारत नहीं पड़ेंगे, success case में, मगर आप लिखेंगे तो ज्यादा बेटर है, इसके बाद में यहाँ पर, error case में भी response send कर दे देंगे, stress.status, status of 500.send, center and object, success कर देंगे, false, message add कर देंगे, error in, register API, उसके बाद में, error object भी यहाँ पर पास करा देता हूँ, single time में बता देंगे, यह फिर आप देंगे, दोनों को कुछ इस तरीके से भी पास करा सकते हैं, t-value pair same है, तो एक यह बार लिखेंगे, तब भी यह काम करेंगा, save कर लेते हैं इसको, तो auto format में कुछ इस तरीके से हो जाएंगा, तो यहाँ पर हमने इतना बड़ा code इसके लिए लिखा, अब आप इसको test भी कर सकते हैं, test करने के लिए आप postman tool का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो चलिए इसको हम क्या करेंगे, postman tool में test कर लें देखें, API tool, इस पर click करें, यहाँ से आपको इसको download करना है, download बहुत simple है, नीचे scroll करें, कहीं पर आपको download मिल जाएंगा, या फिर product पर click करें, और get started for free, इस पर click करें, यहाँ से देखें, आपके operating system के हिसाफ से download का option आपको दे देगा, तो आप इसको download करके install करेंगे, मेरे देख सकते हैं, तो कुछ इस तरीके से dark यह दिखाए देगा, आप setting में जाके changes कर सकते हैं, देखें, सारी चीज़े आपको मिल जाएंगे, setting पर click करें, बहुत से options है, themes, shortcut, ads on, certificate, इतने सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, आप simply theme में जाए, और light और dark theme आप यहाँ से select कर सकते हैं, मैं इसको system default करके रखाओ, अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले देखें, इस plus icon पर click करेंगे, तो एक untitled request यहाँ पर create होंगी, इसमें आप क्या कर सकते हैं, अपना URL एड़ कर सकते हैं, कैसे करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर request का type है, तो हमारे case में request हम protocol को यहाँ पर लिखना, http, slash, slash, फिर localhost है, फिर उसके बाद में आपका जो भी port number है, वो आपको यहाँ पर add करना है, हमारे case में 8080 है, उसके बाद में फिर आप यहाँ पर API select करेंगे, फिर v1 और auth, अब API v1 auth कहाँ पर है, हमने देखें, उसको server.js के file में लिखा था, यहाँ करेंगे, काम नहीं करेंगा, तो यहाँ पर देखेंगे, उसके बाद में हमने लिखा, register, उसके बाद में आप क्या करेंगे, body पर click करेंगे, यहाँ से raw data, फिर यहाँ पर text के बदले आपको JSON select करना है, और यहाँ पर आप कोई भी values add कर सकते हैं, जैसे कि URL हम test कर लेंगे, त तो terminal, new terminal, और इसमें हम क्या करेंगे, server में switch हो जाएंगे, cd server, और इसको minimize करता हूँ थोड़ी देर के लिए, ताकि आपको दिखाई दे, यहाँ पर हम लिखेंगे, npm run server, इतना लिखके आप enterprise करिए, तो node server हमारा यहाँ पर run हो चुका है, अब अगर मैं empty request यहाँ पर करता हूँ, तो देखें, text as false, और message हमारे पास आचुका है, name is required, तो हम क्या करेंगे, अब name provide करके देख लेंगे, name के अंदर आप कुछ भी लिखें, और यहाँ पर आपको quotation में लिखना पड़ता है, क्योंकि यह JSON object है, key value पहर से इसलिए आपको जो है, इसको object में लिखना ह जैसे के name, colon, फिर again आपको single quotes या फिर double quotes का इस्तेमाल करना है, make sure double quotes यूज़ करिए, और इसमें आप अपना नाम लिख सकते है, second for yt, अब send पर click करता हूँ, तो देखें, email is required, तो validation perfectly काम कर रहा है, इसके बाद में आप लिखेंगे, email, तो validation भी हम साथी में test कर रहा है, और यहाँ पर आप email कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के a at a.com, again मैं send पर click करूँगा, तो तब भी हमको error show करेंगा, देखें, यहाँ पर password के लिए पूछ रहा है, और password की length भी check कर लेंगे, तो आप पहले शुरूँ यहाँ पर password को add कर लें, password, और यहाँ पर length में 5 तक ही देता ह अब send पर click करता हूँ, तो देखें, success row, registration successful, please login, तो successfully हमारी API यहाँ पर execute हो गई, अब आप इसको database में भी check कर सकते हैं, चलते हैं MongoDB Compass में, और यहाँ से इसको एक बार refresh कर लेंगे, refresh, तो देखें, यहाँ पर react native के नाम से database create हो चुका है, इसको expand करेंगे, उसके अंदर हमारे पास देखें, users के नाम से एक collection create हो गया, हमने क्या लिखा था model में, user लिखा था, लेकिन यह S अपनी तरफ से लगा लेता है, इस पर click करेंगे, तो देखें, यहाँ पर हमारे पास एक data रहेंगा, और data तो अभी नहीं है, इसमें, तो एक बार चेक कर लेते हैं, connect हुआ है य क्या आपको उसका status मिला, तो यह सारी चीजे भी आप देख सकते हैं, अगर आपको देखना है तो, चलते है user controller में, और यहाँ पर हमने क्या return किया था, एक बड़ चेक कर लेते हैं, यह रहा देखें, हमने directly इसको return किया है, इससे परले हमको इसको save भी करना है, क्योंकि database में हमने user को save नहीं किया, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक variable बना देंगे, return save ले, और मैं comment out भी करता हूँ, save user con user equal to, फिर हम await करेंगे, again हमारे पास है user model, और इसको call करेंगे, इसके अंदर हमको object बनाना है, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, name, email और password, जितनी भी आपके field से आपको यहाँ पर pass कराना है, उसके बाद में हम save function को call कर लेंगे, तो इससे हमारा जो भी user है, जो भी object हम pass करा रहे न, वो database में save हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, चलते है वापस postman tool में, और फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पर request को send करेंगे, send, तो दीखिए, success through, message भी आ चुका है, registration successful, अब हम login भी कर सकते हैं, पहले सको हम क्या करेंगे, database में check कर लेंगे, चलते है database में, MongoDB compass को open करें, अभी हमारे पास कोई भी document यहाँ पर नहीं है, तो यहाँ से मैं refresh कर लेता हूँ, तो दीखिए, एक document हमारे पास create हो चुका है, जिसमें आप name पढ से हमको यहाँ पर created add और updated add की property मिलती है, और यह जो underscore V है, यह by default MongoDB database को काम करनी के लिए लगता है, तो आप इसको ignore कर सकते हैं, और यहाँ पर अभी एक problem क्या है, कि देखिए, यह जो password है यह visible है, तो next हम क्या करेंगे, password को hash करने का try करेंगे, ताथ हम इसके लिए हमको compare function भी लगेंगा, क्योंकि जब login करेंगे न, तो फिर hash password को हमको decrypt करना पड़ेंगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, separate function बना लेंगे, तो दोनों के लिए हम separate बना सकते हैं, तो next हम वो देख लेंगे पहले शुरू, फिर उसके बाद में login पर काम करेंगे, अब हम क्या करेंगे यहां पर हमारे password को hash करेंगे, और साथ हम इसको decrypt करने के लिए भी एक function create करेंगे, तो उसके लिए हमको जब एक package लगता है, bcrypt, यहां पर आप npm.js ते search करते हैं, bcrypt, first link आपको मिल जाएंगा, इस पर click करेंगे, तो यह आपके password को encrypt कर देंगा, और जैसे आप decrypt का function बनाएंगे, तो फिर वहां पर आप इसको decode भी कर पाएंगे, कैसे use करना है, नीचे आप देख सकते हैं, सारा documentation आपको मिल दाएंगा, इस तरीके से install करना है, usage देखिए, आपको सबसे पहले इसको import करना है, इसके बाद में इसके salt rounds आपको बनाना पड़ता है, उसके JSON के file में अगर आप देखेंगे, तो हमारे पास already bcrypt install है, अगर आपने नहीं किया होंगा, तो manually आप क्या करेंगे, पहले शुरू जा कि इसको install करें, अब एक new utility files हम create कर लेंगे, या फिर helper के अंदर हम क्या करेंगे, auth helper के नमसे एक file create कर देंगे, auth helper.jr, इसके अंदर हम क्य करेंगे, दो functions create करेंगे, पहले शुरू आपको bcrypt को import करना है, auth, bcrypt equal to require of bcrypt, यहाँ पर हमने bcrypt को import कर दिया, इसके मदद से हम क्या करेंगे, function बनाएंगे, पहले शुरू, hash के लिए बनाएंगे, यहाँ पर मैं comment out कर देता हू, hash function, और directly भी आप इसको export कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं exports कर लेता हूँ, exports. फिर जो भी आप function का नाम लिखेंगे, वो directly export होता रहेंगा, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, hash password, यह नाम से मैं एक function बनाया, अब यह रहेंगा arrow function, यहाँ पर लिखेंगे arrow function, और इसमें हम क्या करेंगे, plain password को receive करेंगे, यानि user जो password हमको द इसमें हम क्या करेंगे, return क्या करेंगे, new promise, यहाँ पर लिखेंगे new promise, अब promise क्या करेंगा, हमको एक callback function देंगा, जिसमें हमारे पास रहेंगा resolve और reject, तो आप उसको handle कर सकते हैं, तो पहले शुरू आप callback function बना ले, तो यह रहा हमारा callback function, इसके अंदर हमारे पास रिजॉल या फिर reject, तो first हम क्या करेंगे, यहाँ पर salt को generate करेंगे, तो आप लिखेंगे, decrypt.gen salt, gen salt का function इसमें हमको मिलता है, इसमें हम rounds बता सकते हैं, 10 rounds enough है, इससे जादा भी आप लिखेंगे, लेकिन फिर जादा process होने में time लगता है, और इसको भी check कर लेंगे, यह भ करेंगे, सबसे पहले, चेक कर लेंगे, error को, if, error, अगर हमको error मिलता है, तब क्या करो, reject कर लो, इसको reject मतलब क्या हो रहा है, हमारे पास जो error की state मिल रही है, न दूसरा callback हमको जो मिल रहा है, reject का, इसकी मदद से हम क्या कर रहे है, इसको reject कर रहे है, तो यहीं से यह terminate हो ज करेंगे, as a argument में हमने pass करा के रखायना, तो इसको हम क्या करेंगे, यहां पर receive करेंगे, आप password को pass करा दें, उसके बाद में हमको salt लगता है, तो आप लिखेंगे salt, salt कहां से आएंगा, sorry, यह salt है, यहां पर as a argument हम receive कर रहें, क्योंकि अगर हमारा gen salt function execute होता है, तो हमको salt मिलेंगा, अब जैसे यह होंगा, तो यह भी हमको एक callback function लेंगा, इसके अंदर भी हम क्या कर सकते हैं, तो हमको error मिलेंगा, या फिर हमारा password जो भी है, वो hash हो जाएंगा, तो इसको भी handle कर लेंगे, यहां पर भी हम, sorry, back tip हो गया है आपर, इसको cut कर लेते हैं फ़रले शुरू, इसमें हम क्या करेंगे, error को check कर लेंगे, if error, देखें, यह थोड़ा सा old way है, लेकिन अगर आपको async await syntax देखना है, तो उसमें भी हम देख सकते हैं, लेकिन मैंने आपको async await उसमें बताया है न, तो मैंने सोच आपको promise भी बता दू, तो यहां पर हम promise की मदब से कर लेंगे, थोड़ा सा lengthy process होता है promise में, तो यहां पर आप क्या करेंगे, चेक करेंगे error को, फिर इसको reject की मदब से हम क्या करेंगे, यहां पर pass करा देंगे, तो आप लिखेंगे reject, और यहां पर error को pass करा देंगे, तो यहाँ पर अगर reject नहीं होता है तो हमारा password जो है resolve हो जाएंगा तो आप लिखेंगे resolve क्या resolve होगा जो भी password है password कहाँ पर है अब वो hash के अंदर है तो यहाँ पर हम hash को pass करा देंगे तो यहाँ पर हमारा देखें hash के लिए function बन चुका है save कर लेते हैं इसको थोड़ा सा auto format हो जाएंगा तो अब इस function की मदद से हम क्या कर सकते हैं हमारे password को encrypt कर सकते हैं और साथी मैं decrypt करने के लिए एक password बना लेंगे तो यहाँ पर मैं function बना लेता हूँ compare के नाम से यहाँ पर इसको कह लेंगे decrypt तो यहाँ पर मैं add कर देता हूँ decrypt function छोटा सा function दाएंगा directly इसको भी हम exports कर सकते हैं exports. फिर उसके बाद में इस function का नाम लिख लेंगे compare password आप कुछ भी लिख सकते हैं लेकिन यह ज़्यादा better name है इसमें हम क्या करने वाल है password को compare करेंगे पहले शुरूर इसको arrow function बना लेंगे इसमें दीखिए अब compare होंगा तो normal password भी हमको लगेंगा तो आप क्या करें सबस्ब पहले plain password को add कर ले उसके बाद में हमारे पास hashed password रहेंगा वो भी लगेंगा तो दो argument हम इसके अंदर pass करा रहें एक में plain password है जो कि हम request body में से get कर रहे second वाला क्या होगा यह आएंगा database में से क्योंकि user उपर register होगा तो इस function यानि hash function की मदद से हमारा password hash हो जाएंगा और इस compare password की मदद से हम क्या कर रहें जो normal plain password हमको receive होगा और जो hash password हमारे database में हम इसको compare करेंगे कैसा करेंगे यहाँ पर directly आप return कर लिए पहले शुरू return फिर bcrypt का इस्तेमाल करेंगे bcrypt.compare compare का function हमको मिलता है by default यह bcrypt का है हमने manual इसको create नहीं किया हमारा password का नाम है compare password इसके अंदर हमको क्या करना है simple जो भी password इसको pass करा देना है password और जो भी hash password रहेंगा उसको भी हम इसमें pass करा देंगे save तो देखे कितना simple सा compare function है इसको हम जो है login में test करेंगे लेकिन अभी हम क्या करेंगे hash password को test कर लेंगे चलते हैं वापस user controller में और यहाँ पे हम क्या करेंगे user को save करा रहें इसके पहले हम क्या करेंगे जो भी password इसको hash कर देंगे यहाँ पे हम क्या करेंगे password को hash कर लेंगे comment बना लेते हैं पहले चलो hash password और हम क्या करेंगे एक variable बना लेंगे यहाँ पर hash password equal to फिर हम await करेंगे await किस चीज का करना है हमने अभी जो function बनाया न, यहाँ पर hash password, इसका हम use करने वाले, तो इसको आप import भी करिए, अगर आप VS Code यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं type करूंगा hash password, तो दीखें, आपको suggestion शो करेंगा, इस पर click करेंगे, तो file automatically यहाँ पर import हो जाएंगी, कुछ इस तरीके से, आपकी case में अ यहाँ पर plain password को add कर देना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे password, जो हम user से get कर रहे हैं, save कर लेते हैं इसको, अब दीखें, यहाँ पर हम normal password के बदले क्या करेंगे, इसको key value pair में लिख लेंगे, अब यह जो password इसके बदले हम क्या करेंगे, जो hash password का अभी हमने यह variable बनाया न, इसको यहाँ पर add कर देंगे, आप लिखेंगे hash password, save कर लेते हैं इसको, तो कुछ इस तरीके से भी हमने यहाँ पर code लिखा, जिसमें हमने hash password का एक variable बनाया, और यह async request रहती है, तो make sure आप इसको await करें, await करने के बाद hash password function कौन सा, auth helper में हमने जो function बनाया है, hash password, इसका हम use क कर रहे हैं, और उसके मदद से plain password हमने pass करा दिया, अब यह function क्या करेंगा, जो भी हमने यहाँ पर logic लिखाया है, उसके मदद से इसको encrypt कर देंगा, और फिर हमको hash password देंगा, तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, अब इस password के अंदर, यह field कौन सी है, जो कि हमने model के अंदर बन testman में, और हमने एक user यहाँ पर save किया था, देखे, tech info, इसके बदले हम क्या करेंगे, एक new user create कर लेंगे, और इसका नाम हम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के test user, और इसका email id है, उसको भी tatt कर देंगे, tatt.com, और password 128 ही रहने देते हैं, यहाँ पर मैं send पर click करता हूँ, तो success true, और user भी यहाँ पर register हो चुका है, इसको database में बल चेक कर लेंगे, pongo db compass open करता हूँ, फिलाल हमारे पास एक document है, अब मैं refresh कर लेता हूँ, तो देखे, हमारे पास second record create हो गया, test के नाम से, और यह जो password है, यहाँ पर यह hash हो चुका है, अब यह readable नहीं है, जब तक आप इ decrypt नहीं करेंगे, तो समझ में नहीं आएंगा कि इसके अंदर कौन सी value है, अगर उपर आप देखेंगे, तो देखे, हमने direct इसमें use किया था, तो यहाँ पर visible है, लेकिन अब हमने hash की मदद से किया, तो यहाँ पर हमारा password जो है encrypt हो चुका है, अब login के time हम इसको decrypt कर ले और आप चाहें, तो यहाँ पर extra comment out भी कर सकते हैं, जैसे कि यह है register के लिए, और इसका type है post, तो ऐसा comment भी आप बना सकते हैं, अगर आपको बनाना है, सेम अब login के लिए भी लिख लेंगे, login, और इसका भी type रहेंगा post, तो यहाँ पर हम router की मदद से एक और API endpoint create करेंगे, router. पोस्ट, फिर सबसे पहले URL पैटन, तो इसमें हम लिखेंगे login, तो इसके बाद में controller function, तो controller function अभी बना के छोड़ देंगे, फिर उस पर काम करेंगे, और सेम controller में भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर function का नाम लिख सकते हैं, जैसे कि मैं लिख लेता है, और register के लिए, अ यहाँ पर, login के लिए create करेंगे, const, login controller equal to arrow function, और इसको नीचे export कर देंगे, copy, नीचे कॉमा लगा के export कर देंगे, save, चलते वापस user route में, और यहाँ पर हम लिखेंगे, login controller, देखें, suggestion शो करेंगा, इस पर click करेंगे, automatically यहाँ पर यह import हो जाएंगा, save कर लेते हैं, तो एक और controller function और route हमारा तयार हो चुका है, इसका हमको use करना है, चलते user controller में, और इस function को क्या करेंगे, सबसे पहले async कर लेंगे, यह callback function है, इसलिए request और response इसमें भी हम receive करेंगे, और यहाँ पे भी try catch block का use करेंगे, ताकि अच्छे से response और error को हम handle कर पाएं, catch के इंदर क्या करेंग सबसे पहले console.lock करेंगे, जो भी error है, वो console पे display कराएंगे, साथी में आप response में भी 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 सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, return कर लेंगे, पहले शुरू, return, ref.status, status of 500.10, send के अंदर हम क्या करेंगे, success कर देंगे, sorry, यह है, success, false, फिर message add कर देंगे, message, इसमें लिखे करेंगे, error in login API, तो इसे हमको थोड़ा idea रहेंगा, कौन से API में error है, उसके बाद में error का object, as it is passed करा देंगे, जो भी error है, वो भी हमको display होंगा, network tab में, browser में, उसके बाद में try में हम क्या करेंगे, सबसे पहले user से कुछ चीज़े get करेंगे, const destructure from request.body, अब यह login के लिए है, तो यहाँ पर हमारे पात रहेंगा, email और password, यह दोनों चीज़े हम get करेंगे, इसका validation भी आप perform कर सकते हैं, यहाँ पर comment आउट कर देता हो, validation, if not email or not password, अगर email और password नहीं मिलता है, तो यहीं से return हो जाओ, response send कर देंगे, rest.status, status of 500.send, send के अंदर हम क्या करेंगे, success कर देंग false message अट कर देंगे, यहाँ पर message और इसमें हम अट कर देंगे, please provide email और password, यह message हमने अट कर दिया, इसके बाद में हम को user चेक करना है, कि वो exist करता है या नहीं, यानि यह जो email हम receive कर देंगे, इसके बेस में user को find करेंगे, find user, तो इसका एक variable के अंदर store कर देंगे, const user equal to await user model, फिर इसके अंदर हम क्या करेंगे, find function का इस्तेमाल करेंगे, तो आप लिखेंगे यहाँ पर find one, और किसके बेस पर करेंगे, email के बेस पर करेंगे, तो आप यहाँ पर email को pass करा देंगे, उसके बाद में इसका भी validation देख लेंगे, if not user, अगर user नहीं है, तब भी क्या करो, य प्रिस कर देंगे, पर इस पर फिर false, फिर message, message में आप लिख लखते है, user not found, तो यहाँ पर हमने user को भी find कर लिया, अब हम क्या करेंगे, password को match करेंगे, so यहाँ पर लिखेंगे, match, password, यह comment बनाया, क्योंकि user से जो password मिलेंगा, उसको भी हमको compare करना है, compare के लिए हमने एक function ब इसमें क्या करेंगे, match के नाम से variable बनाएंगे, const, match, equal to, फिर अवेट करेंगे, अवेट किस चीज का करेंगे, हमारा जो compare function है, तो यहाँ पर उसका use करेंगे, तो देखें, compare password from helper, इस पर click करेंगे, automatically import हो जाएंगा, आपके किसमें नहीं होता है, तो manually आप इसको import करेंगे, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको call करेंगे, call करने के बाद देखें, हमने function में क्या किया था, इसमें हमको plain password भी चाहिए, और hash password भी चाहिए, अब plain password तो हमने already destructor करके रखा है, देख सकते है, user, यानि request.body में से हम इसको get करने वाले है, और जो hash password है, व यहाँ पर values को pass करा देंगे, कैसे, देखें, पहले शुरू plain password, उसके बाद में फिर user, user के अंदर हमारे पास है, password, तो कुछ इस तरीके से हम उसका chain कर लेंगे, यानि user मिल रहा है, user के अंदर password का object है, तो यहाँ पर हमने इसको pass करा दिया, इसका भी validation देख लेंगे, if not match, अगर password match नहीं होता है, तब भी क्या करेंगे, यहाँ पर इसको return कर देंगे, फिर response end करेंगे, rest.status, status of 500, आप यहाँ पर status code पढ़िए, कौन कौन सा status code आप यूज कर सकते हैं, तो उसके हिसाब से use करिए, यहाँ पर सब में 500 यूज कर रहा हूँ, इसके अंदर हम क्या करें पहले शुरू, fault, उसके बाद में message add कर देंगे, invalid, username और password, direct आप यहाँ पर message add मत करिए, कि password आपका गलत है, क्योंकि फिर security purpose के लिए वो सही नहीं होगा, easily आपका account hack हो सकता है, अब इसके बाद में, अगर सब कुछ सही रहता है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर directly return हो सकते return नहीं भी लिखेंगे, तो कोई sticker नहीं, direct हम response send कर सकते है, rest.status, status of 200, मतलब ok request, उसके बाद में send function, और इसमें हम क्या कर सकते हैं, user को बेज सकते हैं, यानि कौन सा user login होया है, उसको हम यहाँ पर बता सकते हैं, directly user को भी path कर सकते हैं, और हमारा जो basic message है, वो भी add कर देंगे, इसमें success पहले शुरू, इसको उपर कर लेता हूँ, थोड़ा सा, success to, इसके बाद में message add कर देंगे, message login successfully, और फिर user को हम pass करा देंगे, अब direct user pass कराएंगे, तो इसमें एक problem क्या रहेंगी, कि user का जो भी password है, वो भी visible रहेंगा, जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ, save कर ले प्रिटियर पर, थोड़ा सा scroll up कर लेंगे इसको, कहीं पर हम कुछ भूल गए, अच्छा देखें, यहाँ पर comma भूल गए, और यहाँ पर comma, save, अब ठीक है, देखें, टर्मिनल, देखें, कोई भी error नहीं अपने पास, अब इस API को हम test कर लेंगे पहले शुरू, और जो user आ लेता हूँ, copy, और इसके बाद में यहाँ पर paste कर लेंगे, last में हमारे पास रहेंगा, login, जो भी आपने नाम दिया है न, route में, वही route name आप यहाँ पर use करें, इसके बाद में body, body के अंदर raw data, फिर JSON, और यहाँ पर आप object बना सकते, मैं register में से copy कर लेता हूँ, यह जो हमने name और email बना के रखा है न, तो इसको test कर लेंगे, copy, पहले शुरू इसे empty request बेच के देख लेते हैं, send, तो दीखे, successful, और यहाँ पर आ रहा है बराबर से message, please provide email और password, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जहना एक object बना लेंगे, और इसमें मैं email add करता हूँ, password नहीं करता हूँ तो यहाँ से मैं सिर्फ email add कर लेता हूँ, और इसको एक बार test कर लेंगे, send, तो दीखे, same message हमको देखने में देंगा, अब यहाँ पर मैं वापस से password को add कर देता हूँ, और send पर click करूँगा, तो दीखे, success pro, उसके बाद में message, login successfully, और यह object है, user का, इसमें सारा का सारा data हमक security purpose के लिए हम क्या करेंगे, इसको undefine कर लेंगे, क्योंकि ऐसा response में password भेजना सही नहीं है, तो इसके लिए आप क्या करें, simply देखे, जाना है वापस user controller में, और यहाँ पर देखे, हम क्या करेंगे, undefine करने वाले हैं password को, तो इसके लिए आप क्या करें, सब सब पहले ज़ अब फिर से अगर मैं send पर click करूंगा, तो देखे, यहाँ पर password हमारे पर show नहीं करेंगा, id है, name है, email है, उसका role है, लेकिन password अब show नहीं करेंगा, क्योंकि हमने यहाँ पर इसको undefine कर लिया, तो यहाँ पर password हमारा hide हो गया, तो एक security पर हमने काम कर लिया, इसके बाद में देखे, हम क्या करेंगे, हम पर token भी create करेंगे, जैसे login हो जाता है, तो एक token हम create करेंगे, जिसकी मदद से हम बाद में हमारी frontend application को इससे compare करेंगे, यानि अगर token match होता है, तभी हम प्राइवेट routes को access कर पाएंगे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, JSON Web Token का इस्तेमाल और I don't think हमने इसको download किया था, एक बार package.json में check कर लेंगे, नई हमने इसको download नहीं किया था, तो एक बार मैं आपको बता देता हू, npm.js पर आप जाईए, यहां पर आप search करें, JSON Web Token, इतना लिखके आप search करें, first result आपको मिल जाएंगा, इस पर click करेंगे, काफी popular है, दे Assign Method की मदद से token को create कर सकते हैं, और फिर custom हम यहां पर private key भी create कर सकते हैं, लेकिन हम by default ही रखेंगे, कोई दिक्कत ही है, यहां पर कुछ इस तरीके से आप token create कर सकते हैं, और भी बहुत कुछ आप इसमें कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको इसको install करना है, तो installation command को copy करें, चलते VS Code में, और Terminal को थोड़ी देर के लिए Close कर देंगे, Ctrl-C, और यहाँ पर इस Command को Paste कर देंगे, NPM-I, JSON Web Token, इतना लिखे आप Enterprise करिए, तो यह Package आपके Server में इंस्टाल होना स्टार्ट हो जाएंगा, छोटा सा Package है, यह Download हो गया, अब वापस से Application को Run कर देता हूं, पहले और उस CLS, फिर यहाँ पर NPM Run Server, वापस से हमारा Server Run हो चुका है, देख सकते हैं, और Database से भी Connect हो चुका है, और यहाँ पर देख सकते हैं, JSON Web Token भी Download हो चुका है, हमारे Server के अंदर, Package JSON को Close कर देता हूं, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यह जो User Controller है, इसमें सबसे पहले, JSON Web Token को Import करेंगे, तो Top पे कर लेता हूं, Import नहीं, Const का Syntax हम Use करेंगे, Const JWT, Shortcut में हम लिखते हैं, इसको JSON Web Token के लिए, Require, और Require के अंदर हम क्या करेंगे, JSON Web Token को यहाँ पर Add कर देंगे, अब इसके मदद से हम क्या करेंगे, टोकन को Create करेंगे, अब token को Create करेंगे, अब token क Register है, Register में भी आप कर सकते हैं, हम पहले Login में कर लेंगे, Login Controller के अंदर, Match Password के बाद में, या फिर Undefined से पहले कर लेंगे, Password को हमने यहाँ पर Undefined किया था, उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर Comment बना लेंगे, token के लिए JWT, और यहाँ पर आपको क्या करना है, एक Variable ब Function, और इसके अंदर हमको बताना है कि किस पे आप इसको Encrypt करना चाहते हैं, तो Encryption के लिए आप क्या करें, एक Secret Key यहाँ पर बना लेंगे, कहां पर बनाएंगे, .env की फाइल में आपको जाना है, और इसमें हम क्या करेंगे, एक Secret Key बना लेंगे, JWT Underscore Secret, और इसके अंद की फाइल में हमने Changes कर लिया है, तो उसके बार में आपको Server को Restart करना पड़ता है, तो यहां से मैं Server को Restart कर लेता हूँ, पहले शुरूँ, Ctrl-C, Server को मैंने Terminate कर दिया, अब वापत से हम Server को Restart कर देंगे, NPM Run Server, तो हमारा Server यहां पर Restart हो चुका है, और Database से भी Connect हो चुका है इस फाइल को Close कर देता हूँ, और यहां पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक Object बनाएंगे, Object के अंदर आपको बताना है कि आप इसको कैसे Store करना चाहते है, तो Underscore ID की मदद से हम क्या करेंगे, यहां पर इसको Store करा देंगे, और यह ID को हम क्या करेंगे, User के जो Underscore ID है उसस User है, उसकी सारी Details को Access कर सकते हैं, इसके बाद में हमको लगता है Secret की, तो यहां पर आप क्या करेंगे, कॉमा लगाएंगे, उसके बाद में हमारी Secret की है .env फाइल में, तो आप यहां पर Process का स्थमाल करेंगे, Process.env, फिर उसके बाद में हमने इसका नाम लिखा था, JWT Underscore Secret, आपने जो भी नाम दिया है .env की फाइल में, उसके बाद में हम क्या करेंगे, कॉमा लगाएंगे, इसके बाद में यहां पर एक और object, और इस object के अंदर आपको बताना पड़ता है कि कब तक यह token valid रहेंगा, तो उसके लिए हमको यहां पर लिखना पड़ता है, expired in, और य क्योंकि टेस्ट कर रहें न, उसमें दिक्कत आ सकती है, और एक और यहां पर error है, चेक कर लेते कहां पर, dot यहां पर add होगे गलती से, देख सकते हैं, user है यह, तो user.underscore id, save, आप कोई भी error नहीं है, terminal चेक कर सकते हैं, वापसे database से connect हो गया है, अब हम क्या करेंगे, response में token भ pass करा देंगे, यहां पर उससे पहले कर लेते हैं, क्योंकि orders matter, पहले token देख लेंगे, फिर उसके बाद में user रहेंगा, save, चलिए इसको test कर लेंगे, चलते हैं वापस postman में, और यहां पर already अपने पास email और password है, तो इसी में हम इसको test कर लेंगे, send पर click करता हो, तो दीखें success row, message भी आ चुका है, login successful, और यहां पर token भी successfully create हो चुका है, अब यह जो token है, हम क्या करेंगे, इसको client पर भी भेजेंगे, client और server का token match होगा, तभी हम क्या कर पाएंगे, private routes को access कर पाएंगे, अभी फिलाल तो token की functionality server में enable हो गई, अब हम इसको react native की application में भी test कर सकते हैं, तो login और register की, उसके साथ मैं इसको bind करके test कर लेंगे एक बाल, previous videos में हमने login और register की API को create किया था, और successfully उसको test किया था, अब हम क्या करेंगे, इसको हमारे front end application से connect करेंगे, हमारे case में front end application अभी फिलाल के लिए है, react native, तो उसको हम क्या करेंगे, पहले शुरू run भी कर देंगे, अब आपको जो है, दोनों server को run करना है, पहले हमारे पास रहेंगा node server, तो आपको node server को run करना है, तो जाएंगे terminal में, new terminal, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, सब सर पहले switch होंगे CD server, और यहाँ पे आप लिखेंगे npm learn server, इतना लिखेंगे आपको enterprise करना है, तो यहाँ पे हम होंगे siri client इसके अंदर हम switch होगे इसके बाद में आप लिखेंगे npm start तो expo की मदद से हमारी react native की application run हो जाएंगी कुछ इस तरीके से यहाँ पर qr code भी आपको मिल जाएंगा अगर आप mobile device में use कर रहे तो इस qr code को आप scan कर सकते हैं और application आपके mobile में open हो जाएंगी हम यहाँ पर emulator का इस्तेमाल कर रहें तो तबसे पहले android studio को मैं open कर लेता हूँ android studio और यहाँ पर three dots पर click करें यहाँ से आपको virtual device manager पर click करना है और हम क्या करेंगे play वाले button पर click करेंगे तो यहाँ पर emulator जो है start हो जाएंगा कुछ इस तरीके से और जैसे यह run हो जाता है उसके बाद में आपको इसको power up करना है तो इस power button पर click करें तो यह boot होंगा बूट होने में थोड़ा सा time लगा सकता है इसको side में कर लेंगे साथ ही में vs code को भी इसके साथ में हम add कर देंगे कुछ इस तरीके से और थोड़ा सा terminal जो है न हम नीचे कर लेंगे और हाँ आपको जो है न पहले शुरूँ क्या करें आप मैं इसको बड़ा कर देता हूँ हमको xios भी इसमें लगेंगा तो xios का package भी आपको download करना है मैं क्य इसमें best package है xios जो कि आप normally react में भी use करते है तो आप react native में भी इसको use कर सकते है आपको इसको install करना है install करने के बाद वापस से हम क्या करेंगे हमारी application को start कर देंगे npm start तो expo की मदद से हमारी application फिर से run हो जाएंगी और जैसे run हो जाती है हम इसको emulator में open करेंगे चिक करते इसको छोटा कर देते हैं पले शुरू emulator हमारा run हो चुका है अब यहां पर आपको a press करना है तो automatically हमारी application इस emulator के अंदर install होना start हो जाएंगे और यह automatically open भी हो जाएंगी वेट करते हैं इसके finish होने का एक बार आप cross check कर ले exios आपके client application में install हुआ है या नहीं तो package.json की file को open करिए नीचे scroll करिए यहां पर dependency में देखे एक्जियो तो करेंगा तो यहां पर successfully हमारे case में download हो चुका है इसको cut कर देंगे और इसको थोड़ा सा minimize कर देता हो मैं और इसको भी minimize कर देंगे और इसके बाद में क्या करेंगे यहां पर screen के अंदर जाएंगे और हमारे पास है register screen पहले हम register पर देख लेंगे functionality और इसको continue कर लेते हैं debaker भी हमको नहीं चाहिए register screen को open कर लेंगे साथ में और इसमें हमारे पास function था दीखिए handle submit जिसमें हमने सिर्फ console.lock किया था अब हम क्या करेंगे exios की मदद से network request भेजेंगे तो इस false से पहले हम क्या करेंगे यहां पर इसको response.data के नाम से हम get करते हैं या फिर आप क्या कर सकते directly जो भी data उसके अंदर आ रहा है इसको destructure कर लेंगे const data equal to await अब इस function में हम await यूज़ कर रहे हैं तो आपका जो main function है वो async होना चाहिए तब हम await का इस्तेमाल कर पाएंगे आप चाहिए तो promise का भी यूज़ कर सकत है इस पर click करेंगे automatically यह import हो जाएंगा अभी तो देखें import नहीं हुआ तो manual इसको import कर देता हूँ import exeo from exeos उसके बाद में हम इसको use कर सकते है exeos के बाद में जैसे dot लिखेंगे तो बहुत से methods आपको मिलेंगे हमारे case में रहेंगा post method तो आप यहां पर क्या करेंगे post method का use करेंगे इसके अंदर आपको URL बताना पड़ता है कौन से URL पे आप hit कराएंगे और उसके बाद में अगर यह post method है तो आपको object पास कराना पड़ता है और इसके अंदर जो भी data रहेंगा वो आप यहां पर add करेंगे जैसे हमारे case में रहेंगा name, email और फिर password यह data हमने console.log कि यहां पर पास करा रहे हैं क्योंकि यह सारी state है और यह data हमको पास कराना है अब देखिए URL कौन सा लिखेंगे जो हमने postman में लिखा था ना आप उसी को copy paste कर ले पहले शुरू देखिए यहां पर register के लिए हमने इतना बड़ा end point लिखा था था na http colon slash localhost colon port 8080 slash API v1 auth और register तो इ इसी के साथ में continue कर लूँगा बाद में देखेंगे हम को एक separate file बनाएंगे उसके अंदर पिर इसको reuse करेंगे तो अभी हम यह URL यूस करेंगे तो इसमें एक problem है मैं आपको आगे बताता हूँ पैले श्रोम क्या करेंगे जैसे हमको यह response मिलता है ना उसके बाद में success response को चे controller में मैं एक बार बता देता हूँ यह controller और इसमें हमारे पास देखे message की property है तो इसको हम क्या करेंगे यहां पर show करा देंगे data.message I hope spelling सही है यहीं से भी आप copy paste कर सकते हैं यहां से मैंना copy करके इसको paste कर लिया है save कर लेते हैं इसको इसके बाद में हमको error भी देखने मिल सक रहता है error में भी आप क्या करेंगे alert का use करेंगे और जो भी error आ रहा है उसके अंदर का specific message हम सिर्फ show कराएंगे वरना क्या होगा अगर आप directly इसमें error लिखेंगे न तो पूरा का पूरा error object यहां पर show करेंगा तो हम क्या करेंगे error का object जो रहता है उसको expand करेंगे इसके इसको error show करने वाला है क्योंकि थोड़ी दिर में मैं आपको बताता हूँ फाले शुरू आप इसमें values को add करिए जैसे कि मैं dummy value add कर देता हूँ dummy कुछ भी आप अपना username भी add कर सकते हैं जैसे कि मैं dat.com कर लेता हूँ और इसमें क्या करेंगे password add करेंगे और 125 तक करता हूँ ह क्योंकि हमारे पास validation 6 पर है तो चेक करते हैं कैसा response हमको इसमें देखने मिलता है अब register पर click करूँगा तो देखें यहाँ पर problem है okay unhandled के लिए बता रहा है इसको यहाँ पर आप देख सकते है possible unhandled promise rejection तो यहाँ पर जो data है वो get ने हो रहा है क्यों get ने हो रहा है क्यों get ने host communicate कर रहा है क्योंकि हम यहाँ पर emulator use कर रहे है तो emulator में क्या इश्यों है कि आप दोनों time पर local host से interaction नहीं करा सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेंगा आपकी जो भी IP है IP को यहाँ पर add करना पड़ेंगा अब IP आप कैसे check करेंगे VS code में भी आप check कर सकते हैं इस plus button पर click करिए आप यहाँ पर लिखेंगे IP conflict और इसमें जो भी आपकी IP4 शो करेंगा जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ इतने लिए आप enterprise करिए और इसमें देखें IP4 address जो भी रहेंगा आप उसको copy करिए copy करने के बाद मैं इसको terminate कर देता हूँ और local host से इसको replace कर ल पहले शुरू जो react native की application को जो है terminate कर दें ctrl c वापस से आपको restart करना है application को TLS कर लेंगे पहले शुरू और फिर npm start यहाँ पर हमारी application फिर से restart हो गई और यहां से भी मैं क्या करता हूँ और यहां से भी इसको जा कट कर देंगे पहले शुरू, so cut कर लेते हैं इसको भी और इसको भी clear all कर लेंगे और यहां पर फिर से मैं इसको install कर लेता हूँ यह press करेंगे automatically यहां पर फिर से हमारी application open होगी और जाएंगे हम register page में और यहां पर इसको test कर लेंगे कि सही से काम करती है नहीं make sure note server run हो और database से भी connect हो अब इसके अंदर values को add कर लेंगे जैसे के मैं test 2 कर लेता हूँ इसको और email में भी t2 at t.com इसके बाद मैं password invalid add करके देखेंगे 1245 register तो देखें password is required and 6 character long तो successfully validation message हमको देखने मिल रहा है अब अगर मैं यहां पर password change कर लेता हूँ जैसे के हमने यहां पर 5 तक लिका 6789 अब register करूँगा तो successfully हमको एक message भी मिलेंगा register पर click करता हूँ तो देखें alert registration successful please login अब इसको database में भी check कर लेंगे एक बार चलते MongoDB database में और login हो जाईए अपने connection string से और आपको जाना है react native में और यहां पर है users पहले हमारे पास दो user थे अब scroll करेंगे तो देखें अभी हमने test 2 के नाम से new user यहां पर create कर लिय तो successfully यहां पर यह function काम कर रहा है इसी तरीके से आपको login के लिए भी करना है यारी यो चीज़े हमने यहां पर अभी add कीन और register में same चीज़े आपको जहाँ login में भी add करना है तो इसी को मैं क्या करता हूँ copy कर लेता हूँ copy और यहां से हम login screen को भी open कर लेंगे और इसका जो submit function था यह रहा इसमें भी हम क्या करेंगे यहां पर इसको paste कर लेंगे और इसमें आपको जह है end point change करना है register के बदले रहेंगा यहां पर login और name provide नहीं करेंगे तो name को आप यहां से remove कर लें इसमें है email और password सेव कर लेते हैं इसको भी और error शो कर रहा है retire पर await हमने use किया हूए तो इस function को भी async करना पड़ेंगा तो आप लेकिंगे async function save तो error यहां से remove हो गया और क्या कर सकते हम इसमें अच्छा हां एक और उसके बाद में जो हमने यहां पर error response भेजा था था alert में उसको भी copy कर लेंगे और login के अंदर add कर देंगे तो इस catch के अंदर इसको आप paste कर ले save कर लेते हैं इसको और rpress कर लेंगे तो यहां से हमारे application reload हो जाएंगा अब हम login को भी test कर सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे valid email और password add कर देंगे तो हमने अभी add किया था t2 at t.com और उसका password हमने लिखा था 123456789 यहां फिर wrong password add करके check कर लेते हैं login पर click करता हूँ okay unhandled promises में आ रहा है चिक कर लेते हैं सक्क्यू आ रहा है rejection का issue आ रहा है cannot destructure property of data API v1 auth तक तो same है I think हमको server को फिर से restart करना पड़ेंगा सो चलिए हम क्या करेंगे application को terminate कर देंगे react native की application को आप terminate कर ले उसके बाद में CLS और यहां पर फिर से npm start अब login भी हम यहां पर test कर लेंगे एक बाद database में check कर लेंगे t2 ही था न यहीं से इसको copy कर लेता हो चलते हो वापस emulator में और अहां पर option शो कर रहा है इस पर click करेंगे automatically paste हो जाएंगा फिर password wrong password add करके देखेंगे login okay again यहां पर unhandled आ रहा है इसके अंदर data हमको नहीं मिल रहा है so API तो बराबर हमारी API v1 auth और login login यह लिखा था न एक बार cross check कर लेंगे इसको server के अंदर user route यह है slash login slash login तो सही है काम तो करना चाहिए इपर फिर से test कर लो क्या login unhandled promise ही हमको यहां पर show कर रहा है तो IP का issue हो सकता है इसका कुछ alternative हमको ढूनना पड़ेंगा register एक बार check कर लेंगे अगर register काम कर रहा है मतलब कुछ ना कुछ और issue है हमारी application में पहले शुर उसको जो है इसकी email ID रख लेंगे u at u.com और password add कर देता हूँ 123456789 register तो यह तो register successfully हो गया मतलब हमरे पास login में issue है यहां पर const data destructure हो रहा है अवेड भी हो रहा है अच्छा xios हमने import नहीं किया राइट एक और mistake थी अपनी copy paste में हमने xios को यहां पर import नहीं किया copy कर लेते हैं इसको और यहां पर इसको paste कर लेंगे save अब बराबर से काम करेंगा चलते है login screen पे फिर से database में से email ID को copy कर लेंगे इस test वाले को कर लेंगे test2 at t280.com चलते हैं वापस emulator में इसको paste कर लेंगे और यहां पर wrong password add करता हूँ 12345 कर देते हैं login तो देखें invalid username और password validation बराबर काम कर रहा है और इसके साथ मैंब हम क्या करेंगे यहां पर successful response चेक कर लेंगे valid password को add करें यहां पर मैंने valid password को add कर दिया login तो देखें login successful तो perfectly यहां पर login की functionality भी बन चुकी है इसके साथ में हमारे पास token भी generate हो चुका है अब हम क्या करेंगे जो भी हमारे पास user है उसको local storage में save कराएंगे अब इसमें थोड़ा सा method अलग होता है local storage में save कराने का क्योंकि browser में हमारे पास direct local storage होता है लेकिन application में हमारे पास ऐसा नहीं है इसके लिए जो हमको async storage का इस्तेमाल करना पड़ता है तो आप क्या करें npm.js पर जाईए मैं browser open कर लेता हूँ उसमें आप npm.js पर विजिट करिए और यहां पर आप क्या करेंगे search करेंगे at the rate react-native dash async storage slash async storage इस पर आपको click करना है तो exact match आपको मिलेंगा इस पर click करिए यहां से आपको इस package को install करना है copy कर लेंगे इस command को और कैसे use करना है नीचे आप scroll करिए या फिर इसका official documentation आप देख सकते है open in new tab यहां पर इसे कुछ इस तरीके से हम install करेंगे और इसको use कैसे करना है usage message का option मिलेंगा यहां पर सबसे पहले import करिए import करने के बाद हम क्या करेंगे directly await करेंगे और इसके अंदर कोई भी values को हम add कर सकते हैं तो इसको देखेंगे कैसे दिखता है तो चलिए इसको direct use करेंगे तो अच्छे से समझ में आएंगा यह रहा VS code और यहां पर एक all new tab open कर लें package इसना लिखके आप enterprise करिए तो यह package react native की application में install होना start हो जाएंगा छोटा package है ज्यादा time नहीं लेंगा देख सकते हां almost यह download हो गया अब इसको terminate कर देंगे और background में हमारी application अभी भी run है और node server भी run है तो इसको minimize कर देते हैं थोड़ा सा इसके बाद में आपको क्या करना है documentation follow करना है सबसे पहले यहाँ पर इसको import करना है import command भी copy कर लेंगे और login वाले page में इसको paste कर देंगे exhaust से पहले इसको paste कर देते हैं उसके बाद में इसको कैसे use करना है देखते है documentation वापस से हम क्या कर सकते है directly await कर सकते है और इसके अंदर set कर सकते है item को इस code को copy कर लेंगे copy और जैसे user login हो रहा है, यहाँ पर हमारे पास message आ रहा है, उसके बाद में क्या करेंगे, await कर लेंगे, await, async storage, उसके अंदर set item का function है, उसके बाद में आप यहाँ पर string value add कर सकते हैं, और जो भी आपके actual value है, आपको इसको यहाँ पर add करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इ add, और फिर value में आप क्या कर सकते हैं, जो भी data आप receive कर रहे हैं, उसको यहाँ पर set करा सकते हैं, तो इसमें हमारे पास token भी मिल जाएंगा हमको, और जो भी user है, उसकी details भी मिल जाएंगे, इनकेस अगर हमको top पे navigation में display कराना है, तो फिर हम use कर सकते हैं, save कर लेते हैं, तो यहाँ पर यह set हो जाएंगा, लेकिन हम देखेंगे कैसे इसको, तो इसके लिए temporary function में बना लेता हूँ, तो मैं comment out कर लेता हूँ, उसको, हम सिर्फ check करने के लिए बना रहे हैं, बाद में हम इसको delete कर देंगे, temp function to check local storage data, उसके लिए हम एक function बना रहे हैं यहाँ और function का ना equal to arrow function, और इसमें क्या करेंगे, एक variable बना लेंगे, const data equal to, तो अवेट कर लेंगे, अवेट किस चीज का करना है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, again, async storage का इस्तेमाल करेंगे, और इसके अंदर से get function का इस्तेमाल करेंगे, get item, और यहाँ पर आपको बताना है, कौन सा item आपको चा store कराया, तो हम क्या करेंगे, इसको जहना, string में convert कर देंगे, क्योंकि direct आप ऐसा save नहीं कर सकते है, local storage में हमको string में values को add करना पड़ता है, और जो हम server से data receive कर रहें, वो json format में है, तो हम क्या करेंगे, पहले शुरू top वाले को convert कर देंगे, आप लिखेंगे, json.stringify, इस function के लेता हूं, क्योंकि direct display करा के कुछ मतलब नहीं है, हम क्या करेंगे, direct console.lock कर देंगे data को, जो भी data है, आप इसको console.lock कर लो, और इसके अंदर comment भी add कर देता हूं, local storage, कुछ इस तरीके से मैंने comment out कर लिया, comma लगा दे, इसके बाद में, save कर लेते हैं, इस function को, और error इसमें इसके बाद में, direct, इसके नीचे ही call कर लेता हूं, get local storage data, और इसको हम यहाँ पर call करेंगे, save, और इसको देख लेते हैं एक बार, तो देखे, initial time पी यह नल शो कर रहा है, अब हम क्या करेंगे, application को जो है, यहां से refresh कर लेंगे, या फिर login करके देख लेंगे, यहां पर login पर data, फिर से हम इसको test कर लेंगे, application को मैं reload कर देता हूं, और फिर से हम यहाँ पर login कर लेंगे, और हमने क्या लिका था, t2 at t.com, और उसके बाद में password, 123456, पहले invalid add करके check कर लेते हैं, login, तो यहां पर देखे, exhaust error भी show करेंगा, और invalid username और password बराबर से show कर रहा है, अब valid, यहां पर password add करेंगे, तो यहां पर मैं लिखता हूं, 123456789, और login, तो देखे, यहां पर हम login हो चुके हैं, और user data भी हमारे पास बराबर से show कर रहा है, थोड़ा सा scroll कर लेता हूं, यह रहा local storage, उसमें हमारे पास दीखे, success true, पूरा object है अपने पास, उसके अंदर दीखे, यहां प फिर है यह token, token के बाद में हमारे पास है user, user के अंदर सारी details है, तो perfectly login और register के functionality हमारी application में बन चुकिए, अब हम क्या कर सकते हैं, यहां पर कोई भी state management solution का use कर सकते हैं, और ज्यादा enhance कर सकते हैं हमारी application को, अब हम क्या करेंगे, हमारी application में global state को manage करेंगे, उसके लिए आप एक तो Redux toolkit का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास context API हैं, जो के by default आपको react native में मिलती है, I hope आपने इसको normal react में भी देखाऊंगा, नहीं भी देखाऊंगा तो कोई दिक्कत नहीं है, directly हम इसको use करे तो आपको समझ में आएंगा, कैसे इसको use करते हैं, और भी अगर आपको इसके बारे में जाना है, तो आप इसकी official website देख सकते हैं, context API करके आप search कर ये Google में, तो आपको first link मिल जाएंगा, और भी other tutorials इसके उपर मिल जाएंगे, कैसे context API काम करता है, आपको इतना याद रखन इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, global state को manage कर सकते हैं, यानि कि हमको बार-बार props पास करने की ज़रूरत निए components के अंदर, directly हम एक global state create करेंगे, और उसको कहीं से भी, कोई भी component में या पिर screen में हम उसको directly use कर सकते हैं, तो इस context के अंदर देखें, बहुत से functions हमको मिलते हैं, त white करने के लिए, consume करने के लिए, class कभी आप use कर सकते हैं, तो मैं एकदम simple way में आपको explain करूँगा, फिर भी अगर आपको इसके बारे में जानना है, तो make sure, इसका documentation ज़रूर देखें, इसमें बहुत सारे options आपको मिल जाएंगे, जितना भी हमको लगेंगा, उतना ही मैं यहा करना है, देखें, जैसे हम यहाँ पर login होंगे, तो login होने के बाद हमको क्या करना है, जो भी user है, उसका details, और फिर जो token है, उसको हमको store करना है, और उसकी मदद से हम क्या करेंगे, private और public route create करेंगे, क्योंकि अगर हम यहाँ पर अभी private route create करेंगे, तो कोई ना कोई एक condition होन monitor कर रहे हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर global state create करेंगे, context API की मदद से, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस client directory के अंदर एक new folder बना दे, और इसका नाम आप as it is रख रखते है, context, इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक new file बनाएंगे, अभी हम authentication पर काम कर रहें, simple है, आपको क्या करना है, सबसे पहले react को import करना है, import react from react, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर network request भी देख लेंगे, और exeos को default method भी हम set कर सकते हैं, तो वो बाद में देखेंगे, आप पहले शुग क्या करता हूँ, यहाँ पर create कर लेता हूँ, context को, so यहाँ पर यहाँ बाद में async storage भी चाहिए, क्योंकि हमको यहाँ पर local storage में से data को भी get करना है, तो हमने register में यहाँ पर login में किया था ना, एक बाद चेक कर लेते हैं, यह रहाँ, async storage, इसको copy कर लेते हैं, इसका import यहाँ पर मैं add कर देता हूँ, इसकी भी हमको जरुरत पढ़ने वाल करेंगे, auth context equal to, फिर create context function को यहाँ पर call कर लेंगे, तो यहाँ पर हमारा context create हो गया, इसके अंदर अब हमको provider का use करना पड़ता है, जिसकी मतब से हम बता सकते हैं, कि इसके अंदर क्या operations आपको perform करने हैं, तो चलिए इसको भी एक variable के अंदर add कर देंगे, const auth provider equal to arrow function, तो हमने इसको arrow function बना लिया, तो यह bracket हो गया, यह curly braces, इसके अंदर हम क्या करेंगे, global state बनाएंगे, तो उसके लिए आप क्या करें, यहाँ पे use state को add कर ले, इसके मदद से हम state बना सकते हैं, तो directly आप क्या करें, यहाँ पे state बना लिए, points state, same नाम से कर लेता हो, मैं, क्यूंकि यह same आप को idea मिले, इसलिए हमने इसका नाम रखा है, state, set state, क्योंकि getter function है और setter function है, normal state हम जैसा use करते हैं, theme इसमें भी हम use करने वाले, यह है use state, और इसके अंदर हम जड़ा object create करेंगे, अब object क्यों create कर रहे हैं, इसमें हमको मिलने वाला है user, initially हम user को क्या करेंगे, null कर देंगे initial time पर कोई भी user नहीं रहेंगा, उसी तरीके से हमको token भी चाहिए, token initially हम क्या करेंगे, हापर empty string कर देंगे, save कर लेता हूँ, थोड़ा सा format हो जाएंगा document, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से format हो गया, यहाँ पर global state तो अपने बन गया, मैं comment out भी कर लेता हूँ, यह है global state, अब इस state को हमको कहीं से भी access करना है, लेकिन हमारी application को कैसे पता चलेंगा, तो हमको क्या करना है, इस auth provider को wrap करना है, जहां पर भी आपको इसको use करना है, अब हमको तो पूरे application में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, app.js में इसको wrap कर लेंगे, लेकिन पहले auth context को पूरा create करेंग क्योंकि अभी हमको इसको बताना है, यानि reusable हमको करना है इसको, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर फ़ले शुरू, initial time पे जो है user को get करने का try कर लेंगे, user ने जैसे login किया, तो local storage में data add हो गया, अब उस data को हम क्या करेंगे, initial time पे get करेंगे, तो यहां पर मैं लिख क्या करें, use effect hope को add कर लें, उसके बाद में क्या करेंगे, यहां पर use effect hope कर सिमाल करेंगे, यह है function जिसके अंदर हमारे पास multiple functions हो सकते हैं, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, empty dependency छोड़ देंगे, अगर आपको keep track करना है, तो आपके अंदर कोई भी dependency को add कर सकते हैं, अभी हमा कैसे करेंगे, देखें, बहुत simple है, already हमने किया था, I think so, login में किया था ना हमने, मैं एक बड़ चेक कर लेता हूँ, यहां पर हमने load अच्छा है, देखिए, यह रहा ना, get local storage data, same function हमको यहां पर call करना है, अब आप चाहें तो यही से भी इसको copy कर सकते हैं, यहां पर हम from the scratch create कर लेंगे, कोई दिख करती है, यहां पर आप क्या करें, कोई भी इसका एक नाम बना दे, जिसके, load local storage data equal to arrow function, और इसको हम क्या करेंगे, async function बना लेंगे, और यहां पर हम क्या करेंगे, try cache blocker या पर directly भी कर सकते हैं, एक variable बना लेंगे, count data या पर let data equal to, फिर await करेंगे, await क इस चीज़ का async storage का हम इस्तेमाल करेंगे, और इसमें से क्या करेंगे, get करेंगे data को, so get item, और उसका नाम आपको लिखना है, तो add the rate, और आपने जो भी नाम लिखा होंगा, तो वो आपको यहां पर pass करा देना है, तो यहां से data get हो जाएंगा, अब इसको हम को parse भी करना है जेसन में, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक और वेरियबल बना देंगे, और इसका नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के, parts data, पर इस देना भूल गए, parts data, equal to, या फिर naming confusion हो सकता है, इससे, तो login data कर सकते हम इसको, login data, equal to, फिर हम क्या करेंगे, यहां पर, वेसन का इसका इस्तेमाल करेंगे, और फिर उसके अंदर हमको parts function मिलता है, इसका इस्तेमाल करेंगे, और जो भी data है, इसको parts कर लेंगे, तो parts होने के बाद, जो data हमको मिलेंगा, वो login data में store हो जाएंगा, इसके बाद में आप क्या करेंगे, simply console.log कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास global state है तो इस set state function की मदद से हम क्या करेंगे, उसके अंदर सारे के सारे data को assign कर लेंगे, तो आप लिखेंगे set data, initially एक copy बना लेंगे state की, क्योंकि हम directly इसको manipulate नहीं कर सकते हैं, इसलिए आप क्या करेंगे, spread करेंगे state को, अब इसके बाद में हमारे पास है user data और token, क्योंकि हमने state बनाया है, user, token, तो दोनों को हमको यहाँ पर get करना है, तो हम क्या करेंगे directly user को fulfill करा देंगे किस से, जो भी हम data receive करेंगे, अब इसके अंदर में question mark और dot add कर रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या होता है, अगर हमको data मिलता है, तो इस तरीके से condition रहेंगी data, फिर उसके बाद में यहाँ पर user को get कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से, तो इतनी बड़ी condition के बदले आप क्या कर सकते है, directly जहाना, इस तरीके से syntax भी use कर सकते है, यह भी work करता है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे user, उसके बाद में हमारे पास है token, तो token कहां से आएगा, यह भी data में से आएगा, तो आप लिखेंगे load, local storage data, और इसको call कर लेंगे, तो यह यहाँ पर call हो गया, initial time पे अब हमारे पास local storage का data चेक होंगा हर बार, क्योंकि token की validity हमारे पास 7 days थी, तो यह perfectly काम करेंगा, अब यहाँ पर यह तो token हो गया, अब हमको कुछ ना कुछ return करना पड़ेंगा, अब state हम पारी बन गई, initial time पे हमने इसको get भी कर लिया, लेकिन अभी क्या है, हमको return करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर return कर लेंगे, पहले शुरू, क्योंकि यह function है, तो इसमें आप parenthesis लिखें, और return के अंदर हम क्या करेंगे, जो हमारा context है, इसको हमको return करना है, कैसे करेंग तो पूरे application में चाहिए functionality, तो ऐसे में क्या करेंगे, आप properties में हमको, देखे, props के अंदर, children item के हमको option मिलता है, जिसका हम use कर तकते है, तो इसकी मदब से क्या होता है, इसको curly braces में add करें, जितना भी child element रहेंगा इसके बीच में, मानली जिए, इसके अंदर मैंने कोई भी ए easily use कर सकते हैं, कैसे करेंगे, पहले शुरू इस context को बताइए, आपके पास कुछ value है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे value, value के अंदर हमारे पास value कौन सी है, हमारे पास है state, तो इस array को हम यहाँ पर copy paste कर लेंगे, अगर object है, तो direct भी आप लिख सकते हैं, लेकिन हमारे पास array में इसलिए हमने array बना के इसको path करा दिया, अब उसके अंदर हम क्या करेंगे, directly destructure भी कर सकते हैं, चिल्डरन को, यहाँ से आप क्या करें, प्रॉक्ट के बदले direct destructure करें, इस component को में remove कर लेता हूं, सिर्फ आपको test purpose के लिए में बना शूग हिया था, अब इस children को हम क्या करें इस function में से destructure करेंगे, जैसा normally हम destructure करते हैं, उसी तरीके से हमने children को भी destructure किया, तो इससे कहा हूंगा, इसके बीच में, जो भी content wrap रहेंगा, वो dynamically change होता रहेंगा, अब dynamic क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम क्या करेंगे, इसको एक ही बार हमारी application में apply करेंगे, और फिर बाद मे देखेंगे, लेकिन I hope basic तो आपको समझ में आ गया होगा, अब इसके बाद में इसको use करना है, तो नीचे आप क्या करें, इसको export भी कर दें, ताकि हम इसको कहीं पर भी use कर पाएं, export, और पिर curly braces, क्योंकि हमारे पास context भी है, और provider भी है, तो आप लिखेंगे, auth contact, comma, auth provider, त जो auth context है, इसके बाद में आपको dot लिखना है, और इसमें हमको मिलता है provider, तो यहाँ पर आप लिखेंगे, और इसको save कर लेंगे, यहाँ पर, अब हमको क्या करना है, app.js में इसको wrap करना है, कैसे करेंगे, बहुत simple है, इस navigation container के बाद में, आप यहाँ पर लिखेंगे, auth provider, द आपका stack navigator है, जितना भी stack navigator है, इसको आप क्या करें, यहाँ से cut कर लें, और इस auth provider के अंदर इसको paste कर लेंगे, save, और यहाँ पर error भी, देख सकते हैं, property, load local storage data doesn't exist, okay, तो कहाँ पर एक बाद चेक कर लेते, यह है, context के अंदर, चलते हैं, वापत context में, यह outside call हो गया, तो इ से cut करके inside कर लेंगे, इसको inside में हमको call करना है, save, देखे perfectly application काम कर रहे है, initially local storage हमारे पास empty है, अब जैसे हम login करेंगे, तब हमारे पास state आएंगी, लेकिन फिर हमको home page पर जाना है, application को फिर से reload करेंगे, तो फिर जो भी data हमारा वो vanish हो जाएंगा, यानि खतम हो जाएंगा, तो चलिए, पहले शुरू किया करते, एक new screen create कर लेंगे, यहाँ पर screen के अंदर, एक new file और इसका नाम मैं रखता हूँ, home.care, functional component इसको बना लेंगे, rnfp, react native, functional component with export, save कर लेते हैं इसको, और app.js में इसका एक route बना लेंगे, पहले शुरू यह previous files को close भी कर सकते हैं, या फिर ठीक टाक दिख रहा है, एक screen हम यहाँ पर बना लेंगे, top पर कर देता हूँ, यहीं से इसको copy paste, और top वाला हम कर देंगे, home, और register के बदले यहाँ पर लिखेंगे, home, make sure इसको import भी करिए, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, automatically यहाँ पर home import हो जाएंगा, आपके case में नहीं हो र यह, save कर लेते हैं इसको, और application को reload कर देता हूँ, या फिर रहने देते हैं इसको, ठीक है, हम क्या करेंगे, पहले शुरू जो है, login के अंदर functionality बना लेंगे, क्योंकि हमने page तो बना लिया है, फिलाल इसमें हमारे पस सरफ home ही show करेंगा, कोई बात नहीं, हम क्या करेंगे, ज साथी में आप क्या करें, import कर दे, auth context को, so auth context, देखिए, suggestion शो करेंगा, इस पर click करें, automatically बागी का path भी add हो जाएंगा, आपके case में नहीं होता है, तो manually आप इसको add करें, अब इस state से पहले कर लेंगे, हम यहाँ पर global state को manage, और यहाँ पर comment out कर जाता हूँ, global state, और इसमें हम क क्या करना है, direct हम function पर भी काम कर सकते हैं, फ़रे शुरू डी structure कर लेंगे, const state, और फिर हमको मिलने वाला है, set state, अब यह कहां से मिलेगा, इसके लिए हम context का use करेंगे, so use context, और इसके अंदर फिर auth context को बता देंगे, कि auth context में से हमको यह दोनों चीज़े मिलने वाली है, अब इसके अंदर हम changes कर सकते हैं, कैसे करेंगे, बहुत simple है, आपको जो handle submit में जाना है, और यहां पर validation के बाद में, जहां पर हमको data मिल रहा है, देखिए, local storage में, हम data को यहां पर set कर रहे था, तो इसके बाद में क्या कर सकते हैं, फिर इससे पहले कर लेंगे, यहां पर हम क्या करेंगे, set कर देंगे data को, set data, sorry, set data नहीं, set state है, और इसको कैसे fulfill करेंगे, जो भी data आ रहे हैं, हम क्या करेंगे, इसको directly fulfill करा देंगे, उसके बाद में, जैसे login success होता है, तो alert के बाद में हम क्या करेंगे, navigate का इस्पेमाल करेंगे, navigate का नहीं, navigation हमने destructure किया था, एक बढ़ चिक कर लेता हूँ, यह function में हमने destructure किया था, navigation को, तो इसकी मदद से हम क्या कर सकते, navigate भी करा सकते हैं, तो जैसे success होंगा, तब हम navigation यहाँ पर perform कर लेंगे, तो आप लिखेंगे, navigation.navigate, और इसमें हम क्या करेंगे, इसको redirect कर लेंगे, home path, make sure, आपने जो app.js में home की spelling होंगी, वही चीज़ आप यहाँ पर add करेंगे, इस login वाले part में, हमने यहाँ पर इसको add कर दिया, save कर लेते हैं, अब एक बार इसको test कर लेंगे, मैं application को एक बार reload कर देता हूँ, यहाँ से हमारी application reload होगी, और यहाँ पर हम data fulfill कर देंगे, so t at t.com, आपका जो भी username, password है, आ आप यहाँ पर add करें, उसके बाद में password 12325678, login, तो देखे, login successful, ओके पर click करूँगा, अब हम home page पर आ चुके है, यहाँ पर देखेंगे, आप तो देखे, top पर home आ रहा है, क्योंकि हमने इसमें कोई भी styling अभी perform नहीं किया है, तो यह top पर चिपक के आ रहा है, मगर successfully देख एक्चुल में हमारे पास data हमको मिला है या नहीं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले react के बाद में, use context का इस्तेमाल कर लेंगे, use context, और फिर हमारे पास है auth context, तो यहाँ पर इसको भी import कर देंगे, import auth context from context slash auth context, उसके बाद में यहाँ पर destructure करेंगे data को, so global state, यहाँ पर हम destructure कर दें, cost state को, और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर use context का स्तेमाल करेंगे, और उसके अंदर जहाँ auth context को pass करा देंगे, और set state की इसमें जरूरत नहीं है, directly हम क्या करेंगे, state का data get कर लेंगे, so इस text के बाद में, एक और text में यहाँ बना लेता हूँ, text, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, जेसन का स्तेमाल करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमको इसको stringify में convert करना है, stringify, और हमारे पास क्या है, state को as it is pass करा दे, null कर देंगे, और pour कर देंगे, तो इससे थोड़ा सा beautify हो जाएगा, save, तो जैसे save किया, तो तो login user की सारी details यहाँ पर add होगी, जैसे कि success row message login successfully token है, तो successfully यहाँ पर global state हमारी बन चुकी है, तो इसके बेस पर हम क्या कर सकते है, further menu इसको design कर सकते है, या अगर आपको login user का name check करना है, वो भी आप कर सकते है, login logout की feature, या फिर जो आगे navigation menu आप create करेंगे, तो इसके बेस पर आप कर सकते है, बाद में ह सिर्फ हमको एक condition यहाँ पर add करना है, तो वो हम देखेंगे आगे, अभी इतनी कोई खास दरुरत नहीं है, इसको protect में बाद में बता दूँगा, और आप यहाँ पर exios की default setting भी कर सकते है, इस context के अंदर, तो उसको भी एक बार देख लेंगे, यहाँ पर मैं import कर देता यहाँ पर शुरू, exios from, exios from, exios और यहाँ पर हम क्या करेंगे, state के बाद में, default, exios, exios setting, और फिर exios का स्टेमाल करेंगे, exios.default, इसके अंदर हमको method बिलता है, इसमें हम क्या करेंगे, default की मदब से क्या करेंगे, base URL set कर देंगे, so base URL equal to, और फिर जो login register में हमने use किया है, same, इसी URL को कहां तक, v1 तक copy कर लेंगे, तो यह base URL हो गया, इसको copy कर लेता हूँ पहले, बाद में हम इसको change करेंगे, so पहले copy paste, और इसको string के अंदर आपको add करना है, so make sure, यहाँ पर आपके string, save कर लेते हैं इसको, तो base URL हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा, अब हम क्य करेंगे, हमारा URL चेंज कर देंगे, इतना बड़ा हमको लिखनी की ज़रत नहीं है, direct, हम क्या कर सकते हैं, इसको cut कर सकते हैं, यहाँ से, इतना part में cut कर लेता हूँ, slash auth, slash login रहेंगा यह, save कर लेते हैं इसको, और फिर register में भी same चीज़ कर सकते हैं, यहाँ से अब हमको इतन बड़ा, endpoint लिखने की ज़रत नहीं है, हमने base URL सेट कर दिया है, तो directly हम उसका use कर सकते हैं, save, और register में भी हम क्या करेंगे, alert के बाद में जो हैना, इसको navigate करा देंगे, swap लिखेंगे, navigation.navigate, इस function के अंदर हम क्या करेंगे, इसको redirect कर लेंगे, login वाले page पे, swap लिखेंगे, login तो जैसे login success होता है, तो यह automatically redirect हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, और application को refresh कर लेता हूं, अभी भी हमरे पास token है, देख सकते हैं, यहाँ पर user का data बराबर से है, लेकिन अभी हमने इसको compare नहीं किया, इसलिए हमको यह refresh करने के बद, automatically login page पे redirect करेंगा, अब फिर से मैं क्या क successful सारी details पराबर से show हो रही है, देख सकते हैं, perfectly application काम कर रही है, और जो हमने अभी default exeos set किया हुआ है, context के अंदर, तो बार बार हमको इतना बड़ा URL set करने की ज़रुरत नहीं, direct हम क्या करेंगे, आगे का जो भी part था, sub route हमने जितना लिखा था न, उसी के साथ में हम continue कर सक है, तो बार बार हमको हर page में जो है, setup करने की ज़रुत नहीं, global state अपनी बन चुकी है, तो इसी में हम क्या कर सकते है, token को भी set कर सकते हैं, so i hope यहां तक आपको समझ में आ गया होंगा, ज्यादा कुछ इसमें hard नहीं है, एक बार आपको थोड़ा बहुत context समझ में आ गया, तो कोई भी complex application आप easily इसमें बना सकते हैं, आपको क्या ध्यान रखना है, आपको पहले शुरू जो यहां पर context को create करना पड़ता है, उसके बाद में फिर provider आप create करेंगे, provider बहुत बढ़ा होता है, इसमें आपको small part में सबको divide करना पड़ता है, जैसे कि global state, क्या-क्या पहले तो बना सकते हैं, नहीं भी करेंगे, कोई दिखकर भी है, perfectly application काम करेंगी, अगर आपको data access करना है, initial time पे कुछ data चाहिए, जैसे कि हमारे case में हमको user चाहिए, और token चाहिए, इसलिए हमने यहां पर use effectiveness को get किया, उसके बाद में हमने क्या किया, directly return कर दिया context को, और उसक play करा सकते हैं, और यह dynamically change होता रहेंगा, last में हमने क्या किया, इसको app.js से wrap कर लिया, यानि पूरे application में, जितने भी components है, सब में हमने इसकी functionality को add कर दिया, so I hope, यहां तक समझ में आ गया, कुछ भी नहीं आता है, आपके समझ में, तो source code की link description में, और भी अगर आपको कुछ और bell icon press करें, ताकि latest video की notification भी आपको मिलती रहें, और यह जैसे project complete होता है, तो हम फिर Redux के साथ में भी एक project देख लेंगे, जिसमें हम e-commerce application create करेंगे, और वो थोड़ा सा past track लूँगा, क्योंकि हमने सब सीख तो लिया है, तो directly हम उसको भी implement करेंगे, मैं मिलता हूँ next video में अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, footer menu को show कराएंगे, और top पी भी हम देख सकते है, header menu भी create कर सकते हैं, क्योंकि अभी फिलाल देखिए हमारे पास, जो login user है ना तो यह logout कर सकता है, और ना ही कोई other functionality अभी हमारी application में है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले शुरू जोए menu उसको design कर लेंगे, और फिर यहाँ पर logout के लिए भी एक button हम add कर देंगे, ताके easily user logout कर पाएं, और फिर उसको login page में redirect कर लेंगे, ताती में यह जो menu है, इसको भी हमको clickable बनाना है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते, दिखिए, components के अंदर हम क्या करेंगे, एक new folder बना menus के नाम से, और सारे menus हम इसके अंदर create करेंगे, अभी हम क्या करेंगे, footer menu create कर लेंगे, so footer menu.js के नाम से file मैंने create किया, इसको functional component बना देंगे, rnft, react native functional component with export, save कर लेते हैं इसको, और हम क्या करेंगे, इसको home page में add कर देंगे, so आपको जाना है, home page के अंदर, so यह है home screen, इ पीचे इसको paste कर देंगे, यहाँ पे, इस view के बाद में, footer menu, देखें, suggestion आपको show करेंगा, इस पर click करिए, self closing tag, save, तो देखें, footer menu यहाँ पर show कर रहा है, और इसको हम क्या करेंगे, button बना लेंगे, तो इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे, touchable opacity, तो आप लिखें, touchable opacity, make sure इसको import भी करिए, opening और closing tag है, और यहाँ पर यह incomplete है, तो यहीं से copy paste कर लेते हैं, इसको paste, तो दीखेंगे, अब यह clickable है, देख सकते हैं, इस पर हम click कर सकते हैं, अभी भी हमको designing करना है, designing के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसको जो है colorful कर सकते हैं, या पिर जो भी आपको सकते हैं, तो inline style में, या फिर separate बना लेता हूं, style sheet उपर import कर लेंगे, style sheet और इसके मदद से नीचे styling कर लेंगे, एक style के नाम से variable बनाएंगे, और styles equal to style sheet का use कर लेंगे, इसके बाद में फिर create function, तो यहाँ पर हमने लिखा create, create के अंदर हम को क्या करना है, यहाँ पर key value pairs बना है, जो भी आपको designing करना है, उसके objects आप यहाँ पर बना सकते हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, flex direction, change कर लेंगे, इसका, नाम भी तो लिखना है, इसका नाम हम कर लेंगे, container, और इसमें हम क्या करेंगे, flex direction, change कर देंगे, flex direction, sorry, यह है, flex direction, दो column में इसको divide कर देंगे, और यहां पे हमको क्या करना है, justify करना है content को, आप लिखेंगे justify content, इसको हम कर देंगे, space between, save कर लेते हैं इसको, और इस container की class को मैं apply कर देता हूँ, इस view पे, यहां पे आप लिखेंगे style, और इसके अंदर styles की मदद से हम add कर देंगे, styles.container, save, और यहां पर कुछ spelling mistake है, flex direction, okay, flex direction, one होगे, okay, sorry, यह flex, यह simple flex है, save, और इसको reload कर देंगे एक बार, और application crash होगे, इसको restart कर लेते हैं, यहां से हम क्या करेंगे, सब कुछ clear all कर देंगे, फिल से एक्सपो की application open करते हैं, और यह client application, इसको open करेंगे, यहां पर login success, तो देखिए, यह perfectly align हो चुका है, home, फिर जो भी token है वो बराबर से आ रहा है, और footer menu नीचे show कर रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, home में, हमारा application का name और logout बटन दे सकते हैं, या फिर profile का name भी दे सकते हैं, और footer में क्या करेंगे, यहां पर menus हम design कर लेंगे, और footer menu के अंदर हम क्या करेंगे, देखिए, इस text के बदले म add कर देंगे, save, और यहां पर footer menu के बदले हम क्या कर सकते हैं, इसको कर लेंगे, home, फिम इसी को 2-3 बार copy paste कर लेता हूँ, copy paste, चार बार मने कर लिया, यहां पर फिर अगला menu post के लिए कर लेता हूँ, फिर इसके बाद में आप about भी बना सकते हैं, about, और फिर account, save कर लेते हैं इसको, तो दीखे, एक के नीचे एक आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसकी direction change कर लेंगे, तो इस view के अंदर, या फिर directly separate style sheet बना लेंगे, तो style sheet को आप import करें, style sheet, और फिर उसका एक variable यहां पर बना लेंगे, const style sheet, sorry, styles के नाम से, styles equal to style sheet dot create function, और इसके अंदर object बना लेंगे, और यहां पर भी container बना लेंगे, container, इसमें हम क्या करेंगे, flex direction change कर लेंगे, इसको कर देंगे, row, save कर लेते हैं इसको, और यहां पर apply कर लेंगे, view के अंदर, तो आप लिखेंगे style, style के अंदर फिर हमारे पास है style, और फिर dot container, save, तो दीखें, यहां पर एक के बाद में एक पक कर आ गया, इसमें थोड़ा सा margin add कर देंगे, so margin of 10, save, थोड़ा सा margin भी हमको इसमें देखने मिलेंगा, और margin मैं इसमें भी add कर देता हूँ, home के अंदर, margin, और इसको भी कर देंगे 10, save, तो और जादा space हमको इसमें देखने मिलेंगा, justify कर देंगे content को, so justify content space between, तो बराब से options है, हम क्या कर सकते हैं, vector icons भी use कर सकते हैं, काफी popular एक package है, react native के साथ में, जिसका आप use कर सकते हैं, तो एक बर हम इसको देख लेंगे google पे, ब्राउजर में जाएए, और यहां पर तर्च करिए, react native vector icons, second वाली link पे जाएए, क्यों कि first में क्या करेंगा, यह सिर्फ आपक यहां पर जो भी material design, जितने भी सारे icons available थे, react icon pack में से use करते थे, तेम उसी तरीके से यह भी है, react native vector icons, इस पर click करिए, npm.js की website है, यहां पर आपको मिल जाएंगा, कौन-कौन सा यह support करते हैं, नीचे scroll करिए, देखे, browse all, end design, end typo, evil icons, feather icons, font awesome, सारे icons यहां पर available है, तो आप इ जाएंगे vs code में, एक और new tab open कर लेंगे terminal का, और सबसे पहले switch हो जाएंगे cd client के अंदर, और इसको paste कर देंगे, और इतना लिखके आपको enterprise करना है, तो यह package, आपके react native की application में install होना start हो जाएंगा, देख सकते हैं, काफी fast यह download हो रहा है, जब तक हम क्या करेंगे, यहां इसका documentation देख लेंगे, नीचे scroll करेंगे, कैसे use करना है, सारा चीज आपको यहां पर मिल जाएंगा, इसमें आप customization भी कर सकते हैं, हम directly इसका use कर लेंगे, और इसमें से font awesome icon का use करेंगे, 5 का भी support है, 6 का भी support है, तो 5 थोड़ा stable है, तो हम यहां पर font awesome 5 का इस्तेमाल कर लेंग और यहां पर check कर लेंगे, कहां पर है, native icons, तो दीखिए, यह रहा, react native vector icons, इसका हम use कर सकते हैं, तो footer में हम क्या करेंगे, top पे import कर देंगे, पहले शुरू, यहां पर आपको import something from react-native, और package का नम क्या लिखा था, हमने same था न, तो थोड़ा सा confusion हो रहा है, इसमें, font awesome का use करेंगे, documentation देख लेता हो, इसमें लिखा हो है, दीखिए, font awesome 5, तो इसका हम use कर लेंगे, तो directly आप type कर सकते है, font awesome 5, और यह कहां से मिलेंगा, इसके अंदर आपको slash लगाना पड़ेंगा, फिर यहां से आप use कर सकते हैं, दीखिए, font awesome 5, इसका हम use करेंगे, और custom HTML element के इसको treat कर सकते हैं, तो इसी को मैं copy कर लेता हूँ, एक बार test कर लेंगे, सही से काम करता है, इस touchable opacity के अंदर, और यह emulator side में कर देंगे, यहां पर हम क्या करेंगे, इसका use कर लेंगे, paste, font awesome 5 icon, self closing tag, उसके बाद मैं आपको इसका name लिखना पड़ता है, तो home के लिए तो home ही नाम से मैं क्या करता हूँ, एक class बना देता हूँ, icon style, और यहां पर हम क्या करेंगे, icon में margin bottom 3 कर देंगे, उसके बाद मैं इसको justify कर देंगे, so align, self इसको कर देंगे, center, save, और इस icon style को क्या करेंगे, यहां पर apply कर देंगे, तो आप लिखेंगे style, style के बाद में style को target कर तो देखें, perfectly align हो गया, और font size भी change कर लेता हूँ, font size, इसको कर देंगे, 25 ठीक रहेंगा, check कर लेते एक बार, save, तो देखें, 25 इनफ है, पराबर से काम कर रहा है, अब देखें, सबी के अंदर आप क्या कर सकते हैं, icons का use कर सकते हैं, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, font awesome क list कर देंगे, या फिर plus, double P हो गया यह, यह है plus, तो देखें, यहाँ पर feather icon, यह रहाँ, font awesome, और यह plus वाले पर हम click कर लेंगे, या फिर plus square, इसका हम use कर सकते हैं, copy कर लेंगे, इस icon को पहले शुरू copy कर लेंगे, सभी में, copy, हर एक touchable opacity में हम इसको add कर देंगे, तो यहाँ प पास है, account, इसमें भी paste कर लेंगे, save, check कर लेंगे एक बार, तो देखें, सभी में icon show कर रहा है, उसके बाद में हमारे पास क्या है, plus square, इसको copy करेंगे, और second वाले में add कर देता हूँ, plus square, save, तो देखें, post के लिए कुछ इस तरीके से show करेंगा, और about है, तो about भी I think हमको मि हम इसे search करना है, तो यह रहा, info circle, तो इसका हम use कर लेंगे, info circle कर ले, paste, save कर लेते हैं, इसको तो देखें, info आ रहा है, और account के लिए तो gear का icon सही रहेंगा, एक बार हम user करके search कर लेते है, user, और font awesome search कर लेते हैं, यह font awesome, और rounded wallet ठीक है, या फिर direct user भी ठीक है, हम direct user इसमें add कर करेंगा, अब आप चाहें तो इसमें color set कर सकते हैं, जो भी आपको करना है, अपने साब साब इसमें designing कर सकते हैं, तो perfectly हमारा footer menu यहाँ पर create हो चुका है, अभी हमको इसको clickable भी बनाना है, और हमको header part भी देखना है, header के अंदर क्या है, देखें, यहाँ पे हम screen का name लिख स सकते हैं, अभी हमारे पस दिखें, मैं आपको एक बर बता देता हूँ, app.js में सारे का सारा navigation है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, और थोड़ा सा enhance कर सकते हैं, और जैसे हमने footer menu बनाया है, सेम उसी तरीके से हम एक reusable menu create कर सकते हैं, कैसे करेंगे, तो इस menu के अंदर हम क्या करें एक new file बनाएंगे, और इसका नाम हम रखेंगे, screen menu.js, इसमें सारे screen के menu हम create करेंगे, सबसे पहले इसको functional component बना देंगे, rn fe react native functional component with export, save कर लेते हैं इसको, और फिर app.js में हम क्या करेंगे, इसी को पूरा को copy paste कर सकते हैं, तो इस stack दे लेके पूरा का पूरा में copy कर लेता तो थोड़ा सा changes करना है, फिलाल copy paste करें, easily हो जाएंगा, I hope आपको basic तो इसमें समझ में आ गया होगा, तो इसी को हम क्या करेंगे, copy paste कर लेंगे, और container हमको नहीं चाहिए, यहां से container remove कर लेंगे, so navigation container हमने यहां से remove कर लिया, और auth provider भी हमको इसमें नहीं चाहिए, तो इसको भी हम remove कर लेंगे, यहां से हमने auth provider को भी remove कर लिया, save कर लेते हैं इसको, और यहां पे आप native stack navigator को भी import करें, control space करेंगे, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, automatically यह import हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, अभी कुछ भी changes यहां पर detect नहीं होगा, क्योंकि हमको इसको थोड़ असा step step by step करना है, ताकि हमारी application यहां पर brick ना हो, तो यहां पर navigation menu को हमने एक separate file में add कर दिया, अभी भी हमारे पास app.js में हमारे main files है, तो हम क्या करेंगे, एक और new file root directory के अंदर create करेंगे, root का मतलब क्या है, जैसे component level पे folder है, context है, node modules folder है, तो इस level पे हम क्या करेंगे, एक new file बना functional component इसको भी बना लेंगे, rnfp, react native functional component with export, और इसका नाम change कर लेता होगे, इसको हम जो है, कोई दूसरा नाम दे देंगे, सिर्फ यहां पर confusion ना हो, इसलिए मैंने navigation नाम लिखा है, जैसे कि इसका नाम हम कर सकते है, root navigation, कुछ इस तरीके से हम नाम लिख लेंगे, copy, और यहां import करेंगे ना, तो हमारे component का नाम रहेंगा, root navigation, जो कि import होगा, इस navigation.js file में से, अब इसमें हम क्या करेंगे, simple, जो भी हमने अभी screen menu बनाया है, इसको यहां पर call कर लेंगे, सो इस view को पूरा cut कर लेता हो, मैं, इसके भी हम को ज़रत नहीं, auth context का हम इसमें स्वाल कर लेंगे, जो यहां पर लिखेंगे, auth context, sorry, auth context नहीं, provider, क्योंकि हम यहां पर context का यूज़ करना चाहते हैं, कैसे, जैसे हमने app.js में सब कुछ wrap किया था, तो same, उसी तरीके से हम यहां पर इसको भी wrap कर लेंगे, अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है, तो कोई दिकत नहीं, अभी जैसे हम इसको टाइप करेंगे, तो आपको समझ में आ जाएंगा, पहले हमने क्या किया था, और अभी हमने क्या किया, दोनों को मैं एक बार फिर से explain कर लूँगा, अब इस auth provider के अंदर हम क्या करेंगे, screen menu को add कर देंगे, so screen menu, make sure इसको import भी करिए, self closing tag, save कर लेते हैं तो देखें, app.js में जो code है, इसमें क्या क्या चीज है अपने पास, सबसे पहले navigation container है, उसके बाद में auth provider है, और फिर हमारे पास stack menus है, तो हमने क्या क्या, तीनों को हमने यह आपल separate कर लिया, navigation के लिए हमने अलग से screen menu के नाम से file बना दी, और उसमें हमारे सारे navigation menu है, उसके से, simply देखें, auth provider पूरा आप complete, यहां से remove कर लिजिए, इसकी बिल्कुल तोरलत नहीं है, क्योंकि already हमारा काम यहां से complete हो चुका है, इस navigation container में हम क्या करेंगे, अभी हमने जो navigation के अंदर, root navigation बनाया है, इसको pass करा देंगे, यहां पर आप लिखेंगे, root navigation, make sure इसको import करिए, self closing tag, save कर लेते हैं इसको, तो देखें, यहां पर एक error है अपने पास, property home doesn't exist, क्योंकि screen menu के अंदर देखें, हमारे पास home component है, लेकिन इसको पता ही नहीं कि home कहां से आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर e को cut करके control space करेंगे, suggestion show करेंगे, इस पर click करिए, home automatically add हो जाएंगा same उसी तरीके से register के लिए भी करना है, R को cut करके control space, suggestion show करेंगे, इस पर click करिए, automatically component यहां पर import होता चलेंगा, same उसी तरीके से login है, so N को cut करके control space, यहां पर login show करेंगे, इस पर click करिए, save कर लेते हैं इसको, तो देखें, perfectly यहां पर login screen भी show कर रहा है, अब इसको एक बड़ ट t at t.com, उसके बाद में password add कर लेंगे, यहां पर, 12345678, login, तो दीखें, login successful, और successfully हम home page पे भी redirect हो गए, मतलब हमने जो भी अभी changes किया है, screen menu, navigation, और फिर app.js में भी changes किया है, तो perfectly काम कर रहा है, और यहां से अपकर सकते, import statement को यहां से delete कर सकते हैं, इसकी जरुरत नहीं है, औ और साथी में, इस context की भी हमको जरुरत नहीं है, तो काफी clean हो गया हमारा app.js, save कर लेते हैं इसको, और इस stack को भी remove कर लेंगे, इसकी वज़े से यह error शो कर रहा है, तो remove, save कर लेते हैं, navigation container, अच्छा, navigation container हमने remove कर लिया, undo कर देता हो, control z, navigation container रहने देंगे, बाग ही हम इसको remove कर लेंगे, इसको भी delete कर देते हैं, और provider को भी delete कर लेंगे, और stack को भी यहाँ से remove कर लेंगे, save, अब ठीक है, आप perfectly काम कर रहा है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको conditionally भी check कर लेंगे, अगर हमारे पास token है, तो फिर हमको बार बार login होनी की ज़रुत नहीं है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इस screen menu के अंदर क्या करेंगे, condition add कर देंगे, फ़ले शुरूप context में से data को get करेंगे, तो react में अब क्या करें यहाँ पर curly braces add करें, और use context काम इस्तेमाल करेंगे, use context, और इसके मदद से state values को destructure करेंगे, साथी में auth context भी चाहिए ना, इसको भी import कर देंगे, import auth context, make sure यहाँ पर सही path में से आप import करें, उसके बाद में यहाँ पर हम क्या करेंगे, global state को add कर देंगे, so global state, get कर लेंगे इसको const, state हम को चाहिए, और state में का data हम को get करना है, यह कहां से आएगा, use context की मदद से, जो हमारे पास context हमने create किया है, auth context का, उसको हमारे पास state है, तो हम क्या करेंगे, home show करेंगे, अगर state नहीं है, तब क्या करेंगे, login और register हम show करेंगे, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, एक condition यहाँ पर बना ले, इस stack navigator के अंदर एक curly braces, और यहाँ पर हम if else की condition add कर सकते हैं, लेकिन किस बेस पे करेंगे, अगर हमको state म results की हम यहाँ पर बनाने वाले, या फिर auth condition कर लेते हैं इसको, const auth user या फिर authenticated user कर लेते है, authenticated user equal to, अगर यह authenticated है, तो हम कैसे इसको check करेंगे, बहुत simple है, हमारे पास context है जिसमें हमारे पास state है, तो अगर हमको state मिलती है, तो पहले शुरू 주 Dude मिलती है उसको check करेंगे, उसक अगर हमको user मिलता है, एक और condition हम यहाँ पर check करेंगे, हमारे पास token भी है, तो token को भी हमको check करना है, आगे और enhance करेंगे हम इसको, लेकिन अभी के लिए इतना काफी है, उसके बाद में आप again state को target करेंगे और check करेंगे, अगर state है, तो उसके अंदर state.token को भी check करो, मैं आपको पहले बताया था ना, इस question mark और dot का मतलब क्या होता है, and का होता है, double condition लिखने के बतले, आप question mark और dot लगा सकते, तो वो दोनों same काम करेंगा, अब इस authenticated user के base frame क्या कर सकते है, conditionally जहें screen को show करा सकते है, कैसे कराएंगे, simple है, यहाँ पर आप क्या करें, इसको चेक करें, authenticated user, अगर है, तो कुछ चीज़े return करो, नहीं तो एक और condition हम यहाँ पर बना देंगे, यह true condition है, second value false है, तो false में हम क्या करेंगे, पहले शुरू, fragment बना लेंगे, क्योंकि एक से दो component अगर आपको display कराने है, तो फिर आपको fragment यहाँ पर use करना पड़ता है, और इसको multiline भी कर देता हूँ, ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, यह condition, और यह condition हमारे पास है, second वाला देखिए, जो stack है, login और register का, इसको यहाँ पर cut कर लेंगे, और इसके अंदर हम इसको paste कर लेंगे, यहाँ पर paste, और इसके बाद में एक बचता है, home के लिए, इसको यहाँ से cut कर गे, अगर single है, तो आप directly इसको add कर सकते हैं, इसको भी मैं fragment में add कर देता हूँ, ताकि हमको बाद में fragment add ना करना पड़े, तो empty opening और closing tag, syntactical sugar form हम यहाँ पर देख रहें, paste कर लेंगे इसको, और जैसे save करूँगा, थोड़ा auto format भी हो जाएगा, save कर लेता हूँ इसको, तो कोई भी error अपने पास नहीं है, reload कर देंगे application को, और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, login हो जाता हूँ, tatt.com, और फिर password add करेंग, 123456, login, अच्छा, password गलत है, password मैं add कर देता हूँ, बराबर से, यह valid password है, login, तो दीखे, login successful, अब अगर यहाँ से आप login access करेंगे, तो वो नहीं होगा, अभी हम क्या कर लेंगे, logout की functionality पर काम कर लेंगे, और इस home को भी आप design कर सकते हैं, जैसे home का जो container था ना, इसमें हम क्या करेंगे, margin तो हमने already दिया था, इसको margin horizontal कर लेंगे, या फिर margin top कर लेते हैं, margin top, इसको top से ले देते हैं, 40, save, अभी ठीक है, home बराबर से यहाँ पर visible है, अभी next हम क्या करेंगे, application का title और logout बटन यहाँ पर show करेंगे, header वाले पार्ट में, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर home section पर काम करेंगे, जैसे कि screen का नाम डिस्पले करा सकते हैं, या फिर जो भी अपनी application का नाम है, वो हम यहाँ पर display करा सकते हैं, और यहाँ से user को logout भी करा सकते हैं, कैसे करेंगे, चली, उसके लिए हम क्या करेंगे, components के अंदर जो menu का folder है, उसके अंदर एक और menu की file create करेंगे, और इसका नाम में रखताओ, header, menu.share, और इसको functional component बना देंगे, rnfp, react-native functional component with export, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, context कर स्टेमाल करेंगे, तो आप लिखेंगे, use.contact, और फिर auth.context भी हमको लगेंगा, तो इसको भी हाँ, जहाँ पर import कर देंगे, context, context के अंदर हमारे पास है auth.context, तो इसमें से हम इसको import करेंगे, और यहाँ से t को cut करके check कर लेते, control space, ओके, यहाँ पर है auth.context, अब यह बराबर से import भी है, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, global state में का data यहाँ से get कर लेंगे, so const destructure, क्या state हमको destructure करना है, साथी में आप set state के मदद से जाए, changes भी कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर logout के लिए फंक्शन देखेंगे, तो इसके लिए हमको जाए, फिर set state का function लगेंगा, function क्या है getter setter method है, हम इसको simply destructure कर रहें, और यह कहां से आएंगा, use context में से, और इसके अंदर हमारा context हम बता देंगे, हमारे case में और context, इसमें से यह state, set state को get कर लेंगा, अब इसके मदद से हम global state को यहाँ पर manipulate कर सकते हैं, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, view के बदले, या फिर view के अंदर भी आप लिख सकते हैं, touchable opacity का हम use कर लेंगे, तो directly भी आप लिख सकते हैं, suggestion आपको show करेंगा, देखें, touchable opacity, इस पर click करेंगे, automatically यह उपर import हो जाएंगा, आपके case में नहीं होता है, तो manually आप इसको import करें, opening और closing tag, तो button के बदले हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर touchable opacity का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि हमको press event यहाँ पर provide करता है, अब इसके अंदर आप text का भी यूज़ कर सकते हैं, दौरवल हम text भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, text के बदले, एक logout के लिए icon का यूज़ कर लेंगे, तो आप font awesome icon का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे के हमने footer menu में design किया था न, दीखे, font awesome, फिर उसके बाद में यहाँ पर उसका name हमने add किया था, और इसको थोरण सा style भी किया था, style में हमने क्या लिखा था, दीखे, icon को हमने क्या किया था, align self center करके रखा था, तो आप सेम इसी तरीके से जह, icon को import कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, इसका import statement copy कर लेंगे, copy, और header वाले part में भी add कर देंगे, so यहाँ पर मैं इसको paste कर देता हूँ, और एक icon का यहाँ से class copy कर लेंगे, copy, और इसको यहाँ पर इस opacity के अंदर paste कर देंगे, save कर लेते हैं इसको, और style अपने पस नहीं है ना भी, तो style में remove कर लेता हूँ, या फिर style भी create कर लेते हैं, as it is same copy paste कर लेता हूँ, थोड़ा सा time बचेंगा, आप जहें manual इसको create कर सकते हैं, पूरा का पूरा में यहाँ से copy कर लेता हूँ, copy, चलते header menu में नीचे इसको paste कर देंगे, और style sheet भी import करना है, और container हमको नहीं चाहिए, अभी फिलाल इसको empty छोड़ देते हैं, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, style sheet को add कर देंगे, आप लिखेंगे, style sheet, save कर लेते हैं इसको, save करने के बाद आपको क्या करना है, इसको routes के अंदर add करना है, तो इस screen menu के अंदर हम क्या कर कराएंगे, कैसे display कराएंगे, देखें, यहाँ पर हमारे पास home का stack है, इसमें हमारे पास है option, अब हम चाहिए, तो यहाँ पर add section भी दिखा सकते हैं, जैसे के इसको मैं remove कर लेता हूँ, यहाँ से simply save कर लेते हैं इसको, अभी options हमारे पास empty है, और यहाँ पर हमारे पास home show कर आए, और इस home text को मैं remove कर लेता हूँ, इसकी जरुरत नहीं है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से remove कर लेंगे, save, तो कुछ इस तरीके से भी content है अपने पास, और इस screen menu में हम क्या करेंगे, इसको multiline कर देता हूँ, polish through, और इसमें आप चाहें तो application का title भी add कर सकते हैं, जो भी आपके application उसको आप display करा सकते हैं, जैसे कि मैं इसका नाम लिखता हूँ, full stack app, इतना लिखके save करेंगे, तो देखें, यहाँ पर title हमारी application का change हो गया, अब हम क्या करेंगे, right side पे icon को display कराएंगे, कौन से icon को, यहाँ पर जो हमने home का icon बनाया है ना, तो इसको हम यहा अदर हमको एक और property मिलती है, header, right, तो बहुत सारी properties से इसके अदर, आप इसका documentation ज़रूर देखें, इसमें क्या करना है, आपको simply एक function call करना है, जिसमें जो भी component है, उसको आपको return कराना है, हमारे किसमें क्या है, header menu है, तो हम क्या करेंगे, custom HTML element बनाएंगे, कौन से नाम से, header, menu के नाम से, देखें, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, component automatically import हो जाएंगा, self close tag, save कर लेते हैं इसको, तो जैसे हमने save किया, तो देखें, icon यहाँ पर आ गया, अब यह clickable भी है, देख सकते हैं, अरी home है न, तो इसके बदले हम इसका नाम change कर लेंगे, जैसे के sign out करके देख ल color भी दे सकते हैं, direct up color change कर सकते हैं, इसको हम कर देंगे red, तो यह red में show करेंगा, यानि यहाँ से यह logout के लिए पूछेंगा, आप इस icon को change कर सकते हैं, बाद में अपने हिसाब से, अब जैसे इस पर click होना, तो यहाँ से हमको logout की functionality को यहाँ पर achieve करना है, कैसे करेंगे, ब equal to arrow function, तो यहाँ पर यह होगा हमारा normal arrow function, ट्राइक बलॉक लिखनी कि इसमें ज़रात नहीं, directly भी हम इसको access कर सकते हैं, इसमें हमको जो है local storage लगेंगा, तो उसका भी import आप copy paste कर सकते हैं, हमने कहाँ पर use किया था इसको, context में किया होंगा, हमने एक बल चेक कर लेते, control P करत दिया, अब हमको क्या करना है, इसी के मदब पर लोकल storage को clear भी करना है, कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, इस function को async कर लेंगे, उसके बाद में यहाँ हम क्या करेंगे, set कर देंगे state को, क्यूंकि state को हमको empty कर आना है, इसके अंदर हमारे पास है token, so token को मैं क्या करता हूँ, य यूजर भी है ना, तो यूजर को भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर null कर देंगे, तो आप लिखेंगे user null, और फिर हम क्या करेंगे, await करेंगे, await की चीट का करना है, हमारे पास है local storage, async storage के नाम से, so async storage.remove item, फिर आपने जो भी variable का नाम लिखा था, जैसे हमारे case में हमने लिख successfully, फिर उसके बाद में navigate भी इसको करा देंगे, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, वैसे navigate कराने की ज़रूरत नहीं, automatically हमको navigate करा देंगा, test कर लेंगे functionality भी, alert हमने add कर दिया, save कर लेते हैं इसको, अब हमको क्या करना है, इसको assign करना है, touchable opacity के उपर, तो यहाँ पर आप लिखें और automatically हम login के ऊपर redirect हो गए, कैसे हैं, देखिए हमने इसके लिए condition बना के रखी थी, screen menu के अंदर देखें, हमने एक condition बनाई थी, authentication के लिए, अगर हमारे पास token है, तभी यह screen show करेंगी, user और token मिलता है, तभी हमको यह home screen देखने मिलेंगी, वरना यह by default हमको क्या करेंगा, login के पेज़ पर redirect कर लेंगा, फिर इसे मैं login कर लेता हूँ, जो भी आपका email id है, आपको इससे login कर लेना है, जैते कि यहाँ पर tatt.com, फिर यहाँ पर password add कर देता हूँ, login, तो देखें, login successful, सारा का सारा data वापस से आ गया, अब अगर मैं फिर से logout पर click करूँगा, तो देखें, logout successful, और फिर हम login page पर redirect हो गए, तो successfully हमारी application में header logout की functionality भी enable हो गई, अब हम जब बाखी के screen पर भी काम कर सकते हैं, जैसे कि user के account पर या फिर post पर भी हम काम कर सकते हैं, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, home section या फिर जितने भी अपने screen बाखी है न भी menu उस पर, तो उस पर का करेंगे, लेकिन अभी हमारे application में एक और problem है, कि दीए मेरे पास अभी token है, लेकिन token और user होने के बाद भी, मैं जैसे refresh करता हो, तो हमारी application हमको login page पर redirect कर देती है, तो आई दिंग कुछ issue है, एक बार हम क्या करेंगे, इसको fix कर लेंगे, फिर उसके बाद में बाखी की screens create कर और यहां पर हमने देखिए data को set किया था, फरले शुरू हमने data को get किया, उसके बाद में फिर उसको एक login data के अंदर हमने save कराया, लेकिन यहां पर issue क्या है, देखिए हमने data को directly pass करा दिया, तो इसमें क्या है, जैसे अगर आप देखेंगे na console में, हमारे पास जो data आ रहा है वो json object है, और उसको हमने जो है नीचे login data में parse किया हुआ है, लेकिन जब हम उसको pass करा रहे है na set state के अंदर, तो यहां पर हमने accidentally data को यहां पर pass करा दिया, तो इसके बादले आप क्या करें, यहां पर login data add करें, क्योंकि यह data login data में से आएंगा, अगर आप direct data लिखेंगे, त save कर लेते हैं इसको, तो जैसे save करेंगे, तो automatically home page पे redirect हो जाएंगे, अगर अभी मैं refresh भी करूँगा application को, जैसे यहां से मैं reload कर देता हूँ, तो reload के बाद में भी हमारी application हमको home page पे redirect करेंगी, तो देखें, refresh करने के बाद भी इसने हमको वापस से इसी home page पे redirect कर लिया, अब जैसे हम यहां से log out होंगे, तो देखें, वापस से हम login page पे आ गए, अब अगर मैं refresh करूँगा, जैसे हमने यहां पर refresh किया, तो देखें, वापस से हम login page पर आ गए, अब फिर से मैं login हो जाता हूँ, आपका जो भी credential है आप उससे login करिए, मैं यहां पर login कर लेता हूँ, मेर cut करके फिर से restart कर देता हूँ, emulator को, so previous data इसमें से wipe कर लेंगे, wipe data, और फिर से यहां से इसको run कर लेंगे, तो play button पर आप click करिए, यह फिर से on हो जाएंगा, और जैसे यह load होता है, इसको आप क्या करेंगे, power up कर लेंगे, इसको थोड़ा सा time लेंगा यह on होने में, क्योंक करेंगे, I hope आपको समझ में तो आगया, मैंने क्या explain किया, यह थोड़ा सा time लेता है, तो इसको side में रहने देते है, booting पर, अभी हम क्या करेंगे, यहां पर screen के अंदर, और new files create करेंगे, और odd तो होगा हमारा, उसके बाद में home था, उसके बाद में क्या करेंगे, about के लिए हम इसको as it is, यहां पर print करा देंगे, क्योंकि हमको इसमें footer भी चाहिए, सारे components में हमको footer चाहिए, तो इसी page को हम जगे copy paste कर सकते हैं, सब में, तो कौन से लेके, यहां तक के return वाला part copy करेंगे, और इस about के अंदर, पहले चुरूँ इसको functional component बना दे, rn fe react native functional component with export, और फि paste कर देंगे, इसके imports भी अपने को चाहिए, और यहां पर यह restart हो गया, इसको emulator में open कर लेते हैं, यह press करूँगा, तो यह automatically यहां पर open होता रहेंगा, और चलते हैं वापस home page में, और top पे के imports भी हम copy paste कर लेंगे, copy, और यहां पर paste, save कर लेते हैं इसको, तो एक about की screen हमारी बन चुकी है, सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहां पर, एक और screen यहां पर create करेंगे, so right click on screen, new file, और इसका नाम हम रखेंगे, post.zare, इसको भी हम क्या करेंगे, functional component बना देंगे, rnfp, और जो हमने अभी ऊपर copy किया था, about में, सेम चीज़े आप क्या करें, यहां पर भ button वाले part को, cut करके paste कर लेंगे, और यहां से हम क्या करेंगे, stringify को remove कर लेंगे, इसकी ज़रातनी है, menu हम को चाहिए, control space, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, यह component भी automatically import हो जाएंगा, और यहां पर styles container है, तो styles हम को about में भी दिना पड़ेंगा, so नीचे scroll करते हम, कहां पर हमारा home page यह रहा हो, इसमें हमारे पास style भी है, तो style भी copy कर लेंगे, copy, post में भी नीचे paste कर देंगे, save कर लेते हैं post को भी, और यहां पर style sheet भी हमको import करना पड़ेंगा, so style sheet, post में भी हमको data अलग से add करना है, तो इसलिए मैं जहें आपर ज़्यादा इसको नहीं बता रहा हूँ, one by 11 काम करेंगे, अच्छे से समझ में आएगा, इसके बाद में हमारे पास है, about के अंदर style sheet, so यहां पर भी इसको paste कर लेंगे, paste करने के बाद आप क्या करें, state को remove कर लीजे, about में हमको state नहीं चाहिए, context भी remove कर लेंगे, और use context भी नहीं चाहिए, तो आप इसको भी remove कर तो post और about page हमारा ready है, पहले चुरु इसमें login कर लेंगे, इसको close कर देता हूँ, और credential से login कर लेंगे, आपके जो भी है, अपने हिसाब से यहां पर add करें, pat.com, और password अपने पास था, 12345678, login, तो login successful, और यहां पर देखिए post है, about है, और account की screen है, so account की screen भी हम यहां पर create करें और इसका नाम हम रखेंगे, account.js, इसको भी functional component बना देंगे, rnfp, react native functional component with export, और इसको भी home में से copy कर लेंगे, style sheet copy कर लेते हैं, पहले copy, गिर रहा account, इसके नीचे इसको paste कर लेंगे, उसके बाद में पिर हमारे पास है return statement, और इसमें state भी चाहिए, तो state भी हम copy कर लेंगे, क import statement है, so import statement आपको copy करने है, और account में यहाँ पर top पर paste कर लेंगे, save कर लेते हैं, इसको, I hope आपको समझ रहा होगा, बहुत basic है, already हमने बहुत कुछ इसमें देख लिया है, कितना कोई आपको problem नहीं जाएंगी, फिर भी कुछ भी problem आता है, तो नीचे comment ज़रूर करिए, अब next हम क्या करेंगे, screen menu में जाएंगे, और जैसे हमने यहाँ पर home screen शो किया था, तो उसके नीचे अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर, बाखी के menus के लिए, कौन से menus, post, about, और account के लिए, menu screen create करेंगे, so इसी को आप copy paste कर सकते, copy, paste, इसका नाम हम add कर देंगे, second वाला है post, तो post हम add क कर देंगे, और इस home के बदले आप लिखेंगे, post, और आपको suggestion show करेंगे, इस पर click करिए, component automatically import हो जाएंगा, आपके case में नहीं होता है, तो manually आप यहाँ पर import करें, तो second screen हमारे पास बन चुकी है, और कौन सी वाली है, यह है post, इसमें देखिए title आप remove भी कर सकते है, title आप header, back button, title, और इसमें हम कर देंगे, back, save कर लेते हैं इसको, और कुछ spelling mistake है, I think, header right, header right कहां पर, अच्छा, यह रहा देखिए, header right है, so इसको remove कर लेंगे, मैं इसकी ज़रुत नहीं है, save, header, अच्छा, header right भी चाहिए अपने को, यहाँ पर comma भूल गया हम, so, यहाँ पर comma, save, copy paste कर रहे हैं, उसके बाद में हमारे पास है about, तो about, same नाम से path बना लेंगे, उसके बाद में component का ना, component का नाम भी same है हमारे case में about, देखिए, यहाँ पर suggestion show करेंगा, इस पर click करें, about component भी automatically import हो जाएंगा, आपकी case में नहीं होता है, तो manually आप इस तरीके से उसको add करें, about भ copy को small में कर देते हैं, और component का नाम भी हमारे पास है, account, so यहाँ पर आप क्या करें, लिखें, account, make sure इसको भी import करें, top पे एक बार ज़रूर चेक करें, कि यह auto import हुआ है या नहीं, तो देखिए, तीनों components हमारे पास import हो गए, save कर लेते हैं इसको, अब जैसे आप इस पर click करे करेंगे, तो दीखिए, कुछ भी आपको result यहाँ पर show नहीं करेंगा, क्योंकि दीखिए, यहाँ पर click की functionality है, लेकिन इसको पता नहीं है, कि यहाँ पर click करें, तो यह page यहाँ पर show करो, तो वह कैसे करेंगे, बहुत simple है, footer menu पर जाएंगे, यहाँ से मैं footer menu का page open कर लेता ह और यह screen menu के अंदर नहीं है, देख सकते हां, अगर यह screen menu के अंदर रह रहा तो हम क्या कर सकते हैं, directly navigation को destructure करके use कर सकते हैं, जैसे हमने login register में किया था न, तो यहाँ पैसा नहीं है, हमको क्या करना पड़ेंगा footer में, use navigate hook का इस्तेमाल करना पड़ेंगा, तो पहले equal to use navigation, इसको call कर लेंगे, अब इस navigation variable की मदद से हम क्या कर सकते हैं, redirect कर सकते हैं, कैसे करेंगे, यह touchable opacity के on press में क्या कर सकते हैं, इसको execute कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे on press, arrow function, और इसमें हम क्या करेंगे, directly navigation का स्तेमाल कर लेंगे, navigation.navigate, इसके अंदर जो function मिलत इसके बाद में पिर कहां पे redirect करना है, अब यह home वाले पर है, तो इसको home कर देंगे, same इसी को copy paste कर लेंगे, यहां से आप on press को copy करिए, सबी में आपको add करना है touchable opacity के अंदर, और यहां पर यह वाला post के लिए है, तो आप लिखेंगे post, उसके बाद में हमारे पास है about के यहां पर इसके touchable opacity में, यहां पर हम कर देंगे account, save कर लेते हैं इसको, make sure, यहां पर आप जो add कर रहे हैं न value को, navigate के अंदर, यह value, और आपके screen में जो आपने name add किया है, यह दोनों same होना चाहिए, तभी यह काम करेंगा, save कर लेते हैं इसको, और application को एक बार refresh कर लेंगे, reload pursuit application, अब मैं यहां पर post पर click करता हूँ, तो देखे, post page बराबर से show कर रा है, और styling थोड़ी सी हमारी messa होच चुक है, about पर click करेंगे, about page आरहा है, account पर click करेंगे, तो देखे, account page बराबर से show कर रहा है, और account बराबर से show कर रहा है, लेकिन भागी के page बराबर से नहीं आ रहे तो एक और view हम इसके अंदर add कर देंगे, container के अंदर एक और container और इस putter के अंदर wrap कर लेंगे और इसके अंदर क्या करेंगे, style sheet add कर देंगे, style और यहाँ पर आप inline style भी use कर सकते हैं, इसको भी क्या करेंगे, flex 1 कर देंगे और फिर justify कर देंगे, content को flex, end करके, देख लेट एक पर try करके, save, about page को यहाँ से open करेंगे, तो देखिए अब बराबर से show कर रहा है about में post में still हमको करना है, तो same आप क्या करें, about वाला पूरा view यहाँ से copy करेंगे, और जाएंगे post के अंदर, और इस post के अंदर जाएं, यहाँ पर इसको paste कर देंगे, save, तो देखिए, यह भी बराबर से align हो गया, और फिर account में भी same चीज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसका भी content जो ह हमको एक text इसमें से चाहिए, बस, तो text को copy कर लेंगे, बाकि सब को delete कर देंगे, और यहाँ पर इसको paste कर लेता हूँ, save, तो देखिए, account भी बराबर से show कर रहा है, इसमें भी कोई भी issue नहीं है, पहले भी नहीं था, लेकिन इतना कोई खास effect नहीं देख रहा था, अभी ब इसकी जरुषत नहीं, इसके बतले directly हमारे पास name है, तो उसका हम use कर सकते हैं, इस text के बतले हम क्या कर लेंगे, इसको मैं delete कर देता हूँ, stringify को, direct state में से name को get कर लेंगे, so state, अगर state मिलती है, इसके बाद में क्या करेंगे, state, अगर state मिलती है, तो उसके अंदर क्या करो, user ह name को मिलेंगा, उसका name यहां पर display करा दो, और एक name करके text भी बना लेंगे, name, कुछ इस तरीके से save, तो दीखे, name आ रहा है बराबर से test, और एक और curly braces हो गए, अब ठीक है, उसकी तरीके से, इसको copy paste कर लेंगे, और इसके बदले यहां पर इसका email add कर देंगे, तो name, email, save, ब यह user है, और बाद में styling करेंगे, जब account section पर हम काम करेंगे, अभी फिलाल के लिए इतना details काफी है, अब हम क्या कर सकते, post पर भी काम कर सकते, और यह zoom हो गया, तो account हमारा बन चुका है, अब हम क्या करेंगे, जैसे हमारे menu पर click होता है, जैसे अभी हम about menu पर है, तो यहां पर इसका color change होना चाहिए, ताकि हमको idea रहे कि यह active है, जैसे home पर करेंगे, तो home active हमको दिखाई देना चाहिए, वैसे ही post और account के लिए हमको करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक और यहां पर hook इस्तेमाल करेंगे, जो कि हमको react navigation provide करता है, इसका नाम है use route, तो इसकी पर भी हमको multiple hooks मिल जाते हैं, जैसे के यहां पर में लिख लेता हूँ, यह है hooks, और इसका एक variable हम create करेंगे, fonts, route के नाम से कर लेते हैं, route equal to use route, इसको call कर लेंगे, तो यहां पर यह बन चुका है, तो यहां पर इसका variable बन गया, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, conditionally check कर लेंगे कहां पर हम कर सकते हैं, जैसे के font awesome में, हम color की property को access कर सकते हैं, और इसको multiline कर देते हैं पहले शुरू, आपके आपको अच्छे से दिखाई दे, एक में भी अगर आपको समझ में आ गया, automatically आप बाखी में उतसे कर सकते हैं, color की property हम यहां पर change करेंगे, कैसे, दिखे, यहा पर हम क्या करेंगे, पहले route करेंगे, route.name, अगर route.name है, तब क्या करो, यहां पर color की property add कर दो, इसका color आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के orange कर लेते हैं, orange color, save कर लेते हैं इसको, तो देखे, यहां पर यह active हो गया, और post भी किया गया, हमने, पोस्ट वाले पर किया, और यहां पर equivalent, एक condition चेक कर लेंगे, अगर post है, तब ही यहां पर इसको active कर रहा हो, देख सकते हैं, इसको आप copy paste भी कर सकते हैं, copy, सही से काम करता है यह नहीं, उसको test कर लेंगे, इसके बाद में फिर इसको fix करेंगे, और यह है home के लिए, इसके बाद में हमारे पास नीचे है about section, तो इसके font awesome पे भी paste कर देंगे, save, और इसको rename कर देंगे पहले शुरू, यह है about, इसके बाद में हमारे पास है last में account के लिए, तो इस font awesome के अंदर, इसको paste कर लेंगे, और यहां पे लिखेंगे, account, save कर लेते हैं इसको, और about में, दो तो about हो गया, एक बार check कर लेते है, about तो select नहीं है, cross check कर लेते है, about है, application को reload कर देंगे, refresh, तो दीखें, अभी home पर है, जैसे post पर जाओंगा, तो post यहां पर active है, about पर जाओंगा, तो about active है, उसी तरीके से account पर जाओंगा, तो दीखें, account active है, तो perfectly यह functionality काम कर रही है, आप चाहे लग रहा है, designing अगर आपको करना है, तो आप अपने हैसाब से भी test करिए, last में हम इसको और modify भी कर सकते हैं, फिलाल के लिए देखें, कुछ इस तरीके से हमारा UI बन चुका है, जैसे इस पर click करेंगे, तो बराबर से यहां पर यह class active भी हो जाएंगी, यानि यह जो menu है, य यहां पर update की functionality को enable करना है, अभी फिलाल के लिए हमारे पास कोई भी backend में update का route नहीं है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, backend के अंदर update profile के लिए एक route create करेंगे, उसके बाद में फिर यहां पर totally view को redesign करेंगे, और यहां पर एक और button हम add कर देंगे, जिसकी मदद से user अपना name, और उसका email address, email address तो नहीं, हम उसका password अपडेट करा देंगे, और role भी fix रखेंगे, इसको बाद में हम admin के लिए रख सकते हैं, admin इसको change कर सकता है, तो चलते हैं, server के अंदर, client को minimize कर देते हैं, server के अंदर हम क्या करेंगे, routes के अंदर देखिए, user routes है, इसके अंदर हम क्या कर राउटर.put, put के अंदर हम क्या करेंगे, URL pattern लिख लेंगे, जैसे कि update-user, उसके बाद में controller function, so controller function के लिए हम क्या करेंगे, controller की file के अंदर एक और new function बना लेंगे, पहले शरूँ empty बना के छोड़ देते हैं, और comment आउट भी आप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहां पर लिखा, update user, और एक new function बना देंगे, const update user controller equal to arrow function, इसको copy करेंगे, और नीचे export कर देंगे, कॉमा लगा कि आप इसको paste कर लें, save कर लेते हैं इसको, अब user route के अंदर इसको add कर देंगे, तो यहां पर आप लिखेंगे, update user controller, देखिए suggestion शो करेंगा, इस पर click करिए, automatically controller भी उपर import हो जा अब हम क्या करेंगे, user controller के अंदर काम करेंगे, इसको minimize कर देते हैं, और सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस function को async कर लें, async arrow function, अब यह callback function है, इसलिए request और response इसमें भी हम receive करेंगे, और try के इस block का इसमें स्तेमाल कर लेंगे, catch के अंदर simply console.log कर देंगे, तो आप यहां पर लिखे console.log of error, और response भी send कर देंगे, so यहां पर आप क्या करें, res.status, status of 500, और पर send कर देंगे हम object को, इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, success को कर देंगे, fault, फिर एक message add कर देंगे, जिसमें हम लिख सकते हैं, यह colon arrow in user update API, और इसके बाद में जो भी errors को as it is, यहां पर print क करा देंगे, अब try के अंदर हमको क्या करना है, user से कुछ चीजे get करना है, क्योंकि हमको update क्या करना है, हमको वो पता होना चाहिए, इसलिए हम क्या करेंगे, user से जा कुछ चीजे यहां पर destructure करेंगे, so const something from request.body, यहां पर हमारे पात आएंगा name, हम user का name update करा देंगे, उसके basis पर कराएंगे, email के base पर हम करा सकते हैं, तो इस email के base पर हम क्या करेंगे, क्योंकि email unique field है, तो हम क्या कर सकते हैं, user की details को update करा सकते है, कोई भी parameters के हमको इसमें जवरत नहीं पढ़ेंगी, अब हम क्या करेंगे, यहां पर देखिए, हमारे पास password भी आएंगा, so हम क्या करें and password.length less than 6 है, तब क्या करो, यहीं से return हो जाओ, फिर response send कर देंगे, less.status, status of 400.send, और यहां पर एक message add कर देंगे, success false, message यहां पर आप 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 कर दें, password is required and should be 6 character long, तो यहां पर हमारा password का validation हो जाएगा, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहां पर, user को find कर लेंगे, so किस बेस पर हमको find करना है, हमारे पास already email है, तो इसके बेस पर हम find कर सकते हैं, तो इसको एक variable के अंदर भी हम store कर देंगे, response user equal to, फिर await करेंगे, हमारे पास है user model, इसके अंदर हम क्या करेंगे, find one का इस्तेमाल करेंगे, और फिर email को pass करा देंगे, email के बेस पर हमको यहां पर find करना है, अब हमको यहां पर user मिल जाएंगा, इसके बाद में हम क्या करेंगे, जो भी password है, मैं पहले शुरू क्या करता है, इसको यहां से cut करके हम, top पहले शुरू user को find कर लेंगे, उसके बाद में फिर password चेक करेंगे, कुछ इस तरीके से, और इसको भी थोड़ा सा side में कर लेते है अब ठीक है, अब जैसे password की बाद में हम क्या करेंगे, हमको अगर यहां पर password मिलता है, इसको hash भी कर लेंगे, तो इसको एक queryable में store कर देंगे, const, hash, password, equal to, फिर हम क्या करेंगे, यहां पर, again, हमारे पास जो password आ रहा है, बहले शुरू चेक करेंगे, अगर password है, तब क्या करो यहां पर await करो, await किस चीज़ करना है, हमारे पास एक function हमने बनाया था, hash password के नाम से, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते है, suggestion शो करेंगा, इस पर click करेंगे, एक बार फिर से मैं top पर बता देता हूँ, हमारे पास है, hash password और compare password, जो कि हमने auth helper के अंदर create किया था, तो इसी का हम यहां पर use करने वाले है, हम क्या करेंगे, अगर हमको password मिलता है, तो वापस इसको हमको hash भी कराना है, कैसे hash कराएंगे, इसके अंदर हमको plain password को pass करा देना है, तो जो भी updated password रहेंगा, वो hash हो जाएंगा, नहीं तो हम क्या करेंगे, इस तो कर देंगे, undefined, मतलब कुछ भी changes मत करो, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और variable बनाएंगे, जिसके मदद से हम updated user को get करेंगे, क्योंकि यहां पर password या फिर name अगर change हो रहा है, तो हमको क्या होंगा, यहां पर new user मिलेंगा, new user यहां फिर kellygs को updated user, तो comment out भी करते चल रहा हूं, ताकि आपको याद र और इसके अन्दर हम क्या करेंगे, find1 और update function का इस्त defense पेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर email बता दिएगे, email के बेस पेंगे करना है update, फिर क्या update करना है, उसके लिए हम एक object बना लेंगे, फहले शुरो हम क्या करेंगे, name पर check करेंगे, क्योंकि अब्रेड नहीं तो क्या करो, जो यूजर है पना, उसके अंदर हमारे पास पहले से नेम है, तो वही नेम यहाँ पर add कर दो, कुछ भी changes इसमें मत करो, अगर यूजर को सिरफ password add करना है, तो फिर हम क्या करेंगे, अगें यहाँ पर password भी check कर लेंगे, जो भी hash password है, अगर यूजर ने password च यह condition सही रही थी, और यहाँ पर हम जो update देख रहे हैं, तो इसके आगे एक और object बनाएं, और इसके अंदर new की property को आप true कर लें, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर response send कर देंगे, res.status, status of 201, यहाँ पर 200 कर लेते हैं इसको, फिर यहाँ पर send function इस्तेमाल करें और इसके अंदर object भेज देंगे, इसके अंदर हमको success करना है, इसके बाद में message आइट कर सकते हैं, यहाँ पर user यहाँ पर profile कर देता है, इसको profile updated please login, क्योंकि हम क्या करेंगे, जैसे हमारा user की profile update होती है, तो इसमें name भी update हो सकता है, password भी update हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, उस उसको यहाँ पर pass करा देंगे, updated user, save कर लेते हैं इसको, और कहीं पर error एक बार देख लेते हैं, prepare पर error शो कर रहा है, scroll करते हैं उपर, कहाँ पर password हो के, यहाँ पर हमने comma नहीं दिया, comma नहीं दिया, so comma, save कर लेते हैं इसको, तो error चला गया, अब इसको हम test भी कर सकते हैं, तो चलिए application को run कर देंगे, terminal को आप open करिए, हम क्या करेंगे, सबसे पहले server में switch हो जाएंगे, cd server, फिर npr run server, इतना लिखके आपको enterprise करना है, तो दीखें, यहाँ पर हमारा node.js का server start हो चुका है, अब हम क्या करेंगे, postman tool का इस्तेमाल करेंगे, चलते, postman tool में, और यहाँ पर एक और new endpoint क्रिएट करेंगे, और हमने क्या नाम दिया था, एक बड़ चेक कर लेंगे, तो routes के अंदर चलते हैं, यहाँ पर हमारे पास है updated user alt slash है, यहाँ पर दिखें, यहाँ पर हमने slash miss कर दिया, save कर लेते हैं इसको, चलते वापस, postman में, एक new request, और register वाली request को मैं copy कर लेता हूँ, simply copy, और यहाँ पर paste कर लेंगे, method का type हमने लिखा था, put, देख सकते हैं, यहाँ पर हमने put का use किया था, तो यहाँ पर भी आप क्या करें, put का इस्तेमाल कर लें, फिर body, raw data, और फिर यहाँ से json, इसके अंदर अब आपको क्या changes करना है, आप यहाँ पर लिख सकते हैं, मैं register में का same to same copy कर लेता हूँ, ठीक है, जो भी test था न अपने पास user, इसको हम copy कर लेंगे, copy करने के बाद यहाँ पर paste कर लेंगे, हमारे देखे name test है, तेसको हम क्या कर देंगे, test one कर देंगे, password इसमे pass نہیں कर आएंगे, password हमको नहीं change करना है, तो password removed कर लेता हूँ, और यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, extra comma भी remove कर लेंगे, और इस test को जो है na test user कर लेंगे मैं database भी साथ में open कर लेता हूँ so mongol db compass को आप open करिये और आपका जो भी connection stringers से login हो जाए है और हमारे database का नाम था यहाँ पर react native इसके अंदर हमारे पास है users और नीचे scroll करते हैं देखते हैं हमारे पास user 1 है तो यह काफी सारी users है ना मैं इनको delete कर देता हूँ उसकी जरुरत नहीं है भी delete test2 है t2 यह भी डिकर देता हूँ delete और topic है देख सकते है a at a तो इसको भी मैं delete कर देता हूँ यहां से सिर्फ a की user है भी अपने पास देख सकते हैं test जिसकी email id है tat.com तो चलिए इसको हम क्या करेंगे modify कर लेंगे और इसको cancel कर लेता हूँ चलते postman में और इस test के बदले क्या करेंगे हम इसका नाम change कर देंगे जैसे के user कर लेते है इसको यह पर test user ही सही है थोड़ा idea पर रहेंगा यह test user है और यहां पर मैं send पर click करता हूँ और error है अपने पास देख सकते है 404 not found अच्छा रजिस्टर है ना इसके बदले हमारे पास था update-user अब मैं send पर click करता हूँ तो देखिए यहां पर success true profile updated का message भी है और user भी यहां पर आ चुका है और password भी यहां पर show कर रहा है ना तो password को undefine भी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है चलते है वापस user controller में और जैसे response हैंड होगा उससे पहले हम क्या कर लेंगे जो भी user है यूजर का password हम क्या करेंगे यहां पर कर देंगे undefine save वापस से update करके देख लेंगे पहले database में एक बार चेक कर लेंगे यह database refresh करेंगे तो देखिए यहां पर इसका name चेंज हो चुका है और password का string गलत है यहां पर चेक कर सकते हैं password में कुछ issue होगा है एक बार cross check कर लेंगे इसको यह password user से भी password लिया था यहां पर password है hash password अच्छा हमने direct hash password pass करा दिया हमने एक variable बनाया था दीखिए यहां पर hashed password तो spelling mistake का issue हो गया इसमें दूसरा variable हमने add कर दिया यह function add हो गया तो function नहीं चाहिए हमको यह जो variable में हमने इसको store किया है वो हमको यहां पर add करना है paste कर लेते हैं इसको save कर लेंगे और यह बार क्या करेंगे password भी change करके देख लेंगे चलते वापस postman में और यहां पर password भी add कर देता हो password और इसमें हम पासवर्ट चेंज कर लेंगे पहले हमारे पास था 128 था ना इसको 129 कर देंगे 123456789 अब send और name change कर देंगे वापस से test user है तो वापस से फिल शो कर रहा है तो undefine हमने नहीं किया क्या user.password अच्छा updated user है ना यह एक और mistake यहां पर आप इसको करिए updated user.password सेव कर लेते हैं इसको चलते हैं वापस postman में और इसको वापस से change कर लेंगे test 1 कर लेता हूँ उसको test 1 send पर क्लिक करता हूँ तो दीखे success true message भी यहां पर show कर रहा है अब यहां पर password की field show नहीं कर रही देख सकते हैं और database में अगर आप देखेंगे refresh कर दिखेंगे इसको तो दीखें बराबर से show कर रहा है test1 t8t.com और role भी इसका बराबर से show कर रहा है तो perfectly हमारी update की functionality यहां पर काम कर रही है अब हमको जहें user के UI पर काम करना है हम क्या कर सकते हैं account की screen पर काम कर सकते हैं और वहां पर सबसे पहले initial time पर चीज़ों को get करेंगे फिर उसके बाद में update की functionality यहां पर enable कर दें so one को cut करके वापस से send पर click करता हूँ तो दीखे हमने सिर्फ यहां पर test को change किया तो कोई भी एक चीज़ को भी आप target कर सकते हैं make sure आप email को ज़रूर provide करें क्योंकि email के बेस्पर हम यहां पर changes करने वाले हैं अगर आप यहां पर password नहीं भी provide करेंगे और changes करेंगे यहां पर test one और अगर सिर्फ आपको password यहां से change करना है तो आप name को remove करिये और password को add के रिए email के साथ में तो सिर्फ password आपका update होंगा so I hope आपको यहां तक समझ में आ गया हूंगा next हम क्या करेंगे UI पर काम करेंगे यानि account screen पर हमको काम करना है अब हम क्या करेंगे यहां पर account screen पर काम करेंगे सबसे पहले इसको थोड़ा सा redesign कर लेंगे काफी basic यहां पर अभी layout है तो चलिए account screen पर चलते हैं directly हमने इसको यहां पर display कराया था तो हम क्या करेंगे देखिए एक container तो ठीक है इसमें क्या करेंगे top एक image को add कर देंगे उसक closing tag इसके अंदर आपको source बताना पड़ता है तो यहां पर हम लिखेंगे source और source के अंदर double curly braces और इसके अंदर URI और इस URI के अंदर आप path बता सकते हैं कि कहां से image आने वाली है तो मैं का करता हूँ भी फिलाल के लिए जाना Google से image copy कर लेंगे Google images और यहां पर हम search कर लेंगे user के नाम से है और कोई भी एक user की image आप copy paste कर सकते हैं जैसे कि यह user इसको click करते है copy image link और इसको हम क्या करेंगे यहां पर paste कर देंगे, paste, save कर लेते हैं इसको और emulator भी एक बार देख लेते है, show करता है या यहां पर तो भी show नहीं कर रहा है, height और width आड़ करके देख लेंगे, इस source के बाद में यहां पर हम क्या करेंगे, style दे देंगे, style, inline style मैं यहां पर add कर रहा हूँ, आप चाहे तो separate styling बना सकते है, height add कर देंगे, height हम क्या करेंगे, 200 करके check कर लेंगे, और साथी में इसकी build है इसको भी 200 कर देता हूँ, save, तो देखे, image बराबर से यहां पर show कर र इसको कर देंगे, center में, save, तो यह center में align हो जाएंगा, आप चाहें तो कोई दूसरी image भी यहां पर use कर सकते हैं, और यह तो पूरी rounded है, अगर आपके पास rounded image नहीं है, तो आप क्या करें, यहां पर border radius add कर लें, border radius of 100, तब भी यह round में हो जाएंगा, तो यहां पर हमारे पास एक image बन चुका है, अब हम क्या करेंगे, बाखी के content पर काम करेंगे, तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, separate view के अंदर ले सकते हैं, और इसके निचे एक में text add कर देता हूँ, और इसमें text add कर देता हूँ, फिलाल के लिए, currently you can only update your name and password, तो यह एक message में add करना चाहता हूँ, save कर बना देंगे, और इसका नाम में रखता हूँ, walling text, और इसके object में क्या करेंगे, इसका color change कर लेंगे, इसको कर देंगे red, और font size भी इसका कम कर देंगे, थोड़ा सा, so font size, इसको कर देता हूँ, मैं 18 करके एक बार देख लेते हैं, और यह है, colon, save कर लेते हैं इसको, और apply कर देंगे, एक बार इस text के अंदर, so यहाँ पर लिखेंगे style, फिर इसके अंदर styles का हमको use करना है, और इसके अंदर हमने बनाया था, warming text, save कर लेते हैं, 18 काफी बड़ा हो रहा है, 10 करके देख लेते हैं, 10 तो ठीक है, 13 करके देखते हैं, 13, 13 enough है, ठीक है, और इसको center कर करेंगे, so text align center, save, तो यह center में align हो जाएंगा, और एक star में यहाँ पर बना लेता हूँ, अब इसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर name, email, role, password, सभी को हम get करेंगे, और उसको input box के अंदर wrap कर लेंगे, so आप क्या करें, यहाँ पर इस text के बाद में, एक और new view बना लें, so view container, और इसको side by side कर देता हूँ, तो इस container के अंदर हम क्या करेंगे, text का इस्तेमाल करेंगे, so यह normal text, इसमें हम name को display करा देंगे, और पर इसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर text input का इस्तेमाल करेंगे, text input, self closing tag, save कर लेते हैं पहले शुरू, देखेंगे कैसा दिख रहा ह और यहाँ पर थोड़ा styling का भी issue है, तो styling भी हम बाद में कर लेंगे, इसके कोई दिक्कत नहीं है, पहले शुरू उसके अंदर हम क्या करेंगे, value को add कर देंगे, so value, अब यह value कहां से आएंगी, यह आएंगे हमारे पास state में से, तो directly हम इसको यहाँ पर use कर लेंगे, तो य input के नाम से मैं बना लेता हूँ, input container, और इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले margin दे देंगे top से, so margin top of 20, और फिर उसके बाद में क्या करेंगे, यहाँ पर flex की direction इसको change कर देंगे, so flex direction of row, तो side by side यह show करेंगा, और justify भी कर देंगे content को center में, ताकि यह perfectly center align हो जाए, और items को भी इसमें align कर देंगे, so align items center, save कर लेता है, एक बार apply करके देख लेंगे, इस input container को हमको apply करना है, इस view के अंदर, so आप यहाँ पर लिखेंगे style, फिर styles का इस्तेमाल करेंगे, और यहाँ पर हम लिखेंगे input container, save, तो दीखें, तो बराबर यह side by side आगे, flex direction हो गया, margin top से मिल गय अब इसके अंदर जो text है, और input है, इस पर भी हम styling कर सकते हैं, तो उसके लिए भी style बना देंगे, फ़ले शुरू text को target करेंगे, तो उसका नाम लिखेंगे, input text, आपको जो भी नाम देना है, आप अपने हिसाब से दे सकते है, इसका font weight है, इसको मैं जो है bold कर देता हूँ, साके हमको पता चले, यहाँ पर कोई field है, और इसकी width भी set कर देता हूँ, मैं width कर देंगे, 70 enough रहेंगा, इसको बाद में देखते हैं, device के साब से भी इसको change करना पड़ सकता है, और इसका color मैं कर देता हूँ, light gray color, तो direct gray color एक पर apply करके देख लेंगे, save, और इसको apply कर style को add कर दे, style, फिर styles को target करेंगे, styles.input text, save कर लेते हैं इसको तरीके, कुछ इस तरीके से यह show कर रहा है, और input को भी target कर लेंगे पहले शुरू, क्योंकि फिर वो बराबर से हमको idea रहेंगा, कैसे दिख रहा है, तो इसके बाद में, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, input box, और इ इसको कर देता हूँ, 10, फोड़ा सा side से हमको यह मिलेंगा, save कर लेते हैं, पहले शुरू apply कर देंगे, कैसा दिख रहा है, फिर उसके सबसे और changes इसके अंदर कर लेंगे, यहाँ पर आप क्या करें, style, और फिर style sheet को target करेंगे, styles.input box, save कर लेते हैं इसको, तो देखे, कुछ इस तरीके save देख रहा है, और इसमें का content visible नहीं है, इसके उपर और काम करना पड़ेंगा, margin left हमने दे दिया, font size change कर लेंगे, font size, इसको कर लेंगे, 18 करके, save, 18 तो काफी बड़ा है, इसको 16 कर लेते हैं, 16, save है, और side से चिपक के आ रहा है, तो padding left हम add कर देंगे, padding left of 20, save, त इस input का border radius ती थोड़ा सा change कर लेंगे, border radius, sorry, BR हो गया है, यह है border radius, इसको कर देंगे 10 करके देख लेते हैं, save, तो दीखे, normal कुछ इस तरीके से रहेंगा, यह फिर 10 जादा हो रहा है, normal सा edge effect हम देंगे, so 5 कर लेते हैं, तो perfectly देखे, कुछ इस तरीके से हमारे पास रहेंगा और हम क्या कर सकते हैं, इसमें, name हो गया, email भी show कर आ सकते हैं, तो इसी को हम क्या करेंगे, इस view को copy paste कर लेंगे, 1, 2, 3, 4, और इसमें changes कर लेंगे, जैते के first name के लिए था, second वाला email के लिए कर लेंगे, email, और यहां से हम क्या करेंगे, email get कर लेंगे, so user.email, उसके बाद में हमारे पास रहेंगा, password के लिए, so password, और फिर user.password, initial password show नहीं करेंगा, क्योंकि हमने इसको undefine करके रखा है, और यहां पर last में हमारे पास है, roll, so यहां पर हम roll add कर देंगे, यह है roll, और फिर user.roll, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें, सारी fields पराबर से आ रहे हैं, अब नीचे कर जो भी text थाना, इसको remove कर लेंगे, इसकी जरूरत नहीं है, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें, कुछ इस तरीके से हमारी account की screen बन चुकी है, अभी इसमें कुछ भी type नहीं होगा, क्योंकि इसके on change event पर हमको काम करना है, अब यहां पर changes हमको क्या करना है, दीखें, जो email की field आना, उसको हम disable कर देंगे, तो आप क्या करें, सबसे पहले, email के अंदर आईए, इसको multiline कर दीजिए, ताकि आपको अच्छे से दिखाए ले, और इसमें editable की field आती है, इसको आपको simply जब false कर देना है, और यह है equal, editable equal to false, save कर लेते हैं इसको, तो आप email में कुछ भी type नहीं कर सकते, save हम क्या करेंगे, role के अंदर भी इसको apply कर देंगे, copy करते हैं, editable को, और role के अंदर भी, जो हमारा input है, उसके अंदर भी इसको apply कर देंगे, multiline कर देता हूं, paste, save कर लेते हैं, तो थोड़ा auto format यहाँ पर हो जाएंगा, तो दीखे, user क्या कर सकता है, name को edit कर स इसकी मदद से हम user को update करेंगे, तो चल यह top टे हम क्या करेंगे, सब सब पहले, useState hook को add कर देंगे, आप यहाँ पर लिखेंगे, useState, इसके बाद में हमको state बनानी है, context के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर local state बना रहे है, so local state के लिए आप क्या करेंगे, देखें, हमक पासके है state है state के अंदर user है तो user को भी हम destructure कर सकते है on user equal to state state में से हमने user को destructure कर लिया अब directly हम इसके अंदर value को pass करा सकते हैं कैसे कराएंगे simple आपको लिखना है user अगर user है तो उसका name यहाँ पर add कर दो save कर लेते हैं इसको then उसी तरीके से हम क्या करेंगे password को भी get कर लेंगे यहाँ पर name के बदले में कर लेता हो password set name के बदले हम क्या करेंगे यहाँ पर कर लेंगे password और initial कहां से आएंगा password यह भी आएंगा user में से जो कि visible नहीं है initial time पर हमने इसको undefine करके रखा है लेकिन update के time पर user उसके अंदर values को add कर सकता है और फिर वह password update हो जाएंगा और साथी में email भी हम यहाँ पर get कर लेंगे so copy paste email और email को set नहीं करना है तो सिर्फ email हम यहाँ पर add कर देंगे कुछ इस तरीके से और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ user.email सेफ कर लेते हैं इसको और इसको हम क्या करेंगे input के साथ में bind कर देंगे first हमारे पास name के लिए है तो इसको multiline कर देंगे और यहाँ पर देखें already हमने इसको pass करा के रखा है न value उसको तो इसके बदले हम क्या करेंगे जो भी हमने उपर state बनाई है उसमें से इसको get करेंगे तो आप लिखेंगे value में name और हमको क्या करना है again second वाला है email के लिए तो इसकी value रहेंगी direct email की state है उसके बाद में हमारे पास है password तो direct हम यहाँ पर password लिख सकते हैं और role को as it is रखेंगे role हमको pass भी नहीं कराना है user का role हम यहाँ प अपने पास नहीं है और values भी बराबर से भी आ रही है अभी भी इसमें अगर आप कुछ भी type करेंगे तो यहाँ पर type नहीं होगा क्योंकि इसके लिए हमको इसके on change event पे काम करना पड़ेंगा और साथी में एक loading की state भी बना लेता हो ताकि जब हम handle function देखेंगे ना तो उसम time पर इसको कर देंगे false और इसके बाद में हम क्या करेंगे यहां पर values को change कर पा हूँ इसलिए इसके on change text पर हम काम करेंगे जैसे के name के स्टा हम क्या करेंगे यहाँ प्योंको मिलता है on change document kan लिख लेंगे इसको और multiline कर दोता हूं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, inline arrow function यहाँ पर pass करा देंगे, और यह function हमको क्या करेंगा, text return करेंगा, जो भी value type करेंगा, वो हमको return करेंगा, इसकी मदद से हम क्या करेंगे, set कर देंगे, name को और इसके अंदर जो भी text हमको provide हो रहा है, अब Cisco fulfill करा देंगे, save कर लेते हैं इसको, same यही चीज़ हम को क्या करना है, password वाले पर भी add कर देना है, तो इसको multiline कर देंगे, पहले शुरू, और यहाँ पर password में भी add कर देंगे, save कर लेते हैं इसको, अब अगर यहाँ पर आप कुछ भी type करेंगे, तो दीखे, type हो रहा है उसे तरीके से password में भी type हो रहा है, और हाँ, यहाँ पर set state, आप change कर ले, password की, तो यहाँ पर आपको लिखना है, set, password, save, अब दीखे, आप बराबर से type हो रहा है, वरना दोनों एक साथ type हो रहे थे, अब हम क्या करेंगे, इसके लिए एक function बना लेंगे, और button भी हमको बनान और इसमें हम क्या करेंगे, button को create करेंगे, touchable opacity का use कर सकते हैं, तो आप लिखे, touchable opacity, make sure इसको import करें, opening और closing tag, इसके अंदर text को add कर देंगे, और इसमें हम लिख लेंगे, update user, यह पर update profile कर लेते हैं, update profile, save कर लेते हैं इसको और check करते हैं एक बार, तो दीखे, button तो बराबर से आ रहा है, हम इसको center में कर लेंगे, तो इस view को style दे देते हैं, और align कर देंगे items को, इसको भी center में कर लेंगे, save, तो यह center में align हो गया, और इस button को भी हम क्या करेंगे, नीचे style कर लेंगे, तो इसका नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसके बाद में करता हूँ, input box के बा अगर direct में हो गया तो ठीक, वरना हम क्या करेंगे, text जो हमने लिखा है, उसको change करेंगे, पहले शुरू save करके check कर लेते हैं, इस update बटन को हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस touchable opacity पर pass करा देंगे, so style, style के अंदर style, फिर dot लगा के हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, update 40 ठीक रहेंगा, इस पर चेक कर लेते हैं, 40 पर कुछ इस तरीके से आ रहा है, इसकी width भी set कर लेंगे, so width, width कर देंगे 200, save, 200, ok है, यहाँ पर 250 कर लेते हैं, 250, save, border radius पर add कर देता हो, border radius of 20, save, तो थोड़ा सा rounded हो जाएंगा, और 20 ने इसको भी 10 कर लेता हो, ज्यादा rounded हो रह साथ ही में, align, item, center, और फिर justify content, इसको भी कर देंगे, center में, save, तो सब कुछ center में हो जाएंगा, अभी text की वज़े से show नहीं कर रहा होंगा, हम क्या करेंगे, text के लिए एक class बना देंगे, और इसको हम कर सकते हैं, update, btn, text, इस तरीके से कर लेंगे, और इसमें हम क्या आजे है, FFF, FFF, और इसको font size चेंज कर लेंगे, font size, इसको कर देंगे, 18 कर देंगे, 18 कर देंगे, इसको save, और apply कर करके एक बार देख लेते हैं, जहाँ पर इस text के ओपर आप क्या करें, style को add कर दे body, style, और इस style के अंदर हम क्या करेंगे, style sheet को target करेंगे, इसके बाद में हम Update button text, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें, पराबर से यहां पर update शो कर रहा है, और font size काफी बढ़ा हो गया इसका, तो हम क्या करेंगे, इसको 16 कर देंगे, save, अब ठीक है, जैसे इस पर click हो, तो दीखें, एक clickable भी है, अब इसके on press पे हम क्या करेंगे, एक function भी बना लेंगे, त handle update equal to arrow function, और इसमें आप try catch block का use कर सकते हैं, try or catch, catch के अंदर आपको क्या करना है, simply console.lock करना है, जो भी error as it is pass करा देंगे, और पिर जो alert है, वो भी हम यहां पर display करा देंगे, तो उसको हम क्या करेंगे, copy paste भी कर सकते हैं, login में से मैं क्या करता हूँ, alert को copy paste कर लेता हूँ, द error message रहेंगा, वो as a alert हमको show होगा, फिर set loading भी इसमें false कर देंगे, और console.lock कर लेता हूँ, console.lock, और इसमें मैं लिख लेता हूँ, update user, और यहां के हम क्या करेंगे, name और password को pass करा देंगे, क्योंकि यही दो चीज हमको चाहिए, और console.lock कर देता हूँ, alert कर देता हूँ, alert में हम password को, save कर लेते हैं इसको, और object तो लगेंगा, object के अंदर इसको pass करा देंगे, save, और इस handle update को हम क्या करेंगे, इस touchable पे हम क्या करेंगे, इसके on press पे apply कर देंगे, on press, जिसमें हम handle update को pass करा देंगे, save, check कर लेते हैं, जैसे मैं update पर click करूँँगा, तो दीखे, alert में object, object आ र data आ रहा है, और इसको मैं remove कर लेता हूँ, इसके बदले कोई भी meaningful data हम add कर देंगे, जैसे कि test1, और password यहाँ पे visible है, so, इसके अंदर जो secure का attribute आता है, वो भी हम add कर देंगे, ताके password visible ना हो, तो इस password के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, secure text entry, इसको कर देंगे true, और यह है equal, colon type होगे, save कर लेते हैं इसको, तो जो भी password है, वो visible नहीं रहेंगा, और इसमें से password को हम remove कर लेंगे, इसमें मैं कोई valid password add करता हूँ, जैसे कि 123456789, और यहाँ पे दिखिए, scrollable effect भी हमको add करना है, क्योंकि यहाँ पे दिखिए, lock हो जा रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, उपर जो है, scroll view का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप यहाँ पे लिखेंगे, scroll view, और पूरे component को, जो भी हमारा view है, तो इसको इसके अंदर wrap कर सकते हैं, इस container के बाद में, scroll view का इस्तेमाल करें, scroll view, opening और closing tag, अब हम क्या करेंगे, scroll view को यहाँ से cut करेंगे, और footer से प अप्लिकेशन में enable हो जाएंगी, वरना हमको इसको वापस से बंद करना पड़ेंगा, फिर हमारा text यहाँ पर show करेंगा, उससे better हमने इसको scroll view में add कर दिया, वापस से random password में add करता हूँ, और update पर click करता हूँ, update, तो देखें, test 1, और password show नहीं कर रहा है, multiple response यहाँ पर show नही अब हम क्या करेंगे, रॉपर xios को import करेंगे, xios की मदद से हम network requests भेज सकते हैं, from xios, xios में से हम në next use को import कर लिया, इसके मदद से हम network requests यहाँ पर भेजएंगे, अब try में हम क्या करेंगे, सबसे पहले set करेंगे, loading को, initial time पर हम इसको कर देंगे true, और इसके बाद में क्या कर करेंगे डी-structure करेंगे data को यह data कहां से आएंगा network refresh में से आएंगा तो यहां पर आप क्या करें अवेट करें अवेट और फिर हम exeos कर स्केमाल करेंगे यह है exeos फिर put request है तो आप लिखेंगे put उसके बाद में url pattern slash auth slash update dash user तो यह हमारा end point है इसके बाद में हम क्या करेंगे यहां पर जो भी हमारा data है उसको pass करा देंगे तो एक object बनाएंगे इस object के अंदर आपको name को pass कराना है फिर password को pass कराना है इसके बाद में email को भी आपको यहां पर pass कराना है क्योंकि इस email के बेस्ते ही हम user को change कराने अब यहाँ पर हमने डेटा भी भीज दिया, इसके बाद में हम क्या करेंगे, set करेंगे loading को, क्योंकि यहाँ पर हमको response मिलने वाला है, तो loading को आप क्या करें, यहाँ पर false कर लें, इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर alert message show कर लेंगे, तो यहाँ पर आप लिखेंगे alert, alert के अंदर आप कोई भी message print करा सकते हैं already अपने पास alert message है controller में अगर आप देखेंगे तो हमने success में देखिए एक message भी छोड़ा है तो इसका हम use कर सकते हैं तो इसके लिए आप लिखें data अगर हमको data मिलता है तब क्या करो data के अंदर जो भी messages को यहां पर print करा दो और साथ ही में हमारे पास token भी है तो हम एक और काम कर सकते हैं set state का इस्तेमाल कर सकते हैं हमने देखिए यहां पर state get किया हुआ है तो इसमें हम क्या करेंगे set state का भी इस्तेमाल कर लेंगे set state global state है इसके मदद से हम क्या करेंगे जो भी user है ना उसको यहाँ पर manipulate कर देंगे क्योंकि देखें user name password change हो रहा है तो वापस हमारे पास token और user का data जो है change होंगा तो user को must है कि वो फिल से login करें बाद में एक और solution इसका देख लेंगे अगर यह काम नहीं किया तो आप क्या करें set loading के बाद में एक variable बना देख यह led और इसका नाम कुछ भी लिख सकते हैं जैसे के ud कर देता हूं updated data equal to फिर हम क्या करेंगे यहाँ पर json का इस्तेमाल करेंगे json.stringify stringify के अंदर हम data को pass करा देंगे क्योंकि यहाँ पर string में हमको convert करना पड़ता है data को और जो data हम receive कर रहे हैं वो json format में है अब इसके बाद में हम क्या करेंगे set state का इस्तेमाल करेंगे set state पहले शरूब हम क्या करेंगे यहाँ पर copy बना लेंगे जो भी state है उसके as it is नहाँ पर copy बना लेंगे copy उसके बाद में जो भी user है उसको pass करा देंगे, कहां से आएंगा user, उपर हमारे पास ud के नाम से हमने बनाया है, तो उसकी मदद से हम इसको get कर लेंगे, ud, अगर हमको updated user मिलता है, तब क्या करो यहाँ पे, जो भी इसका data है, कौन सा data, updated user, जो हमने return करा है ना, इक बर मैं बता देता हूँ, controller में, हमने दे update हमको मिलने वाला है, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको pass करा देंगे, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर error show कर रहा है, check कर लेंगे इसको, prettier बन, कहां पर error show कर रहा है, await में यहाँ पर error show कर रहा है, तो इस function को आप क्या करें, pacing बना ले, तब ही जो हम await का use कर सकते ह यहां से remove हो गया, देख सकते हैं, फिर से मैं क्या करता हो, application को reload भी कर देता हो, और press करेंगे, तो यहाँ पर हमारी application reload हो जाएंगी, देख सकते हैं, चलते वापस account में, और यहां से हम क्या करेंगे, अब user को update का try कर लेंगे, अभी database में भी value एक बाल चेक कर लेंगे, हमारे update test, और यह जो button है, इसका text में हम change कर लेंगे, conditionally, तो यह है update, इसको हम क्या करेंगे, cut कर लेंगे, curly braces, और इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले check करेंगे, अगर loading है, तब क्या करो, यहां पे, please wait show कर आओ, please wait, else में हम क्या कर सकते हैं, यहां पर, इसको multiline कर देता हो, else में ह यहां पर लिखेंगे, update profile, save कर लेते हैं इसको, यह बराबर काम करेंगा, application को reload कर देता हूँ, एक बार फिर से, यहां पर हमारी application reload हो गई, चलते हैं, account में, और इस test one के बदले हम इसको कर देंगे, test, और यहां से में update पर click करता हूँ, तो दीखे, profile updated, please login, message भी बराबर से show क रहा है, और हम automatically login screen पर redirect हो गए, अब फिर से, हम जो हम login try करेंगे, एक बार, thp.com, और फिर इसके बाद में password 12345678, login, और invalid बता रहा है, I think 9 तक हम ने update किया था, login, तो दीखे, login successful, और अगर आप हम account पर जाएंगे, तो दीखे, हमारा user बराबर से test show कर रहा है, database में भी एक ब तो perfectly हमारे पास, account में update की functionality बें enable हो गई, बाद में हम देखेंगे, जैसे अभी यहाँ पर show कर रहा है, profile इसको भी change करने का बाद में देखेंगे, image upload भी हम कैसे देख सकते हैं, तो आगे हम देखेंगे, अभी फिलाल के लिए हमारा account में profile का जो भी name, password को update करने के लिए functionality बन update के लिए हमने देखें, यहाँ पर controller के अंदर function लिखा है, लेकिन इसमें हम क्या कर सकते हैं, एक और change कर सकते हैं, जैसे यह update हो, इस ते पहले हम एक middleware को भी execute कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए, यहाँ पर user login है, सिर्फ उसको हमको यहाँ पर access देना है, तो हम क्या कर सकते ह compare कर सकते हैं, अगर हमको token मिलेंगा, तो इसके base पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसके profile को update कर सकते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, custom middleware create करेंगे, यह पिर directly भी आप एक function create कर सकते हैं, हमने already जए हमारे token को encrypt करके रखा है, तो decrypt करने के लिए हम क्या करेंगे, एक और function create करेंगे, देखिए, यहाँ पर हमने token create करके रखा है न, तो इसको हम क्या करेंगे, decrypt करेंगे, अब इसके अंदर हमारे पास क्या है, under score id की field है, तो इसके base में क्या करेंगे, decrypt भी कर लेंगे, तो चलिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक और package यहाँ पर देखेंग तो इस express gwt की मदद से आप क्या कर सकते हैं, उसको compare कर सकते हैं, simple पहले शुरू आपको install करना है, तो इस command को आप copy करेंगे, copy करने के बाद हम क्या करेंगे, vs code में, जो हमारा node का server run है, उसको थोड़ी देर के लिए terminate कर देंगे, ctrl c, और यहाँ पर इस command को paste कर देंगे, npm i express gwt, I hope आपको देख रहाँगा, देखिए यहाँ पर, इतना लिखके आप enterprise करिए, make sure आप server directory के अंदर हो, तो यह package install हो जाएंगा, छोटा सा package है, जाधा time इसने भी नहीं लिए, close कर देंगे इसको, और वापस से हमारे server को run कर देंगे, npm run server, और यहाँ पर हमारा server run हो चु देखिए, यहाँ पर express-jwt install हो चुका है, इसको close कर देंगे, और आप एक अलग से middleware function बना सकते हैं, या फिर controller के अंदर ही, आप side में new function बना सकते हैं, जैसे के top पे हम बना लेंगे, start में ही बना लेते हैं, ठीक है, पहले शुरू आप क्या करें, import कर ले, express-jwt को, import नहीं यहाँ पर require syntax है, so const करेंगे, const express-jwt equal to require of express-jwt, अब इसके मदस से हम क्या करेंगे, यहाँ पर middleware बना लेंगे, so middleware, और इसका नाम हम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के require या फिर require sign-in, इस तरीके से हमने इसका नाम लिख लिया, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहा पर express-jwt का इस्तेमाल करेंगे, और इसके अंदर आपको देखिए, दो object को पास कराना पड़ता है, सबसे पहले इसमें हमारे पास होता है secret, तो आप लिखेंगे, secret, इसका documentation भी एक बार देख लेंगे, चलते है, documentation में, और इसमें हमारे पास क्या क्या चीज़े दिखिए, यहां पर एक secret हमको provide करना पड़ता है, और algorithm भी हमको इसके अंदर पास कराना पड़ता है, तो सेम इसी को हम क्या करेंगे, copy, paste कर लेंगे, और इसको थोड़ा सा modify कर लेंगे, copy, copy करने के बाद, यहां पर express के अंदर इसको paste कर लेंगे, और double object हो गया, सो इस object को हम remove कर लेंग हमारे पास देखिए, एक secret है, और secret इसमें direct लिखा हुआ है, तो इसको cut कर देंगे, हमारा secret आएंगा, process के अंदर से, process.env.jwt underscore secret, इसमें से हमारे पास secret की आएंगा, और algorithm by default, hs256 यहां पर use हो रहा है, save कर लेंगे, एक बार देख लेंगे, कोई error तो नहीं है, okay, यहां प है, required हमने बराबर से किया हो है, एक बार documentation देख लेंगे, यह है, jwt, अच्छा, तो import statement कुछ इस तरीके से, इसी को copy कर लेंगे, copy करने के बाद यहां पर हम क्या करेंगे, इसको paste कर लेंगे, थोड़ा सा import यहां पर अलग है, यहां पर alias यूज किया हो है, देख सकते हां, express jwt, jwt, यानि अगर आपको use करना है, तो directly आप क्या करेंगे, jwt का इस्तेमाल करेंगे, तो इस express jwt को cut करके आप लिखें, jwt, save कर लेते हैं, अभी कोई भी error हमारे पास नहीं मिलेंगा, देख सकते हां, हमारा server run हो चुका है, अब यह function क्या करेंगा, as a middleware काम करेंगा, इसको कैसे test करेंगे, तो हम क्या कर सकते है, यूजर route के अंदर, जहां पर भी आपको use करना है, जैसे हमारे case में भी update के अंदर है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर इसको apply कर देंगे, आप लिखेंगे require, और क्या लिखा था हमने नाम एक बर चेक कर लेते हैं, वापस से require sign in, और इसको export नहीं किया न, पहले शुरू नीचे इसको export कर देंगे, controller के अंदर, नीचे scroll करिए, start में कर देता हो, paste, comma लगा देंगे, save, तो यहां पर यह export हो जाएंगा, अब user route में इसको add कर देंगे, so यहां पर एक और comma, और यहां पर हम लिखेंगे require sign in, देखिए suggestion show यह auto import हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, तो अभी भी कोई भी error अपने पास नहीं है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, postman में इसको test कर लेंगे, फिर उसके बाद में हमारी react native की application में भी इसको test कर लेंगे, चलते है postman में, और यहां पर ठीके update के लिए हमने लिखा था न, यहां पर database का नाम है react native, और यहां पर हमारे पास है user test के नाम से, इसको update करके देख लेते हैं एक बार, चलते हो आपस postman में, और यहां पर देखे, name हमने test1 लिखा हुआ है, पहले से है इसमे, postman जो है थोड़ा सा data हमारा save रखता है, तो इससे हमारा थोड़ा सा time बच authorization का error अपने पास show कर रहा है, और database भी एक बार check कर लेंगे, यहां पर refresh करता हूँ, तो देखे, कोई भी value यहां पर update नहीं हुई, तो इसको कैसे fix करेंगे, अब हमको क्या करना है, जब भी request बेजेंगे, साथ ही में हमको token भी provide करना है, अब postman में token कैसे provide करेंगे, authorization में करता है, यह है, brl, और इसके बाद में फिर token, अब token तो अब अब अपने पास नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एक new user से login कर लेंगे, तो login में जाना है, body, इसमें दीक है, हमारे पास same है, email, tat.com, और यहां पर है password, 123456789, send पर click करेंगे, तो यहां पर हम login हो गए, अब यह जो body part है, इसमें हम क्या कर रहे है, फिलाल हमारा user का नाम है, test, और यहां पर update में हम क्या कर रहे है, इसको कर रहे है, test one, तो जैसे अब मैं send पर click करूँगा, तो अब कोई भी error हमको देखने नहीं मिलेंगा, और successfully हमारी query execute हो जाएंगी, send पर मैं click करता हूँ, तो देखें, success row, और profile यहां पर हमारी update हो गई, अगर आप अभी database में check करेंगे, जैसे कि अभी देखें, test show कर रहा है, जैसे refresh करूँगा, तो देखें, test one यहां पर successfully आ रहा है, मतलब हमारे backend में require sign in का middleware बन चुका है, यानि जब तक कि हमको token नहीं मिलेंगा, कुछ भी value यहां पर update नहीं हो लेकिन हम उसको react native में कैसे provide करेंगे, तो उसमें भी बहुत simple है, थोड़ा से इसको नीचे कर लेंगे, और जाएंगे हम account वाले section में, जहां पर हमारा update profile handler है, यानि इसका जो function हमने लिखा था, उसके अंदर हमने exios call क्या था, देख सकते हैं, first में हमारे पास क्या था, यहां पासा उपर कर लेता है उसको, और इसमें हम लिखेंगे headers, headers क्या है, इसके अंदर हमको object मिलते हैं, इसमें हम क्या करेंगे, authorization का इसमें क्या करेंगे, अगर आप BS code यूज़ कर ले तो आपको साथी में suggestion भी मिलता रहेंगा, जैसे के हमारे case में हमको मिल रहा है, इस पर click करि इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर token provide करेंगे, हम क्या करेंगे, बीना token की भी एक बार, react native के application को test कर लेंगे, so header part को मैं remove कर लेता हूँ, save, और इस object को भी remove कर लेंगे, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको test, अभी तो फिलाल इसको logout कर लेत login, login successful, और account में आएंगे, तो दीखें हमारा अभी initial नाम है test1, और इसको rename कर देंगे, हम यहाँ पर test, update कर देते हैं, ठीक है, हमने लिखा, अब मैं update profile पर click करता हूँ, तो दीखें यहाँ पर undefine आ रहा है, यानि इसको कुछ भी value यहाँ पर नहीं मिल रही है, और अगर एक नीटिव का console देखेंगे, तो दीखेंगे, हमारे पास exeos का error है, जिसमें हमारे पास code 401, तो 401 का मतलब होता है, unauthorized, तो perfectly वो यहाँ पर show कर रहा है, अब इसमें क्या करेंगे, header pass करा के देखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, headers, headers object है, headers के इंदर एक और object, और यहाँ पर लिखेंगे, authorization, authorization में, again, back tick, यहाँ पर फिर naming convention, bearer, फिर उसके बाद में dollar, template string आपने देखा हूंगा, वही चीज़ हम यहाँ पर use कर रहें, और इसके अंदर token को pass कराएंगे, और direct token अपने पास नहीं है, token हमारे पास state के अंदर है, state के अंदर से हमको जो token मिलने वाला है, त करेंगे, यहाँ पर इसके बाद में token को pass करा देंगे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, check कर लेंगे direct, अगर हमको token मिलता है, तब जहें token show करा दो, और double condition हम add कर देंगे, so यहाँ पर मैं लिखता हूं, अगर token है, तब जहें आपर token को add कर दो, save कर लेते हैं इसको, और फिर हम react native के application को reload कर देंगे, so आर प्रेस करिए, हमारी application यहाँ पर reload हो जाएंगी, देख सकते हैं अभी initial time पर हम इसके अंदर login है, अब यहाँ से मैं कुछ भी update करा के check कर लेता हूँ, जैसे 1 है na test 1, इसके बदले हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे test update, और फिर उसके बाद में update profile, तो देखिए, profile updated, please login, एक बाद database में check कर लेंगे, initial time पर देखिए test 1 है, अगर मैं इसको refresh करूँगा, तो देखिए test update, perfectly यहाँ पर अब UI पे भी हमारा middleware सही से काम कर रहा है, अब मैं फिर से क्या करता है, असमें login हो जाता हूँ, tft.com, फिर यहाँ पर password add कर देंगे, 123456789, जो भी आपका login ID है, password है, तो login करिए, यहाँ पर हम OK पर click करेंगे, जाएंगे account में, तो देखिए, यहाँ पर test update, तो successfully middleware की functionality यहाँ पर बन गई, अब आप चाहने तो देखिए, यहाँ पर manual headers अब में pass कराने से अच्छा, आप context के अंदर default headers भी pass करा सकते हैं, और अगर को, cut कर ले, save कर लेते हैं इस file को, और हम क्या करेंगे, context वाली file को open करेंगे, so context, auth वाला जो context से इसको open करिए, उसमें हमारे पास था दिखिए, default base URL, और साथी में क्या करेंगे, हम यहाँ पर token भी pass करा देंगे, so, axios.defaults. फिर उसके बाद में देखिए, बहुत से options हमको मिलते हैं, adapter, auth, before, redirect, cancel, data, तो जितने भी menus है आप उसका use कर सकते हैं, हमारे case में हम क्या करेंगे, adders का use करेंगे, उसके बाद में common का इस्तेमाल करना है, common मतलब इसमें क्या होता है, हमारे पास authorization होता है, देख सकते हैं, हमको suggestion suggestion भी show करता रहता है साथ में, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, इसको equivalent कर देगे, किस से अब यहां से मैं update profile पर click करता हूँ, अच्छा है undefine आ रहा है, मतलब यहां पर token सही से get नहीं हुआ, तो हम क्या करेंगे, यहां पर default को cut करके, use effect के बाद में कर देंगे, return से पहले, ordering में भी issue हो सकता है, इसको भी एक बाद test कर लेंगे, काम करता है यानि, वापस हम update profile पर click करते हैं, again हमारे पास authentication का error है, check कर सकते हैं, exeos का error अपने पास show कर रहा है, तो यहां पर token इसको get नहीं हो रहा हूँगा, so इसको destructure भी कर सकते हैं, destructure कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, यहां पर token को destructure कर लेंगे, इस exeos से पहले, let token equal to, अगर अपने पास state है, और state के अंदर हमारे पास token है, तो इसको ऐसे save करके एक बार देख लेते हैं, और यहां पर directly हम क्या करेंगे, token को pass करा के check कर लेंगे, token, save, check कर लेते हैं इसको एक बार, application को reload कर देंगे, account में चलते हैं वापस से, और यहां पर इस update को cut कर लेंगे, और फिर से हम क्या करेंगे, send पर click करके देख लेंगे, update profile, again, error शो कर रहा है, यहां पर common के अंदर कुछ issue हो रहा है, देखते हैं, इसको fix कर लेंगे पहले शुरू, I think हमने इसमें bearer pass नहीं किया ना, इसलिए हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, इसको cut कर लेंगे पहले शुरू, और फिर back tick कर स्तेमाल करेंगे, पहले शुरू इसमें भी आपको bearer को pass कराना है, उसके बाद में dollar, curly prices, और फिर token को यहां पर pass करा देंगे, तो यह है, token, save कर लेते हैं इसको, और फिर से इसको एक बार test कर लेंगे, और यहां पर test update के बद इसको कर देंगे, simply test, और इसको जहें update कर देंगे, तो यहां पर मैं update profile पर click करता हूँ, तो देखिए, perfectly आप काम कर रहा है, profile updated, please login, तो successfully यहां पर हमारा default token भी set हो चुका है, और हमको इसको variable में store करनी की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी हमने कर दिया, तो और ज्यादा हमारा code clean हो चुका है, अब हम क्या करेंगे, post API पर काम करेंगे, लेकिन अभी हमारे पास कोई भी post का schema नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सब सब पहले, एक new model file create करेंगे, फिर उसके बाद में new route file, और पिर एक controller file भी हम create करेंगे, फ़ले शुरू हम को क्या करना है, जैसे हमने user क के लिए schema को design किया था ना, सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, post के लिए भी schema को design करेंगे, तो आप क्या करें, models के अंदर एक new file बना ले, इसका नाम आप रख सकते है, postmodel.hres, और इसमें हम क्या करेंगे, सब सब पहले, mongoose को import कर देंगे, const mongoose equal to, फिर require कर लेंगे, mongoose को कहां से, from mongoose, mongoose के package में से हमने mongoose को import कर दिया, इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर schema डिजाइन करेंगे, यहूप आपको थोड़ा बहुत knowledge तो लग गया होंगा इसमें, फिर भी कुछ भी समझ भी नहीं आता है, तो नीचे comment जरूर करें, हम क्या करेंगे, यहाँ पर यह है schema, make sure capital letter में लिखे, इसके अंदर हमको object मिलता है, और इस object के अंदर हम क्या कर सकते हैं, इसको बता सकते हैं, क्या क्या चीज़े हम इसके अंदर रखने वाले हैं, जैसे के हम क्या करेंगे, पोस्ट का title रखेंगे, और यहाँ पर आप क्या करें, title के अंदर इसका जो type है, उसको कर दे, string, तो type string हो गया, उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर require कर देंगे, इसको, sorry, spelling mistake, require, array में लिख लेता हो, ताकि validation message भी हम यहाँ पर add कर पाए, require true कर दिया हमने, उसके बाद में message add कर देंगे, यहाँ पर, so, आप लिखेंगे, please add title, यहाँ post title भी ळिख सकते हैं, validation message के अदर, और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँपे description add कर देंगे, so, description, इसका title भी आपको बताना है, इसका title भी रहेगा, string, और इसको भी require कर देंगे, so, यहाँपे आप लिखेंगे, require और इसको भी array के अंदर कर देता हो, require, fraud, फिर validation message यहाँपे इसने create की है, तो उसको भी हम यहाँ पर manage कर सकते हैं, तो उसके लिए हमको फिर relationship maintain करना पड़ेंगा, यानि कि user model के अंदर, जो id है, उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर post के साथ में associate करेंगे, यानि जब भी user post create करेंगा, तो उसके साथ में इसके id भी हम यहाँ पर भीज देंगे, ताकि हमको पता चले कि यह कौन से user ने post को create किया है, तो यहाँ पर एक और object बनाएंगे, posted by, और इसका जो type रहेंगा, इसको हम change करेंगे, यहाँ पर mongoose का इस्तेमाल करेंगे, mongoose.schema, और उसके अंदर हमको मिलता है object id, तो इसकी मदद से हम क्या करेंगे, इसको बता देंगे, कहां से मिलने वाला है, फिर आपको reference देना पड़ता है, reference में हम क्या करेंगे, जो भी हमारे user model का name है, जैसे के हमारे case में क्या है, user है, make sure, आपने जो भी नाम दिया होंगा तो आप उसी को copy paste करिए, हमने reference के अंदर user को pass करा दिया, उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको भी require कर देंगे, यानि must है, जब भी post create हो, तो उसके साथ में जो भी user है, उसकी id भी यहाँ पर catch होना चाहिए, last में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और object बना लेंगे, और इ exports, equal to, तो mongoose का इस्तेमाल करेंगे, mongoose.model, और फिर इसके बाद में model का title, हमारी case में हम रखेंगे, post, automatically SEO के आगे लगा देंगा, फिर reference type आपको बताना है, तो reference क्या रहेंगा, हमारा post schema का variable, जो कि हमने यहाँ पर create किया है, तो इसका reference हम यहाँ पर pass करा देंगे, तो इसक पर हमारा schema तयार है, अब हम क्या करेंगे, route की file भी create कर लेंगे, so route में हम क्या करेंगे, एक new file बना देंगे, और इसका नाम हम रखेंगे, post routes.js, और इसमें सबसे पहले express को import कर देंगे, const express equal to require of express, express को हमने import कर दिया, इसके बाद में यहाँ पर router object करेंगे, so इसके लिए equal to, फिर express का स्थेमाल करेंगे, express.router और इसको call कर देंगे, last में हम को क्या करना है, यहाँ पर export करना है, तो आप export कैसे करेंगे, simple है, module.exports equal to router, तो यहाँ पर यह export हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, और साथ हम इसको क्या करेंगे, server.js की file में भी add कर देंगे, जैसे हमने authentication के लिए add किया था, same, उसी तरीके से, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और routes बना लेंगे, so app.useof, endpoint same रखेंगे, slash api slash v1, उसके बाद में फिर post रखतेंगे इसको, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास post है, उसके बाद में comma लगा कि हम require function use करेंगे, और यहाँ पर आपको अंदर आपको करना क्या है, जैसे के इस post route के अंदर हम क्या करेंगे, get, post, put, delete, यह सारे operation हमको देखने है, तब हम क्या कर सकते है, यहाँ पर उसको create कर सकते है, पहले शुरू हम क्या करेंगे, create करेंगे, तो मैं यहाँ पर create के लिए लिए लिखता हू, create post, और इसका method रहें यहाँ पर require sign-in का middleware है, उसको भी यहाँ पर add कर देंगे, देखे, आपको suggestion show करेंगे, इस पर click कर यह file automatically यहाँ पर import हो जाएंगी, तो इसकी मदद से क्या होँगा, हमारा authentication check होँगा, जो भी token है, अगर वो valid होता है, तब हम आगे का, जो भी हमारा callback function उसको execute कर पाएंगे, अभी फिलाल हमारे पास कोई भी callback function नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एक और new file बना लेंगे, controllers के अंदर, और इसका नाम हम रखेंगे, post controller.chairs, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, function बना देंगे, const create post controller equal to arrow function, यहाँ पर हमने arrow function बना लिया, उसके बाद में नीचे export कर देंगे, module.ex post equal to curly braces, और फिर उसके अंदर create post controller, save कर लेते हैं इसको, और साथी मैं आप comment out भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर में लिखता हू, create post, और इस V को remove कर देता हू, extra होगा, save कर लेते हैं इसको, अब हम क्या करेंगे, इसको post route के अंदर add करेंगे, देखें, यहाँ पर जैसे अब post भी हमारा successfully यहाँ पर create हो चुका है, देख सकते हैं, अभी हमको इसके अंदर जाए, functionality को add करना है, कैसे करेंगे, पार simple है, चलते वापस, post controller के अंदर, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस function को async कर लेंगे, async arrow function, अब यह callback function है, इसलिए request का और response हमको इसमें देखने मिलत है, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, try case block का इस्तेमाल कर लेंगे, हमको क्या करना है, simple console.lock करना है, यह भी error है, उसको हम as it is print करा देंगे, और साथी में response भी send कर देंगे, so res.status, status of 500, फिर उसके बाद में send का function, send के अंदर object पास करा देंगे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, success कर देंगे, true, और उसके बाद में, आप message भी add कर सकते हैं, जैसे के, error in create post API, और जो भी error है, as it is, हम यहाँ पर pass करा देंगे, तो आप error को यहाँ पर pass करा दे, और यह भी है, error, उसके बाद में हम क्या करेंगे, success case यहाँ पर check करेंगे, क्योंकि देखिए, अब देखिए, य कुछ चीज़े हमको user से मिलेंगे, यानि front end जो भी है, हमारे case में react native के application है, आपके case में कुछ और भी हो सकता है, अगर आपको सिर्फ यह server का code चाहिए, तो हम क्या करेंगे, react native के application में, title और description को get करेंगे, जैसे कि हमने model के अंदर बता के रखा है, हमको title चाहिए, description चाहिए और फिर post it by भी चाहिए, अब यह post it by हमको कहां से मिलेंगा, देखिए, यह चीज़ अपने पास already है, कैसे, मैं थोड़े दिर में आपको बताता हूँ, चली, पहले हम क्या करेंगे, controller में काम कर लेंगे थोड़ा, यहाँ पर हम क्या करेंगे, destructure करेंगे कुछ चीज़े, const dest structure equal to, फिर request.body, request.body में से हमको कुछ चीज़े चाहिए, जैसे कि यहाँ पर title चाहिए, उसके बाद में फिर हमारे पास है description, title और description हमको user से मिलने वाला है, और spelling mistake है इसमें, तो इसको करक कर लें, description, और इसको भी validate कर देंगे, so comment out कर देतें, validate, if not title, अगर, sorry, यह है, if not title, और क description और suggestion नहीं कर रहा है, यहाँ पर I हो गया, देख सकते हैं, इसको भी correct कर ले, यह है description, so इसी को copy paste कर लेंगे यहाँ पर, अगर हमको description नहीं मिलता है, तब भी क्या करो, यहीं से return हो जाओ, और response send कर देंगे, press.status, status of 500.send, send के अंदर, again हम क्या करेंगे, success यहाँ पर कर दें please provide all field, तो यह message हमने इसके अंदर add कर दिया, और यह है lower case में, अगर validation भी successful हमारा हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर, जो भी हमारे पास title और description आ रहा है, उसको save करा देंगे, save कैसे कराएंगे, हमारे पास क्या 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 चीज़े, post model में देखिया, हमारे पास है title, description और posted by, तो यह posted by हमारे पास already authentication में है, अगर मैं आपको user route बता हूँ, user controller के अंदर देखिये, हमने token create किया था, कहाँ पर, जैसे आप login करेंगे, एक बार बता देता हूँ, देखिये, यहाँ पर हम क्या कर रहे है, token को create कर रहे, user.underscore id के नाम से, तो अब यह directly user के नाम से भी auth के नाम से, इसको आपको get करना है, कैसे करेंगे, आप चाहें तो request, जो भी object है ना, उसको console.log भी कर सकते हैं, कैसे करेंगे, वो भी करके एक बार देख लेंगे, हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले, model की मदद से data को save कराएंगे, और उसको एक variable के अंदर store करा देंगे const, और इसका नाम में रखता हूँ, post, equal to, फिर हम क्या करेंगे, अब wait करेंगे, उसके बाद मैं आपको लिखना है, post model, देखिए, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, post model automatically top पर import हो जाएंगा, आपके case में नहीं होता है, तो manually आप कुछ इस तरीके से उसको import करेंगे, अब इसके करेंगे, इसको call करेंगे, और इसके अंदर सारे object को pass करा देंगे, कौन-कौन से object, तब से पहले हमको title को pass कराना है, तो आप लिखेंगे title, उसके बाद में हमारे पास है description, और पिर हमारे पास है posted by, अब posted by कैसे आएंगा, देखिए हम इसको manual भी लिख सकते हैं, पहले लिखेंगे posted, जो spelling आपने model में लिखिए, make sure वही spelling आप यहाँ पर भी लिखें, तो इसी को copy-paste कर लेंगे, ताकि spelling mistake ना हो, posted by, और इसमें हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास request है, उसके अंदर हमको authentication मिलने वाला है, so request.auth, और उसके underscore id को हम यहाँ पर fulfill करा देंगे, मैं सा auth के नाम से user की id, और फिर जो भी token value मिलती है, तो वो हमको मिलने वाली है, मैं save कर लेता हूँ उसको, और अभी error भी show करेंगा, कहाँ पर error show कर रहा है, देख लेते prettier पर, और की condition में दीखे, comma लग गया, so यहाँ पर दीखे, comma लग गया, save, अभी यह error चला गया, और यहाँ प इसके बाद में send function, यह रहेंगा object, इसमें हमको क्या करना है, success को कर देना है, true, उसके बाद में हम message add कर देंगे, message post created successfully, यह message हमने add कर दिया, और जो भी post है आप उसको pass करा सकते है, तो यहाँ पर हमने उसको एक variable के अंदर store करके रखा है, और यहाँ पर as a object भी हम इसको pass करा रहे है, save कर लेते हैं उसको, तो कोई भी error अपने पास अभी नहीं है, और हमको object भी check करना है, तो देखिए, मैं आपको request object भी बता दूँगा, जो भी हमारे पास request आ रहा है, उसको एक बन देख भी लेंगे, लेकिन अगर सब को सही रहा है, तो हमारा post भी create होंगा, तो चल और देखिए body के अंदर data है, automatically data है, मैंने इसको भी delete नहीं किया request को, तो postman में थोड़ा सा catch है, तो इसको थोड़ा सा advantage भी हमको मिलता है, अगर आपने यहाँ पर कोई folder create करके रखता होंगा तो फिर और भी जाद अच्छी बात है, अब हम क्या करेंगे, इस token को यहाँ से copy क कर लेंगे पहले शुरू, copy और एक new tab open कर लेंगे, यह update के लिए था, तो एक और tab में यहाँ पर बना लेता हूँ, और headers में हम क्या करेंगे, headers के अंदर हम से authorization को add कर देंगे, और फिर b-rl आपको लिखना है, paste देंगे, उसके बाद मैं इसको paste कर लेंगे, अब हम क्या करें create-post, आपने जो भी url का नाम लिखा हूँगा, make sure वही लिखें, जैसे के हमारे case में post route, यहाँ पर दीखें हमने लिखा हूँ, create post, तो same to same में यहाँ पर लिख रहा हूँ, देख सकते हैं, create post, paste कर देता हूँ, उसको copy paste, ताके और spelling mistake ना हो हमारे से, इसके बाद में क्या करे करेंगे, body के बाद में आपको raw data पर जाना है, और यहाँ से json को select करेंगे, उसके बाद में आपको direct object को यहाँ पर pass कराना है, इसमें हमारे पास रहेंगा title, पैटल कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के first post, और फिर उसके बाद में हमारे पास रहेंगा description, तो description मैंने add कर दिया make sure, यहाँ पर जो description है, और request.body के अंदर जो आपने लिखा है, वो same होना चाहिए, यह वाला description, तभी यह काम करेंगा, वरना आपको arrow देखने मिल सकता है, तो मैं यही से इसको copy-paste कर लेता हूँ, यह है description, और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, again, कोई भी text लिख सकते हैं, this is my first post, कुछ इस तरीके से हमने pass करा दिया, और posted by हमको provide करने की ज़रात नहीं, जैसे यह request हीट होंगी, तो automatically request का जो object है, हमारे console पे भी print होगा, success तो होई जाएगा, और इसको database में भी check कर सकते हैं, database में आप क्या करें, cloud cluster से अभी connect हो जाएं, जो भी जहाँ पर भी आप use कर रह ही है, अब जैसे हम यहाँ पर send पर click करेंगे, अगर सब कुछ सही होता है, तो यहाँ पर एक document create हो जाएंगा, तो चलिए इसको test कर लेंगे, send पर click करता हो, तो दीखे, success row, और फिर message हमारे पास आगया, push created successfully, और यहाँ पर सारी value आ गई, अब इसको हम database में भी check कर सकते हैं, चलते database में, और यहाँ पर मैं जैसे refresh करूँगा, ओके, यहाँ पर तो नहीं आया, फिर कर लेते हैं इसको, save नहीं हो, अच्छा हमने save function call ही नहीं किया, यहाँ पर दीखे, हमने इसको get तो कर लिया, लेकिन इसको save नहीं किया, तो इसके आगे आगे आप क्या करें, dot save function को call क करें, तभी यह work करेंगा, save कर लेते हैं इसको, चलते हैं वापस post main में, और फिर से इस त्रेम request को मैं hit कराता हूँ, send पर click करेंगे, तो दीखिए, again success true, post हमारा create हो गया, तो चलते वापस MongoDB database में, अब refresh करेंगे, तो दीखिए, यहाँ पर successfully हमारे पास data आ चुका है, जिसका title है, first post, और फिर description है, और किसने create किया, तो उसकी ID भी यहाँ पर आ चुकी है, अब आप इसको confirm भी कर सकते हैं, जैसे कि इसके last में hit da, और start में 64, तो हम क्या करेंगे, user के अंदर check कर लेंगे, तो देखिए, अभी एक user है, बाखी के user मैंने delete कर दिया था, आपके case में अगर सकते हैं, और अब चलते एक console में, और console के अंदर हमारे पास request का object होगा, तोड़ा सा scroll करिए, देखे, बहुत बड़ा object है, इसमें बहुत सी properties हमको देखने मिलती है, तो आप जो है one by one सभी को देख सकते हैं, मैं पूरा top से बता रहा हूँ आपको एक बार, देखे, यहाँ स underscore id कुछ इस तरीके से लिखेंगे, हमारे केस में भी फिलाल auth के नाम से है, और I think मैं इसको token के time पे auth लिख लिया हूँगा, इससे लिए जब auth के नाम से बता रहा है, नीचे स्क्रोल करते हैं, तोड़ा सा और नीचे स्क्रोल करिए, आपको show करेंगा, दीखे, यहाँ पे show क get हो चुकी है, तो हमने इसका इस्तेमाल किया, और नीचे अगर आप देखेंगे, तो इसमें है token, तो token की मदद से यहाँ पर इसने id को get कर लिया, जो भी login user है, उसके id यहाँ पर get हो गई, अब यह login id से अगर कोई भी post create होगा, तो इसके साथ में id get हो जाएंगी, जो कि हमन model के अंदर बना के रखा है, एक पर फिर से बता देता हो मैं, यह हमारा post model, और इसको नीचे कर लेंगे थोड़ा सा, हमने इसके अंदर देखिए, object id का use किया हुआ है, और इसके reference में हमने बता है user, तो automatically वो इसको get कर लेंगा, तो successfully यहाँ पर हमारे create post की functionality जो है, बन चुकी Next, ओन क्या कर सकते हैं, इसको UI पर test कर सकते है, यानि हमारी React Native की application में हम क्या करेंगे, post पर काम कर लेंगे, एक form बना लेंगे और फिर उसके मतरस हम इसको test कर लेंगे, अब हम क्या करेंगे, इस post पर काम करेंगे, अभी फिलाल यह screen empty है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक input और फिर description के लिए हम कुछ ना कुछ text add कर सकते हैं या फिर input हम use कर रहे ना row का size होता इसको बढ़ा देंगे और यहां पर इसके लिए बटन भी add कर देंगे जैसे इस पर click हो तो post यहां पर save होना चाहिए पहले शरूर इन routes को मैं close कर देता हूँ अभी server की जरूरत में इसलिए सब कुछ मैं यहां से close कर देता हूँ और client application में जाएंगे हमारे पास है post की screen इसमें हम काम करेंगे फिलाल हमारे पास लिखे एक ही जो है इसके अंदर footer menu है अब हम क्या करेंगे content को यहां पर display कर आएंगे तो उसके लिए एक और view में add कर देता हूँ और इस view के अंदर हम क क्या करेंगे एक heading add कर देंगे तो इसके लिए अपलेके text make sure इसको import भी करिए from react native और यहां पर हम लिखेंगे create a post इस तरीके से हम text add कर देंगे save करते चलते हैं साथ में तो देखिए कुछ इस तरीके से आ रहा है और इसमें देखिए margin है na margin top इसको remove कर लेता हूँ इसकी target भी करेंगे यहां पर simply हमको क्या करना है align करना है items को so align items और इसको हम कर देंगे center में तो सब कुछ center में हो जाएंगा और यहां पर margin ठीक है na create post के अंदर आप से हैं तो वापस भी add कर सकते हैं मैं वापस से add कर देता हूँ margin top और इसको 20 करेंगे जादा नहीं चाहिए इसमे 40 I think जादा हो रहा था ना एक बर चेक कर लेते हैं 40 save ठीक आगे चलिए बाद में इसको fix कर लेंगे कोई दिख कर नहीं है इसको हम थोड़ा सा CSS की मुदद से target भी कर सकते हैं साती में तो एक नीचे class बना देता हूँ मैं यहां पर हम लिखेंगे heading और इस heading को हम क्या करेंगे color दे देंगे पहले शुरू, color इसका कर देंगे हम black, dark black कर सकते हैं यहां पर blue करके check कर लेंगे blue, font size इसका change कर लेंगे, stop लिखेंगे font size और इसको कर देता 25, I think 25 इनफ रहेंगा, उसके बाद में font weight इसको कर देंगे हम यहां पर bold, तो यह थोड़ा bold हो जाएंगा, save कर लेते ह tiles.heading, save कर लेते हैं उसको दीखें, कुछ इस तरीके से दिखेंगा, blue color इतना खास नहीं दीख रहा है, तो color में remove तरके एक बाल देख लेता हो, save, black जादा ठीक ठाक लग रहा है, और इसको capital letter में भी कर सकते हैं, जैसे कि text transform, इसको कर देंगे हम, uppercase, capital letters में हम को देखने मिल करेंगा, जो कि ठीक ठाक लग रहा है, अब हम क्या करेंगे, input box create कर लेंगे, तो इसी text के नीचे हम क्या कर सकते हैं, input का भी use कर सकते हैं, तो इसके लिए हम लिखेंगे, text, input, from react native, self closing tag, save कर लेते हैं पहले शुरू, और यहां पर तो दिखने हैं रहा है, तो हम क्या करेंगे इसके अंदर placeholder add कर देंगे, और इसके अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के add post title, save, तो देखें, बराबर से show कर रहा है, और यह center align है, और यह placeholder का जो color है, उसको भी बाद में change करेंगे, पहले शुरू इसको नीचे हम क्या करेंगे, target करेंगे, बसका नाम रखता ह और इसको apply कर देता हूँ, यहाँ पर, इस text input में, यहाँ पर हम लिखेंगे style, style के बाद में, styles.input box, save कर लेते हैं, अभी कुछ भी यहाँ पर effect नजर ने आएगा, हम क्या करेंगे, यहाँ पर direct styling करेंगे, और साथी में output भी देखेंगे, कैसा दिख रहा है, तो हमको background color add कर देंगे, इसको कर देता हूँ, hash, ff, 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 तो यह white color में हो जाएंगा, और इसकी width भी बड़ा लेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, width, width कर देंगे हम इसकी, 320 pixel, I think, इतना ठीक रहेगा, save, और इसमें margin top भी देता हूँ, margin top, इसको कर देंगे हम 30, save, content है न, उसको हम change कर देंगे, font size, इसको कर देंगे 16, यहाँ पर मैं इसको 16 कर लिया, save कर लेते हम इसको, तो ठीक टाक लग रहा है, और padding left भी दे देंगे, यहाँ से, so padding left, इसको कर देंगे 10, save, फोड़ा से space भी हम को मिलेंगा, यहाँ पर 20 कर लेते है, 20, 20 जादा हो रहा है, so इसको कर द है, तो इसमें ग्रे कलर देंगे, इसको save, मैं एक बार बॉडर विट एड़ करके चेक कर लेता हूं, तो बॉडर विट तो 1, इसको पहले विट बताने पड़ेंगी, फिर उसके बाद में आप कलर बता सकते हैं, और यह कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है, औ अगर आपको कुछ चेंजिस करने तो आप कर सकते हैं, जैसे कि इसको multiline कर देते हैं, placeholder को इसके नीचे, और placeholder का color भी आप चेंज कर सकते हैं, इसकी भी एक property हमको मिलती है, देखे, placeholder, text color, इसको भी कर देंगे, ग्रे, save कर लेते हैं इसको, तो light gray effect आपको देखने मिल रह description, save कर लेते हैं इसको, और यह है description, अब ठीक हैं, और दोने भी same show कर रहा है, तो इसको क्या करेंगे, इसके अंदल additional properties हम add कर देंगे, जैसे के multiline, और इसको हम कर देंगे true, और इसमें एक और चीज मिलती है, हमको number of lines, इसको हम कर देंगे six, save कर लेते हैं इसको, तो six character यहा add करे, input box के अंदर, क्योंकि दोनों में same class को हमने use किया है, तो इसमें आप क्या करें, एक text align, vertical करके class आती है, इसको हम क्या करेंगे, यहां पर target कर लेंगे, और उसमें आप क्या करें, इसको कर दें, top, save कर लेते हैं इसको, अच्छा, यहां पर comma भूल गए, comma, save कर लेते हैं और effect इसमें तो नजर नहीं आ रहा है, padding top करके देख लेके हैं, padding top, save, अब ठीक है, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से effect हमको देखने मिलेंगा, और footer का भी issue है, देख सकते हैं, footer चिपक क्या रहा है, इसको scroll view के अंदर add करके देख लेते हैं एक बार, यह footer को हम separate रखें आप लेके scroll view, opening और closing tag, और यहां से end tag है, उसको cut करेंगे, और इस view के बाद में paste कर लेंगे, save, तो देखें, अब बराबर से, अचा अभी भी नहीं हुआ, देख सकते हैं, बाद में देखते हैं, इसको fix करने का, अभी फिलाल के लिए तो ठीक ठाग है, scroll view में हमने इसको add क क्लिक करेंगे ना, तो यह गायब हो जाएंगा, वरना दिखेंगे, अपर enter का आपको symbol मिलेंगा, क्योंकि direct आप exhibit नहीं हो सकते हैं, जैसे आप outside क्लिक करेंगे, तो automatically यह चला जाएंगा, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, button को भी add कर देंगे, तो उसको भी separate view के अंदर में add कर देता हू, view, और button के लिए हम यहाँ पर touchable opacity का इस्तेमाल करेंगे, तो आप लिखेंगे touchable opacity, make sure इसको import करेंगे, suggestion show करेंगा, इस पर click करेंगे, automatically import हो जाएंगा, इसके अंदर हम जाए, normal text का इस्तेमाल करेंगे, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं, जैसे के create post, कुछ इ का करेंगे, थोड़ा से style कर लेंगे, और फिर उसके बाद में यहाँ पर add कर देंगे, और इसको center में करने के लिए direct inline style यूज कर सकते हैं, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, align items कर देंगे, align items, इसको कर देंगे center, save, तो center align हो गया, इसको अभी हमको target भी करना है, नीचे एक औ object बना लेंगे, और इसका नाम हम लिख सकते है, postbtm, और इसको apply भी कर देंगे, कहाँ पर apply करेंगे, इस touchable opacity के अंदर आप क्या करेंगे, style लिखेंगे, और इसके अंदर इसको apply करेंगे, styles की मतदसे, styles.postbtm, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको target करेंगे, जैसे कि background color, हम black, save कर लेते हैं इसको, तो background color black हो गया, उसके बाद में इसकी width set कर लेंगे, width of 300 pixel, तोरी direct 300 लिखेंगे, और margin top दे देते हैं, margin top of 30, save, और इसकी height भी add कर देंगे, height of 40 करके देख लेते हैं, तो ठीक ताक है 40, border radius add कर देता हूं, उसका थोड़ा सा, border radius of 5 ठीक रहेंगा, और इसके अंदर जो भी content है, इसको align कर देंगे, align items, इसको कर देंगे, center, और justify कर देंगे content को center में, save, तो सब को center में हो जाएंगा, इसके अंदर का जो भी text है भी visible नहीं है, क्योंकि यह text के अंदर है, अभी हमने touchable opacity को target किया, इसके अंदर देखिए हमारे पास है create post, तो इसक के लिए पे हम क्या करेंगे, एक और object बना लेंगे, post, btn, text, और इसको color है, इसको हम change कर लेंगे, इसको कर देंगे, hash, fff, fff, तो यह white color में यहाँ पर show करेंगा, और font size भी इसमें change करके देख सकते है, font size, मैं direct apply करता हूँ, बाद में देखेंगे, इसको कर देंगे, 18, save कर button, type, save कर लेते हैं, इसको तो देखेंगे, यहाँ पर बराबर से show कर रहा है, और ठीक टाक लग रहा है, आपको अगर इसमें changes करना है, तो आप कर सकते हैं, और यह input है, इसका border radius भी हम change कर सकते हैं, तो input box जो है, इसमें क्या करता हूँ, border radius add कर देता हूँ, border radius of, 10 करके देख तो थोड़ा सा rounded show करेंगा, जो कि ठीक टाक लग रहा है, तो यहाँ पर हमारा button भी बन चुका है, अब इस पर click करेंगे, कुछ भी effect हमको नजर नहीं आएंगा, क्योंकि हमको क्या करना है भी, यहाँ पर जो भी post में title add हो रहा है, उसको save कराना है, और यहाँ पर जो भी description है उसको भी हमको save कराना है, तो इसके लिए हमको लगेंगी state, और यह जो button हमको bold भी कर देंगे, थोड़ा सा light लग रहा हो, तो font weight हम क्या करेंगे, इसमें कर देंगे, bold, save, तो थोड़ा सा यह bold में नजर आएंगा, और font awesome का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, जैसे कि हमने कहां पर use क किया था, इसको, पूटर के अंदर यूज किया था, font awesome को, उसी का हम यहां पर use कर सकते हैं, top पे से import को क्या करें, copy कर ले पहले शुरू, copy, और post के अंदर हम क्या करेंगे, top पे इसको paste कर देंगे, so, इस पूटर menu के बाद में इसको paste कर लेंगे, और फिर menu का icon जो है, उसको को भी copy कर लेंगे, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, plus वाला कोई भी copy कर सकते है, plus square हमने use किया था, इसी को हम copy paste कर सकते, copy, और यहां पर हम क्या करेंगे, इसको, inside button, जो text है, उसके अंदर paste कर लेंगे, इसको multiline कर देते हैं, पहले शुरू, यहां पर मैं इसको paste कर लेता इसको भी कर देंगे, 18, save, और extra space के लिए आप क्या करें, curly braces, single quotes या पर double quotes, और उसके अंदर double space का use कर लेता हूं, तो थोड़ा सा space भी हमको इसमें देखने मिल जाएंगा, तो कुछ इस तरीके से दिखें, यहां पर create post का button हमको देखने मिल रहा है, अब इसके on click पे हम क्या क लगेंगे, separate हमको वो बनाना है, तो पहले शुरू आप क्या करें, const, title, set, title, equal to use state, initially इसको empty string कर देंगे, तो इसी को copy paste कर देंगे, three times, और फिर हमारे पास है description, और फिर यहां पे title कट करके हम लिखेंगे, set, description, make sure spelling सही लिखें, और यहां पर देखें, अपर के slower case का issue है, उस इसके बाद में set loading, और initially इसको boolean value देना है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, false कर देंगे, save कर लेते हैं, साती मैं comment out करता हूँ, मैं यहां पर local data इसके बाद में एक function बना लेंगे, handle form data या फिर post data कर लेते हैं, handle post data, यहां पर एक function बना लेंगे, const handle post equal to arrow function, inline arrow function हमने बना लिय और इसके अंदर हम alert का use कर लेंगे भी फिलाल के लिए, alert, और alert में क्या करेंगे, जो भी title इसको यहां पर get कर लेंगे, title, और इसके लिए back tick लगेंगा, तो हम क्या करेंगे, यहां पर back tick को add कर देंगे, और इसमें क्या करेंगे, your post title is dollar curly braces, फिर इसके अंदर title को pass करा करेंगे, उसी तरीके से, यहां पर मैं लिखता हूँ, and post disk कर लेता है उसको shortcut में, और जो भी description इसको भी curly braces के अंदर add कर देंगे, dollar curly braces, और यहां पर हम लेखेंगे description, save कर लेते हैं इसको, और इस state को हम क्या करना है, भी bind करना है, क्योंकि अभी कुछ भी हम यहां पर add इसको पता नहीं है के value कहां से आने वाली है, तो हम क्या करेंगे, input के अंदर देखें, value की property हमको मिलती है, तो इसमें हम क्या करेंगे, value को add कर देंगे, so value यहां पर add करेंगे, title, first title, इसलिए title को add कर देंगे, उसके बाद में onchange भी मिलता है, so हम क्या करेंगे, onchange text को यहां पर target करेंगे inline arrow function और इसमें हम set कर देंगे title को set title जो भी text हम receive करेंगे अभी text कहां से आएगा यह आएगा function के अंदर से तो आप इसको pass करा दे तो जो भी text है उससे क्या होगा हमारा title fulfill हो जाएगा इसको और copy कर लेंगे पहले शुरू और नीचे वाले में भी paste कर लेंगे यहाँ पर title के बदले हमारे पास है description और फिर set title के बदले यहाँ पर है तो आप क्या करें touchable opacity के on press event पे क्या करें इस function को assign कर ले handle post save कर लेते हैं इसको और यहाँ पर कुछ meaningful data में add कर देता हूँ post 1 और इसको कर देंगे desk 1 अब मैं यहाँ पर create पर click करूँगा जैसे पहले side में click कर लेता हूँ अब इस पर जैसे click करूँगा तदीके your post title is post 1 and post desk is desk 1 तो perfectly हमारे पास state की value get हो रही है जो भी input में type हो रहा है वो get हो रहा है अब इसके बेस पे हम क्या कर सकते है actual में data को भेज सकते है हमारे backend पे already हमने इसको postman में test करके रखा है तो directly हम क्या करेंगे यहाँ पर अब exios की मतल से network request भेजेंगे तो यहाँ पर exios को import करें import exios from exios exios को हमने import कर दिया अब चलते वापस handle function के अंदर और alert को में remove कर लेता हूँ इसकी ज़रूद नहीं है इसके बदले try catch block का use कर लेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे इस function को async कर लेंगे async function क्योंकि हमको response के लिए await करना है इसमें आप console.log भी कर सकते हैं जो भी error आ रहा है इसको as it is print करा दो और साथी में alert भी हम use कर सकते हैं alert के अंदर हम क्या करेंगे जो भी error response है उसको यहाँ पर display करा देंगे तो same आप login में से भी copy paste कर सकते हैं थोड़ा सा time बचेंगा login.js और देखें यहाँ पर set loading जितना भी था catch का screen जितना भी था तो उसी को same copy करके यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ एक और और की condition में alert मैं add कर देता हूँ और की condition जो भी error है अगर उसमें direct message है तो वो भी आप यहाँ पर display करा दो तो error.message यहाँ पर मैं add कर दिया है save कर लेते हैं इसको पहले शुरू अब start में हम क्या करेंगे पहले शुरू जो है validation perform कर लेंगे तो strike के अंदर मैं क्या करता हूँ पहले check कर लेते हैं if not title अगर हमको title नहीं मिलता है और की condition फिर not description अगर description भी नहीं मिलता है तो क्या करो? alert यहाँ पर send करो और यहाँ पर हम लिखेंगे please add post title और description और spelling mistake होगे इसमें यह है description save कर लेते हैं इसको और test कर लेंगे एक बार जैसे मैं यहाँ पर कुछ भी value को remove करता हूँ यहाँ से post को मैंने cut कर दिया और इसके बाद में इस button पर हम click करेंगे तो देखें alert बराबर से आ रहा है please add post title और description आप चाहें तो separate भी इसको रख सकते हैं add title, add description तो फिर आपको क्या करना पड़ेंगा इसमें से इसको cut करना पड़ेंगा इसमें से और की condition को remove कर ले तो cut और इसी को आपको copy paste करना पड़ेंगा copy paste और इस title के बदले हम क्या करेंगे description add कर देंगे कुछ इस तरीके से और पिर आप क्या कर सकते हैं पोस्ट वाले में से description को remove कर सकते हैं और second वाले में से title को remove कर सकते हैं save अभी ओके पर click करता हूँ और वापस से अगर इस button पर click करूँगा देखें post title हमारे पास add किया हुआ नहीं है लेकिन description है अगर हमाँ इस पर click करता हुआ तो direct message है please add post title तो इस तरीके से भी आप validation perform कर सकते हैं और initial time पर हम क्या करेंगे setLoading को जो है यहाँ पर true कर देंगे so setLoading और और तिर validation के बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर network request भेजेंगे तो आप क्या करेंगे एक variable के अंदर store कर सकते है यहाँ पर directly data को destructure कर सकते है क्या करेंगे directly data को destructure करेंगे यहां पर await करेंगे अवेट किस चीज का exeos पर इस्तेमाल करना है फिर post method है इसमें हम क्या करेंगे network request भेजेंगे तो slash post slash जो भी आपको URL मैं एक बार आपको बता देता हूँ हमारे पास जो भी post route है वो आपको यहां पर add करना है तो same to same आप copy paste पी कर सकते हैं ताकि spelling mistake ना हो तो यहां पर post के बाद में as it is इसको paste करता हूँ इसके बाद मैं comma लगाएंगे comma के बाद में हमारे पास है title, title के बाद में हमारे पास है description तो दोनों चीजे हमको यहां पर pass कराना है अब दोनों हमने pass करा दिया तो यहां पर क्या होँगा हमारे पास response जाएंगा तोड़ा से चोटा कर देता हूँ ठीक है यहां पर हमको success response मिलेंगा तो हम क्या करेंगे set कर देंगे loading को और यहां पर इसको कर देंगे false false क्यों कर रहे हैं अगर error भी आता है तो हमको इसको false कर देना है यानि loading spinner या फिर जो भी text है वो बार-बार हमको नहीं चाहिए जब request जाएंगी तब ही spinner या फिर जो भी text है loading का वो show कराओ और ना मत कराओ तो यहां पर हमने set कर दिया loading को false फिर हम क्या करेंगे alert कर लेंगे हमारे पास data में message भी था एक बर फिर से बता देता हूँ पोस्ट कंट्रोलर के अंदर हमने message भी add किया हूँ देख सकते हैं तो इसका हम use कर लेंगे चल देख पोस्ट में और यहां पर हमको अगर data मिलता है तब क्या करो यहां पर data के अंदर जो भी message उसको display करा दो तो इसका मतलब क्या है हमारे पास अगर data है and फिर data के अंदर message check हो हुआ तो shortcut में हमने क्या लिखा question mark लिखा उसके बाद में dot तो दोनों का मतलब same है और यहां पर हम क्या कर सकते है user को navigate भी करा सकते हैं कैसे है already हमारे पास यह जो post है component वो stack के अंदर है तो अगर यह stack में है तो आप क्या कर सकते है navigation को destructure कर सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे navigation को destructure कर लेंगे और इसकी मदद से हम क्या करेंगे अगर success होता है ना alert के बाद में इसको navigate करा देंगे so आप लिखेंगे navigation dot navigate और इसके अंदर आपको path add करना है तो हम क्या करेंगे इसको home पे redirect कर लेंगे save कर लेते हैं इसको और इसको test कर लेंगे एक बार मैं application को reload कर देता हो और यह crash हो गई so इसको minimize करते हैं और first वाल आप minimize करें और वापस से एक्सपो की application और client वाले application को open कर लेंगे चलते create post के अंदर और यहां से अब हमको post को test करना है अगर सब को सही रहा और हाँ यहां पर दीखें double slash हो गया इसको cut करके save कर लेते हैं अब यहां पर details को fill करेंगे database पीपर check कर लेते हैं एक ही post है अपने पास refresh करके check कर लेंगे fetching documents और internet broken मैं फिर से router को restart कर लेता हूँ तो यहां वापस से मैं connect हो चुका हूँ अब refresh करता हूँ तो देखें एक ही database हमारे पास है यह एक ही document अभी हमारे पास है first post के नाम से अगर अभी सब कुछ सही रहता है तो perfectly एक new post यहां पर create हो जाएंगे हमारी react native application के साथ में तो च देखें second post कर लेते हैं इसको second post no data कुछ भी लिख सकते हैं XYZ अब अगर मैं यहां पर click करता हूँ create post पर सब कुछ सही रहेंगा तो एक alert message आएंगा और हम redirect हो जाएंगे home page पर तो चलिए इसको test कर लेंगे create post तो देखें post created successfully और हम home page पर click करता हूँ तो देख सकते हैं अभी हम home page पर हैं और database पर तेख लेंगे चलते वापस MongoDB database में अब refresh करूँगा तो देखें दो document अपने पास आ चुके हैं second post और no data हो गया है पर बात नहीं बराबर से इसकी ID भी आ रही है आप इसको जह multiple user से भी test कर सकते हैं so make sure test करिए एक से दो account से आप क्या करें यहां पर post को create करिए आगे हम करेंगे इसको filter भी करेंगे लेकिन अभी फिलाल के लिए जह हमारे पार post की functionality हमारे react native में भी बन चुकी है तो अब आप जो है कितने भी post यहां पर create कर सकते हैं जैसे कि एक और post में create करता हो third post और यहां पर add कर देंगे this is my third post और फिर उसके बाद में create post पर click क करेंगे तो देखें post created successfully तो perfectly हमारी functionality काम कर रही है वापस से database में आप इसको cross check करें यहां पर आप देख सकते है third post भी हमारी create हो गई तो successfully create की functionality हमारे application में बन चुकी है home पर क्या कर सकते हैं सारे के सारे post को जो है display करा सकते हैं और फिर user के specific post को भी हमको यहां पर अभी display कराना है जैसे कि edit, delete और फिर image की functionality भी बाख़िये नभी profile में image upload भी हमको देखना है तो देखेंगे step by step अभी फिलाल तो post के functionality भी बन चुकी है next हम क्या करेंगे जितने भी post इसको get करेंगे previous video में हमने create post पर काम किया था अब हम क्या करेंगे जैसे post create होती है और home page पे हम क्या करेंगे सारे के सारे post को display कराएंगे तो उसके लिए हमको सबसे पहले backend लगेंगा backend में अगर हमारे पर successful response हमको मिलता है तब ही हम उसको यहाँ पर home page पर display करा सकते हैं तो चलिए पहले शुरू हम क्या कर लेंगे server के अंदर एक और new route create करेंगे तो आपको जाना है post route के अंदर और यहाँ पे हम क्या करेंगे एक और new request बना लेंगे जैसे के get all post और इसमें router function का इस्तेमाल करेंगे और get method आपको call करना है और यह है get get के अंदर सबसे पहले URL pattern इसका नम हम रखेंगे get all-post इस तरीके से मैंने इसका URL endpoint लिखा उसके बाद में require function के इसमें जरुरत नहीं है direct भी हम क्या कर सकते है user अगर login नहीं है तब भी हम इसको display करा सकते है और एक callback function हम यहाँ पर create करेंगे तो callback के लिए आपको जाना है controller के अंदर post controller और नीचे हम क्या करेंगे एक और controller function create करेंगे arrow function बना के छोड़ देंगे जैसे किसमें लिख लेंगे get all post और यहाँ पर इस को और यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको नीचे export कर देंगे comma लगा के यहाँ पर paste कर देंगे save तो यह function export हो गया अब इसको हम हमारे route के अंदर use कर सकते हैं तो यहाँ पर इसके बाद में आप क्या करेंगे लिखेंगे get all post controller देखें suggestion show करेंगा इस पर click करिए automatically controller function top पे import हो है वैसे तो automatically VS code में suggestion मिल जाता है in case अगर intelligence नहीं काम कर दा है तो आप manually इसको import करें save कर लेते हैं route को तो यहाँ पर हमारा route बन चुका है अब हमको क्या करना है controller के अंदर logic को लिखना है सबसे पहले हम क्या करेंगे इस function को async कर लेंगे async arrow function और यह callback function है इसलिए request और response हम इ साथी में आप क्या करें try catch block का इस्तेमाल करें so try and catch block catch के अंदर console.lock जो भी error इसको as it is print करा दो फिर यहां से हम क्या करेंगे return करेंगे status code को इसमें हम लिखेंगे 500 फिर इसके बाद में send function आप चाहें तो direct.json function भी use कर सकते हैं लेकिन send काफी better है और बागी आपकी choice के उपर ह इसमें हम क्या करेंगे success कर देंगे false उसके बाद में आप यहां पर message add कर सकते है message जैसे के error in get all post API और पुरा caps होगे कोई दिखकर नहीं चलता है error में तो response मिलने वाला है और इसके बाद में जो भी error इसको as it is print करा देंगे तो यहां पर हमारा error का case solve हो चुका है अब हम क्या क करेंगे success case को यहां पर try करेंगे अब यह क्या है get post controller तो इसमें हमको सारे के सारे post चाहिए तो इसमें हमारे पास जादो कोई condition नहीं है direct जितना भी post में हमारे पास data है वो हमको यहां पर display कराना है तो हम क्या करेंगे directly queryable create कर लेंगे और इसका नाम हम रखेंगे post equal to फिर हम await करेंगे अब इड किस चीज़ का करना है हमको MongoDB database में से सारे post को display कराना है तो इसके लिए हम लिखेंगे post model का इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर हमको मिलता है find का function इसको call कर देंगे तर यह है find तो इससे क्या होंगा जितना भी इसके अंदर data है वो यहां पर get हो जाएंग इसके अंदर हमको find function की मदद से सब कुछ data को यहां पर execute करना है तो चलिए यह हो गया हमारा query देखेंगे बहुत simple है एक line में हमारा code यहां पर बन चुका है इसके बाद में return कर देंगे return यहां पर direct response send कर देता हो res.status status of 200 यानि ok request इसके बाद में send कर देंगे send क्या करना हमको यहां पर success को हम कर देंगे यहां पर row उसके बाद में message आप add कर देंगे sorry यह है message message के अंदर कोई भी message लिख सकते है all post data और फिर जो भी post है इसको as it is यहां पर pass करा देंगे तो आप लिखेंगे post save कर लेते हैं इसको तो यहां पर हमारा controller function बन चुका है देखें कितना simple है की ज़रूरत नहीं है तो directly भी हम लिख सकते हैं पहले शुरूई यहां तक देखें create post का है ना इसी को copy paste कर लेते हैं उसके बाद में हमारे पास है get dash all dash post एक बार cross check कर लेते हैं routes file में आप देख लें क्या लिखा है post हो गया ना यह तो single post कर लेता हूं मैं save कर लेते हैं इसको तो देखें success row all post data उसके बाद में देखें post अपने पास बराबर से show कर ला है I hope आपको देख रहा हूंगा देखें ये एक post हो गया उसके बाद में second, third तो three post अपने पास अभी available है अब इसमें देखें हमारे पास क्या है posted by भी है तो हम यहाँ पर specify कर सकते कि कि किसने इस post को create क्या है उसको कैसे करेंगे तो हम क्या करेंगे इसके अंदर हमारे पास total schema है हमने क्या किया था अगर आपको याद होंगा मैं एक बार आपको model बता देता हो post model इसमें हमने देखें posted by का type जो रखा था वो object id था और उसके अंदर schema reference हमने दिया था user का तो जो भी user रहेंगा जो भी post create करेंगा उसकी id automatically get हो जाएंगे और उसके base पे आप क्या कर सकते हैं उसके सारे fields को access कर सकते हैं कैसे करेंगे उसके लिए हमारे पास आता है populate का function तो find के बाद में आप क्या करेंगे यहाँ पे लिखेंगे dot populate और इस populate के अंदर आपको बताना है कि किस base पे आप posted by आपने जो भी यहाँ पर नाम लिखा है उसके base पे आप find करिए हमारे case में posted by के नाम से और यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको pass करा देंगे posted by अब यहाँ पर हमने इसको बता दिया कि इस field में से हमको populate करना है लेकिन क्या के चीज़से हमको चाहिए जैसे कि हम क्या करेंग करेंगे यहाँ पर query execute करेंगे dot sort key अब sort क्या करेंगा इसको filter करेंगा किस base पर आपको sort करना है simple हम क्या करेंगे जो भी created add की property है हमारे case में क्या है जो भी response आ रहा है और created add की property है तो इसमें हमारे पास date और time होता है तो इसके base पर हम इसको filter कर सकते है यानि most recent जो भी post में और यहाँ पर हम क्या करेंगे देखिए send पर click करेंगे वापस से तो अब देखिए हमारे पास data जो रहेंगा उसके अंदर posted by बराबर से show करेंगा पहले show नहीं कर रहा था पहले सरफ posted by में id आ रही थी अब उसके अंदर id भी आएंगी और किसने post को create किया है उसका name भी और उसके बाद में देखिए यहाँ पर अगर आप notice करेंगे title में तो यह third post है third मतलब हमने इसको last में किया था तो बराबर से filter भी काम कर रहा है जो भी created add में minus one लिखा था तो उसके base पर क्या होंगा जो भी most recent post रहेंगी वो top पे display होंगी तो perfectly हमारे पास यहाँ पर server create हो पोस्ट को get करेंगे तो चलते वापस visual studio code में तो चलते वापस client में और client के अंदर हमारे पस दीखे context का folder इसके अंदर हमें new file create करेंगे और इसका नाम में रखता हो post context.js और इसमें react को import करेंगे import react और फिर हमको इसमें context का भी use करना है इसलिए कॉमा लगा कि हम क्या करेंगे यहाँ पर use context का इस्तेमाल करेंगे और यह double import हो रहा है इसको cut कर लेंगे साथी में हमको state भी चाहिए global so use state हो और इसके बाद में use effect हो भी लगेंगा क्योंकि हमको initial time पर सब कुछ यहाँ पर get करना है और spelling mistake यह है use effect तो तो तीनों को हमने यहाँ पर import कर दिया साथी में network request भी देखना है तो import xios from और फिर यहाँ पर xios message को import कर देंगे तो यहाँ पर हमारे imports हो गए इसके बाद में हम क्या करेंगे context को create करेंगे और यहाँ पर आपको क्या करना है एक variable बनाना है अब यह post से related है तो आप लिखेंगे post context equal to use context और use context नहीं रहेंगा इसमें रहेंगा create context तो आप क्या कर इसको change कर ले पहले शूर यह रहेंगा create context क्योंकि हमको इसमें context को create करना है use अगर हमको जहाँ पर करना रहा component के अंदर तब हम use context का इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पर लिखें create context तो इससे क्या होगा यहाँ पर एक empty context create हो जाएंगा उसके बाद में आपको provider यहाँ पर create करना पड़ता है और आप global state भी यहाँ पर create कर सकते हैं यह हमारे global state const और इसमें हम क्या करेंगे सबसे पहले loading add कर देंगे क्योंकि हमको spinner भी चाहिए बाद में देखेंगे हम spinner भी आप चाहिए तो इसके base to text को भी change कर सकते हैं और initial इसको क्या कर देंगे यहाँ पर false कर देंगे I hope आपको context create करना तो आ गया होगा फिल भी मैं एक बार repeat कर रहा हूँ थोड़ा सा और ideas में मिल जाए अब एक और हम state create करेंगे const और इसमें सारे post को हम get करेंगे const post set post equal to fill use state और initially इसको कर देंगे empty array क्योंकि post क्या है? array है जितना भी data रहेंगा वो array के form में हमको देखने मिलेंगा array of objects अब इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पे return कर लेंगे पहले शुरू so आप लिखे return return के अंदर हमको जब प्रोवाइडर का इस्तेमाल करना पड़ता है तो यहाँ पे हम लिखेंगे post provider और function हमने create नहीं किया ना directly हम लिख रहे हैं इसको देख सकते हैं so पहले शुरू आप क्या करें इसको एक function के अंदर add कर दे जो के main हमारा provider रहेंगा आप यहाँ पे लिखेंगे const post provider equal to arrow function तो यह रहेंगा arrow function जो के हमको children receive करा के देंगा children को हमने directly destructure कर लिया और सब कुछ आपको क्या करना है? इसके अंदर wrap करना है और यहां से return को मैं delete कर देता हूँ और जो भी status को इसके अंदर हम add कर देंगे cut करने के बाद यहां पर मैं इसको paste कर लेता हूँ अब हम क्या करेंगे? यहां पर return कर देंगे तो थोड़ा सा space भी दे देते हैं और इसको side में भी कर लेंगे, यहाँ पर हम क्या करने वाले return करेंगे, आप लिखें return, return हमको क्या करना है, जो भी हमारा context है, उसके अंदर जो हमको provider की मदद से values को set कराना है, कैसे कराएंगे, आप यहाँ पर लिखेंगे, post, context, फ़ले opening और closing tag हम add कर देंगे, इसके बाद में आप क्या करें, यहाँ पर dot लगाए, और इसके अंदर हमको option मिलता है, provider, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, value को pass करा देंगे, अब value कहां से आएंगे, values equal to object रहेंगा, so array हो गया यह, यह है object, और इसके अंदर हमारे पास रहेंगा, array, array रहेंगे, children, तो किसी भी component से आप इसको easily wrap कर सकते हैं, और जिससे भी wrap करेंगे, तो इसके अंदर आप in values को use कर सकते हैं, इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक function बनाएंगे, जिसमें हम get करेंगे, सारे post को, तो यहाँ पर एक function बना ले, const, और इसका नाम हम रख स और try catch block भी हम इसमें देख सकते हैं, so try or catch block, catch में हम को क्या करना है, console.lock करना है, जो भी error है, उसको as it is print करा दो, और set कर दो loading को, वापर से false meant, initial time पे हम क्या करेंगे, इसको true कर देंगे, तो आप यहाँ से इसको cut करके, initial time पे loading को true कर ले, उसके बाद में क्या करेंगे, try करें फिर हमको exeos का स्तेमाल करना है, और इसके अंदर हमारे पास है get function, so get के अंदर URL pattern आप add कर देंगे, जैसे के हमारे case में post slash get dash all dash post, तो यह हमारा URL endpoint है, आप इसको cross check कर सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास है get all post, तो इस ही का हमने यहाँ पर use किया है, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, वापस से कर देंगे, set loading को false, क्योंकि हमको अगर response मिलता है, इसको वापस से हम क्या करेंगे, false कर देंगे, और इसके बाद में हम क्या करेंगे, set कर देंगे post को, किस से, जो भी data आ रहा है, तो data अगर हमको मिलता है, उसके अंदर हमको मिलने वाले post, जो कि हमने controller के response के अंदर set किया था, देख सकते हैं, आपने जो भी यहाँ पर लिखा होगा न, उससे आप क्या करें, context में set post को fulfill करा दे, तो data.post, save कर लेते हैं इसको, तो हमारा context यहाँ पर create हो चुका है, देख सकते हैं, अब यहाँ पर यह function तो बन गया, लेकिन हमको क्या चाहिए, initial time पर सारा का सारा data चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, ऐसे case में जो है, पहले शुरू comment बना लेंगे, initial, post, उसके लिए हमको चाहिए, use effect, use effect के अंदर हम जो है, functions बना सकते हैं, तो आप यहाँ पर लेकिनगे, function with empty dependency, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, इस function को call कर लेंगे, get all post, अभी जो हमने function बनाया है, तो initial time पर हम इसको call कर लेंगे, तो जब भी post context call होगा, तो हमारे पर जितना भी post में data रहेंगा, वो बराबर से show होगा, save कर लेते हैं इसको, check कर लेते हैं, कोई error अपने पस, error तो अभी नहीं है, एक बार native की application भी देख नहीं होगा, क्योंकि हमको क्या करना है, इसको bind भी करना है, bind कैसे करेंगे, हम क्या कर सकते हैं, इसको navigation वाले में add कर सकते हैं, जैसे कि हमने auth provider से, हमारे screen menu को wrap किया था, तो उसी तरीके पर हम क्या कर लेंगे, इसको post provider के साथ में wrap कर लेंगे, और I think हमने इसको export नहीं किया नीचे export करना भूल गया, तो हम क्या करेंगे, पहले शुरु उसको export भी कर देंगे, export, export करेंगे, थभी हम उसको कहीं पर भी use कर पाएंगे, आप लिखेंगे export, तो इसके बाद में हमारे पास है, post contacts, और फिर उसके बाद में है, post provider, तो दोनों को हमने export कर लिया, टेप कर ल और उसके अंदर हम क्या करेंगे, यह जो screen menu है, उसको इससे wrap कर लेंगे, तो यहां से आप इसको cut करके, इसके अंदर paste कर लें, save कर लेते हैं, और cross check करें, कोई error तो show नहीं कर रहा है, देखें, यहां पर error है, create context has already been declared, चलते वापस post context में, यह double import हो गया, इसको cut कर लेंगे, save, तो देखें, अभी कोई भी error नहीं है, और यहां पर 404 का भी request error आ रहा है, तो यहां पर single post है, API को cross check करें, server.js की file में एक बड़ चेक कर लेता हूँ, हमने क्या लिखा था, यह server.js की file, इसमें single post है, और हमने API call करते time, post लिख लिख लिया ना, तो इसमें से इसको remove कर लें को, देखते हैं, कोई error और शो करता है, तो देखें, अभी कोई भी error अपने पास नहीं है, तो successfully data भी इसमें get हो रहा हूँगा, इसको test भी हम कर सकते हैं, कैसे करेंगे, उसके लिए आपको जाना है, homepage में, चलते हम homepage के अंदर, और server की file को close कर देंगे, navigation को भी close कर लेता पिर हम क्या करेंगे, इसी के अंदर, state के बदले क्या करेंगे, post का data display करा देंगे, अब हमको क्या चाहिए, इसमें, post context चाहिए, इसको क्या आप क्या करें, लिखें, इसमें नहीं, file दूसरी है न, इसको double से import करना पड़ेंगा, या फिर आप shortcut use कर सकते हैं, कैसे, state की नीच हो जाएंगे, अगर आपकी case में नहीं होता है, तो आप manually इस context की file को import करें, और इस state के बदले हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, post, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें, successfully सारा का सारा post का data अपने पास show कर रहा है, और यहाँ पर दीखें, हमार जो footer menu है, वो नीचे चल कराएंगे, तो अलग से एक और component हम create कर सकते हैं, और पिर उसकी मदब से हम इसको display कराएंगे, पहले शुरू इस home को भी थोड़ा सा fix कर लेते हैं, काफी weird सा design लग रहा है, तो इसमें आप देखें, पहले शुरू तो यह वाली चीज हमको नहीं चाहिए, या पिर other reference आप र पता सकते हैं, आपके उपर है, आपको क्या क्या चीज़े display कराना है, पहले शुरू हम क्या कर लेंगे, यह जितना भी container है, इसको scroll view के अंदर ले लेंगे, और scroll view को आपको import भी करना है, जैसे इस पर click करेंगे, यहाँ पर automatically import हो जाएंगा, आपके case में नहीं हो रहा है, तो आप manually top पे import करें, उसके बाद में फिर यहाँ पर आप उसको opening और closing tag के मदद से add करें, और यहाँ पर आप क्या करें, यह जो भी text है, इसको इसको इसके अंदर add कर लें, save कर लेते हैं, तो देखें, यहाँ पर बराबर से अब हमारा footer भी display हो रहा है, और footer को भी मैं क्या क इसको कर लेता हूं, मैं white color, so ff, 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 six time मैंने ff लिखा, तो यह white color में कुछ इस तरीके से show करेंगा, और जो background color है, वो थोड़ा सा dark है, तो हमको थोड़ा सा effect भी यहाँ पर नजर आएंगा, और margin top अगेर हम इसमें से remove कर लेता हूं, इसकी ज़रूरत नहीं है, margin top of 40 है, तो cut करके check कर लेते हैं, तो देखें, बराबर से आ रहा है, normal सा margin देंगे, ज्यादा margin दे के इसमें मतलब नहीं है, और बागी सब कुछ सही है, देख सकते हैं, हम क्या करेंगे, एक separate component file create कर लेंगे, जिसमें हम सारे के सारे post data को display कराएंगे, और यह post के लिए हम क्या कर लें postcard.cs, ये भी ठीक टाक लग रहा है, फिर इसको functional component बना देंगे, rnfp, react native functional component with export, save कर लेते हैं इसको, save करने के बाद हम इसको क्या करेंगे, जो भी हमारा home page है, उसमें import कर देंगे, तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, as a object अब को pass करा रहे थे, तो उससे पहले मैं क्या करता ह और यहाँ पे post component को add कर देता हूं, postcard, make sure इसको import भी करिए, suggestion show करेंगा, इस पर click करिए, self closing tag, save कर लेते हैं इसको, और top पे आप देख सकते हैं, यह है postcard, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो भी post receive कर रहे हैं, उसको as a prop pass करा देंगे, तो इसको हम इस component के अंदर भी use कर प करेंगे post data को, so curly braces और post, अब इस post के अंदर जितना भी data हैं, उसको access कर सकते हैं, कैसे करेंगे, इसमें देखे हम को multiple post मिलने वाले, तो सबसे पहले इसको हम को map करना पड़ेंगा, map करेंगे तो single post मिलेंगा, single post के बाद में हम क्या कर सकते हैं, इसकी id, title, description, posted by, created ad, updated ad, यह सा साथ ही मैं इसको style भी करते हैं, हम एक चोटा सा कार्ड बना लेंगे यह आपन, ताकि उसको उसके अंदर डिस्प्ले करा पाएं, तो इस view के अंदर आप क्या कर सकते हैं, बले शुरू एक heading दे देंगे, यहाँ पर जैसे post card है, उसके बदले हम लिख सकते हैं कि कितने card हमार करेंगे save, तो दीखे, total 3 post और इसको style भी दे देंगे, so style और इसके अंदर inline style भी हम create कर सकते हैं, तो top पे आप style sheet को import करें, style sheet और नीचे इसको variable बना देंगे, तो यहाँ पे आप क्या करें, एक variable बना दे, const styles equal to style sheet, उसके अंदर हमारे पास है create का function, इसके अंदर हम object बना सक करेंगे, पर इसके अंदर हम क्या करेंगे, heading के लिए बना लेंगे, heading, और इसका जो color है, उसको change कर देंगे, इसको कर देता हूं, green, save कर लेते हैं, इसको error शो कर रहा है, कोई दिक्कत निया, हमने empty style यहाँ पर छोड़ा है, उस वाज इससे show कर रहा हूंगा, तो हम क्या करे हैं, तो यह center में align हो चुका है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर card create करेंगे, तो आप क्या कर सकते हैं, एक और view इसके अंदर create कर सकते हैं, हम क्या करेंगे, पहले शुरू map करेंगे data को, इस text के बाद में, आप क्या करें, map कर ले data को, कौन से data को, अगर हमको post मिल तब क्या करो, यहां पर इसको map करो, यानि उसके अंदर हमको data मिलेगा, कौन सा data मिलेगा, फ़हले तो हम क्या करेंगे, arrow function बना लेंगे, और यहीं पर इसको return कर देंगे, directly हम क्या करते हैं, इसको return कर रहे हैं, इसमें हमको एक तो post मिलेंगा, single post, और एक index भी मिलेंगा, index की चाहिए, क्योंकि key की property हमको map method के इंदर मिलती है, अगर आप वो provide नहीं करेंगे, तो आपको warning शो करता है, क्योंकि map method को काम करने के लिए एक unique id लगता है, तो आप index भी लिख सकते हैं, या फिर जो आपकी underscore id की field है, वो भी आप key की property में add कर सकते हैं, मैं directly यहाँ पर index यूज करूँगा, क्योंकि index भी 0 से शुरू होता है, आप उसका use कर सकते हैं, और return में आप क्या कर सकते हैं, इसका direct content को display करा सकते हैं, पहले शुरू मैं empty opening और closing tag ले लेता हूँ, यानि fragment का हम use कर सकते हैं, या पर directly हम क्या करेंगे, एक view ले ले लेंगे, और उसको style कर लेंगे card के form में, आप क्या करें, यहाँ पर एक view ले ले ले, view, और इस view के अंदर हम क्या करेंगे, इसको card की class दे देंगे, और इसके अंदर हम एक text add कर लेंगे, पहले शुरू text, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ title, और title हम display करा सकते हैं, पहले चेक कर लेंगे, single post get होता है नहीं, तो post, अगर post मिलता है, तो उसके अंदर हमारे पास रहेंगा title, save करके एक बार चेक कर लेते हैं, और error शो कर रहा है, तो यहाँ पर view के आगे, extra greater than का sign add हो गया, उसको cut कर लेते हैं, चेक कर तेक बार, तो देखे, वो extra sign add हो गया था नहीं, उसके वज़े से यह display नहीं कर रहा था, और अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो देखे, title बराबर से show कर रहा है, third post, second post, first post, तो perfectly यह काम कर रहा है, अब इसी को आप copy paste कर सकते है, post.title के वदले यहाँ पर description भी आप add कर सकते है, और यहाँ पर description का title add करने की ज़रूरत नहीं, direct भी आप लिख सकते हैं, but save कर लेंगे इसको, तो यहाँ पर description भी add हो रहा है, बराबर से, और साथी में हम क्या कर सकते है, किसने इस post को create किया है, उसको भी display करा सकते है, और फिर, कब यह post create होई है, तो वो time भी हम display करा सकते है, तो इसको मैं क्या करता हूँ, एक और view के अंदर add कर देता हूँ, बाद में क्या करेंगे, इसको flex के मदद से side by side कर देंगे, और इसी post को मैं copy paste कर लेता view के अंदर view और इसको एक और view के अंदर wrap करना पड़ेंगा, हम क्या कर सकते हैं, इस view को last में add कर देंगे, यह ना उसे को cut करके paste कर देंगे, एक main view रहेंगा, उसके बाद में हमारे पास text रहेंगा, फिर उसके बाद में एक view के अंदर, एक second view हम create करेंगे, और उसके अंदर फिर date और time को display कराएंगे, जैसे कि post है, post में हमारे पास किसने create किया है, उसकी id हम यहाँ पर get कर सकते हैं, जैसे कि posted by, save कर लेते हैं इसको, posted by में हमारे पास direct id और name है तो यहाँ पर हम लिखेंगे, posted by हमको अगर मिलता है तो इसका name डिस्पले करा दो, save, तो अब इसका name बराबर show करेंगे, test test, क्योंकि हमारे user का नाम test है तो test बराबर से show कर रहा है, और एक एक बार इसको copy paste कर लेंगे, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, created add की property डिस्पले करा देंगे, तो आप यहाँ पर लिखेंगे created add, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें यहाँ पर time भी बराबर से show होगा, लेकिन यह time का format थोड़ा सा अलग है तो इसको हम fix कर सकते हैं कैसे, इसके लिए moment की library का use कर सकते हैं, यहाँ से आप क्या करेंगे, एक और tab यहाँ से open कर लेंगे, और client directory के अंदर switch हो जाएंगे, cd client और यहाँ पर लिखेंगे npm i, i for installation और यहाँ पर इसके बाद में आप लिखेंगे moment, आप इसको npm js पे भी search कर सकते हैं, date time से अगर आपको deal करना है तो बहुत अच्छा package है, npm i moment चोटा सा package है, डाउनलोड हो गया, इसको cut कर लेते हैं, टॉप के इसको import कर देंगे, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, moment को import कर देता हूँ, import moment from moment, moment में से हमने moment को import कर दिया, अब इसके मदद से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर यह जो भी created add के property है, इसको बराबर से display करा सकते हैं, कैसे कराएंगे, बहुत simple है, start में आप क्या करें, moment को आपको call करना है, उसके बाद में आपको मिलता है format को option, तो आप लिखेंगे format, format को भी आपको call कर देना है, call करने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर किस form में आपको चाहिए, जैसे के, print के अंदर आप क्या करें, dd, mm, yyy, तो यह regular जो हमारा date time चलता है, isti में, वो यहाँ पर show करेंगा, अब यहाँ पर हमने moment के अंदर इसको pass कराना है, जैसे के आप क्या करें, created add zoom आ रहा है न, property, इसको यहाँ से cut कर ले, cut करने के बाद आपको इसके अंदर उसको pass करा देना है, तो आप यहाँ पर पेश्ट कर ले, save कर लेते हैं इसको, तो दीखे, यहाँ पर बराबर से date शो करेंगा, अगर आपको time भी show कराना है, तो आप अपने सबसे की library को explore करें, npm.js पर या फिर google पर भी आप search करेंगे moment, तो आपको काफी सारे details या फिर functions इसके मिल जाएंगे, जो भी जैसा भी आपको use करना है, आप अपने सबसे को customize कर सकते हैं, तो अभी फिलाल के लिए इतना formatting काफी है, अब इसको थोड़ा सा style भी कर देंगे, तो style के लिए आप क् to card, और card को हम यहाँ पर design कर लेंगे, इसकी width set कर लेंगे पहले शुरू, width, width हम कर सकते हैं, 100%, save कर लेते हैं, तो width इसकी हो जाएंगे, पहले color change करके देख लेते हैं, यहाँ पर मैं क्या कर रहता हूँ, background, color, और इसको हम कर लेंगे, white, save, और background color तो apply या पिर white हो गया है, इत card, और हमने इस पर card ही apply क्या हो, border add करके देख लेते हैं, border width, इसको कर देते हैं, फिलाल के लिए 1, तो देखें, बराबर से show कर रहा है, और यह white बराबर से नहीं ले रहा है, तो hash, fff, fff, save कर लेते हैं, इसको आप white में show कर रहा है, और border width है इसको कर लेता हूँ में 0.2, तो इसको करेंगा, अब इसके बाद में padding पे add कर लेता हूँ, ताके थोड़ा से space हमको मेले, padding 20, tick-tack लग रहा है, border radius पे add कर लेता हूँ, border radius of 5, save कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा rounded आपको देखने मिल जाएंगा, आप इसको बड़ा भी सकते हैं, और 100% के बदले आप इसका space भ हमको देखने मिलेंगा, और margin bottom भी देटेंगे, margin bottom of 10, save कर लेते हैं, तो एक post के बाद में हमको थोड़ा 10 pixel का margin भी देखने मिल जाएंगा, कुछ इस तरीके से post आ रहा है, और margin top भी देटेता हूँ, margin top of 10, save कर लेते हैं इसको, या पिर इसके बदले क्या करेंगे, दो-दो करता हूँ, और इसमें हम क्या करेंगे, margin vertical कर देंगे इसको, so margin vertical, save कर लेते हैं इसको, तो बराबर से 10-10 pixel में divide हो जाएंगा, देख सकते हैं, top और bottom से, या पिर इसको 5 करके देख लेता है, एक बार 5, 5 भी ठीक है, देख सकते हैं, 5 भी ठीक टाक लग रहा है, या पिर 10 रह तो, title के नाम से एक बना लेता हूँ, title, और इसमें हम सरफ font weight को bold कर देंगे, so font weight of bold, और यहाँ पर इसको apply कर देंगे, इस title के अंदर, style लिखेंगे, style के बार में styles को target करेंगे, style start title, save कर लेते हैं इसको, तो यह थोड़ा सा bold effect हमको देखने मिलेंगा, आप इसका font size भी change कर स रखते हैं, center के लिए आपको क्या करना है, दीखें, अगर इसमें title बढ़ा रहेंगा, तो फिर वो center में बारावड से show नहीं होगा, इसलिए मैं इसको side में ही रखा है, आप इसको बाद में enhance कर सकते हैं, उसके बाद में हमारे पास है, यह दो view, तो इसको भी हम को target करना है, तो एक footer के नーム से हम बना सकते हैं, यहाँ पिए enter, और इस footer के अन्दर हम क्या करेंगे, the voter black direction, change कर लेंगे सको, और यहाँ पर इसको कर देंगे arrow, save कर लेते हैं, और यहाँ पर इस view को क्या करेंगे, सको apply कर लेंगे style, और पिर यहाँ पर आप लिखेंगे style.footer, save कर लेते ह इसको तो दीके side by side ये show करेंगा एक तरफ user रहेंगा और पिर उसके बाद में date रहेंगी यानि ये post cup create हुई है और किसने इसको create किया हुआ है और आप चाहिए तो इसमें icon भी use कर सकते हैं तो icon के लिए हम क्या करेंगे font awesome का इस्तेमाल कर लेंगे और हमने login में use किया था login में footer के अंदर उसको use किया था तो footer में से क्या करेंगे ये देखे ये icon है इसको copy कर लेता हूँ copy करने के बाद हम क्या करेंगे वापस जाएंगे postcard में और यहाँ पर name में क्या करेंगे पहले शुब इसको paste कर लेंगे और यहाँ से आपको color की property और style की property temporary remove करना है save कर लेते हैं इसको और इसको import भी करना है तो आप क्या करें इस पर click करें suggestion आपको show करेंगा इस पर click करेंगे automatically import हो जाएंगा save कर लेते हैं इसको और इसको curly braces में मत करिए direct आपको import करना है तो curly braces को आप remove कर लीजिए यहाँ पर देख सकते है icon बराबर से show कर रहा है और यह icon हमको नहीं चाहिए इसके लिए हम क्या करेंगे user का icon add कर देंगे तो यहाँ पर लिखेंगे user तो दीखें user का icon बराबर से show कर रहा है और इनके बीच में space भी चाहिए तोड़ा सा क्या करता हूँ shooter के अंदर margin top दे देता हूँ margin top of 20 save कर लेते हैं इसको तोड़ा सा space हमको जादा इसमें देखने मिल सकता है अगर background color add करेंगे तो वो spacing के वज़े से थोड़ा issue करेंगा जैसे के मैं इसमें कर देता हूँ gray color, gray color, save तो देखे कुछ इस तरीके से देखता है अगर आपको further इसको design करना है तो आप Google से भी reference ले सकते हैं अब यहाँ पर देखे test के लिए हो गया अब date के लिए भी आप जो है कोई भी घड़ी का icon show करा सकते हैं तो मैं क्या करता हूँ इसी को copy paste कर लेता हूँ block मतलब घड़ी save कर लेते हैं इसको तरीके यहाँ पर घड़ी का icon भी show करेंगा अगर आपको icon यहाँ पर दूसरा चाहिए तो आप इसकी library में से जो भी suitable icon है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और title में भी क्या करता हूँ मैं तोड़ा सा space add कर देता हूँ margin bottom margin bottom of इसमे 10 कर देते हैं save तो कुछ इस तरीके से हमारा post दिखा ही देंगा और अगर आपको इसकी बीच में line add करना है तो भी आप कर सकते हैं इसके लिए हम एक extra text बना सकते हैं क्योंकि direct HR text तो हम को नहीं मिलता है तो हम क्या करेंगे एक और text बना लेंगे text और इसको inline style दे देता हूं style और इसमें border width add कर देंगे so border width इसको कर देंगे one और यह पूरा content wrap हो रहा है तो border bottom करके देख लेते हैं border bottom width तो दीखें कुछ इस तरीके से आएंगा और इसको अलग से target करना पड़ेंगा तो हम क्या कर सकते हैं इसको भी अलग से class बना लेंगे इसके लिए यहां से इसको cut करते हैं styles का use कर लेंगे style फिर उसके बाद में इसको कर देंगे hr कर देते हैं फिलाल के लिए save कर लेते हैं यहां पर hr को target कर सकते हैं border bottom width इसको कर देंगे one वन काफी बड़ा हो रहा है इसको हम कर सकते है 0.1 save और यह काफी light है so 0.3 ठीक टाक लग रहा है और margin bottom इसमें से remove कर लेंगे इसकी ज़रुत नहीं title में save फिर भी still हमारे पास जा है padding शो कर रहा है तो कहीं पर यह class class clash हो रही है इसलिए यहां पर यह title बराबर से show नहीं कर रहा है इस border bottom कम क्या करेंगे एक बार जो है title की class में add करके देख लेंगे paste save कर लेते हैं इसको अब ठीक टाक लग रहा है देख सकते है title के अंदर हमने add किया ना तो ठीक टाक लग रहा है तो extra class की ज़रत नहीं है इस HR को भी remove कर लेते हैं और जो extra text हमने बनाया था HR के लिए इसको भी remove कर लेंगे save कर लेते हैं इसको तो देखे कुछ इस तरीके सा हमारा content show करेंगा इस description को भी आप जो है design कर सकते हैं तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर इस style को copy कर लेंगे copy, paste, title के बदले इसको कर देंगे desk, shortcut में desk कर लेता हूँ और नीचे इसको target कर लेंगे ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसमें थोड़ा सा spacing हम add कर देंगे जैसे के margin, top इसको कर देंगे 10, save तो top से थोड़ा सा margin भी हमको देखने मिल जाएंगा तो post हमारा कुछ इस तरीके से दिख रहा है अगर आपको इसमें all designing करना है तो आप अपने हिसाफ से design कर सकते हैं और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, home के अंदर हम क्या करेंगे जो json है इसको मैं comment out कर देता हूँ, अब simply हमारे पास इतने सारे post है अभी एक और problem क्या है, हमारे पास context बन चुका है तो जैसे अगर आप post create करेंगे तो उसी के साथ में context को भी update कर सकते हैं जैसे करेंगे, तो इसके लिए जाएंगे हम post वाले page में, तो आप यहाँ पर search करें, post page जो भी आपका post page है, उसमें हमारे पास देखे, handle function है इसमें हम क्या करेंगे, set कर देंगे post को कौन से post को, देखे, context में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर pass कर रहे हैं, हमारे पास post की, और set post की global state है, इसको हम यहाँ से execute कर सकते हैं, यानि manipulate कर सकते हैं, चलते हैं, post के अंदर, और पहले शुरू जो है, use context के इस्तेमाल कर लेंगे, so use state के बाद में आप क्या करें, यहाँ प यहाँ पर हम क्या करींगे, global state, const, and set post क की रहें, make sure, आपने जो context में state बनाई हैं, यह and दोनों आप यह और दोनों सेम होना चाहिए, तभी यह काम करींगा, यहाँ पर हम क्या करेंगे, set post को destructure करेंगे, फिर उसके बाद में आपको use context का सिमाल करना है, और आपको अपना क्या कर सकते हैं या फिर उससे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर सैट कर देंगे post को, अब सिट post यह Code पास previous post भी रहेंगे, तो हम क्या करेंगे, यहां पर जो भी post है, इसको as it is pass करा देंगे, तो आप क्या करें, post को भी यहां से destructure कर लें, global state में आप क्या करें, यहां पर जोड़ा से scroll कर देता हूँ, जितने भी post है, इसको भी हम get कर लेंगे, और initial time पे इसके copy बनाएंगे, यानि new post हमको add करने से पहले इसके copy बनाने, उसके बाद में जो भी data आ रहे है, उसके अंदर हमारे पास post है, तो उससे इसको fulfill करा सकते हैं, और यह single post है इसके अंदर, save कर लेते हैं इसको, और application को reload भी कर देता हूँ, यहां से आप क्या करें, और press करें, हमारी application restart हो जाएंगी, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से post अपने पास show कर रहे हैं, और देखें, यहां पर key की property हमने पास नहीं की न, तो देखें, each child in a list would have a unique key prop, तो यह भी हमको करना पड़ता है, मैं आपको बताया था न, उसके लिए हमने आई को import किया था, तो उसको हमने यहां पर pass नहीं किया, तो हम क्या करेंगे, इस post card के अंदर आप क्या करें, यहां पर जो आप map कर रहे हैं, उससे पहले इस view के अंदर, e की property पास करा दे, key और उसके अंदर मैं i को पास करा देता हूँ, save, तो यह error यहां से remove हो जाएगा, आप post भी test कर लेंगे, इस post के अंदर आप जाए, कुछ भी add कर सकते हैं, जैसे कि my fourth post, checking global post contact, और spelling mistake इसमें तो इसको ignore कर सकते हैं, आपर right click करेंगे, तो suggestion शो करेंगा, देखिए, checking global post context, क्योंकि mobile में भी autocorrect यहां पर आता है आपको, तो चलिए, अब यहां पर मैं create post पर click करता हूँ, तो देखिए, post created successfully, fourth post भी आ चुकी है, देख सकते हैं, बराबर से यह show कर रहा है, और इसमें created add की property बराबर से काम नहीं कर देए, तो यह थोड़ा सा problem दे सकती है, मैं क्या करता हूँ, server को restart कर देता हूँ, इसको terminate कर देंगे, और वापस से हम लिखते npm start, फिर से हमारा expose CLI run हो जाएंगा, फिर हम क्या करेंगे, बराबर से आप show कर रहा है, तभी कबार emulator सही से इसको detect नहीं करता है, तो आपको application को restart करना बढ़ता है, देख सकते हैं, first post, second, third and fourth, तो perfectly post की functionality हमारे पास बन चुकी है, कुछ इस तरीके से card में show हो रहा है, आप इसको और design कर सकते हैं, customize भी कर सकते हैं, make sure इसमें play करिए, card को और enhance करिए, Google पे आपको बहुत से customization वाली code मिल जाएंगे, आप search करिए और इसको design करने का try करिए, हमारे next project में हम क्या करेंगे, कोई भी library का use कर लेंगे, जिसकी मदद से automatically हमको ये सारे components मिल जाते हैं, जिसका हम use कर सकते हैं, जैसे के example के तोरके हम normal bootstrap में, tailwind में, end design में भी card का use करते हैं, तो वो सारी classes भी हम क्या करेंगे, फिर बाद में next project में third party library की मदद से उसको get कर लेंगे, अभी फिलाल के लिए normal basic design काफी है, अच्छे से हमारी practice हो जाए, इसलिए हमने design जो है basic रखा है, तो यहाँ पर सारे post आ गए, अब हम next क्या करते हैं, single post पर काम कर सकते हैं, उसमें edit और delete की functionality भी add कर सकते हैं, और जो भी user के post है, यानि user specific, यह जो login user है, सिर्फ उसके post हमको display कराना है, तो वो भी हम देखेंगे कैसे करते हैं, फिलाल के लिए आप जाएं, यहाँ तक इसको complete करके रखें, अब हम क्या करेंगे, user के post पर काम करेंगे, जैसे हमने सारे के सारे post को display कराया था, कुछ इस तरीके से, अब हम क्या करेंगे, देखें, अभी फिलाल हमारे पास about का button है, लेकिन about के बदल हम क्या कर सकते हैं, जो भी user specific post है, यह जो login user है, इसने जो भी post को create क्या होगा, तो उसके post के लिए हम अलग से यहाँ पर menu बना सकते हैं, और उसके अंदर फिर यहाँ पर post को display कराएंगे, edit और delete की functionality भी हम यहाँ पर रख सकते हैं, तो चलिए, उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले backend में इसके लिए controller function और route create करेंगे, तो उड़े दिर के लिए इसको बड़ा कर लेते हैं, all चलते हैं, server के अंदर, और हमारे पास है post controller, और हमारे पास है post route, तो पहले शुरू क्या करेंगे, route create कर लेंगे, इसी को copy paste भी आप कर सकते हैं, copy paste, और यहाँ पे get all के बदले हम कर देंगे, get user post, और यहाँ पे all के बदले आप क्या करें, user post, साथी में आप इस controller को भी change कर लें, और हमको require function लगेंगा, authenticated user के ही हमको post display कराना है, इसलिए हम क्या करेंगे, require sign in को इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, as a middleware, और इस post controller के अंदर, नीचे हम क्या करेंगे, new function create करेंगे, आप comment भी बना सकते हैं, जैसे कि get user post, और यहाँ पर एक function बना लेंगे, post get user post controller, equal to arrow function, हम empty arrow function बना के छोड़ देंगे, और नीचे आपको इसको export भी कर देना है, ताकि हम इसको routes के अंदर use कर पाएं, save कर लेंगे इसको, चलते वापस, post route के अंदर, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको add कर देंगे, यहाँ पर लिखेंगे, get user post controller, देखिए suggestion शो करेंगे, इस पर click करेंगे, automatically यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगा, इसको थोड़ा साइड में minimize कर लेंगे, और अब हम क्या करेंगे, controller function पर काम करेंगे, तो आप क्या करें, इस function को थोड़ा सा उपर कर लेता हो पहले, ताकि आप कच्चे से दिखाई दे, इसको async पर ना लेंगे, async function और यह callback function है, इसी दिए request और response इसमें भी हम receive करते हैं, उसके बाद में try case block को इस्तिमाल कर लेंगे, ताकि अच्चे से हम इसमें भी error handle कर पाएं, console.lock कर देंगे, जो भी error आ रहा है, इसको async sprint करा दो, और यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, return कर सकते हैं response को, return, rest.status, status of 500, फिर यहाँ से send function को call कर देंगे, send के अंदर रहेंगा object, इसमें हम success कर देंगे, fault, उसके बाद में message add कर देता हो, message, और यहाँ पर colon है, और यहाँ पर लिखेंगे, error in user post api, और जो भी error का object है, इसको async sprint के यहाँ पर हमें pass करा देता हो, ताकि इसको हम अच्छे से handle कर पाएं, अब try के अंदर हम क्या करेंगे, सिर्फ हम को क्या करना है, यहाँ पर user के post को get करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर find function का इस्तेमाल करने वाले हैं, और उसको एक variable के अंदर store कर देंगे पहले शुरू, इसमें हमको क्या मिलने वाले हैं, पोस्ट मिलेंगे, अब आप इसको post लिख सकते हैं, या फिर user post भी लिख सकते हैं, आपके उपर हैं, इसके अंदर हम क्या करेंगे, find function का इस्तेमाल करेंगे, तो आप लिखेंगे dot find, अब find की इस बेस पर करना है, हमको user specific post चाहिए, तो हमने क्या किया था, post it by के नाम से एक object बना के रखा था, जिसमें हमारे पास id थी, तो यह id को हम क्या करेंगे, compare करेंगे, जो भी हमारे पास login user है, जैसे के हमारे पास auth के अंदर user id थी, तो request के अंदर हमारे पास auth है, auth के अंदर हमारे पास है underscore id, तो इसके बेस पर हम find कर लेंगे, अगर आपको याद नहीं आ रहा है, तो फिर से मैं model बता देता हूँ आपको, post model, जिसमें देखिए post it by है, और इसके अंदर हमारे पास आ रहे है object id, जब भी new post create होती है, तो automatically हमारे पास user की id get हो जाती है, तो इस id को हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर compare कर रहे हैं, कहाँ पर इस controller के अंदर, post it by, और जो भी login user है, उसकी id, यह दोनों same रहेंगी, तो find कर लो, उससे related जितने भी post है, उसको display करा लो, अब यहाँ पर यह get हो गया, इसके बाद में response send कर देंगे, less.status, status of 200, यानि ok request, उसके बाद में send function, और इसमें हमको क्या करना है, success कर देना है, true, और एक message भी आप add कर सकते हैं, जैसे कि user post, इसको display नहीं कराएंगे, सिर्फ हमको postman tool में दिखे, इसलिए हमने यहाँ पर इसको add किया हुआ, और यह colon है, पता नहीं, इसमे colon कैसे type हो जाता है, इसको fix कर लेते हैं, और यहाँ पर double comma होगा, इसको fix कर लेंगे, और जो भी user के post get कर रहा है, इसको यहाँ पर paste कर देंगे, save, तो response भी हमने send कर लिया, और इसको test भी कर सकते हैं, एक बार server देख लेंगे, तो यहाँ पर हमारा server भी run है, तो इसको postman tool में हम, एक बार देख लेंगे, चलते हैं, और थोड़ा सा उपर कर लेता हूँ उसको, यह है token, token में यहाँ से copy कर लेता हूँ, एक और new request बनाएंगे, plus पर click करिए, फिर आपको जा रहा है headers में, headers में हमारे पास है, authorization, और यहाँ पर आप लिखेंगे, BRT, naming convention, उसके बाद में इसको paste कर लेंगे, और यहाँ पर आप क्या करेंगे, user के post को search करेंगे, कैसे करेंगे, देखें मेरे पास already एक request है, इसके लिए बनी हुई, method इसका get है, एक बार cross check करें, routes के अंदर आपने क्या लिखा है, post route के अंदर दीखिए, कि हमारे पास है router.get, get के बाद में हमारे पास है, get user post, इसको मैं copy कर लेटाओ, cross check कर रहा हूँ, मेरे पास already उसके एक request बनी हुई है, देख सकते हैं, same है, फिर भी मैं copy paste कर लेता हूँ, ताकि हम से कोई और spelling mistake इसमें ना हो, अब यहाँ पर हम send पर click करेंगे, देखिए, यहाँ पर error शोग कर रहा है, और कुछ double paste हो गया गया, cannot get का हमारे पास error है, और console भी एक बाद देख लेंगे, चलते console में, और 404 आ रहा है, देख सकते हैं, cannot get API v1, post get user post, और यह इसलिए हो रहा है, क्योंकि हमने इसको यहाँ पर save नहीं किया, तो इस file को मैं पहले शुरूँ save कर लेता हूँ, save करने के बाद चलते हैं वापस postman में, और फिर से मैं send पर click करता हूँ, तो दीखे, बराबर से error app, success pro, user post, और इस user ने जितने भी post create के होंगे, वो यहाँ पर show करेंगा, तो इस id से हमारे पास 3 post है, देख सकते हैं आप 1, 2 और 3, तो successfully हमारे पास user के post की functionality बन चुकी है, अब हमको क्या करना है, इसको display कराना है, कहाँ पर display कराएंगे, यू आई पर हमको display कराना है, वापस से minimize कर लेते हैं, इस about को हम change कर लेंगे, about के बतले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और component बना लेंगे, so client के अंदर आप क्या करें, एक और component बना लेंगे, या फिर screen बना लेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, new screen बना लेंगे, और इसका नाम मैं रखता हू, mypost.js mypost.js इसको functional component बना देंगे rnfe react native functional component with export save कर लेते हैं इसको और यहाँ पर मैं unnecessary files को close कर देता हूँ थोड़ी देरे के लिए यहाँ पर home को भी cut कर देंगे mypost थो भी हमने बनाए route को भी cut कर देंगे controller भी हमको नहीं चाहिए single post भी नहीं चाहिए इसको भी cut कर देंगे अब हम क्या करेंगे यहाँ पर एक और menu create करेंगे तो footer में चलते हैं footer page को open कर लेता हूँ footer menu और इसमें हम क्या करेंगे info के बदले क्या कर देंगे mypost को display करा देंगे तो info हमने कहाँ पर use किया था about में इसके बदले में कर देता हूँ mypost save कर लेते हैं पहले शुरू तो देखे title चेंज हो गया इसके बाद में इसका icon भी change कर लेंगे जैसे कहाँ पर गया info circle है info circle के बदले इसको कर देता हूँ list save करके देख लेते हैं तो देखे list बराबर से आ रहा है और path भी हम change कर लेंगे इसका path हम रखेंगे mypost so इसी को copy कर लेते हैं और यहाँ पर भी हम add कर देंगे equivalent में save कर लेंगे इसको और अभी अगर मैं यहाँ पर वापस से click करूँगा तो error show करेंगा देखें तो यह आपको mypost का error show करेंगा देखें यहाँ पर बता रहा है कि आपके पास कोई ऐसी screen है अगर है तो वो navigator के अंदर नहीं है तो हमको क्या करना पड़ेंगा यहाँ पर जो भी हमारा screen menu है ना इसके अंदर इसका route बताना पड़ेंगा तभी यह work करेंगा तो हम क्या करेंगे यहाँ पर एक screen बना लेंगे copy-paste कर लेता हूँ मैं फिलाल के लिए तो इस stack को मैं copy-paste कर लेता हूँ और यहाँ पर हम क्या करेंगे account के बदले इसको कर देंगे mypost make sure जो footer में आपने लिखा है ना mypost यह वाला mypost और यहाँ पर जो name में आप add कर रहे ना दोनों same होना चाहिए एक तो आप जो है इस screen के अंदर जो spelling लिख रहे तो वही spelling आप इस footer के अंदर भी add करेंगे तभी यह work करेंगा उसके बाद में आप क्या करेंगे यहाँ पर इस account के बदले component में account है उसके बदले कर देंगे mypost दीखें suggestion शो करेंगा अभी जो हमने component create किया है ना तो उसको आपको import कर देना है save अब चलते वापस और mypost पर click करूँगा तो दीखें mypost का page बराबर से show कर रहा है अब इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं जितना भी content है और इसमें footer नहीं है so footer को पहले शुरू add कर देंगे वरना फिर यह बाद में problem देंगा तो इसको मैं क्या करता हूँ home के अंदर से copy कर लेता हूँ copy यह रहा हमारा home और इस home के अंदर क्या करेंगे view के अंदर से copy कर लेंगे copy और my post यह फिर totally home को copy कर लेंगे ना कोई दिक्कत नहीं है total भी हम copy paste कर सकते है so इस style को पहले शुरू copy कर लेते है copy my post के अंदर नीचे paste कर देंगे अभी save मत करेंगे वरना error show करेंगा उसके बाद में चलते हैं यहाँ पर वापस home में और जो भी view part है उसको वापस से copy कर लेंगे और necessary changes इसके अंदर हम करेंगे so don't worry अभी application break भी होती है तो हम इसको fix कर लेंगे और क्या चीज़े है इसमें state है state अभी हमको चाहिए क्या state I don't think हमको भी चाहिए हम बाद में देखेंगे state अभी इतना काफी है और अभी मैं क्या करता हूँ यहाँ पर इस postcard वाले को भी remote कर ले तो भी इसकी ज़रुवत नहीं है बाद में इसको import कर लेंगे और scroll view हमको चाहिए तो top पर आप क्या करें यहाँ पर scroll view को import कर ले scroll view और क्या चीज़ इसमें style sheet भी है तो आप style sheet को भी यहाँ पर import कर दें save कर लेते हैं उसको और कुछ error है footer menu doesn't exist तो आपको ज़र इस component को भी import करना है यहाँ पर आके control space suggestion show करेंगा इस पर click करिए save कर लेते हैं उसको तो देखें बराबर से show कर ला है चलते है my post में और perfectly यहाँ पर footer भी काम कर ला है देख सकते हैं home में भी बराबर से आ रहा है और यहाँ पर भी बराबर से show कर रहा है अब इसके अंदर हमको content को display कराना है और content हमारे पास है tpi के अंदर तो उस tpi को हमको call करना है आप इसको context में भी कर सकते लेकिन हमारे पास authentication भी है न तो फिर आपको auth context के अंदर उसको create करना पड़ेंगा directly हम क्या करेंगे इसी component के अंदर उसको get कर लेंगे उसके लिए हमको state लगेंगा तो कॉमा लगा के हम क्या करेंगे यहाँ पर use state hook कर इस्तेमाल कर लेंगे साथी में हमको use effect hook भी चाहिए use effect क्यों चाहिए क्योंकि initial time पर हमको my post को render कराना है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे फ़ले शुरू local state बना ले state और यहाँ पर हम क्या करेंगे post के नाम से same कर लेता हूँ मैं और जो post card का हमने component बनाया था ना जिसके मदद से हम home पर सारे के सारे post को display करा रहे ना सबको तो उसी को हम यहाँ पर reuse कर सकते हैं कैसे करेंगे अभी बताता हूँ अले शुरू आप क्या करें यहाँ पर state बना ले const post set post equal to review state initial time पर सको कर देंगे mtra सारे साथ ही में loading state भी आप बना सकते है const loading set loading equal to use state और initial time पर सको कर देंगे false अब इसके बाद में हमको function बनाना है ताकि हम जोए user के post को get कर पाए यहाँ पर लिखेंगे get user post और यहाँ पर आपको एक function बनाना है const और इसका नाम कुछ भी लिख सकते है जैसे के get user post सेम नाम से बना लेता हूँ यह रहेंगा arrow function और इसके अंदर हम क्या करेंगे try catch block का इस्तेमाल कर लेंगे so try or catch catch के अंदर console.log कर देंगे जो भी error है उसको as it is print करा दो साथ हमें alert का use कर लेंगे और loading भी हम क्या करेंगे इसमें false कर लेंगे तो यहाँ पर आप क्या करें set loading इसको कर दे false initial time पर हम क्या करेंगे इसको true कर देंगे alert के अंदर क्या करेंगे जो भी error है उसको as it is print करा दो और यहाँ पर हम क्या करेंगे जैसे request जाएंगे set loading को हम कर देंगे true और network request देख रहे हैं xios भी हमको लगेंगा तो top पे आप क्या करें xios को import कर दें import xios from xios अब जैसे network request भीजेंगे तो हमको data मिलेंगा तो उसको हम क्या करेंगे destructure कर लेंगे const data equal to await करेंगे तो हमको xios call करना है फिर method हमारा get है get के अंदर हमारे पास है url pattern उसमें हम लिखेंगे slash post फिर उसके बाद में हमारे पास है get-user-post आप इसको cross check भी कर सकते हैं जो भी route है आपका post route जो भी है उसमें से आप इसको cross check करें दिखें get user post तो यही end point हमको यहाँ पर add करना है इस my post के अंदर और जैसे यह request हमको मिलेंगी तो हम क्या करेंगे set कर देंगे loading को वापस से false में और उसके बाद में set कर देंगे post को जो भी data अपने पास आ रहा है उसको check करेंगे अगर हमको data मिलता है तो उसके अंदर हमको मिलने वाले user post एक बार controller चेक कर लेते हैं तो post controller इसमें जो function बनाया है उसमें हमारे पास है user post तो यह data हमको receive होने वाला है तो हम क्या करेंगे इसको यहाँ पर उससे fulfill करा देंगे save कर लेते हैं उसको और यहाँ पर error शो कर रहा है check कर लेते हैं हमने await का इस्तेमाल किया लेकिन इस function को async नहीं किया तो आप क्या करें इस function को async कर ले async arrow function अब ठीक है तो हमारा function यहाँ पर बन चुका है अब initial time press को call करना है तो comment out कर लेते हैं initial और यहाँ पर हम क्या करेंगे use effect hook का इस्तेमाल करेंगे यह रहेंगा arrow function जिसमें हमारे पास रहेंगी empty dependency इसके अंदर आपको क्या करना है simply जो है get user post का जो हमने भी function बनाया है इसको यहाँ पर हम call कर लेंगे तो आप यहाँ पर क्या करें इसको call कर लें get user post इसको call कर लेंगे save कर लेते हैं इसको अब हम क्या करेंगे check करेंगे हमारे पास post data हमको मिलता या नी तो इस post को मैं कहा करता हूँ copy कर लेता हूँ और यहाँ पर हम stringify में इसको check कर रहे थे copy paste में मैं इसको home में से copy किया है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे इसको एक बाद चेक कर लेंगे same state अपने पास देख सकते हैं post में सही हमारे पास post आने वाली है चलते हैं my post में तो दीखें बराबर से object आ रहा है और इस user से हमारे पास 4 post बने वे हैं हम क्या करेंगे एक new user यहाँ पर register कर लेंगे पहले शुरू और उससे एक post को create करके देखेंगे कि सही result हमको देखने मिलता है या नहीं so register register के अंदर हम क्या करेंगे user के नाम से बना लेंगे या फिर admin के नाम से बना देता हूं admin और इसका email id कर लेंगे admin at admin.com फिर password add कर देंगे 123456789 register तो देखे register successful अब login कर लेंगे admin at admin.com और password add कर देंगे 123456789 login login successful अब यहां पर अगर मैं my post पर जाऊंगा कुछ भी data show नहीं करेंगा देख सकते हैं empty array show कर रहा है हम क्या करेंगे इससे एक post को create कर लेंगे जैसे के admin post this is first admin post इतना लिखके मैंने यहां पर new post को create कर लिया देख सकते हैं post created और अब मैं my post में जाऊंगा तो देखें बराबर से एक post show कर रही है तो successfully हमारे पास my post की functionality भी बन गई है अब हम क्या कर सकते हैं हमारा जो component है na post card उसको reuse कर सकते हैं कैसे करेंगे पहले शुरू चलते हैं components के अंदर हमारे पास है post card इसमें देखें हम क्या कर सकते हैं एक और condition add कर सकते हैं क्योंकि इसमें भी हम post को receive कर रहे हैं और हमने क्या क्या है my post के अंदर भी एक same नाम से state को बनाया है तो हम यहाँ पर same use कर सकते हैं इसको तो आप क्या करें इस json के बदले जैसे कि इसको comment out कर लेता हो फिलाल के लिए या पिर रहने देते हैं इससे हमको थोड़ा idea रहेंगा कि सच में हमारे पास data आ रहा है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर same post card कर स्तेमाल करेंगे post card make sure इसको import भी करें self closing tag इसके अंदर भी हम क्या करेंगे पोस्ट को जो है as a prop पास करा देंगे यहाँ पर आप क्या करें इसके अंदर same नाम से props को पास करा दें save कर लेते हैं इसको तो देखें तो यहाँ पर बराबर से post आ रहा है admin post और this is first admin post लेकिन यहाँ पर name show नहीं कर रहा है और हमको name show भी नहीं करा रहा है अंदर lap कर लेंगे so यहाँ से आप क्या करें पहले शुरू एक condition add कर ले condition same रहेंगे कुछ भी फरक नहीं रखेंगे अगर हमको post.posted by name अगर मिलता है तभी हम क्या करेंगे इस text को display कराएंगे so यहाँ पर आप क्या करेंगे इसको copy paste कर ले copy sorry यह है copy paste यहाँ से name की feed remove हो गई simple सा एक condition हमने इसके अंदर add किया तो उसके मदद से name हमारा remove हो गया अब इस json text को हम यहाँ पर remove कर सकते हैं या फिर comment out कर देता हो ताकि आपको idea रहे तो perfectly देखिए हमारे पास application काम कर रहे हैं और post यहाँ पर बराबर से show कर रहे हैं अब next हम क्या कर सकते हैं edit और delete functionality पर भी काम कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे यहाँ पर my post के अंदर delete और edit के लिए जो है icon create करेंगे और उसके लिए हमको API end point भी create करना है क्योंकि server में हमको edit और delete की functionality को create करना पड़ेंगा तब ही हम जो है इसको front end पर apply कर सकते हैं तो चाहिए इस video में हम क्या करेंगे delete पर काम कर लेंगे तो इसके लिए आपको जाना है post route के अंदर मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ खलाल के लिए और यहाँ पर हम क्या करेंगे एक और endpoint create करेंगे आप चाहिए तो इसी को copy paste कर सकते हैं मैं अफ्रेश create कर लेता हूँ और यहाँ पर आप लिखेंगे delete host और पर router की मदद से हम क्या करेंगे delete के लिए एक function बना लेंगे अब यहाँ पर हमको delete देखना है इसलिए हमारा type भी रहेंगा delete तो आप लिखेंगे router.delete और यहाँ पर आप क्या करेंगे URL endpoint को add कर देंगे जैसे कि इसका नाम में रखता हूँ delete dash host अब यहाँ पर एक और condition क्या है कि किस basis पर आपको delete करना है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे ID के basis पर इसको delete करेंगे तो इसके लिए हम जो है params कर सकते है colon ID लिखेंगे इसका मतलब क्या रहेंगा यह ID जो रहेंगे यह dynamic रहेंगी colon का मतलब क्या होता है dynamic value I hope Node.js से आप थोड़ा बहुत familiar होंगे तो यहाँ पर ID का मतलब क्या है user से हम post ID को get करेंगे और उस post ID के base पे हम delete का operation perform करेंगे उसके बाद में again हम क्या करेंगे require sign in इसमें भी add कर देंगे ताके authenticated user ही उसका post delete कर पाए इसके बाद में controller भी create करना है तो चलते controller file के अंदर और नीचे empty controller बना के छोड़ देंगे और comment out कर देते delete post और इसके बाद में controller function create करेंगे const delete post controller equal to arrow function और यह arrow function यहां से arrow remove कर लेंगे copy कर लेते हैं इसको और नीचे export कर देंगे paste चलते वापस post route में और यहां पर हम क्या करेंगे इसको import कर देंगे delete post controller देखिए आपको suggestion show करेंगा इस पर click करिए controller automatically top पर import हो जाएगा save कर लेते हैं इसको make sure node.js का server भी run रखे ताकि कोई भी error आता है तो हमको यहां पर पता चले अब चलते post controller के अंदर इस function को हम क्या करेंगे pacing कर लेंगे async arrow function और थोड़ा सा spacing रेट कर देता हो और यहां पर हम क्या करेंगे try catch block का इस्तेमाल कर लेंगे catch के अंदर simple हमको यहां पर console.lock करना है error को जो भी error है उसको set यहां पर print करा दो उसके बाद में यहां पर return कर देंगे यह पर direct response भीज देता हूं response और इसको हमको callback function भी बनाना पड़ेंगा सो इसके parenthesis में आप request और response को add करें और एक message add कर देंगे message error in delete post API और जो भी error object है इसको as it is यहां पर मैं pass करा देता हूं save कर लेंगे इसको अब हमको success case पर काम करना है तो यहां पर हम क्या करेंगे पहले शुरू params में से id को get करेंगे क्योंकि हमको यहां पर dynamic id को बताना है यानि किसके बिस्पैप delete करेंगे वो चीज हम यहां पर बताने वाले तो हम क्या करेंगे पहले शुरू de-structure कर लेंगे const id को कहां से आएंगी request.params में से यानि parameters में से हमको id इसके बाद में क्या करेंगे यहां पर directly await करेंगे save नहीं करना है direct हम यहां पर await कर सकते है फिर इसके बाद में रहेंगा Post-model और post-model के अंदर हम क्या करेंगे इसके अंदर हम क्या करेंगे find by id and delete इस function को आप call कर देंगे और यहां पर i miss हो गया यह है find by id and delete इसके अंदर हम को बताना है किस basis पे आप इसको delete कराना चाहते है तो हम क्या करेंगे हमारे post के अंदर जो underscore id की field है उसको और जो params में से हम id receive करेंगे वो दोनों field की मदद से हम इसको delete करा देंगे अब अगर यह success होता है तब क्या करेंगे हम यहाँ पे return कर देंगे success response तो response नीचे send कर देंगे rest.status status of 200 फिर उसके बाद में send function send के अंदर हम क्या करेंगे यहाँ पे success कर देंगे true जो direct true है string में हो गया उसके बाद में message add कर देंगे और इसमें आप कोई भी message add कर सकते हैं जैसे के your post has been deleted save कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा delete के लिए controller function भी बन चुका है अब हम इसको test भी कर सकते है postman में या पिर हम directly इसको react native की application में test कर लेंगे क्योंकि हमारे पास दीखिए my post में सब कुछ है यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं एक और button add कर सकते हैं और उसके बाद में फिर उसके उपर एक delete का function call कर सकते हैं और एक alert भी हम show कर सकते हैं यानि confirmation भी हम ले सकते हैं कि सच में इस post को आपको delete करना है या नहीं तो उसके लिए हम क्या करेंगे चलेंगे postcard के अंदर और यहीं पर है ना सब कुछ data अपने पास देख सकते है post by name और इसमें हमने एक additional property add की थी I think इसी में की थी ना posted by के नाम से देख सकते है posted by हमको my post में नहीं दिख रहा है और अगर हम home पे जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते है posted by बराबर से show कर रहा है तो same इसी तरीके से condition हमको यहाँ पर भी बनाना है क्योंकि अगर हम direct यहाँ पर लिखेंगे जैसे कि मैं बना लेता हूँ पहले देख लेंगे start में क्या करता हूँ एक view ले लेता हूँ यहाँ पर view और इस view के अंदर हम क्या करेंगे दो icon को add कर देंगे so text text के बाद में क्या परेंगे इसके अंदर font awesome का icon add कर देंगे तो नीचे हमने जो icon use किया था इसी को मैं copy paste कर लेता हूँ फिलाल के लिए पिर test purpose के लिए मैं copy कर रहा हूँ बाद मैं इसको change कर देंगे save कर लेते हैं इसको और check करते है तो देखें यहाँ पर top पे icon show कर रहा है हम my post के अंदर क्या कर सकते है condition यहाँ पर pass करा सकते है जैसे के my post की कर देता हूँ इसको my post screen और इसको कर देता हूँ my room save कर लेते हैं इसको और इसको हम क्या करेंगे destructure करेंगे post card के अंदर और यहाँ पर आप क्या करेंगे इसको pass करा दे अगर my post screen है तभी हम क्या करेंगे यहाँ पर यह view का पार डिस्प्ले कराएंगे तो पहले condition बना ले यहाँ पर हम लिखेंगे my post screen फिर end की condition और फिर return कर स्थेमाल कर लेंगे और इस view को यहाँ से cut करके इसके अंदर paste कर लेंगे save तो देखें home page पर से trash का icon remove हो गया और अगर मैं my post में जाओंगा तो देखें यहाँ पर still show कर रहा है तो perfectly यह functionality काम कर रही है और इस font के icon को style करके देख लेते हैं यह फिर text को style करके देख लेते हैं text style के अंदर इसको align करके देख लेंगे text align और इसको कर देंगे write save तो देखे write में यह बराबर से हो गया और इसका size भी आप change कर सकते हैं अगर आपको size बढ़ाना है तो directly आप इसके अंदर size की property से deal कर सकते हैं यहाँ पे आप लिखेंगे size उसके बाद 20 करके देख लेते हैं 20 काफी बढ़ा है check कर सकते हैं इसको कर देंगे 16 तो 16 ठीक ठाक है देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमको यह दिखाई देंगा अब इसके बाद में हम क्या करेंगे यहाँ पर prompt function बनाएंगे prompt function क्या करेंगा जैसे इस पर click होना तो यहाँ पर हमसे confirmation लेगा कि सच में हमको इस post को delete करना है या नहीं अगर cancel करेंगे तो वो operation suspend हो जाएगा यानि terminate हो जाएगा और अगर ok पर click करेंगे तो फिर delete का function execute होगा और हमारी post delete हो जाएगी तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर alert का इस्तेमाल कर लेंगे alert में हमको जो prompt का function मिलता है जैसे vanilla javascript में हम use करते है prompt का same alert हमको वो चीज़ provide करता है तो इसका हम use कर सकते है और यहाँ पर हम क्या करेंगे एक function बना लेंगे और comment out करता हो है handle prompt delete prompt कर देते हैं इसको ताकि हमको याद रहे है तो यहाँ पर आप arrow function बना ले const handle delete prompt equal to arrow function यहाँ पर हमने arrow function बना लिया अब इसके अंदर हम क्या करेंगे alert का use करेंगे swap clicking alert dot alert alert के अंदर जो alert का function मिलता है इसमें हम क्या करेंगे first जो हमारा title है वो बता देंगे जैसे के attention कर देता हूँ इसको attention उसके बाद में second text हम यहाँ पर बता देंगे और यहाँ पर लिख लेंगे are you store want to want to delete this post और इसके बाद में फिर आप यहाँ पर functions को execute कर सकते हैं बत कॉमा लगा के आप क्या करें object बना ले इसको multiline कर देता हो ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे यह रहाँ multiline कर दिया हमने इसको अब इसके अंदर first button हम बना लेंगे सो यहाँ पर text की property मिलती है इसके हम क्या करेंगे first cancel के लिए बना लेंगे cancel और cancel पर क्या करो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं जैसे के on press function इसके अंदर भी हमको मिलता है so on press इसके अंदर हम arrow function call कर लेंगे और इसमें कुछ भी पास करने की ज़ुरत नहीं है simple console.lock कर लेंगे और इसके अंदर आप लिख सकते हैं cancel press कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं और एक और बटन हमको बनाना है न तो हम क्या करेंगे इसको array से wrap कर लेंगे क्योंकि multiple objects अगर आपको बनाना है तो फिर हमको इसको array में wrap करना पड़ता है इसको array के अंदर wrap कर लिया देख सकते हैं अभी auto format में थोड़ा और beautify हो जाएंगा अब second object बना लेता हो इसमें क्या करेंगे दूसरा button create करेंगे और इसमें लिख लेंगे delete और इसके अंदर भी हम क्या करेंगे on press पर काम करेंगे on press इसमें भी arrow function कर इस्तेमाल कर लेंगे और एक बर reload भी कर लेंगे आप सो यहां से मैं application को reload कर देता हूँ चलते है my post में और यहां से यह जो fourth वाला इसको click करता हूँ और हाँ इस पर अप्लाई नहीं किया न भी तो चलते है यहां पर इस icon पर और इसके on press पर हम क्या करेंगे इस function को assign कर लेंगे तो आप इसको अब यहां पर मैं click करता हूँ तो देखें are you sure want to delete this post cancel करेंगे तो देखें cancel प्रेस हो रहा है अब वापस से मैं क्या करता हूँ उस पर click करता हूँ और delete पर click करूँगा तो देखें delete call हो रहा है अब एक और function हम यहां पर बना लेंगी जिसमें हम delete करेंगे data को handle prompt के बा यहां पर user post भी आप कर सकते हैं तो यहां पर मैं function बना लेता हूँ const handle delete post equal to arrow function और यहां पर इसको कर देंगे async arrow function इसमें हम क्या करेंगे try catch block का use कर लेंगे तो try or catch block catch के अंदर simply आप क्या करें set कर दें सबसे पहले हम क्या करेंगे state भी बना लेंगे और loading के एक state बना लेता const loading set loading equal to use state और यहां पर initially इसको कर देंगे false और use state को आप यहां पर import कर दें use state और exeos भी हमको लगेंगा so यहां पर import कर लेतें exeos को भी import exeos from exeos exeos को भी हमने यहां पर import कर दिया उसके बाद में हम क्या करेंगे वापस जाएंगे इस function के अंदर और try में क्या करेंगे सबसे पहले set कर देंगे loading को true और नीचे catch में क्या करेंगे set कर देंगे loading को false तो इस loading के बेस पर आप जाए spinner को show करा सकते हैं और यहां पर भी console.lock कर द पर click paste भेजेंगे तो आप उसको एक variable के अंदर store कर सकते हैं const data direct destructure कर लेंगे equal to फिर await करेंगे make sure function async हो तब ही await काम करेंगा उसके बाद में exeos का इस्तेमाल करेंगे और उसके अंदर हमारे पास method है delete उसके बाद में आप क्या करेंगे यहां पर देखिए आपको एक और change कर आनी है तो id हमको get करना पड़ेंगा तो as a argument हम क्या करेंगे id को get करेंगे और यह id कहां से आएंगी हम क्या करेंगे इसको call करेंगे हमारे इस icon के अंदर कहां गया icon यह देखिए यह रहा ना on handle delete prompt तो इसके अंदर हम क्या करेंगे इसको pass कराएंगे पहले शरू function create कर लेते है पिर pass करा देंगे as a argument हम id को receive कर रहें so id pass कराने के लिए आपको just back tick कर use करना पड़ेंगा make sure tap के उपर जह back tick का button रहता है उसको press करिए यह string नहीं है अब यहाँ पर लिखेंगे post flash फिर आपने जो भी endpoint दिया था हमने दिया था delete post make sure cross check कर ले route के अंदर से so देखिए यहाँ प slash होगे इसको cut कर लेंगे इस id के बदले आप क्या करेंगे template string करेंगे dollar curly braces और id यहाँ पर pass करा देंगे तो यहाँ से हमने id को pass करा दिया अब इसके बाद में क्या करेंगे response check कर लेंगे कि सही में delete होता है यह नहीं तो set loading में false कर देता हो पहले शुरू set loading यह भी response आ रहा है उसके लिए हम क्या करेंगे wait करेंगे इसलिए यहाँ पर हम करेंगे set loading वापस से false और alert का भी use कर लेंगे और जो भी data है उसके अंदर हमारे पास message है तो आप उसको भी क्या करेंगे यहाँ पर get कर लें message controller में चेक कर यहाँ पर show करा दो save कर लेते हैं इसको तो थोड़ा सा auto format हो जाएंगा और spelling mistake है कहीं पर const doesn't exist तो const हमने कहीं पर गलत लिख लिए check कर लेते हैं कहां पर हमने लिखा है यह रहा दिखिए state बनाते time mistake हो गई और यहाँ पर loading जो है ना parenthesis के अंदर wrap हो गया तो इसको भी यहाँ स को इसको apply करना है अभी देखेंगे prompt आ रहा है डिलीट करेंगे तब भी सिर्फ हमारे पास console.log ही call हो रहा है अभी हम क्या करेंगे यहाँ पर prompt function में जाएंगे और वहाँ पर क्या करेंगे console.log के बदले कि यहाँ पर handle delete था ना यहाँ पर जो delete का button है उसमें क्या करेंगे console.log क के अंदर भी हमको id को as a argument get करना पड़ेंगा तो यहाँ पर आप लेखेंगे id अभी still इसको id नहीं मिलेंगी अभी यह id empty है क्योंकि इसको पता नहीं है आप जहाँ पर handle prompt use करेंगे वहाँ पर उस function में आपको id पास कराना है तो क्या होगा यहाँ से हम उसको access करते हैं handle delete में भी supply कर रहे हैं यहाँ से भी supply होने के बाद हम क्या कर रहे है handle delete post के अंदर उसको get कर रहे है और as a parameter हम उसको pass करा रहे है तो इसके base में क्या करेंगे फिर delete की functionality को achieve कर पाएंगे तो चलिए चलते हैं नीचे वापस और यह रहा हमारा handle delete prompt तो इसको हम क्या करेंगे पहले post हमको जो मिलेंगा ना तो उसको check कर लेंगे अगर हमको post मिलता है तब क्या करो यहाँ पे उसके अंदर जो underscore ID की field है वो as a argument pass करा दो save कर लेते हैं इसको check करते हैं कोई error अभी तो कोई भी error अपने पास नहीं है application को मैं reload भी कर देता हूँ refresh अब चलते है वापस माइपोस में और अब हम delete का try कर सकते हैं देखते हैं कि delete की functionality यहाँ पर काम करती है या नहीं इस fourth वाले को हम delete का try करते हैं delete और देखे are you sure want to delete this post delete तो देखे your post been deleted और has been remove हो गया I think ability okay पर click करेंगे still यहाँ पर show कर रहा है फिर से वापस आके देखते है इसमें तो देखे तीनी post show कर रहा है और state हमारी update नहीं हो रही है देख सकते हैं यहाँ पर update नहीं हो रही ओर पर पोस्ट still show कर रहा है जो एक बार reload कर देता हूँ application को reload करके एक बार देख लेंगे तो द के लिए हम क्या कर सकते है use navigate hook का इस्तेमाल कर सकते है so import use navigation from react navigation flash native और इसकी मदद से हम क्या करेंगे पहले शुरू उसको एक variable के अंदर store कर ले navigation equal to use navigation और delete function के अंदर हम क्या करेंगे जैसे success call होता है तो यहाँ पर navigation का के इस्तेमाल कर लेंगे navigation dot navigate push पी आप use कर सकते हैं यहां पर allein navigate के इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसको home page पे हम redirect कर लेंगे save कर लेते हैं इसको एक new post मैं create कर लेता हूँ add post और इसमें कर लेते हैं delete post ना मिंए delete rugता हूँ थाकि हमको यादर है इसको delete करना है this is delete post और यहां से delete post पर आबर से show कर रहा है अब यहाँ पर मैं delete का try करता हूँ इस पर click करेंगे तो again हमसे confirmation पूछेंगा delete पर click करेंगे तो दीखें your post been deleted okay पर click करेंगे still यहाँ पर show कर रहा है लेकिन my post में अगर आप जाएंगे तो दीखी कि यह delete हो चुका है यहाँ से आपकी post delete हो गई और home पर refresh नहीं हो रहा है so context में भी कुछ issue होँगा अगर मैं यहाँ पर एक बड़ चिक कर लेता हूँ इसमें I think initial time पर post गेट नहीं हो रहे है तो यहाँ पर मैं post को dependency add करके चिक कर लेता हूँ save तो आप बराबर से show कर रहा है लेकिन यह continuous call नहीं हो अच्छा दीखे continuous call और act इसको fix करना पड़ेंगा बाद में देख सकते हैं यहाँ पर एक बड़ फिर से बता देता हूँ थोड़ा सा scroll up कर लेता हूँ और इसमें post को जैना वापर set करता हूँ save तो दीखे continuously request यहाँ पर call हो रही है तो इसको prevent करना पड़ेंगा इसके लिए हम कोई ना कोई solution देखेंगे अभी फिलाल के लिए तो delete की functionality बराबर से हमारी application में काम कर लिए इसके बाद में हम edit देख लेंगे और edit में भी हम क्या कर सकते इसको fix कर सकते यानि state जो global update नहीं हो रही है इसको देखेंगे कैसे fix कर सकते तो उसका भी एक solution हम देख लेंगे यहाँ तक आप इसको complete करके रखें अब हम क्या करेंगे यहाँ पर edit की functionality पर काम करेंगे और वहीं से फिल update की functionality भी देख लेंगे तो चलिए पहले शुरूम क्या करते एक function बना लेंगे यहाँ पर आप क्या करेंगे function नहीं एक icon बनाएंगे जिसमें हम क्या करेंगे यहाँ पर pen का symbol आइड कर देंगे तो postcard के अंदर देखें हमने view के अंदर इस text के अंदर एक icon को add किया था तो इसी को copy paste कर लेंगे और top वाला में change कर लेता हूँ trash icon के बदले इसको कर देंगे pen icon और इसका color हम कर देंगे dark blue save कर लेते हैं इसको तो देखें यहाँ पर icon बराबर से show कर रहा है और इस view को जो है इन-line style दे देंगे तो style और यहाँ पर आप क्या करें flex की direction change कर लें आप लिखेंगे flex direction of row save कर लेते हैं इसको text align right यहाँ पर काम नहीं करेंगा तो इसके बदले आप क्या करें यहाँ पर justify कर दे content पर और इसको हम कर देंगे flex end में यह right में चिपक कर आएंगा और थोड़ा से spacing भी आप add कर सकते हैं इस text align की जरूरत नहीं है इसके बदले आप क्या करें margin horizontal add कर दे margin horizontal of 20 कर लेते हैं इसको save तो देखिए थोड़ा से space हमको इसके बीच में मिल जाएंगा और second वाले में से style remove कर सकते हैं अब इस पर जैसे click होना तो हम क्या कर सकते pop-up model बना सकते हैं तो पहले शरूम क्या कर लेंगे pop-up model देख लेंगे उसके बाद में इस pen button पे इसको apply कर देंगे और उसके लिए आप Google भी कर सकते हैं Google पे आप search करिए react native model first link आपको मिल जाएंगा यहां पर जो component है same-to-same उसको copy-paste कर लेंगे और जो भी changes उसके अंदर करने रहें फिर हम अपने साफसे में changes कर लेंगे तो चलते वापस vs code में और यहां पर हम क्या करेंगे components के अंदर directly एक new file बना देंगे new file और इसका नाम हम रखेंगे edit model.js इसको functional component बना देंगे so rnfe react native functional component with export save कर लेते हैं इसको और हम क्या करेंगे इसको post card में add कर देंगे इस post से पहले भी कर सकते हैं जहां पर lens चेक कर रहे हैं और से पहले यहां पर इसको add कर देंगे edit model opening & closing tag save कर लेते हैं इसको check कर लेंगे एक बार तो देखें यहां पर edit model बराबर से show कर रहा है और यह home में भी show कर रहा है अगर आप home पे जाएंगे ना तो देखें यहां पर भी यह same चीज़ show कर रहे हैं हमको इसको सरफ my post के अंदर display कराना है तो हमारे पास एक condition है यहां पर अगर आप notice करेंगे my post screen अगर यह prop हमको मिलता है तब हम क्या करेंगे यहां पर इस edit के option को display कराएंगे तो आप क्या करें एक object बना ले और इसके अंदर हम क्या करेंगे my post screen को check करेंगे अगर यह मिलता है तभी क्या करो return करो क्या return करो इस edit model को हमको यहां पर return करना है तो आप इसको इसके इंदर पेस्ट कर देंगे, सेव कर लेते हैं इसको, आटो फॉर्मेट में यहां से पैरंथिसिस रिमूव हो गया, अगर मल्टी लाइन कंपोनेंट रहेंगा, तो फिर वो पैरंथिसिस के अंदर आपको एड़ करना पड़ता है, सेव कर लेते हैं इसको, अब देखिए, होमपेज पे जाएंगे, तो यहां पर कुछ भी शो नहीं करेंगा, देख सकते हैं, वहीं अगर हम माई पोस्ट के अंदर जाएंगे, तो एडिट मॉडल अपने पास बराबर से शो कर रहा है, तो चलिए, एडिट मॉडल में हम क्या करेंगे, जो गूगल पर हमको मिल रहा है न फोट, उसी को हम कॉपी पेष्ट कर सकते हैं, पहले शर्व हम क्या करेंगे यहां से, स्टेट को कॉपी कर लेंगे, यहां से कॉपी, और यहाँ पर state को pass करा देंगे, उसके बाद में हमारे पास है view, पुरा view में क्या करता हूँ, यहाँ से copy कर लेता हूँ, copy और इसको हम यहाँ पर इस view से replace कर लेंगे, तो यहाँ से इस view को cut करके paste और imports की भी हमको issue आएंगा यहाँ पर, तो imports भी आप copy paste कर सकते हूँ, तो top के imports में copy कर लेता हूं, यहाँ से, यह है imports, copy, और यहाँ से, isको replace कर देंगे, paste और style sheet भी है नीचे, सो हम क्या करेंगे? Style sheet को भी copy कर लेंगे, यहाँ पर दिखें, style sheet इसको आपको copy कर लेना है, जहाँ पर खतम हो रहा है यहाँ तक के है तो copy कर लेंगे इसको, चलते वापस नीचे और इसको paste कर लेंगे, save कर लेते हैं इसको, save करने के बाद एक बार component देख लेंगे, तो देखे, कुछ इस तरीके से show कर रहता है, अब इस पर click करूँगा, तो देखे, एक model pop-up होके हमको मिल रहा है, अब हमको redesign करना है, totally हम क्या कर करेंगे, इसको change कर देंगे, अपने हसाब से हमको इसमें values को change करना है, जैसे कि यहाँ पर hello world के बदले हम क्या करेंगे, इसको cut कर देंगे, और यहाँ पर हम लिखेंगे, update your post, save कर लेते हैं उसको, तो देखे, यहाँ पर बराबर से show कर रहा है, इसके बाद में क्या करेंग save, तो देखे, title description बराबर से आ रहा है, उसके नीचे हमको input भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर text input का use कर लेंगे, तो आप लिखेंगे, text input, same copy paste कर लेता हो, और इसको description में भी add कर देंगे, save, तो देखे, यहाँ पर बराबर से, एक title आ रहा है, फिर second title भी बराबर स आ रहा है, इसको हमको style भी करना है, और थोड़ा सा में इसमें changes कर लेंगे, यह सब कुछ center में है, यह तो सही चीज है, हम क्या करेंगे, style sheet एक बर देख लेंगे, इस model view के अंदर changes करके देख लेंगे, align items है, इसको में remove कर लेता हो, save, तो दीखे, side by side आ जाएंगा यह, और इसमें margin 20 है, background ठीक है, border radius कम कर देता हो, इसको 10 कर देते है, save, और offset भी ठीक है, shadow भी ठीक है, elevation भी ठीक है, button का radius भी कम कर देता हो, 20 के बदले इसको कर देता हो, 10, button open, okay, तो यह color है, तो यहाँ पर यह color शो कर रहा है, तो इसको बाद में fix कर लेंगे, close वाला देखे, यह है, तो अभी ठीक ठाक है, इसमें जादा कोई changes करने की ज़रत नहीं है, input के लिए हम क्या करेंगे, अलग से style sheet बना लेंगे, तो यहाँ पर जो text input है, उसके उपर एक style बना लेंगे, style, और styles में से इसको get करेंगे, styles.input box कर लेता हो, उसका नाम मैं, input box, और इसको हमको भी target करना नीचे, तो चलिए, नीचे चलते हैं, और कहाँ पर बना लेंगे, इसको model view के बाद में कर देते हैं, button से पहले, यहाँ पर मैं input box के नाम से style बना लेता हूँ, यह है object, और styling अगर आपको नहीं समझ रहा है, तो source code भी आप style में open करें, उसमें से भी आप देखके styling कर सकते है ताकि आप से spelling mistake ना हो, इसमें हम क्या करेंगे, कि margin देदेंगे bottom से, margin bottom of 20, save कर लेते हैं, तो दीखे, थोड़ा सा space भी हमको मिलेंगा, उसके बाद में क्या करेंगे, text align कर देंगे पहले शुरू, या फिर बाद में करते हैं, हम यहाँ पर background color change कर लेंगे, इसका background color, इसको कर देते हैं, gray, तो देखे, बराबर से apply हो रहा है, और second वाला input box यह है, अच्छा हमने इस पर apply नहीं किया है, css, तो बाद में apply कर देंगे, और इसमें हम क्या करेंगे, जो भी border radius है, इसको change कर लेंगे, तो आप लेखेंगे border radius, इसको भी कर देंगे 10, तो थोड़ा सा rounded यह श किया था, I hope आपको याद होंगा, और हम क्या करेंगे, इसको नीचे वाले पर apply कर देंगे, तो यहां से आप क्या करें, इस style को copy करें, copy, और फिर description वाले text input पर भी paste कर लें, save कर लेते हैं, तो दीखे, दोनों भी बराबर से show कर रहा है, और इसमें हम क्या कर सकते है, multiline जो कहां पर add कर देंगे, so button को copy paste कर लेंगे, कहां पर देखिए, pressable के नाम से, hide model का, so इसको एक view के अंदर हम wrap कर लेंगे, और इसके अंदर जाए, इस pressable को add कर देंगे, यहां से आप cut करें, और इस view के अंदर उसको paste कर लें, save कर लेते हैं, तो कोई भी effect नजर ने आएंगा, अब इसी को मैं copy paste कर लेता हूँ, पहले शुरू copy paste, first वाला हमारे पास क्या रहेंगा, hide model के बदल हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे, update, और second वाले को कर देंगे, cancel बटन, तो यहां से आप लिखें, cancel, save कर लेते हैं इसको, और यह एक के बाद एक आ रहा है, और यू lower case में ह नाम से class बना लेंगे, btn container, नीचे हमको इसको create करना है, so button से पहले, यहां पे हम इसको create कर लेंगे, btn container, और इसमें flex की direction change कर लेंगे, flex direction of row, save कर लेते हैं, side by side यह show करेंगा, और button को भी change कर लेंगे, border radius 10 है, padding भी ठीक है, इसमें जो background color है वो change कर लेता हूँ, यहां पे मै background color, इसको normal black कर देता हूँ, save, और comma भूल गए, save कर लेते हैं इसको, और black color apply नहीं हो रहा है, अच्छा दीखें, यहां पर button close आ रहा है और button open, तो दोनों में अलग-अलग class है, so इसको फिलाल के लिए comment out कर लेंगे, comment कर लेते हैं इसको भी, और इसको भी comment out कर लेंगे, तो देखें, यह black में बराबर से शो कर रहा है, और button काफी चीपक के आ रहे है, so button में all changes करने पड़ेंगे, जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहां पर जाए इसकी width set कर लेता हूँ, थोड़ा सा हमको, अच्छा बड़ा नजर आए, so width of 100, enough रहेंगा, ठीक टाक लग रहा है, इसमे मैं spacing ब आट कर देता हूँ, मैं side way, so आप क्या करें, padding ब इसमें add कर दे, padding तो already है, इसमें हम क्या कर सकते है, margin कर देंगे, vertical, और इसको मैं कर देता हूँ, 10, तो top से और थोड़ा सा मको margin देखने मिल जाएंगा, और इसको side by side भी थोड़ा सा margin देता हूँ, so direct margin आट कर देता ह and light करें, तो कुछ इस तरीके से दिखा देंगा, अब जाधा visible है, update पे करेंगे, तो ये cancel हो जाएंगा, show model कुछ इस तरीके से show कर रहा है, और ठीक ठाक लग रहा है, देख सकते हैं, और इस cancel button पे हम क्या कर सकते हैं, इसका color change कर लेंगे, यहां पे दीखें, यह जो close button है, इ यहां पर multi style है, array के अंदर लिखा हुआ है, आप क्या करें, पहले शुरू है, array को remove कर लें, और फिर यह button को भी मैं यहां से remove कर लेता हूँ, और इस array का closing tag भी मैं remove कर लेता हूँ, save, और अच्छा button close निकालना था अपने को, यहां से button close को remove करता हूँ, अब ठीक है, save कर लेत जैसे इस पर click हो, इस pen पर जैसे click होना, तो यह show model pop up होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहां से state को remove कर लेंगे, पहले शुरू आप क्या करें, इसकी copy बना ले, और हमने model कहां पर use करना है, postcard के अंदर, आप क्या करेंगे, postcard के अंदर, यहां पर इसको paste कर लेंगे, paste, औ और as a prop हम क्या करेंगे, model visible और set model visible दोनों को as a prop पास करा देंगे, so copy करें, इसको, copy करने के बाद आपको क्या करना है, edit model के अंदर इसको as a prop पास कराना है, same value के साथ में आप पास करा दे, so directly भी आप use कर पाएंगे, हमने यहां explorations model visible को pass करा दिया, उसके बाद मेंset model visible को भी आप क्या करें, यहां पर pass करा दे, इस edit के बाद में हम क्या करेंगे, paste कर लेंगे, और again हम क्या करेंगे, इसको paste कर देंगे, save कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा auto format में इस तरीके से दिखाई देंगा, देख सकते हैं, उसके बाद में क्या करेंगे, edit model में वापस आएंगे, और यहांपर क्या करना है जहाँ पर कर लेंगे model visible को हम् Family करेंगे इस के बड़न को और इस वाल मजदल में dysatorio करना है पर कर लेते हैं इसको और इस वाले statement को हम यहां से remove कर लेंगे, save कर लेते हैं इसको, और नीचे जो बटन है ना, कौन सा बटन, एक extra बटन है ना, show model का, यह जो बटन है, उसमें देखिए एक function है, that model visible, तो इसको यहां से cut कर देंगे, cut करके आपको क्या करना है इसको, यह जो pen का icon है, उसमें हम क्या करेंगे, इसको pass करा देंग इसको, तो देखें, यहां से button remove हो गया, अभी cancel करते हैं, अब जैसे pen पर click करूँगा, तो देखें, model pop-up हो रहा है बराबर से, अब यहां पर यह जैसे pop-up हो रहा है ना, उसके साथ में हमको initial time पे values भी चाहिए, यानि अगर मैं इस पर click करता हूँ, तो values के साथ में data populate हो क हमको मिलना चाहिए, तब ही तो हम उसको update कर पाएंगे, तो यह कैसे करेंगे, बहुत simple है, हमारे पास इसकी ID आरी ना, जैसे हमने delete में देखा था था ना, तो same ID के base पे हम क्या कर सकते हैं, इस model के अंदर भी data को access कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, दिखिए, हमारे पास postcard के अंदर post आने वाले, कहां से आ रहें, अगर हम यह map करते हैं, कहां पर हमने map किया है, यहां पर, तो हमको single post get हो रहा है, तो इसको हम क्या करेंगे, एक state के अंदर wrap कर लेंगे, और यहां पर हमारे पास कोई state नहीं है, तो एक new state में बना लेता हो, const, और इसका नाम में रखता है, open pop-up model, उसी time पे हम क्या करेंगे, इसके id, यह जो post के id है, उसको fulfill करा देंगे, कैसे कराएंगे, बहुत simple है, आप क्या करें, दिखे, set model visible है, इसको पहले शरूख curly braces के अंदर add कर लें, और इससे पहले हम क्या करेंगे, एक function call करेंगे, set post के नाम से, जो अभी हमने state बना model के अंदर, edit model के अंदर उसको pass करा देंगे, so इस post को मैं copy कर लेता हूँ, और as a prop हम क्या करेंगे, post को भी pass करा देंगे, post और फिर आगे post, save कर लेते हैं इसको, कोई भी error अपने पास अभी नहीं है, edit model में हम क्या करेंगे, post को receive करेंगे, so यहाँ पे आप लिखे, post, save कर ल इसकी मदद से हम क्या करेंगे, check कर लेंगे, तो इसी को copy करके, आप क्या करें, model में कहीं पर भी paste करेंगे, इसको सिर्फ test करना है, test के बाद में इसको वापस से हम delete कर देंगे, uncomment कर लेता हूँ, और यहाँ पर single जो port हमारे पास आ रही है, उसको हम check करेंगे, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर कोई भी post पर आप click करें, जैसे कि मैंने first post पर click किया, तो देखें, first post बराबर से show कर रहा है, cancel, second पर करता हूँ, तो देखें, second post बराबर से आ रहा है, यानि data हमारे पास successfully get हो रहा है, और यह data हमको initial time पर विशाहिए, अगर हम direct pass करेंगे ना, तो data आन बनाना पड़ेंगा, edit model के अंदर, तो हम क्या करेंगे, पहले शुरूई जो है, यहाँ पर दो new state बना लेंगे, post, इसका नाम में रखता हूँ, title, set title, और T को capital कर लेता हूँ, state हमको इसलिए भी बनाना है, क्योंकि इसके अंदर जो value है, उसको हमको change भी करना है, बाद में, initial इसको empty shrink कर देंगे, और description के नाम से भी बना लेंगे, इसको copy paste कर लेंगे, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, description, फिर इसके बाद में set कर देंगे, हम यहाँ पर description, save कर लेते हैं इसको, और use effect hook कर स्केमाल कर लेता हूँ, initial post data के लिए हम क्या कर रहें, use effect hook कर स्केमाल कर लेंगे, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, use effect, make sure इसको import भी करें, यहाँ पर हमको इसको import भी करना है, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, arrow function call कर लेंगे, with dependency, और इसमें हम क्या करेंगे, set कर देंगे, set title, और title हमको कहां से मिलेंगा, हमारे पास post आएंगी, अगर post हमको मिलती है, तो उससे यह fulfill हो जाएंगा, फिम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर set कर देंगे description को, so set description, इसमें भी अगर हमको post मिलती है, post as a prop हमने pass किया हो है, इसके अंदर भी हम post को check करेंगे, अगर post हमको मिलता है, तो हमको description भी मिलेंगा, तो इससे हम इसको fulfill करा देंगे, और य कर सकते हैं, और जैसे हम bind करेंगे, तो अभी जो object के form में आपको data मिल रहा है, तो इसमें से जो भी necessary data है, जैसे हम इसके साथ में bind कर सकते हैं, कैसे करेंगे, बहुत simple, मैं साथी में आपको बताते चलता हो, यहाँ पर हम क्या करेंगे, value की property add कर देंगे, और इस value के अंदर ह में भी add कर देंगे, value, और यहाँ पर भी आप क्या करें, description को add कर दे, पहले शुरू हमने क्या क्या तो यहाँ पर, और suggestion शो नहीं कर रहा है, एक पर check कर लेता हो, spelling mistake तो नहीं होगे अपने से कहीं पर, यह है description, यह तो सही है, वापस से इसमें add कर देता हो, आके, value के अंदर हम description pass करा देंगे, तो देखें, description भी बरावर से आ रहा है, अब इस object को हमको pass कराने की ज़रूरत नहीं है, comment out कर देता हो, इनकेस अगर आपको reference के लिए चाहिए न, तो यहाँ से आप उसको check out कर सकते हैं, अब दूसरे post पे भी देख लेंगे, जैसे कि second post पर click करता हो, तो second वाले post का data populate होके आ रहा है, theme उसी तरीके से third पर click करता हो, तो देखें, third वाले का data populate होके आ रहा है, तो initial time पे भी हमारे पास data बरावर से आ रहा है, आप इसको और भी design कर सकते हैं, अपने हसाफ से, काफी basic design मैंना रखा है, क्योंकि हम यहाँ पर functionality पर काम कर रहे हैं, और server के अंदर हम क्या करेंगे, पहले शुरू route create कर लेंगे, so post route के अंदर, एक new endpoint आप बना लेंगे, इसी को copy paste कर सकते हैं, copy paste, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, delete के बदले कर देंगे, update post, उसके बाद में router.put रहेंगा, put की मदद से आप update कर सकते हैं, और URL endpoint भी आप इसका change क कर लें, इसके बदले हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे, update-4, और dynamic ID भी लगेंगी, क्योंकि इसी के base पे हम जो है, हमारी post को update करेंगे, उसके बाद में delete post controller के बदले, हम क्या करेंगे, एक और new function बना लेंगे, so आप क्या करेंगे, पहले शुरू, controller file को भी open कर लें post controller, नीचे हम क्या करेंगे, एक new function बना देंगे, तो इसके बाद में, यहाँ पर मैं लिखता हू, comment बना लेता हू, update post, और यहाँ पर लिखेंगे, const update post controller equal to arrow function, इसको हमने बना लिया, अब हम क्या करेंगे, copy करके नीचे export कर देंगे, paste, save कर लेते हैं इसको, और routes के अंदर इ suggestion show करेंगा, इस पर click करें, controller file automatically import हो जाएंगी, save कर लेते हैं इसको, तो हमारा route यहाँ पर बन चुका है, इसमें हमने क्या किया, put का method यूज किया, उसके बाद में URL endpoint और इसमें भी dynamic ID अपने पास रहेंगे, जिसके base पे हम post को update करा पाएंगे, उसके बाद में require sign in इसमें भी करेंगे, यहाँ पर इसमें भी request और response को receive करेंगे, और साथी में require catch block का भी आप यूज करें, catch के अंदर simply console.log of error, जो भी error है, उसको as it is print करा दो, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, response send कर देंगे, res.status, status of 500, उसके बाद में send function, और पर success को हम कर देंगे, यहाँ पर false message add कर message, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, error in update post API, इसके बाद में जो भी error है, उसको as it is यहाँ पर print करा दो, so, error भी हमने इसमें pass करा दिया, save कर लेते हैं इसको, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, user से कुछ चीज़े get करेंगे, क्योंकि user हम को इसमें title, और इसके बाद में फ सबसे पहले जब post को find करना है, क्यों post को find करना है, क्यों post को find करना है, क्योंकि हमको पता चलना चाहिए कि कौन से post को हमको update करना है, तो हम क्या करेंगे, इसको एक variable के अंदर store कर देंगे, तो आप लिखेंगे, const, post, equal to, फिर हम await करेंगे, make sure आपका function async को, तभी आप await कर सकत है, इसके बाद में हम post model का use करेंगे, और यहां से find one function का इस्तेमाल कर लेंगे, यहां फिर find by id कर लेंगे, ज्यादा simple रहेंगा, find by id, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, underscore id के field के मदद से post को find करेंगे, और यह id कहां से आएंगे अपने पास, हमने देखे, route के अंदर इसको बता के रखा है, dynamic id हम जो है, get करने वाले, तो id हमको pass कराना है, तो यह params में से automatically get कर लेंगा, तो यहां पर हम लिखेंगे request.params.id, इस में से हमको id मिलने वाली है, तो यहां पर हमारे पास post find हो गई, इसके बाद में आप validation भी लिख सकते हैं, validation किसके लिखेंगे, अगर हमा with response, res.status, status of 500, फिर इसके बाद में send function, और इसमें हम क्या करेंगे, success कर देंगे, वापस से false, और message एड कर देंगे, तो message, और कोई भी message आप एड कर सकते हैं, जैसे के, please provide post title और description, save कर लेते हैं इसको, अब यहां पर अगर validation भी successfully हो जाता है, तो हमको क्या करना है, हम पर post को update करना है, तो इसको एक variable के अंदर store कर देंगे, const updated post equal to, फिर again हम await करेंगे, फिर हम post model का use करेंगे, क्योंकि इसकी मदद से हमको update करना है, अब update कैसे करेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे, find by id and update function, इसको हमको call करना है, और इसमें भी हमको id यहां पर बताना है, तो हम क्या करे यहां पर underscore id बता देंगे, और यह id कहां से आएंगी, यह भी हमारे पास आएंगी, params में से, so request.params.id, इसमें से यह चीज़े get होने वाली, और थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ है, ताकि अच्छे से दिखाई दे, और यह id, और आपने जो post route में लिखा है ना, यह same होना चाहिए, तभी यह काम करेंगी, अब यहां पर देखे, हम update का function direct call नहीं कर सकते, पर इसमें भी validation perform कर लेंगे, तो इसके बाद में क्या करेंगे, आप एक new object बना लें, और इस object के multiline कर देता हो में पर इस object के अंदर हम क्या करेंगे, check करेंगे data को, कौन से data को, इसमें हमार title change हो या ना हो, हो सकता है, user सिर्फ description change करना चाहता है, title नहीं change करना चाहता है, तो ऐसे case में हमको क्या करना है, previous value को भी यहां पर रखना है, अगर कुछ changes होते हैं, तभी उसको update करो, वरना इसमें कुछ भी छेडशाड मत करो, अब यह normal value है, यानि कि यह users से आएंगे, अग करा देंगे, तो अगर हमको post मिलती है, तो इसके अंदर हमारे पास रहेंगा title, तो उसके इसको fulfill करा दो, उसके बाद में हम क्या करेंगे, description भी यहां पर देख लेंगे, description, description भी आप क्या करें, directly description में से इसको गेट कर ले, नहीं तो हमारे पास post में already description है, तो उसका हम use कर सकते हैं, तो post.description save कर लेते हैं, इसको अभी error show कर रहा है, इसके अंदर हम क्या करेंगे, third argument भी add कर देंगे क्योंकि update है, इसमें new की property आती है, इसको हम कर देंगे true, इसका मतलब हो जाएंगा, यह post update हो जाएंगी, save कर लेते हैं, इसको check कर लेते, कहां पर आ रहा है, यह note server के अंदर आ रहा है, हमारा server crash हो गया, unexpected identifier, okay, description so क्या लिखा है हमने यहां पर, description ही है, post.title post.description, description तो same है, अच्छा यहां पर comma नहीं दिये, हमने comma दे देंगे, save कर लेते हैं इसको, अब ठीक है, अब यह अब ठीक है, यहां से वो error भी चला गया, देख सकते हैं, फिर से हमारा server run हो चुका है, मैं नीचे बता देता हूँ, देखें server running और database से connect हो चुका है, अब यहां पर हमारा post जो है, update हो चुका है, तो response हम send कर देंगे, res.status status of 200.send function send के अंदर हम वापस से success कर देंगे true, और message add कर देंगे यहां पर message post updated successfully, और इसके बाद में जो भी post है, उसको as it is pass करा सकते हमारे case में updated post रहेंगा so make sure, यही वाला updated post आप pass कराएं, वरना अगर आप यहां से single वाला post पास कराएंगे तो फिर functionality change हो जाएंगे application की, यहां पर हमको updated value भीजना है, तो इसको आप copy करें और यहां पर paste कर दे as a response में, तो यहां पर हमारे update बटन पर function को assign करना है जिसमें हम network request भीज़ पाएं तो चलते हैं वापस post card में और यही पर हम क्या कर सकते हैं new function बना सकते हैं यहां पर edit में देख रहे थे ना, तो इस edit के अंदर हम क्या करेंगे, function बना लेंगे इसके बाद में आप क्या करें comment बना ले, handle update post और same नाम से मैं एक function बना लेता हूँ const update post handler equal to arrow function तो जहां पर हम arrow function बना लेंगे और इस function को async कर लेंगे, async arrow function और इसमें हमको id को receive करना है, क्योंकि id के base पर हम क्या कर सकते हैं, post को update करा सकते हैं क्योंकि इस id को हम क्या करेंगे, as a parameter pass कराने वाले हैं आप क्या करें, इसको as a argument receive करें अभी कैसे pass कराएंगे, हम आगे देखेंगे लेकिन आप as a argument इसको pass करा लें इसके बाद में आप क्या करें, try catch block का use कर ले, try or catch control dot log of error और इसमें हम क्या करेंगे, पहले शुरू loading state भी create कर लेंगे, so इसके बाद में, const loading set loading equal to use state और initially इसको false कर देंगे और जैसे हमारा function execute होता है try जैसे होंगा, तो set कर देंगे loading को true और यहां पर error के time पे हम क्या करेंगे इसको कर देंगे वापस से false और response जब आएंगा, तब भी हम क्या करेंगे इसको false कर देंगे साथी में alert कर देंगे हम alert के अंदर जो भी error इसको pass करा देंगे, तो हमको error message भी साथ में मिलता रहेंगा इसके बाद में हम क्या करेंगे, network request बेजेंगे so exios हमको लगेंगा इसके बाद में आप क्या करेंगे, यहां पर import कर दे, exios from, फिर exios में सिफको import कर देंगे और नीचे हम क्या करेंगे, यहां पर destructure कर लेंगे data को data कहां से आएंगा, network request में से data आएंगा, so हम क्या करेंगे, await कर लेंगे, await, exios फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहां पर put method का इस्तेमाल करेंगे, और फिर dynamic id है इसमें, तो backtick का आपको use करना है, इसके अंदर slash post रहेंगा, उसके बाद में हमारे पास end point है, update-post, उसके बाद में है id, so dollar curly braces, और जो यह id हम receive कर रहें, as a argument, उसको हम क्या करेंगे, यहा हर post के साथ में dynamic हो जाएंगी, अब यहां पर इतना हो गया, इसके बाद में हम क्या करेंगे, क्या हमको update करना है, हमको title, जो कि हमने get करके रखा है न, state में, तो यह हमको update करना है, और साथी में description भी है, so इसके बाद में आप डिखें, description, save कर लेते हैं पहले शुरू, और इसके बाद में आप क्या करें, on change text, इसके आपको क्या करना है, एक function को execute करना है, तो यहाँ पर लिखेंगे arrow function, इसको multiline कर देता हो, यहाँ पर दीखें, इसके अंदर हम text को receive करेंगे, क्योंकि value change होंगी, उस value को हमको यहाँ पर get करना है, और हम क्या करेंगे, set कर देंगे title को, जो भी text आ रहा है, उसके इसको fulfill करा देंगे, same चीज़ आपको यहाँ पर description में भी करना है, तो on change text, इसमें भी हम text को as a argument receive करने वाले है, और उसके मदद से हम क्या करेंगे, set कर देंगे description को, जो भी text आ रहा है, उसको fulfill करा दो, save कर लेते हैं इसको, अब अगर आप यह text के अंदर, यहाँ पर आप लिखेंगे, text, align, vertical, इसको हम कर देंगे top, तो सब कुछ top में हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, तो दीखें, परावर से यहाँ आपर top में show कर रहा है, और थोड़ा सा space भी दे देंगे top से, so padding top, और direct में नहीं आ रहा है, so यहाँ से आप search कर ल कर लिया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर set कर देंगे, set, loading, इसको कर देंगे, वापर से false, और alert message भी हम दे देंगे, alert, alert में हम क्या करेंगे, data में जो भी value आरहे है, जैसे कि data.message, जो भी message है, यहाँ पर display करा दो, हमने controller के अंदर दीखें, message भी पास किया है, message और updated post, तो से fulfill हो जाएंगा यह, और यहाँ पर हम क्या कर सकते है, इसको navigate भी करा सकते है, homepage पर, तो direct हम navigate नहीं कर सकते है, इसके लिए हम क्या कर सकते है, use navigation कर सकते है, import, curly braces, use navigation, use navigation, देखे, suggestion show करेंगा, इस पर click करिए, बाखी का path automatically import हो जाएंगा, इसका एक variable आपको बनाना पड़ता है क्योंकि यह होख है, so top पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसका variable बनाता हूँ, const navigation, equal to use navigation, इसको call कर देंगे, अब इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर, इसको navigate करा सकते हैं, अगर success होता है, तब क्या करो, यहाँ पर navigation कर सिमाल करो, navigation.navigate, और इसमें हम क्या करें चलते हैं, वापस my post में, और अब हम यहाँ पर post को update कर ट्राइ कर लेते हैं एक बार, तो third वाले को हम क्या करेंगे, forth करके check कर लेंगे, जैसे कि third post और इसके आगे में three को add कर देता हो, अगर सब कुछ सही रहता है, तो यहाँ पर हमारी post update हो जाएंगे, और हम redirect हो जाएंग सिर्फ model pop-up हो रहा है, हमको इस पर यह जो function हमने बना है, update post handle, यह भी apply करना है, चलते हैं नीचे, नीचे थोड़ा सा scroll करिए, तो नीचे अपने पास button है, यहाँ पर देख सकते हैं, यह है update का button, और इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास सिर्फ है set model visible, तो हम क्या कर हैंगे, update handle को जो function हमने बना है, update post handler, इसको यहाँ पर call कर लेंगे, और call करते टाइम हमको क्या करना है, इसमें id को pass कराना है, अब यह id कहां से आएंगी, हमारे पास देखिए post है, अगर आपको याद होगा, तो हम क्या कर रहे है, post को get कर रहे है, कहां से, as a prop हम यहाँ पर receive कर रहे है, तो इसके अंदर हमारे पास id भी रहेंगी, तो इस id को हम यहाँ पर pass करा सकते हैं, इस update handler के अंदर, तो यहाँ पर लिखेंगे, अगर हमको post मिलती है, तब क्या करो, उसके underscore id as a argument इसमें pass करा दो, और यहाँ पर एक और condition मैट कर देता हो, इनकेस अगर यह direct नहीं चला, तो post, अगर हमको post मिलती है, तो post के बाद में underscore id भी check कर लो, और यहाँ से question mark remove कर ले तो, कभी कबार वो काम नहीं करता है, तो इस तरीके से भी आप लिख सकते है, इस on press में हमने क्या किया, कौन से on press में, update के on press पे, हमने दो function को एक साथ execute किया, first में हमारे पास क्या हो है, हमारी post update हो रही है, और जो model visible है, वो भी यहाँ से hide हो जाएंगा, save कर लेते हैं इसको, और यहाँ पर जो update का button है, इसको dynamic भी कर सकते हैं, क्योंकि हम हर function में loading state use कर रहे हैं, लेकिन उसको use नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम use कर लेंगे, make sure आप भी try करें, दूसरे screen में भी हमने loading को use कर आओ है, तो वहाँ से भी आप जाए एक बार use करके, एक बार try कर लें, यहाँ पर मैं क्या करता हो, कहां गया update, यह रहा update, इसको cut कर लेता हो, और यहाँ पर turnary देख लेंगे, so curly braces, अगर loading है, तब क्या करो, यहाँ पर please wait show कर आओ, और यह question mark पहले शुरू, पैदनर ही लिख लेंगे, तो यहाँ पर मैं लिखता हो, please wait, else क्या करो, यहाँ पर update show कर आओ, update, save कर लेते हैं इसको, और loading doesn't exist आ रहा है, so loading के state भी गलत हो गईगा, check कर लेते हैं state में, top पे चलते है, loading, अच्छा, यहाँ पर जाना, spelling mistake है, अब ठीक है, चलते वापस से my post के try करते हैं, यहाँ पर मैं edit पर click करता हूँ, data बराबर से get हो रहा है, देख सकते है, third post, और इसके आगे मैं three add कर देता हूँ, number, और नीचे वाले में भी three add कर देता हूँ, अब हम क्या करेंगे, update पर click करेंगे, तो देखे, post updated successfully, तो यहाँ पर कोई भी error अपने पास show नहीं क रहे है, एक बर my post में चलते हैं, और यहाँ पर देखेंगे, तो देखे, बराबर से हो गया, third post, three यहाँ पर भी add हो गया, और description में भी three add हो गया, अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आ रहे है, तो total भी इसको change कर सकते हैं, जैसे के, यहाँ पर मैं इसको cut कर लेता हूँ, और इसमें हम करेंगे, my updated title, और नीचे, इसको भी change कर लेंगे, और यह select नहीं होता है, और बराबर से, क्योंकि mobile view है, mobile में आप करेंगे, तो और past कर सकते हैं, यहाँ system में थोड़ा बहुत issue होता है, और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, this is my updated description, और यहाँ पर मैं update पर click करत तो देखें, post updated successfully, initial time पर वो get नहीं हो रहा है, I think हमारे context में भी कुछ issue है, यहाँ पर यह refresh नहीं होता है, अब मैं my post पर जाओंगा, तो देखें, यहाँ पर my updated title, और this is my updated description, वापस home में आएंगे, still यहाँ पर previous वाला issue कर रहा है, अगर यहाँ से हम application को reload दे देंगे, तो I think fix हो जाएंगा, तो देखें, यहाँ पर बराबर से हो रहा है, my updated title और my updated description, तो initial time पर कुछ issue है, इसको अभी still हमको fix करना है, तो perfectly यहाँ पर हमारे पास post edit की functionality हमारी application में बन चुगी है, इस video में हम क्या करेंगे, जो भी हमारी application में भी problem है, जैसे कि state हमारी update नहीं हो रही है, पर देख सकते हैं, उसी तरीके से हम कुछ भी चीज़े update करते है, जैसे कि यहाँ से मैं इस post को update कर लेता हूँ, इसका name change कर देंगे, इसको हम करदेंगे my new post और यहाँ से मैं इसको update कर देता हूँ, जैसे हम update करेंगे, तो देखें, message हम को मिलता है, लेकिन हमारी post जो है वो तो चलिए हम क्या करेंगे इस वीडियो में, पहले शुरू, यह सारी चीजों को fix कर लेंगे, इसके बाद में फिर हमारे note server को deploy कर देंगे, deploy करने के बाद हमको क्या करना है, हमारी application का APK फाइल भी बनाना है, तो चलिए, पहले शुरू हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर edit के अंदर क्या कर सकते हैं, जो भी हमारा function है, update का जो function है, इसमें हम क्या कर रहे थे, navigate करा रहे है ना, home पर, तो इसके बदले क्या करता हूँ, हमें same page पे इसको रखता हूँ, और इसको हम कर देंगे my post, और एक बर screen में जो हैना, इसका route भी चेक कर लेता हूँ, screen menu, और इसमें हमने लिखा था इसका post, और इसमें हमारे पास था my post, इसको आपको यहाँ पर use करना है, तो यहाँ पर मैं इसको copy paste कर लेता हूँ, और navigate के बदले हम क्या करेंगे, push का इस्तेमाल कर लेंगे, और देखे, my new post है, इसको हम और change कर देंगे, जैसे कि यहाँ से मैं इसको cut कर देता हूँ, totally पूरा change कर देता हूँ, और इसको कर देता हूँ, post 20, कुछ भी नाम लिख सकते हैं, अपने इस app से आप जो है, relatable नाम लिखें, अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर update पर click करता हूँ, तो देखे, post updated successfully, और यहाँ पर हमारा post भी update हो चुका है, देख सकते हैं, successfully यहाँ पर ही update हो रहा है, इसी तरीके से एक और post हम create कर लेंगे, जैसे कि delete के लिए कर रहा हूँ, delete हमको try करना है, delete this post, और यहाँ पर मैं इसका description अट कर देता हूँ, test, post, यहाँ पर हम create कर लेंगे create post, तो देखे, post created, और यहाँ पर देखे, नीचे post हमारे पास successfully आ चुकी है, अब चलते वापस से my post में, और थोड़ा से internet issue कर रहा है, तो यहाँ पर देखे, हमारे पास आ चुका है, अब हमको क्या करना है, same function जो है, delete पर भी apply करना है, अगर आप directly delete करेंगे तो update नहीं double हो गया, I think double time प्रेस कर दिया उसको, कोई बात नहीं, एक को delete कर देते पहले शुरूफ, तो हमको idea भी लग जाएंगा, कैसे होगा यह, जैसे इस पर click करेंगे, तो आपसे पूछेंगा, are you sure want to delete this post, yes, delete, तो देखे, यहाँ पर your post has been deleted, तो same चीज हम क्या कर सकते, इस navigation को delete के अंदर भी apply कर सकते हैं, और delete हमने कहा पर लिखा तो my post में लिखा तागा, एक बल चिक कर लेते हैं, get user है यह, और कहा पर इसको use किया था, postcard में use किया था, कि हमने, check कर लेते है, postcard, यहाँ पर navigate यूज कर रहे है, तो navigate हम इसको home पर करा रहे थे, तो इसकी ज़रत नहीं, ए navigation के अंदर जो push method का इस्तेमाल किया है, इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और post करेंगे, या पर directly आप इसको भी test कर सकते हैं, delete के लिए हमने बनाया है, so यहां से मैं delete पर click करता हो, और फिर इस बटन पर भी click कर लेंगे, तो देखिए, your post been deleted, और ok पर click करेंगे, तो देख सकते हैं, यानि manual अगर आप इसको थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे, तो automatically हमारा जो भी content को refresh होता है, कैसे होंगा, हमारे पास post context है, तो पहले शुरू इन files को मैं close कर देता हूँ, यहां पर files जादा हो रहे हैं, home में हम क्या करेंगे, context में से get all function को भी get कर सकते हैं, कैसे करेंगे पहले शुरू आपको just put context को open करना है, post context, उसके बाद में यह जो function अपने पास get all post, इसको हम क्या करेंगे, यहां पर third argument pass करा देंगे, तो आप यहां पर लिखेंगे get all post, यहां से आप इसको save कर लें, save करने के बाद आपको क्या करना है, वापस जाना है home में, और post के अंदर हम क्या करेंगे, इसको get कर लेंगे, यानि get all post, इसके अंदर हमारे पास है scroll view, तो scroll view के अंदर हमको और भी जाधा properties मिलती है, उसको आप check out भी कर सकते है separately, हम क्या करेंगे, direct यहां पर refresh control का इस्तेमाल करेंगे, कैसे करेंगे, आपको दीखें, अलग से component मिलता है, react native के अंद कर दिया, अब इसकी मदस्ते हम क्या कर सकते है, यहां पर एक refresh controller का function बना सकते है, जो के जो भी आपका logic है, उसको execute करेंगा, हमारे case में हम क्या चाहिए, इस get all function को call करना है, यानि जैसे user ऐसा refresh करेंगे, नीचे scroll करेंगे, तो आपने देखा हूंग, आपके phone में भी option शो करत तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पर सबसे पहले एक new state बना लेंगे, जिसमें हम refresh को manage कर पाएं, तो इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक state बना देंगे, फॉंस्त, और इसका नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे के refresh ही कर देता हो, या refreshing कर देते हैं इसको, refreshing, फि comment out कर दिया है, आपको याद रहे, इसलिए मैंने यहां पर comment बना लिया, इसके बाद में हम एक function बनाएंगे, और इसका function हम क्या करेंगे, use callback की मदद से बनाएंगे, जो कि हमको hook मिलता है, react के अंदर, आप क्या करें, पहले शुरू उसको add कर दे, use callback, callback function का हम इसमें इसम करने वाल है, ताकि response को हम manage कर पाएं, इसके बाद में आप क्या करेंगे, एक function बना दे, const, और इस function का नाम आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि on refresh कर देते हैं, on refresh, और r को capital कर देता हूँ है, यहां पर, so आप क्या करेंगे, इस r को capital कर लें, equal to, फिर उसके बाद में हम क् use callback का इस्तेमाल करेंगे, use callback, और इस callback के अंदर आप क्या कर सकते हैं, arrow function को execute कर सकते हैं, so arrow function, और जैसे use effect को का हम करता है, same, उसी तरीके से आप इसको काम मिल ले सकते है, with empty dependency, अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, set regression को कर देंगे, true, और इसके बाद में क्या करेंगे, एक function को call करेंगे, जिसमें हमारे पस data रहा हा है, कौन से function में, getAllPost में हमारे पस सारा data हमको मिलने वाला है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहां पर call करेंगे, call करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, timer के समें इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, तो म Για करता हूँ, here, setTimeout का function इस्तेमाल कर पॉल्स कितने टाइम में तो आप यहाँ पर उसके बाद में कॉमा लगा के वता सकते हैं जैसे कि 2 सेकेंड में हम कर सकते हैं इसको 2000 यह मिली सेकेंड में होता है so make sure आप perfect calculation करके यहाँ पर add करें यह पर play भी कर सकते हैं इसके साब से values को कम जादा करिए आपको अच्छे से समझ में आएंगा तो दीखिएं सेव कर लेता हूँ पहले शुरू तो हमारा refresh controller function बन चुका है अब हमको simply इसको apply करना है और इसको apply कैसे करेंगे हम क्या करेंगे scroll view पर जाएंगे और इसके अंदर हमको बहुत सी properties मिलती है तो इसमेंसे हम क्या करेंगे यहाँ पर refresh control करके एक property हमको मिलेंगी देखें suggestion show करेंगा इस पर click करिए इसके अंदर आप क्या कर सकते है जो भी आपने controller बनाया है उसको यहाँ पर add कर सकते है लेकिन कैसे add करेंगे अब यह जो हमने बनाया है function तो यह क्या है इसको हम custom html element के तरह treat कर सकते है यानि jsx के जैसा हम इसको लिख सकते हैं तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो है इस object के अंदर direct refresh का अपना function यहाँ पर refresh control with self closing tag इसके अंदर हम इसको पास करा देंगे अब इसके अंदर आपको सबसे पहले refreshing को पास कराना पड़ता है देखें आपको suggestion भी show करेंगा refreshing और refreshing में हम क्या करेंगे यहाँ पर जो भी refreshing की state हमने बनाई है उससे इसको fulfill करा देंगे बहुत simple है यहाँ पर आपको क्या करें रिफ्रेशिंग के अंदर theme refreshing को पास करा दे और इसको multiline कर देता हुए ताकि आपको अच्छे से याद रहे है यह है scroll scroll के अंदर हमारे पास है refresh control अब इसके बाद में आपको क्या करना है एक और property यहाँ पर add करना है on refresh के नाम से so यहाँ पर multiple functions है आप इसका documentation देख सकते है बहुत सी चीज़ा आपको इसमें देखने मिल जाएंगी on refresh पर आप क्या करेंगे on refresh का function यहाँ पर call करेंगे हमने on refresh के नाम से इसको create के है देख सकते है same नाम से इसलिए create के है ताकि naming confusion आपको ना हो और अगर आप कोई documentation भी follow करेंगे तो same method आपको देखने मिल जाएंगा और जो के बहुत easy है इतना hard नहीं है लेकिन अगर आप first time देख रहे होंगे तो तोड़ो बहुत आपको इसमे confusion हो सकता है अब यहाँ पर यह complete हो गया देख सकते हैं आप हमारा function यहाँ पर बन चुका है और इसको close भी किया नामने एक बार चेक कर लेते हैं हाँ बिल्कुल close भी हो चुका है यह save कर लेते हैं उसको तो कोई भी error अपने पास अभी नहीं है अब जैसे यहाँ पर scroll करेंगे ना तो एक spinner show होगा देखें कुछ इस तरीके से और इसके बाद में जितना भी आपका post है वो यहाँ पर display होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वापस से post मेरे पास आ चुके है I think internet का कुछ issue था वहाँ से disconnect हो गया तो इसलिए यहाँ पर post zero show कर रहा था अब जैसे मैं वापस से refresh कर रहता हो ना देखें यहाँ पर परावर से हमारे पास post show कर रहे हैं तो perfectly हमने सब कुछ यहाँ पर देख लिया अब हम क्या करेंगे हमारे node server को पहले शुरूब कोई भी hosting server पर upload करेंगे उसके बाद में फिर हमारी react native की application को हम build दे देंगे और as a ap के हम उसको कैसे use करते हैं तो वह भी देख लेंगे यहाँ तक I hope आपको समझ में आया होगा कैसे हमने react native में एक full stack application को create किया फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप नीचे comment out कर सक पर expo थोड़ा बहुत issue भी करता है तो आप server को restart करें एक से दो बार उससे भी problem fix हो सकती है लेकिन जादा problem आ रही है तब ही आप उसको check करें usually तो इतना देता नहीं है लेकिन हो सकता है कभी कबार update में issue आ जाए तो आप अपने expo की application को restart कर लिया करें फिर भी कोई other error आता ह है तो नीचे comment करें मैं जल से जल reply देनी की पूरी कोशिश करूँगा so यहीत है इस project में I hope आपको समझ में आया होगा इसके बाद में हम क्या करेंगे Redux toolkit के साथ में भी एक project देख लेंगे जिसमें हम e-commerce application create करेंगे फिलाल के लिए आप इस project को complete करिए बहुत कुछ आपको में सीखने मिला होगा मैं मिलता हूँ next वीडियो में अब हम क्या करेंगे हमारी application को deploy करेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर note server को deploy करेंगे उसके बाद में फिर हमारी react native application का हम apk file create करेंगे तो note server को आप कहीं पर भी host कर सकते हैं सबसे पहले आपको जो है दोनों ही code क github पर push कराना है हम क्या करेंगे separately production के नाम से new repository create करेंगे github पर और उसके अंदर हमारा जितना भी node.js का code है उसको push करा देंगे so I hope आपको github पता होंगा अगर नहीं भी पता तो कोई दिक्केत नहीं Google पर आप क्या करें search करे github search करने के बाद आपको उसमें sign up करना है अगर आपके पास account है तो login करिए वरना आप sign up कर सकते हैं login करने के बाद कुछ इस तरीके से interface नजर आएंगा थोड़ा बहुत changes हो सकता है क्योंकि मेरे पास already बहुत से repositories है आप देख सकते हैं हम क्या करेंगे यहां पर एक और new repository को create करेंगे इस plus पर आपको click करना है और यहां से आप new repository पर click करिए और उसके बाद मैं आपको यहां पर उसका नाम दे रहा है जैसे कि मैं यहां पर कर लेता हूँ production dash फिल react native full stack app so इस तरीके से मैं उसका नाम रखा आप अपने इसाब से कुछ भी लिख सकते है valid description यहां पर add करिए ताकि आपको पता चले किसलिए इस application को आपने बनाया था so यहां पर मैं लिखता हूँ react native full stack app node server क्योंकि इसमें सिर्फ हमारे पास node server है उसके बाद में आप public ही रहने दीजिए इसको और आप readme file भी add कर सकते है project से related instruction आप इसमें add कर सकते है और git ignore file भी आप चाहें तो create कर सकते है लेकिन रहने देते भी फिलाल license भी अगर आपको add करना है तो यहां से आप select कर सकते है लेकिन रहने देते है नन क्योंकि हम सभी के लिए जो है इसको open source रखना चाहते है इसलिए मैंने समें कोई भी license add नहीं किया है उसके बाद में यहां पर आप create repository पर click करिए तो यह repository create हो जाएंगी देख सकते हैं यहां पर हमारी empty repository create होगी और हमारी repository का नाम है production-rnfa यानि react native full stack app अब इसके अंदर हमको जो है यह जो भी code है न हमारा server folder के अंदर जितना भी code इसको हमको push कराना है वो कैसे कराएंगे बहुत से options आपके पास available है आप जहें github CLI का use कर सकते हैं जिसके मैं आपको बता देता हूँ देखिए यहां से आप क्या कर सकते हैं डिरेकली files को upload कर सकते हैं या पिर अगर आप code पर click करेंगे न तो यहां पर आप https की मदद से अपने code को push करा सकते हैं या पिर ssh की मदद से या फिर github CLI की मदद से भी आप कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत experience है git और github के साथ में तो आप जाए https या फिर ssh का इस्तेमाल करिए github CLI भी आप use कर सकते हैं मैं आपको as a noob समझ के जाए github desktop यहां पर show कराने वाला हो तो आप क्या करें सबसे पहले google पर search करें github desktop so github desktop github desktop आपको search करना है first link आपको मिलेंगा इस पर click करिए यहां से जो आप अपने operating system के हिसाफ से इसको download कर सकते हैं और installation बहुत simple next next पर आपको click करना है और जैसे install होंगा ना इसको open करिए open करने के बाद first time में आपको github के साथ में login करना पड़ता है जैसे आप github का login id और password उसमें add करेंगे so authentication के लिए पूछेंगा so वहां पर आप उसको authenticate करें और जैसे आप authenticate करेंगे कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने मिल सकता है इसमें भी बहुत सी settings होती है आप file में जाके देखे option में जाएए यहाँ पर धेर सारे customization आपके लिए available है so आप इसको check out कर सकते है हम क्या करेंगे यहाँ पर जो भी हमने अभी repository को create किया है उसको search करेंगे जैसे कि मैं search करता हो production इतना मैंने लिखा तो देखिए production से related जितने भी repository आपके github account में है तो वो show करेंगा जैसे के first वाला हमको चाहिए इस पर click करेंगे और यहाँ पर देखिए नीचे आपको option show करता है clone इस पर आपको click करना है फिर यहाँ पर again पूछेंगा clone करना है आपको यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह document के अंदर एक sub folder बनाता है github के नाम से और उसके अंदर फिर आपकी repository के copy बना लेता है अब इसके अंदर जो भी आप code add करेंगे तो यह code जो है आपके इस repository के अंदर add हो जाएंगा visual studio code में आना है server के folder के उपर right click करें reveal in file explorer इस पर click करें यह रहा server folder इसमें से हमको क्या करना है सारा का सारा code copy करना है लेकिन इसमें condition है node modules को हम यहाँ पर upload नहीं करेंगे और env file को भी हम upload नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हमारे पास confidential data होता है तो इसको हम expose नहीं कर सकते हैं इसलिए हम क्या करेंगे पहले शुरू सभी files को select करेंगे उसके बाद में node modules को deselect करेंगे और .env के file को भी आपको deselect करना है फिर copy कर लेंगे copy करने के बाद आपको क्या करना है जाना है production वाले folder के अंदर तो यह रहा हमारा production वाला folder जिसमें हमारे पास एक readme की file है अब सारा का सारा code हम यहाँ पर paste कर देंगे तो देखिए यहाँ पर यह paste हो गया अब अगर आप वापस से github के application में जाएंगे github desktop में तो देखिए यहाँ पर आपको सब plus sign में यहाँ पर show करेंगा अगर यहाँ पर minus में show कर रहा है मतलब वो remove हो गया plus में मतलब यहाँ पर add हो गया और पर अगर आपको github या फिर github desktop सीखना है तो link description में देदूँगा मेरे पास already एक tutorial है अगर आपको देखना है deep में तो आप देख सकते हैं it's up to you उसके बाद में आपको यहाँ पर एक commit message add करना है जैसे कि मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ production, server code और पिर उसके बाद में description optional है आप चाहे तो add कर सकते हैं नहीं भी करेंगे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको पता चले इसलिए आप जो है आपको click करना है जैसे आप push पर click करेंगे तो जो भी code है वो आप GitHub पर push हो जाएंगा देख सकते हैं यहाँ पर से push का message चला गया अगर आप वापस से GitHub पर जाएंगे और यहाँ पर देखें अभी कुछ भी show नहीं करना है लेकिन जैसे refresh करेंगे ना तो सारा का सारा code यहाँ पर show करेंगा देख सकते हैं complete project code हमारा यहाँ पर deploy हो चुका है अब हम क्या कर सकते हैं कोई भी hosting service का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस project को हम host करा सकते हैं तो कैसे कराएंगे हम यहाँ पर render का इस्तेमाल कर लेंगे Google में आप क्या करें रेंडर करके search करें render उसके बाद में first link आपको मिल जाएंगा देखिए cloud application hosting for developers free वर्जन हम यहाँ पर use कर लेंगे so don't worry आपको कोई भी पैसेस में देना नहीं है यहाँ पर अगर आप pricing चेक करेंगे तो pricing देखिए individual के लिए free plan भी है so मैं direct sign in कर लूँगा इसके अंदर so back आता हो और यहाँ से sign in पर click करेंगे दोनों condition में आपको github से login करना है so don't worry email id से मत करिये अगर github account है so in the end हम को github से connect करना है तो direct आप github से भी connect हो सकते है so github पर click करेंगे जैसे आप इस पर click करेंगे तो automatically जाए यह github से sign in ले लेंगा मेरे पास already देखे दो से तीन application है और काफी पराने application है एक 8 month हो रहा है 5 month और एक 1 month पहले भी अच्छा हाँ portfolio application हमने बनाया था वो भी हमने इसी पर deploy किया है तो हम क्या करेंगे देखें यहाँ पर हो सकता है जो है तो आप directly देखें इसमें से web service के option पर click करिए और यहाँ पर देखें आपको option पूछता है build and deploy from git repository या फिर आपके पास कोई image है docker आप use कर रहे है तो वो भी आप use कर सकते है यह advanced level है अगर आपको सीखना है तो निचे comment करिए फिर इसके उपर भी हम एक dedicated video बना देंगे अभी हम क्या करेंगे हमारे पास git से इसको connection दे देंगे यानि repository से हम क्या करेंगे इसको connection दे देंगे इसलिए first वाले को हम select करेंगे फिर next पर आपको click करना है जैसे next पर click करेंगे हो सकता है first time में आपसे authentication के लिए पूछें so make sure आप उसको authorize कर ले trusted website है so don't worry कोई भी information यहाँ पर आपकी leak नहीं होगी उसके बाद में देखें हमारे जो production application का नाम है rnfa इसको आपको ज़े connect करना है कैसे करेंगे simple है connect बटन पर click करिए जैसे आप इस पर click करेंगे तो automatically यह सारी details get कर लेंगा उसके बाद मैं आपसे पूछता है कि आपको यहाँ पर इसका name क्या रखना है so हम क्या करेंगे यहाँ पर इसका नाम रखेंगे rnfa या फिर react native कर लेता हूँ है react native server इस तरीके से नाम रख लेता हूँ इसका origin आप अपने हिसाब से select कर सकते है by default रखेंगे तो ज़्यादा better है उसके बाद में branch कौन सी है main branch है अगर आप यहाँ पर देखेंगे ना तो हमारी branch main है अगर आपने गलती से कोई other branch में किया हूँगा ना so उसको select कर लें यहाँ से उसके बाद में root directory में dot लगा देंगे यानि root है हमारी उसके बाद में हमारा runtime environment है node अगर आप docker यूश कर रहे तो फिर docker यहाँ पर select कर सकते है लेकिन हमारे case में direct node है उसके बाद में yarn के बदले हमारे पास है npm की command so यहाँ पर मैं लिखता हूँ npm install यह हमारी command है उसके बाद में देखिए यहाँ पर main file कौन सी है आपके case में अगर index.js है तो वो यहाँ पर add करिए लेकिन हमारे case में server.js है तो इसने automatically यहाँ पर इसको get कर लिया उसके बाद में देखिए यहाँ पर free tier आपको select करना है इनकेस अगर आप plan कोई भी buy करना चाहते है तो select कर सकते है लेकिन ज़रूरत नहीं है और advanced option भी आपको मिलेंगा environmental variables पर आप इसमें add कर सकते है तो यहाँ पर add environmental variables पर click करिए उसके बाद में आपको क्या करना है वापस जाना है vs code में और हमारे पास जितने भी environmental variables है जैसे कि .env की file में हमारे पास है port mongodb का URL है उसके बाद में token का secret है तो one by one इसको आपको add करना है यहाँ से आप क्या करें copy करें इसको copy करने के बाद हम क्या करेंगे इसको यहाँ पर paste कर देंगे और फिर उसकी value भी आपको paste करना है so 8080 इसको copy करेंगे यहाँ पर add कर देंगे उसके बाद में एक और हमारे पास है तो उसको भी हम यहाँ पर add करेंगे make sure one by one जितने भी आपके env variables है आपको इसको यहाँ पर add करना है मैं fatak से add कर देता हूँ बाखी के जितने भी env variables है उनको तो यहाँ पर मैंने सारे variables को add कर दिया उसके बाद में आपको नीचे scroll करना है health check की ज़रुवत नहीं है उसके बाद में auto deploy पर yes रहने दीजिए बाखी कुछ भी changes मत करिये direct आपको क्या करना है create web service पर click करना है और हाँ यहाँ पर एक extra हो गया न इसको delete कर देता हूँ तीनी value है अपने पास so यहाँ से वापस आते नीचे create web service जैसे इस पर click करेंगे तो build process start हो जाएगा थोड़ा सा time लग सकता है depend करता है कि कितनी complex application है हमारे किसमें तो इतनी कोई complex application नहीं है तो यह ज्यादा time नहीं लेंगा देख सकते हैं यहाँ पर यह building start हो गया npm install command से हमारी dependency यहाँ पर download हो रही है और देख सकते हैं यहाँ पर successfully तेरा packages install हो गये और यहाँ पर upload हो रहा है build और यहाँ पर build successfully 8 second के अंदर इसने build दे दिया उसके बाद में अब हमारे deployment का process यहाँ पर start हो गया काफी easy है render पर upload करना है अगर आप AWS अजूर यूज़ करेंगे तो फिर वहाँ पर process थोड़ा अलग होता है क्योंकि वो paid service है और complex application के लिए वो ज्यादा better है यहाँ पर हमारे पास कोई भी as such कोई भी complex data नहीं है हो गई और database से भी connect हो चुकी है और initial time पर 404 आ रहा है क्योंकि हमने देखिए एक और issue कर दिया था server.js की file में हमारे पास direct API है देख सकते हैं यहाँ पर direct API कोई root process अपने पास नहीं है यहाँ इनिशल time पर कुछ न कुछ अगर आपको display कराना है न तो इसके लिए हमने यहाँ पर कोई भी route नहीं लिखा है तो आप यहीं से क्या करें इसको edit कर ले इस pen icon पर click करिए और इसके नीचे हम क्या करेंगे एक root directory बना देंगे यहाँ पर हम क्या करेंगे home कर देते हैं इसको ठीक है home page के लिए हम क्या कर रहे है एक route बना रहे है और यहाँ पर हम लिखेंगे app.get of get के अंदर हम क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहले url pattern add कर देंगे so slash empty slash कर देंगे उसके बाद में callback function so पहले function बना लेता हूँ और यह callback function है इसलिए request और response इसमें भी receive करेंगे और इसमें हम response को send कर देंगे let's start status status of 200 यानि okay request उसके बाद में send function और इसमें हम क्या करेंगे object बना लेंगे so object और इस object के अंदर हम क्या करेंगे message add कर देंगे पहले शुरूँ success कर देता हूँ इसमें भी success through और इसके बाद में message so msg कर देता हूँ shortcut में msg और एक quotation है इसके बाद में message node server running कर देते हैं ऐसा message कुछ और इसको हम क्या करेंगे update कर देंगे so scroll करिए थोड़ा सा और इसके बाद में commit changes पे आपको click करना है और as it is रखते हैं उसको update server.chars commit changes तो यहाँ पर हमारा code थोड़ा बहुत change हो गया देख सकते हैं आप home पे कुछ इस तरीके से हमको एक message show करना चाहिए और यह show करेंगा इसके चलते वापस render पे और यहाँ पर हम क्या करेंगे लोक्स में जाएंगे और देखते हैं यहाँ पर यह redeploy होता है यह नहीं और यहाँ पर थोड़ा सा load ले रहा है, events में देख लेंगे तो देखें यहाँ पर event में start हो गया हमारा, अभी new commit हमने जो add किया था ना, उसके base पर redeployment start हो गया, रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार, और यहाँ पर दीखिए process बता रहा है, आप इस पर click करेंगे तो process आपको बताएंगा, दीखिए वापस से deploy हो रहा है हमारे application, थोड़ा सा time लेंगा, क्योंकि free hosting है तो थोड़ा बहुत यह time लेता है, और syntax error आगे हाँ success true में, okay, spelling mistake, इसको double quotes में नहीं लिखा, इसको वापस से edit करें, फिर से हमको इसको deploy करना पड़ेंगा, आप क्या करें, पहले शुरू जो इसको correct कर लें, यहाँ पर, यह है success true, अब ठीक है, वापस से इसको update कर देंगे, वापस से आते commit changes, update server js, commit changes, okay, यहाँ पर changes हो गया है, अब चलते हैं वापस, और चलते हैं locks के अंदर, तो फिर से हमारी application deploy होगी, events check कर लेते हैं पहले शुरू, और यहाँ पर दीखें, फिर से हमारा application जो deploy हो रहा है, इस पर click करेंगे, और यहाँ पर दीखें, download हो रहा है, catch है, तो थोड़ा सा time लेता है, upload हो रहा है दीखें, build, और इस time यह काम करेंगा, check कर लेते हैं, build successful हो चुका है, deployment वापस से start हो चुका है, और successfully हमारा server run हो रहा है, देख सकते हैं, server running in port 8080, और यह database से भी connect हो चुका है, और get की request भी अगर आप देखेंगे न, तो 200 यहाँ पर बराबर से show कर रहा है, और हाँ, एक चीज, जितने अपने application में console.log statement है, तो आप उसको remove कर लीजिए, वरना अगर आप remove नहीं करेंगे, तो वो main server पे भी show करेंगा, तो इससे आपकी application का data जो है leak हो सकता है, तो make sure आप क्या करें, जितने भी console unnecessary, जितने भी है, error वाले आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिसमें भी data response आ रहा है, तो वो जितने भी console.log है आप उसको remove कर लीजिए, तो यहाँ पर यह successfully deploy हो गया, अब हम क्या करेंगे, इसको एक बाद चेक कर लेंगे, देखें, यहाँ पर आपको application की link दे रहा है, इसको हम क्या करेंगे, new tab में open करेंगे, और जैसे open होगा तो दीके, success true, और उसके बाद में message भी बराबर से show कर रहा है, अब इसको हम क्या कर तकते है, test कर सकते है, हमारी react native के application के साथ में भी, क्योंकि हमको क्या है, दीकि मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आप जए client में जाएंगे, हमने यहाँ पर base URL को set किया था, context के अंदर, so odd context, इसमें हमार पास था base URL, अब हमारे पास यह base URL नहीं रहेंगा, क्योंकि हमने क्या क्या है, node server को deploy कर दिया, so इसको हम test कर सकते है, कैसे करेंगे, बहुत simple है, आपको क्या करना, इसको cut कर देना है, पहले शुरूआ आप क्या करें, आपकी application पर आईए, और यह जो application का URL है, इसको आपको copy क करना है, copy करेंगे, copy करने के बाद यहां पर आएंगे हम, और यहां पर इसको paste कर देंगे, और API slash V1 हम add कर देंगे, save कर लेते हैं इसको, और React Native की application को test करेंगे, तो यहां से मैं क्या करता हूँ, पहले शुरूँ, terminal को open कर लेता हूँ, और सिर्फ हम क्या करेंगे, यहां पर React Native की application को run करेंगे, so cd client, और इसमें आपको लिखना है, mpm start command, ताथी मैं Android Studio को भी यहां पर मैं open कर लेता हूँ, so Android Studio, यह run हो रहा है, यहां से virtual device को run कर देंगे, so data को मैं wipe कर लेता हूँ, पहले शुरूँ, और फिर से इसको run कर लेंगे, तोड़ा सा time लेता है, first time में, boot होग इसको minimize कर देता है, अब ठीक है, right by side यह बराबर से show करेंगा, और इसको minimize कर देता हूँ, expo की application run होगे, लेकिन still emulator open हो रहा है, so wait करते हैं, इसको open होने का, boot हो गई, यहां पर press a कर देंगे, तो automatically expo में हमारी application जो install होना start हो जाएंगी, तो यहां पर हमारी application देखिए, install हो रही है, थोड़ा सा load लेती है, first time में, और बराबर से build हो रही है, देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से interface था, continue, और यहां पर हम check कर लेंगे, हमारे server के साथ में यह काम करता है नहीं, so हमारे पास email id था, tatt.com, और उसका password यहां पर मैं add कर देता हो, और यहां पर login एक बार try कर लेंगे, so यहां से आप क्या करें, login पर click करिए, तो देखिए, login successful, अब यहां पर मैंने देखिए, कोई भी server हमारा run नहीं किया है, जो भी data है, वो हमारा actual में, जो भी application है, कहां पर हमने host किया है, इसको render पर host किया है, तो यहां से हमारा data show कर रहा है, देख सकते हैं, build का अगर आप यहां पर console देखेंगे, तो देखिए, यहां पर हमारी request भी successfully गई, check कर सकते हैं, get all post show कर रहा है, और इसके बाद में हमने login किया, तो login में देखे, 200 response भी बराबर से show कर रहा है, तो successfully हमारा server जो है deploy हो चुका है, so next हम क्या करेंगे AP के file को generate करेंगे, या फिर आप ABB file भी देख सकते हैं, यानि अगर आपको direct play store पर upload करना है, तो फिर आपको ABB file महाँ पर लगती है, बागी सब कुछ हमारे पास successfully काम कर रहा है, react native की application में सब कुछ सही से show कर रहा है, और initial time पर दीखिए हमने spinner इसमें भूल गए है, तो spinner अपने हिसाब से भी add कर सकते हैं, दीखिए, जैसे मैंने my post पर click किया ना, तो दीखिए, API बराबर से hit हुआ, account पर click करेंगे, account में कुछ भी नहीं है, यहाँ से अगर आपको चीज़ों को update करना है, जैसे कि test user के बतले हम क्या करेंगे, इसका नाम change कर देंगे, और यहाँ मैं करता हूँ, server user कर लेता हूँ, इसको ठीक है, सिर्फ test के लिए मैं add कर देता हूँ, server user, और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से update कर देंगे, update profile, तो देखे, profile updated, please login, अब फिर से हम क्या करेंगे, इसको login करके, एक बार try कर देंगे, t, और अगर आप यहाँ पर notice करेंगे, त तो देखे, update का जो API है, वो भी call हुआ है successfully, अब फिर से मैं यहाँ पर login कर लेता हूँ, t at t.com, password add कर देता हूँ, यहाँ पर, और यहाँ से हम login हो जाएंगे, तो देखे, login successful, और इसके बाद में चलते है, account के अंदर, तो देखे, server user बराबर से show कर रहा है, तो successfully हमारी application, server site भी काम कर रही है, लेकिन अब हमारा server जो है local में नहीं है, उसको actual में हमने कोई hosting provider में add करके रखा है, तो हमने उसको render पर deploy किया, आप चाहें तो कोई other platform पे भी उसको deploy करके test कर सकते है, make sure उसको documentation follow करें, जो भी other platform पे आप उसको host कर रहे ना, तो उसको documentation या फिर कोई भी tutorial आ channel पे हैं, तो आप check out कर सकते हैं, मैं काम करता हूँ playlist जो है इसके साथ में attach कर देता हूँ i button के उपर, तो वहां से भी आप उसको follow कर सकते हैं, so यह था इस वीडियो में, I hope आपको समझ में आया हूगा, मैं मिलता हूँ next वीडियो में previous वीडियो में हमने note server को deploy किया था, render पे और वह perfectly काम कर दा था, हमने react native की application में deployed server का URL भी add कर दिया था, यानि base URL में हमने उसका URL add कर दिया था और वह perfectly काम कर दा था, उसको previous वीडियो में हमने test की कर लिया था, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, यह जो client application है, client application क्या है, हमारी react native की application है, इसको हमको क्या करना है, build देना है, build देने के बाद क्या होगा, as a apk file हम उसको use कर सकते हैं, और अगर आपको as a ios application चाहिए, तो दोनों option आपके पास show करता है, तो अगर आपको सिर्फ ios specific बनाना है, तो आप ios को select करेंगे, हम यहाँ पर as a android उस सबसे पहले आपको क्या करना है, export dev की website पे जाना है, और यहाँ पर आपको sign up करना है, अगर आपके पास इसका account है, तो ठीक, वरना आप क्या करें, यहाँ से email, username, password, और फिर password को confirm करके sign up कर लें, sign up करने के बाद एक verification link आपको आपकी email पे send कर दिया जाएंगा, उसको आपको इसमें थोड़ा भाव changes भी देखने मिल सकता है, हम क्या करेंगे, expo की मदद से हमारी application को build देंगे, तो expo क्या करेंगा, हमको automatically Android का AP के file generate करके देंगा, उसी को हम जए download करके कहीं पर भी use कर पाएंगे, तो चलिए, आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसका documentation भी देख सकत यहां से आपको इसका documentation मिल जाएंगा, और इसको light theme कर देता हो, मैं कुछ इस तरीके से, यहां पर कुछ steps है, जो कि आपको follow करना है, सबसे पहले आपको react native की application को create करना है, जो कि हमारे case में, हमने पहले ही इसको create करके रखा है, उसके बाद में second step है, expo का account आपको create करना है, तो वो भी हमने create करके रखा है, तो यह दोनों step होने के बाद आपको क्या करना है, escli को download करना है globally, तो dash g का मतलब क्या होता है, globally आपके system में ecli भी download हो जाएंगा, इस command को copy करने के बाद, आपको power shell को open करना है, क्योंकि दीखिए, इसमें admin privileges लगते हैं, यानि admin access आपको चा कर पाएं, और यहां पर यह open हो रहा है, इसके बाद में लिखिए आपको इस command को paste कर देना है, npm install dash g is cli, थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं इसको, इतना लिखिए आपको enterprise करना है, तो यह package आपके system में globally install हो जाएंगा, जदा time नहीं लेंगा, protect से यह download हो जाता है, so wait कर इस login, इस command को आप copy करेंगे, वापस आएंगे command prompt के अंदर, और यहां पर इसको paste कर देंगे, yes login, उसके बाद में आपको यहां पर अपना email id add करना है, तो email id में add कर देता हूं, उसके बाद में आपको यहां पर password add करना है, तो password में add कर देता हो, protect से, और enterprise करता हो, तो देखिए, यहां से मैं login हो जाओंगा, कुछ इस तरीके से, अगर आपको check करना है, तो आप यहां पर एक command आती है, मैं documentation में बता देता हूँ, देखिए, e-a-s, who am I, तो यह command आप copy-paste भी कर सकते हैं, copy करिए, तो आपको पता चल जाएंगा, अप login है या नहीं, चलते हैं वापस command prompt में, इसको paste कर लेंगे, इतना लिखके आप enterprise करिए, तो यह आपको बता देंगा, देखिए, मेरा नाम शो कर रहा है यहां पर, तो perfectly हम login है, इसके बाद मैं पिसाना है, documentation में, और यहां पर हम क्या करेंगे, build की configuration दे देंगे, तो आपको इस command को भी copy करना है, copy करने के बाद, अब हम क्या करेंगे, command prompt का use कर लेंगे, so integrated terminal का use कर लेता हूं, new terminal, और हम क्या करेंगे, सबसे पहले, client directory के अंदर switch हो जाएंगे, cd client, और इसको minimize कर देता और यहां पर आप क्या करेंगे, इस command को paste कर देंगे, eas build colon configure, इतना लिख के आपको enterprise करना है, और यहां पर देखें, admin access नहीं है अपने पास, तो इस पात को मैं क्या करता हूं, यहां से copy कर लेता हूं, copy, paste, तो देखें, यहां पर हमने इसको paste कर लिया, enterprise करेंगे, और still यह switch नहीं हो रहा है, so d directory के अंदर, direct हम switch हो देखें, check कर लेते हैं, so d के अंदर हम switch हो गए, देख सकते हैं, और path भी बरावर से आ रहा है, पहले शुरू जो है show नहीं कर लाता, देख सकते हैं, अब यह perfectly इसके अंदर switch हो गया, अब हम क्या करेंगे, इस command को वापस से paste करेंगे कौन से command को, build colon configuration को, इस command को आपको copy करना है, और यहां पर आप क्या करेंगे, इसको paste कर देंगे, yes, build colon configure, इतना लिखके आपको enterprise करना है, तो दीखें, yes, project not configure, आपको कुछ इस तरीके से show करेंगा, would you like to automatically create an yes project for, जो भी आपका project name है, वो show करेंगा, तो हम simply yes पर click करेंगे, तो automatically यह create कर लेंगा, और इसके बाद मैं आपसे platform के लिए पूछता है, किसलिए आपको जाहिस application को create करना है, हमारे किसमे हम क्या करने वाले, android specific देखेंगे, अगर आपको दोनों देखना है, तो आप all को select कर सकते है, हम यहां से android को select करेंगे, इस पर arrow लाके हम enter press करेंगे, तो इसको check कर लेंगे पहले शुरू, चलते हैं, vs code में, और यहां से access नहीं हो रहा था, अब यहां पर अगर आप देखेंगे, तो एक es.json की file हमारे पर create हो गई, इसको आप open करेंगे, इसको आप उपन करेंगे, इसको related configuration आपको show करेंगा, जैसे के CLI version, build कैसे हो रहा है, तो यहां पर show करेंगा, इसके बाद में आते हैं, वापस documentation में, और इसके बाद में हमको directly, इसको build देना है, हम क्या करेंगे यहां पर, CLI की मदद से build देंगे, तो नीचे आप scroll करेंगे, उसके बाद में दीखें, आपको इस तरीके से command मिलती Android के लिए, और iOS के लिए आपको इ execute करना है, हम क्या करेंगे, यहां पर as a preview जो है, इसको check करेंगे, कैसे करेंगे, देखें, मैं आपको बताता हूँ, चलते हैं, CMD में, इसको clear कर देंगे, पहले शुरू, CLS, और यहां पर मैं command को manually type करके आपको बताता हूँ, हम यहां पर लिखेंगे here, फिर उसके बाद में आपको लिखना है build, हम यहां पर लिखेंगे for preview, और इसके बाद में किस platform के लिए ही हमको android के लिए चाहिए, इसलिए हम लिखेंगे android, इसके बाद में space –profile, फिर इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे preview, इतना लिखेंगे आपको enterprise करना है, तो आपकी जो वो host होना start हो जाएंगी, उसके बाद में देखें, आपसे कुछ ID के लिए पूछता है, तो यहाँ पर हम default ID रख लेंगे, क्योंकि यह one time है, make sure, यहाँ पर जो भी आप ID प्रवाइट करेंगे न, वही आपके Android application की ID बन जाएंगे, और आप इसको change नहीं कर सकते हैं, so make sure, इसको cross check करें, मैं एजटीज रखूँगा, com.tech.it.client, आप ने इसको देखा भी होँगा, normally हमारे जो भी application आते मोबाइल में, उसमें com से start होता है, पर company का नाम होता है, और उसकी application उसका नाम होता है, तो same वही चीज यहाँ पर पूछ रहा है, तो इसको हम enter press कर देंगे, उसके बाद में देखें, using remote android credential, उसके बाद में generate new android key store, तो हम यहाँ पर ps पर click करेंगे, तो key store भी यहाँ पर create होँगा, और इसके बाद में हमारा build process start हो जाएंगा, आपका जो भी project है, वो ES की मतदब से, expo पर deploy होना start हो जाएंगा, और इसको होने में थोड़ा सा time भी लगता है, depend करता है, क्योंकि यह free tier है, हम यहाँ पर free वाला account यूज कर रहे है, तो इसमें हमको queue में रखता है, देख सकते हैं, waiting in free tier, queue, तो जैसे हमको slot assign होता है, तो देखें, यहाँ पर build in progress शो करता है, और build होने में थोड़ा सा time भी लगता है, 5-10 मिट इसको लग जाते हैं build होने में, और जैसे build होंगा तो आपको एक link यह provide करेंगा, आप इसको download भी कर सकते हैं, कैसे करेंगे, wait करते हैं पहले इसके finish होने का, अभी तो यहाँ पर यह progress में बता रहा है, तो वेट करते हैं इसके finish होने का, और finally 15 मिनिट के बाद में यहाँ पर कुछ इस तरीके से हमको message मिला है, install and run the android build on emulator, so emulator में हमको नहीं चाहिए, इसलिए मैं no पर click करता हो, and मैंने press किया, और यहाँ से दीखिए, आपको एक link मिला है, आप इसको जब copy कर सकते हैं इस link को, यहाँ से आप इसको copy करिए, copy करने के बाद आएंगे वापस से browser में, और अगर आप account में भी जाएंगे और यहाँ पर इसको refresh करेंगे, तो एक application यहाँ पर show करेंगा, देख सकते हैं, recent activity में, यहाँ पर direct इस client में आप जा सकते हैं, और यहाँ पर दीखिए, आपको android internal distribution build यहाँ पर show करेंगा, तो आप इस पर click करिए, click करने के बाद दीखिए, three dots पर आपको click करना है, और यहाँ से आप ज़े download कर सकते हैं, build को, so, apk file यहाँ से आप क्या करें, इसको download कर ले, देखिए, कुछ इस तरीके से यह download होना start हो जाएंगा, और यह actual में आपकी apk file है, देख सकते हैं, और आप इसको open कर ले, open करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारे folder में यह application नज़र आएंगी,